PT365 current affairs Indian polity chapter number 1, issues related to constitution, ये सारे टॉपिक्स हैं जो हम लोग वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहला टॉपिक है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को लेकर के। Basic structure of Indian constitution ये कहीं लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट अपने जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स के जरिए टाइम टू टाइम देता रहा है। इसकी हिस्ट्री को अगर पहले डिस्कस किया जाए तो 1951 में सबसे पहला केस पहुंचता है। हालांकि ये जो केस पहुंचा था वो शंकरी प्रसाद केस में पहुंचा था। उस समय प्रॉपर्टी को लेकर के तमाम इश्यूज हो रहे थे और राइट टू प्रॉपर्टी उस समय फंडामेंटल राइट का एक हिस्सा हुआ करता था अंडर आर्टिकल 31। सरकार ने प्रॉपर्टी को और जमींदारी एक्ट को ख़त्म करने और प्रॉपर्टी को इक्वलिटी या फिर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के तहत लोगों में बांटने के लिए इसमें कुछ स्टैट्यूटरी चेंजेस करने शुरू किए, जिसको लेकर के अल्टीमेटली कुछ लोग फंडामेंटल राइट के हनन के रूप में कोर्ट में पहुंचते हैं। यहां पर कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया और यह कहा कि पार्लियामेंट अंडर आर्टिकल 368 कुछ भी चेंजेस कर सकता है और इस कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज में फंडामेंटल राइट को भी चेंज किया जा सकता है। सेम फिर से 1965 में सज्जन सिंह केस में केस को चैलेंज किया जाता है। यहां पर फिर से कोर्ट ने यही कहा कि parliament can amend anything under article this 368। साथ ही साथ में एक डिसेंटिंग जजमेंट भी आता है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अपने कुछ बेसिक फीचर्स भी होते हैं। हालांकि इस बेसिक फीचर और कुछ बेसिक स्ट्रक्चर को लेकर के कोई खास बात की नहीं गई, लेकिन अगर कहा जाए कि जो एक इमेज ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर है वो कहीं ना कहीं हमें सज्जन सिंह केस से ही निकलता हुआ देखने को मिल जाता है। 1967 में फिर गोलकनाथ केस आता है। गोलकनाथ केस में पार्लियामेंट को 11 जज बेंच ने यह बोला कि parliament can not amend fundamental right. 368 में यह चीज कही तो गई है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन fundamental right is a part of you can say people of people, लोगों का भी एक कहीं ना कहीं, सिटीजन का भी एक कहीं ना कहीं अपना अधिकार होता है, तो इस वजह से फंडामेंटल राइट में आप चेंजेस नहीं कर सकते हैं। इस चीज को लेकर के अल्टीमेटली पार्लियामेंट ने अपना एक नया कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट निकाला, जिसे हम twenty fourth constitutional amendment act के थ्रू जानते हैं। यह 1971 में लाई गई थी। यहां पर पार्लियामेंट को पावर दे दी गई कि parliament under article 368 can amend even the fundamental right also. Fundamental right को भी अब अमेंड किया जा सकता है। 1971 में ही एक और अमेंडमेंट एक्ट लाया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए। यहां पर राइट टू प्रॉपर्टी को कर्टेल किया गया और यह कहा गया कि हम यहां पर कुछ कॉम्पनसेशन के थ्रू कुछ कॉम्पनसेशन दे करके प्रॉपर्टी को कर्टेल यानी कि प्रॉपर्टी को लिया जा सकता है और यह फंडामेंटल राइट का हनन नहीं माना जाएगा। साथ ही साथ में यह बात और कही गई कि डीपीएसपी, जहां पर यह बात बोली गई है कि कहीं ना कहीं स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है टू इक्वलाइज या फिर कह सकते हैं कि एक डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस जिसको बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस करने का जो अधिकार है under DPSP to the state, उसके तहत अगर फंडामेंटल राइट का हनन भी होता है तो भी डीपीएसपी को प्रीसिडेंस दिया जाएगा, यानी कि उसको ज्यादा प्राथमिकता दी जाएगी। इसके थ्रू अल्टीमेटली यह भी कहा गया कि आर्टिकल नंबर 39 बी एंड आर्टिकल नंबर 39 सी, जो कि अगेन डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस के बारे में ही बात करता है, इसे जुडिशियल रिव्यू के स्कोप से हटा दिया गया। यह सारी कहानी चल रही है ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए 1971 तक में। इस चीज को वापस से चैलेंज किया गया 1973 में, जिसे एक लैंडमार्क जजमेंट ऑफ केशवानंद भारती केस के थ्रू भी जाना जाता है। यहां पर कोर्ट ने यह कहा कि ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, जहां पर यह बात बोली गई है कि parliament can amend anything, parliament can amend even the fundamental right also, ये सही बात है। कोर्ट ने पार्लियामेंट को कहा कि पार्लियामेंट आप जो कर रहे हो सही कर रहे हो, यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास में अमेंडिंग पावर है 368 के तहत आप अमेंडमेंट कर सकते हो, लेकिन इस अमेंडमेंट के थ्रू जो एक बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन का है, जो माइंड मेकर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ने बना करके रखा हुआ है, जो सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, आप उसे चेंज नहीं कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप इस सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को देखें या माइंड मेकर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को देखें या फिर फिलॉसफी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को देखें, तो ये सब कुछ हमें कुछ चीजों की ओर में इशारा करते हैं। ये इशारा चाहे वो प्रियम्बल के जो बड़े-बड़े पार्ट्स हैं उसको लेकर के करें या फिर कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ जो बेसिक फीचर्स हैं उसको लेकर के करें। 1975 में फाइनली फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में फिर से यह कहा गया कि पार्लियामेंट कैन अमेंड एनीथिंग, और यहां पर बात फिर से राइट टू प्रॉपर्टी को लेकर के ही मेनली चल रही थी। 1980 में मिनर्वा मिल केस होता है और यहां पर पार्लियामेंट को यह कहा गया कि they have the amending power, लेकिन वो एक लिमिटेड अमेंडिंग पावर है। लिमिटेड अमेंडिंग पावर कहने का मतलब कि यहां पर आपको बेसिक स्ट्रक्चर के दायरे में रह करके आपको अमेंडमेंट्स करनी है। जो भी आपने अमेंडमेंट किया उस अमेंडमेंट की फिर फाइनली जुडिशियल रिव्यू की जाएगी कोर्ट के द्वारा। ये जुडिशियल रिव्यू सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों ही करते हैं। ऐसे तो कोर्ट्स के थ्रू अल्टीमेटली जब ये पास हो जाएगा और कोर्ट कह देगी कि हाँ ये जो अमेंडमेंट है वो सही तरीके से सही नेचर के थ्रू और कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक फीचर को साथ में रखते हुए किया गया है, तब वो बन जाता है अमेंडमेंट। तो इस वजह से कहा गया कि पार्लियामेंट के पास में अपनी अमेंडिंग पावर तो है, लेकिन वो अपने आप में लिमिटेड होगी। And it can not use limited power to get unlimited power. ऐसा आप नहीं कर सकते हैं कि पांच साल का अगर राष्ट्रपति का या पांच साल का अगर लोकसभा का टर्म है तो उसे चेंज करके अनलिमिटेड कर दिया जाए, तो ये भी हम नहीं कर सकते हैं। कहीं ना कहीं ये भी एक तरीके का बेसिक फीचर में आ जाता है। 1981 में फिर फाइनली वमन राव केस आता है। इस वमन राव केस में फिर से इसी चीज को रीआइटरेट किया गया कि जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन है, this does not apply retrospectively.
यहां पर जो डेट रखी गई थी वो केशवानंद भारती की जो ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल की डेट है, इस डेट को, इस डेट को ध्यान में रखते हुए सारी चीजें की गई थी। कई सारे एक्ट लाए गए थे जो 24 अप्रैल के बाद से लागू हो रहे थे। तो एक बात ये समझ में आ जाती है कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं है, कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन इसे पार्लियामेंट को भी ध्यान रखना होता है और साथ-साथ में कोर्ट इस चीज को हमेशा इंश्योर करते रहती है कि ये जो बेसिक फीचर हैं या जो ये बेसिक स्ट्रक्चर हैं वो हमेशा पार्लियामेंट के थ्रू या फिर सिंपल भाषा में कहा जाए कि लेजिस्लेचर हमेशा अपने दायरे में रहते हुए कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस करे और इस कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस में basic feature of the constitution वो हमेशा प्रिजर्व रहे। Judiciary decide what comes under basic structure. Venkatachaliah commission बनाई गई थी 2002 में, जो बनाई गई थी national commission to review working of constitution, और इसने भी इस बात को माना कि बेसिक स्ट्रक्चर होना चाहिए। इनफैक्ट आज की डेट में भी जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हो गई, लेजिस्लेचर हो गया, एग्जीक्यूटिव हो गई, सब लोग बेसिक स्ट्रक्चर को मानते हैं। कोर्ट जो भी बोलेगी उस चीज का फिर पालन किया जाता है। आखिर में इस बेसिक स्ट्रक्चर की नीड क्या है? कहीं ना कहीं जो कॉन्स्टिट्यूशन है यहां पर चीजें काफी क्लियर फॉर्मेट में लिखी तो गई हैं, लेकिन कुछ जगह पर अब अगेन अभी भी डार्क साइड रहता है कि यहां पर क्या चीज हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो constitution does not explicitly restrict parliament power to amend constitution, कहीं पर भी ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन तरीके जरूर बताए गए हैं। और यही जो बेसिक स्ट्रक्चर की जो एब्सेंस है, कहीं ना कहीं ये रूल ऑफ लॉ, जो रूल ऑफ लॉ है, जो हमारा एक बेसिक स्ट्रक्चर भी माना जाता है, रूल ऑफ लॉ को स्थापित करने की कोशिश करता है बजाय कि रूल बाय लॉ के। So there is a, there is a catch. ये हमारा रूल बाय लॉ न होकर के ये हमारा रूल ऑफ लॉ होता है। रूल ऑफ लॉ ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो रूल ऑफ लॉ है ये हमें ब्रिटेन से भी लिया गया है, ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। This is again important. ये पार्ट हम लोगों को ध्यान रखना था। केशवानंद भारती केस के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए कि के, केशवानंद भारती केस बेसिकली केरला में जो एक मठ था, मठ के हेड थे और उन्हीं का केस यहां पर चैलेंज किया गया था। यहां पर भी जो इनकी लैंड थी यानी प्रॉपर्टी थी, उसी केस को लेकर के चैलेंज किया गया था। अभी तक की सबसे लार्जेस्ट बेंच बैठी हुई है, दैट इज 13 जज बेंच बैठी हुई है। 11 जज बेंच तो अब कई सारे केसेस में हो गया है, 13 जज बेंच अभी भी सबसे बड़ी बेंच बोली जा रही है। जजमेंट आया था 24 अप्रैल 1973 को। इसने ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को अपहील्ड किया था, यानी उस चीज को बरकरार रखा था कि ये सही है। पार्लियामेंट को ये बोल दिया गया यस बिल्कुल you can change even the fundamental right also, लेकिन अगेन बेसिक स्ट्रक्चर को ध्यान में रखते हुए कुछ बेसिक स्ट्रक्चर के डॉक्ट्रिन्स भी दिए गए थे अपने जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स में। हालांकि ये कोई कोडिफाइड फॉर्मेट में नहीं है, ऐसा कोई कोडिफिकेशन नहीं किया गया है, लेकिन ये एक डॉक्ट्रिन के फॉर्मेट में, एक फीचर, एक फिलॉसफी के फॉर्मेट में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद है, जिसे जुडिशरी समय समय पर बताती रहती है। जुडिशरी डिसाइड करेगी कि आखिर में बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा। राइट टू प्रॉपर्टी ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट नहीं है, प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, ये बात भी केशवानंद भारती केस में बोली गई थी। कुछ यहां पर बेसिक स्ट्रक्चर के कुछ फैक्ट्स हैं, जैसे फेडरलिज्म होना चाहिए। फेडरलिज्म का मतलब जैसे हमारे पार्लियामेंट में लोकसभा है और राज्यसभा है, लोकसभा जिस तरीके से लोगों को यानी कि सिटीजन को रिप्रेजेंट करती है, यहां पर एक तरीके से बोल दिए पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी हो गई। राज्यसभा स्टेट्स को यहां पर दर्शाती है। ये हो गया हाउस ऑफ पीपल लोकसभा, ये हो गया हाउस ऑफ स्टेट। तो स्टेट का मतलब डिफरेंट स्टेट से लोग चुन करके जाते हैं और फाइनली यहां पर राज्यसभा बनाते हैं, which actually shows the state. तो फेडरलिज्म का मतलब यह है कि लोकसभा रहेगी हमेशा के लिए और राज्यसभा भी हमेशा के लिए रहेगी, इसको हम खत्म नहीं कर सकते हैं। कई बार इशू उठता है कि Rajya Sabha is just a recommendatory nature of the house, तो इसे हटा दिया जाना चाहिए, बट ये बेसिक फीचर में है, बेसिक स्ट्रक्चर में हम इसे नहीं हटा सकते हैं। दूसरा हमारे यहाँ की डेमोक्रेसी हो गई। अच्छा, डेमोक्रेसी का एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, डेमोक्रेसी का मतलब केवल और केवल ये नहीं होता है कि for the people, to the people and by the people. यहाँ पर होता है free and fair, free and fair election. अब रिसेंट के केसेस में आप लोगों ने देखा होगा तमाम इश्यूज उठ रहे हैं, इलेक्शन कमीशन को लेकर के भी कई सारे सवाल जवाब हो रहे हैं। तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन ये तो खैर कई सारे कंट्रीज में भी होता है, लेकिन हम लोग वहां पर कह देते हैं कि यहां पर सही तरीके से डेमोक्रेसी नहीं है। जैसे अगर आप अपने पड़ोसी देशों को भी देखते हैं, जैसे चाइना हो गया या फिर अभी रिसेंट में मालदीव्स को देख लीजिए, रशिया को देख लीजिए, तो यहाँ पर भी फ्री एंड फेयर इलेक्शंस तो हो रहे हैं, लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पर यह है, यहाँ पर टाइमली इलेक्शन नहीं होते हैं। तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन के साथ साथ टाइमली इलेक्शन होना चाहिए, तब हम बोलेंगे कि yes this is the true nature of democracy. इसके अलावा सेक्युलरिज्म हो गई, इक्वलिटी हो गई, रूल ऑफ लॉ हो गया, दिस इज इंपॉर्टेंट. इसके अलावा पार्लियामेंट के पास में अपनी कुछ लिमिटेड पावर होती है जिसके थ्रू वो अमेंडमेंट कर सकते हैं। जुडिशरी की अपनी इंडिपेंडेंस होनी चाहिए, साथ साथ में जुडिशियल रिव्यू भी होना चाहिए, यानी कि आर्टिकल नंबर 13 में अगर देखते हैं तो दिस इज बेसिक स्ट्रक्चर. अगर हम सुप्रीम कोर्ट के पावर्स को देखते हैं, जैसे कि under article number 32, under article number 136, 137, 141, 142, similarly इसी तरीके से हाई कोर्ट में 226 एंड 227, ये सब बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक फीचर में आते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम हो जाना या सेपरेशन ऑफ पावर का होना, ये भी हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का ही पार्ट होता है। ये बात आपको ध्यान रखना है कि ना तो फंडामेंटल राइट पूरी तरीके से बेसिक स्ट्रक्चर होते हैं, ना ही डीपीएसपी पूरी तरीके से बेसिक स्ट्रक्चर होते हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में बैलेंस बना करके रखना और इन दोनों के बीच में हार्मनी बना के रखना, ये जरूर बेसिक स्ट्रक्चर है। तो आप पूरी तरीके से ऐसा नहीं कह सकते हैं कि fundamental rights are basic structure या फिर डीपीएसपीज आर बेसिक स्ट्रक्चर। दोनों में से कोई भी बेसिक स्ट्रक्चर नहीं है पूरी तरीके से, लेकिन दोनों के बीच में जो एक बैलेंस होना चाहिए, जो हार्मनी होनी चाहिए, वो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर में होता है। डेमोक्रेसी के डेफिनेशन के तौर पर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होता है। सुप्रीमेसी ऑफ हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन की होनी चाहिए। हालांकि ब्रिटेन वगैरह में देखेंगे तो वहां पर पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी होती है। यूनिटी होनी चाहिए और सॉवरेनिटी ऑफ इंडिया होनी चाहिए। Democratic and republican form of government होनी चाहिए। फेडरल कैरेक्टर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। सेक्युलर कैरेक्टर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। सेपरेशन ऑफ पावर और इंडिविजुअल फ्रीडम। मैक्सिमम चीजें अगर आप देखेंगे तो आपको प्रियम्बल से ही डायरेक्टली उठते हुए देखने को मिल जाएंगी। बेसिक स्ट्रक्चर के कई सिग्निफिकेंस है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पार्लियामेंट की जो अनलिमिटेड पावर है उसको लिमिटेड कर देती है। तो हमेशा एक चेक एंड बैलेंस का, जहां पर भी जिसको भी पावर डिलीवर होती है वहां पर एक चेक एंड बैलेंस जरूर होना चाहिए, और ये बेसिक स्ट्रक्चर इसी चेक एंड बैलेंस को इंश्योर करता है। इसके अलावा ये इंश्योर करता है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कभी एक डेड डॉक्ट्रिन ना बने या डेड डॉक्यूमेंट ना बने, इसे समय समय पर हमेशा इंटरप्रेट किया जाता है। समय के साथ में यहाँ पर चीज़ों को नए तरीके से देखा जाता है, जिसमें प्रियम्बल अपना एक इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है, और यहाँ पर जुडिशरी का जो ये बेसिक स्ट्रक्चर है, this plays very very important role. तो ये कहीं ना कहीं बदलते समय में जो इसकी फंडामेंटल वैल्यू है, जो इसके फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं, उनको इंश्योर करता रहता है इस बेसिक स्ट्रक्चर के ही जरिए। इसके अलावा कई सारे ऐसे भी प्रिंसिपल्स होते हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के फाउंडेशन के तौर पर यहां पर काम करते हैं, जैसे कि रूल ऑफ लॉ, ये भी एक फाउंडेशनल प्रिंसिपल के तौर पर काम करता है। जैसे कि हालांकि पहले ये प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ हुआ करता था, जहां पर हमेशा लॉ को इंपॉर्टेंट या फिर लॉ को हमेशा सही माना जाता था, लेकिन बाद में इंटरप्रिटेशन हुई, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ लाया गया, जहां पर बोला गया कि लॉ इटसेल्फ मे बी, मे कैन, मतलब law itself can be changed, law की भी रिव्यू की जा सकती है। इसके अलावा separation of power, independence of the judiciary, ये सब तो इसके पार्ट होते ही हैं। इसके अलावा फेडरल स्ट्रक्चर को भी कहीं ना कहीं ये एक तरीके से स्ट्रेंथन करता है। Shape of judicial approach to constitutional interpretation, ये भी एक इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस के तौर पर आ जाता है। सेकेंड टॉपिक है independence of district judiciary. Judiciary के बारे में अगर हम लोग देखें तो जुडिशरी हमारी दो चीजें हैं, एक है इंटीग्रेटेड जुडिशरी है और दूसरी चीज ये हमारी इंडिपेंडेंट जुडिशरी है। This is independent judiciary. Integrated judiciary होने का मतलब ये हो गया कि जुडिशरी के तीन ऑर्गन्स, सबसे ऊपर में एपेक्स कोर्ट के तौर पर सुप्रीम कोर्ट हो जाती है, फिर नीचे हाई कोर्ट होती है और सबसे नीचे हो जाती है आपकी लोअर कोर्ट्स। लोअर कोर्ट्स यही मेन हमारी जुडिशरी है। बाकी इसके अलावा जितनी भी हैं वो क्वासी जुडिशियल हैं, जितने ट्राइब्यूनल्स हो गए या लोकल जो ग्राम न्यायालय होते हैं या फिर जो आर्बिट्रेशन के लिए होती हैं, ये सारी चीज़ें जुडिशरी नहीं होती, ये सब क्वासी जुडिशियल है। ये एग्जीक्यूटिव बॉडी भी आप कहीं ना कहीं इसको पूरी तरीके से तो नहीं लेकिन कुछ हद तक बोल सकते हैं, बट जुडिशरी में यही तीन चीज़ें होती हैं, supreme court, high court and lower courts. अब ये इंटीग्रेटेड फॉर्मेट में है, ऐसा नहीं है कि हाई कोर्ट केवल और केवल स्टेट के लॉज को लेकर के देखेगा, state as well as India यानी state as well as country. Supreme court में केस ऑल इंडिया कहीं पर भी जा सकते हैं। लोअर कोर्ट में आ जाते हैं तो यहां पर भी सेम यही चीज हो जाती है। लोअर कोर्ट की चीजों को हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाता है, हाई कोर्ट की चीजों को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाता है। ये तो कुछ बेसिक चीजें हो गई जो कि जुडिशरी की अपनी खुद की क्वालिटीज हैं। फिलहाल फिलहाल में अगर बात करें तो ऑल इंडिया जजेस एसोसिएशन एंड यूनियन ऑफ इंडिया एक केस हुआ जहां पर डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को भी बेसिक स्ट्रक्चर के पार्ट के तौर पर बोला गया था। अब जैसे अगर हम लोग लोअर जुडिशरी को देखते हैं तो यहां पर बहुत सारे इंटरफेरेंस हमें देखने को मिल जाते हैं। कारण इसका यह है कि लोकल लेवल पर अगर बात करते हैं तो लोकल लेवल पर काफी हद तक स्टेट गवर्नमेंट की भी यहां पर इंटरफेरेंस होती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करते हैं, जैसे अगर आप लोअर जुडिशरी के ऑर्गन्स को देखें तो यहां पर दो पार्ट आप बोल सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट जज और सेशन जज कोर्ट होती हैं। अगर मामला सिविल को होता है तो वो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, और मामला अगर सेशन का होता है यानी क्रिमिनल साइड का होता है तो वो सेशन कोर्ट के नाम से जाना जाता है। हायरार्की के बारे में अगर बात करें तो सबसे नीचे सिविल साइड में मुंसिफ कोर्ट होती हैं। अब जो मुंसिफ कोर्ट होती है इनकी जो अपॉइंटमेंट होती है वो स्टेट कमीशन करता है। जो स्टेट की पब्लिक सर्विस कमीशन होती है वो होती है। pcs जे का एग्जामिनेशन होता है, इस pcs जे के एग्जामिनेशन के बाद हाई कोर्ट के दिशा निर्देश में फाइनली यहाँ पर इंटरव्यूज वगैरह होते हैं और फिर अल्टीमेटली यहाँ पर मुंसिफ कोर्ट में अपॉइंटमेंट हो जाती है। तो एक तरीके से देखेंगे तो this is pcs J examination एक एग्जीक्यूटिव बॉडी करवा रही है एक तरीके से, और ये हो गई आपकी जुडिशरी। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंटरफेरेंस हमें देखने को मिल जाता है, हालांकि ऐसा नहीं है, इंडिपेंडेंस होती है एग्जामिनेशन की। फिर इस मुंसिफ कोर्ट को आगे चैलेंज किया जाता है, प्रमोशन होती है, सब ऑर्डिनेट जजेस को के कोर्ट में पहुंच जाते हैं और फिर अल्टीमेटली ऊपर में आ जाता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो होते हैं। क्रिमिनल साइड में अगर बात करते हैं तो सबसे नीचे जुडिशियल मजिस्ट्रेट का केस होता है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट रहते हैं। फिर इसके बाद से सीजेएम कोर्ट होती है, सीजेएम कोर्ट के बाद में फिर फाइनली हमारी सबसे ऊपर डिस्ट्रिक्ट जज आते हैं, डीजे होते हैं, जो कि हायर जुडिशरी एग्जामिनेशन से आते हैं। यहाँ पर भी अगेन जो है हाई कोर्ट का ही इंटरफेरेंस रहता है। तो मेनली यहाँ पर अगर देखें तो जो हाई कोर्ट्स होते हैं they are the responsible, they are the you can say institution जो कि अल्टीमेटली एक गाइडलाइन प्रोवाइड करते हैं, एक आ, कह सकते हैं कि दिशा निर्देश देते हैं जो भी लोअर जुडिशरी की चीज़ें होती हैं, सिविल साइड की हो या फिर आपकी क्रिमिनल साइड की हो। तो ये मेन चीज़ होती है जो हमारी लोअर जुडिशरी से रिलेटेड है। अगला जो आर्टिकल है that is abrogation of the article number 370, काफी इंपॉर्टेंट है और एक मूवी भी रिसेंट में आई थी आर्टिकल नंबर 370 के ही नाम से, काफी अच्छे से चीजों को दिखाया गया है, आप चाहे तो इसको भी एक बार देख सकते हैं। काफी कुछ क्लियर होगा आपको। तो आर्टिकल नंबर 370 में अगर बात करते हैं तो 370 की पहले एक हिस्ट्री देख लेते हैं कि क्या हिस्ट्री रही है इस पूरे आर्टिकल नंबर 370 की। इस 370 को चैलेंज किया गया था, कैसे चैलेंज किया गया है, क्या चीज़ें हुई हैं, उसको भी एक बार जरा हम लोग फटाफट देख लेते हैं। यहाँ पर हुआ क्या था कि okay, let us start with the history first. पहले हिस्ट्री ही देख लेते हैं तो फिर उसके बाद से चीज़ों को देखते हैं। आर्टिकल नंबर 370 की जो कहानी स्टार्ट होती है वो जम्मू कश्मीर के साथ में स्टार्ट होती है। जम्मू कश्मीर जब इस इंडिया पार्टीशन हुआ, आज़ाद हुआ, पार्टीशन होने के बाद में इंडिया और पाकिस्तान के पार्ट में ही केवल डिवाइड नहीं हुआ था, इंडिया पाकिस्तान के साथ साथ मोर देन 500 टेरिटरीज का डिवीजन हुआ था। इंडिया बाकी सारे टेरिटरीज को निगोशिएट कर रहा था, सरदार वल्लभ भाई पटेल की इसमें काफ़ी अहम भूमिका थी। सबके साथ में निगोशिएशन चल रहा था, सब अपने अपने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन कर रहे थे। यहाँ पर इंडिया में किस तरीके से विलीन होना है उस पर चर्चा कर रहे थे, उस पर सारी चीज़ें हो रही थी। इसी बीच में अल्टीमेटली जम्मू कश्मीर ने कह देता है कि जम्मू कश्मीर इंडिपेंडेंट रहेगा, यानी कि न तो वो पाकिस्तान में जाना चाहता है, न तो वो जम्मू मतलब इंडिया में आना चाहता है, वो इंडिपेंडेंट रहेगा, इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पे। लेकिन पाकिस्तान अल्टीमेटली जम्मू एंड कश्मीर पर अटैक करता है 20 अक्टूबर 1947 को। अब यहां पर जम्मू एंड कश्मीर चूंकि एक इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर रह रहा है तो सॉवरेनिटी को रिस्पेक्ट देते हुए इंडिया कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि internal matter of the Jammu and Kashmir should be treated by themselves only. फिर फाइनली जम्मू एंड कश्मीर के जो उस समय के राजा रहते हैं वो इंडिया से मदद मांगते हैं। मदद मांगने के बाद में India in exchange for the military help Jammu Kashmir accede कर लिया जाता है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हो जाता है और जम्मू एंड कश्मीर इंडिया में विलीन हो जाता है। ये होती है सारी कहानी 26 अक्टूबर 1947 को। अब as part of the result ये इंडिया और पाकिस्तान जो वॉर हो रही है वो एक इंटरनेशनल वॉर होने के कारण से इंडिया पहुंच जाता है यूएन में और यूएन में अपना एक रेजोल्यूशन लेकर के आता है। 21 अप्रैल 1948 को रेजोल्यूशन 90 मतलब रेजोल्यूशन 47 आती है, जहां पर इंटरनेशनली ये बोला जाता है कि सीज फायर करो, यानी कि दोनों साइड इंडिया और पाकिस्तान दोनों अपने अपने हथियार पहले जमीन पर रख दो। पाकिस्तान को बोला गया कि आप जम्मू कश्मीर को विड्रॉ कर दीजिए, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर ने इंडिया के साथ में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करके रखा हुआ है। इंडिया को बोला गया कि आप जम्मू एंड कश्मीर में पहले तो अपनी आर्मी को रिड्यूस कर दो, क्यों? क्योंकि ये टेंशन क्रिएट कर रहा है। साथ ही साथ में आप प्लेबिसाइट एक की जाएगी। प्लेबिसाइट करने का मतलब कि अब यहां पर जम्मू एंड कश्मीर को और जम्मू एंड कश्मीर के लोगों को एक ऑप्शन दिया जाएगा कि whether they want to go with India और they want to go with Pakistan. लेकिन कहानी ये हुई कि इस विड्रॉ, इस सीज फायर के बाद में पाकिस्तान ने कभी विड्रॉ किया नहीं और ये प्लेबिसाइट भी कभी हो नहीं पाया। सिचुएशन हमेशा ऐसे ही बनी रही और इंडिया मतलब जो जम्मू एंड कश्मीर है वो इंडिया में इंटीग्रेट होकर के रहा।
अल्टीमेटली 1951 में जम्मू एंड कश्मीर अपना एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाता है और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने के बाद में जम्मू एंड कश्मीर अपना खुद का एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाता है, that is a separate constitution. एक यहाँ पर अगर फन फैक्ट के बारे में अगर बात करें तो इंडिया ने बाकी के जितनी टेरिटरीज थी, यानी कि जो मोर देन 500 के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, उन सभी मोर देन 500 टेरिटरीज को भी ये ऑप्शन दिया गया था कि आप अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चाहें तो बना सकते हैं। लेकिन उस समय के जो मौजूदा सरकारें बोलिए या प्रिंसली स्टेट बोलिए, उन लोगों ने ये कहा कि जो इंडियन इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन होगा, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो होगा, उसी को हम लोग भी मानेंगे। और इसी वजह से बाकी किसी स्टेट के साथ में, यानी हैदराबाद वगैरह जितने भी स्टेट्स थे, किसी के साथ में हमारा ऐसा स्पेशल कैटेगरी स्टेटस वाला मैटर नहीं हुआ। लेकिन जम्मू एंड कश्मीर ने अपना खुद का सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, इस वजह से ये थोड़ा अलग हुआ। फाइनली 31 अक्टूबर 1951 को जम्मू एंड कश्मीर की जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है पहली बार मिलती है, अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाती है। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद में एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑर्डर 1954 का प्रेसिडेंट इशू करते हैं और ये एक नया आर्टिकल, आर्टिकल नंबर 35 ए इंक्लूड करते हैं, जहां पर जम्मू एंड कश्मीर के कुछ इंटरनल मैटर पे इंडिया इंटरफियर करता है। एक्चुअल में ये इंटरफेरेंस ही था, लेकिन इस इंटरफेरेंस से जम्मू कश्मीर की जो असेंबली थी वो काफी खुश हो जाती है। क्यों? क्योंकि इससे कई सारे पावर प्रेसिडेंट डेलीगेट कर रहे थे, बट उनको ये नहीं समझ में आ रहा था कि ये जो डेलीगेशन ऑफ द पावर है वो डेलीगेशन है, क्योंकि वो प्रेसिडेंट अपने हाथ में लेने के बाद फिर पावर को डेलीगेट कर रहे हैं। तो दिस इज एक्चुअली द जो यहां पर आर्टिकल नंबर 370 है उसको कहीं ना कहीं इरोजन का केस हमें देखने को मिलता है, क्योंकि आर्टिकल नंबर 370 के जरिए पूरी की पूरी पावर जम्मू एंड कश्मीर को मिलनी थी, लेकिन यहां पर प्रेसिडेंट ने इस चीज को डाइल्यूट किया, इरोड किया। फिर अल्टीमेटली कई और भी चीजें होती हैं जहां पर पार्लियामेंट का अप्रूवल की जरूरत पड़ती थी या फिर प्रेसिडेंट अपने डेलीगेशन के थ्रू करते थे, और इन सब चीजों को फिर फाइनली उस समय के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे, दैट इज जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने एक बार लोकसभा में यह कहा था कि as the home minister has pointed out article 370 has eroded. और इनके कहने का मतलब यही था कि कहीं ना कहीं जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के थ्रू चीजों को डेलीगेट की जा रही है, this is actually the eroding the constitution, it is actually eroding article number 370। ये सारी कहानी चलती है और इसी कारण से अल्टीमेटली जितनी भी, चाहे वो प्रोटेस्ट हुए हों, चाहे डिमांड हो रही हो, ये सभी डिमांड में अब जम्मू कश्मीर की तरफ से ये होने लगा कि अब हमें 1953 के पहले वाला जो स्टेटस था वो स्टेटस चाहिए, 1954 वाला जो स्टेटस था हमें वो चाहिए। कारण क्योंकि इसी समय से पावर डेलीगेशन स्टार्ट हो गई थी, इसी समय से जो मतलब कि आर्टिकल नंबर 370 का इरोजन है वो स्टार्ट हो गया था। 2000 में फिर अल्टीमेटली यहां पर जम्मू एंड कश्मीर असेंबली अपना एक रेजोल्यूशन पास करती है और ये कहती है कि हमें प्री 1953 का स्टेटस चाहिए, लेकिन इस चीज को उस समय की सरकार रिजेक्ट कर देती है, यानी कि पार्लियामेंट उस समय की पार्लियामेंट जो 2000 की थी उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है।
5 अगस्त 2019 को आर्टिकल नंबर 370 एब्रोगेट कर दिया जाता है। इस एब्रोगेशन में तरीके निकाले गए थे, इस पे काफ़ी स्टडी हुई, क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, इन सारी चीज़ों को स्टडी किया गया, तब अल्टीमेटली यहाँ पर अपना एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर निकल करके आया था। अब अगर डिस्कस किया जाए कि किस तरीके से ये पूरी की पूरी चीज़ों को किया गया है, यानी कि आर्टिकल नंबर 370 को किस तरीके से हटाया गया है, तो आप चाहे तो इस मूवी को देखिए। इस मूवी में काफ़ी अच्छे तरीके से दिखा करके मतलब बताया गया है कि कैसे यहाँ पर चीज़ों को किया गया था। तो मैं आपको यही सजेस्ट भी करूंगा कि वॉच द मूवी फर्स्ट, एक बार इस मूवी को देख लीजिएगा, आपको चीज़ें मिल जाएंगी। अब यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स का भी मेंशन है, जैसे जब यहाँ पर आर्टिकल नंबर 370 को हटाया गया तो आर्टिकल नंबर 370 जरा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख को एक चश्मे से देखता था, एक ही तरीके से देखता था। हालांकि दोनों की हिस्ट्री, दोनों का स्टेटस, दोनों की एथनिसिटी, दोनों की ट्राइबल स्टेटस, सब कुछ डिफरेंट है। जहां जम्मू एंड कश्मीर, जहां जम्मू एंड कश्मीर एक मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है, वहीं लद्दाख एक बुद्धिस्ट एरिया है। जहां पर जम्मू एंड कश्मीर का जो बॉर्डर लगता है वो पाकिस्तान के साथ लग रहा है और लद्दाख का बॉर्डर चाइना के साथ में लगता है। तो दोनों की जो कंडीशन है, चाहे वो टेरेन कंडीशन के बारे में बात करें या फिर वेदर कंडीशन को देखें, इंटायरली डिफरेंट हो जाती है। लेकिन आर्टिकल नंबर 370 ये दोनों एक साथ एक ही जैसे काम करता था। आर्टिकल नंबर 370 एब्रोगेट करने के बाद में आर्टिकल नंबर 370 अब काम करना बंद कर दिया। ये डिलीट नहीं हुआ है, रिमूव नहीं हुआ है, ये काम करना बंद कर दिया। अब यहां पर ये देखा गया कि जम्मू एंड कश्मीर की conditions are entirely different from Ladakh condition, और इसी वजह से आर्टिकल नंबर 3 का इस्तेमाल करते हुए न्यू टेरिटरी या न्यू स्टेट और यूटी बनाया गया। इस न्यू स्टेट और न्यू यूटी में जम्मू एंड कश्मीर को एक अलग यूटी बनाया गया और लद्दाख को एक अलग यूटी बनाया गया, यूनियन टेरिटरी बनाया गया। आर्टिकल नंबर 35 ए जहां पर प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के बारे में बात की गई थी। आर्टिकल नंबर 370 जो कि special category status of Jammu and Kashmir के बारे में बात करता है, और आर्टिकल नंबर 367 जो कि एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जहां पर प्रेसिडेंट को ये एक राइट दिया जाता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट कर सकते हैं। एंड विद दिस आर्टिकल जो ये हमारा जम्मू एंड कश्मीर का आर्टिकल नंबर 370 का एब्रोगेशन है, ये पॉसिबल हो पाया था। इस मूवी को देखिएगा, आपको यहां पर चीजें क्लियर होंगी। अब यहां पर जो थोड़ा सा मैटर है, जम्मू एंड कश्मीर में यहां पर जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो भी दिया गया, लेजिस्लेचर दिया गया, साथ ही साथ में यहां पर काफी कुछ चीजें दी गई। लेकिन लद्दाख में कहीं ना कहीं जो रिप्रेजेंटेशन था उसको काफी कम कर दिया गया, लेजिस्लेचर को भी भंग कर दिया गया, लेजिस्लेचर भी यहां पर नहीं है। और इस वजह से आज की डेट में लद्दाख में यहां पर प्रोटेस्ट चल रहे हैं। अगर आप न्यूज़ फॉलो कर रहे होंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि लद्दाख में प्रोटेस्ट चल रहे हैं। कारण उसका यही है, दो चार यहां पर इनके मेन कारण हैं। एक कारण है रिप्रेजेंटेशन इनका नहीं पहुंच पा रहा है, चाहे वो पार्लियामेंट में हो या फिर स्टेट लेजिस्लेचर तो इनके पास है ही नहीं। दूसरी चीज, they are demanding for special category status. उसके पीछे कारण ये है क्योंकि कहीं ना कहीं जो लद्दाख है वो एक इन्वायरमेंटल जोन है, इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन है।
और चूंकि यहाँ पर आर्टिकल मतलब शेड्यूल नंबर 6 में इंक्लूड नहीं है तो इस वजह से इनके पास में कोई राइट्स भी नहीं आते हैं और यूनियन टेरिटरी होने के कारण से सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर रूल करती है, गवर्न करती है। तो यहाँ पर काफ़ी यहाँ के जो लोग हैं उनका यही इशू है कि चूंकि यहाँ पर मिनरल्स ज़्यादा हैं तो जो इंडस्ट्रीज़ है दे कैन कम हियर, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के नाम पर आ जाएं या फिर माइनिंग के नाम पर आ जाएं। ये यहाँ पर लद्दाख का जो इन्वायरमेंटली या फिर इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन है उसको ये लोग डिस्ट्रॉय कर देंगे और फिर अल्टीमेटली यहाँ की जो लोकल ट्राइब है, यहाँ की जो एथनिसिटी है, यहाँ का जो इंटरपर्सनल रिलेशन है वो सब डिस्ट्रॉय हो सकता है। और इसी वजह से लद्दाख आज की डेट में प्रोटेस्ट पे है। They are demanding for ADC, यानी कि शेड्यूल नंबर 6 में इंटीग्रेट करने के लिए ये लोग डिमांड कर रहे हैं। अब ये जो पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल है या जो एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल नंबर 370 है, ये आखिर में कोर्ट में कैसे पहुंचा? क्योंकि यहां तो पूरी की पूरी जो प्रोसेस हुई वो तो पार्लियामेंट के थ्रू ही हुई थी। इसके पीछे का कारण आता है S R Bommai case. S R Bommai case में यह कहा गया था, सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया था कि जो एक्शन ऑफ प्रेसिडेंट होंगे during the state emergency were open to judicial scrutiny. और इस समय जम्मू एंड कश्मीर में स्टेट इमरजेंसी ही लगा हुआ था और प्रेसिडेंट का ही ऑर्डर के थ्रू फाइनली यहां पर आर्टिकल नंबर 370 का एब्रोगेशन हो पाया था। So S R Bommai case was the, you can say, was the basis through which abrogation of article number 370 has been challenged and it was, it has been opened for judicial scrutiny. कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और भी हैं, जैसे Jammu and Kashmir official language act 2020, यहाँ पर पहले केवल इंग्लिश और उर्दू हुआ करती थी, इसमें कश्मीरी, डोगरी और हिंदी इन तीन लैंग्वेज को भी ऐड कर दिया गया है। यानी कि स्टेट अब इन तीन लैंग्वेज पर भी मतलब अपना जो भी लेजिस्लेचर हो गया या फिर जो भी विधान हो गया वो सारे काम भी कर सकता है। कुछ देर पहले हम लोग, कुछ देर बाद हम लोग अभी डिस्कस करेंगे ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में, एक और आर्टिकल है वहां पर इस चीज को डिस्कस कर लेंगे। तो ये ध्यान रखना है कि यहां पर Jammu and Kashmir official language act है, यानी कि जो ऑफिशियल लैंग्वेज का काम है, state will decide which language to choose. ठीक है, अभी बात करते हैं इसके आगे क्या चीजें और हैं। Next article is related with the NCT of Delhi amendment act 2023। आप लोगों को पता है कि जो दिल्ली का स्टेटस है, पहले दिल्ली का जरा स्टेटस के बारे में बात कर लेते हैं। 1951 में it was integrated as a part C state, यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव टेरिटरीज हुआ करती थी उसके अंडर में मतलब कि दिल्ली को रखा गया था। 1952 में लेजिस्लेटिव असेंबली यहां पर क्रिएट किया जाता है और यहां पर सीएम का इलेक्टेड सीएम एक पोस्ट बनाई जाती है। 1956 में यहां पर हुआ एसआरसी यानी स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन, जो कि हमारी पाक कमेटी के द्वारा बनाई गई थी। यहां पर दिल्ली को एक यूटी के तौर पर लेकर के आया गया। दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी के फॉर्मेट में रहेगी।
अब यूनियन टेरिटरी चूंकि एक कैपिटल भी है, वहां पर लोग भी रहते हैं और डेमोक्रेसी का फंडामेंटल प्रिंसिपल ये कहता है कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल होना चाहिए। अब जो लोग भी दिल्ली में मान लेते हैं रह रहे हैं and they are not being represented neither in Lok Sabha nor in Rajya Sabha, तो कहीं ना कहीं एक रिप्रेजेंटेशन का जो एक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा था। तो फिर फाइनली यहां पर 1966 में Delhi administration act provided for limited representation government in Delhi. अब रिप्रेजेंटेशन यहां पर दिया जाना शुरू हो गया। 1991 में फाइनली यहां पर 69 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट होती है, जिसके थ्रू दिल्ली को यहां पर एक लेजिस्लेचर दे दिया गया, एक लेजिस्लेचर दे दिया गया और बना दिया गया national, national capital territory of Delhi, यानी Delhi with UT with legislature अब यहां पर हो गया। फाइनली अब यहां पर लेजिस्लेचर में, यानी यहां के जो लेजिस्लेचर है उसको सारे पावर्स दिए गए except three power, that is police, public order and land. इन तीन चीजों को छोड़ करके बाकी सारे पावर्स दे दिए गए थे। लेकिन कहीं ना कहीं देखेंगे तो जितने भी डेवलपमेंटल काम होते हैं या फिर जितनी भी चीज़ें होती हैं वो कहीं ना कहीं इन तीन फंडामेंटल चीज़ों से ही होती हैं। आपको कोई भी काम कराना है, सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है पुलिस। पुलिस आपके हाथ में नहीं है। फंडामेंटल काम होते हैं तो वहाँ पर लैंड की रिक्वायरमेंट होती है, आपके हाथ में नहीं है। तीसरी चीज़, कुछ भी प्रोटेस्ट या किसी तरीके का कोई भी एजिटेशन होती है तो उसमें पब्लिक ऑर्डर की जरूरत होती है। Again this is not in your hand. तो इसी सारी चीज़ों को बैलेंस करने के लिए कहीं ना कहीं एक नया एक्ट निकाला गया, that is NCCSA, that is National Capital Civil Services Authority Act. इस एक्ट के थ्रू ये कहा गया कि जो भी यहाँ पर मतलब एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, जैसे एसडीएम हो गए या फिर मान लेते हैं जो भी यहाँ पर कलेक्टर वगैरह होंगे, हालांकि यहाँ डेप्यूटी कलेक्टर और कलेक्टर होते हैं, दैट इज कलेक्ट्रेट एरिया है। तो यहाँ पर ये कहा गया कि कुछ पावर्स डेलीगेट करनी चाहिए। अब यहाँ पर तीन बंदों की एक कमेटी बनाई गई। इस तीन बंदों की कमेटी में एक रहेंगे आपके सीएम यानी कि जो चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली हैं, दूसरे रहेंगे प्रिंसिपल होम सेक्रेटरी और तीसरे रहेंगे चीफ सेक्रेटरी ऑफ दिल्ली। अब ये दोनों लोग जो होते हैं वो मेनली होते हैं IAS और ये लोग होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के बंदे, और सीएम स्टेट का हो गया, स्टेट बेसिकली यहाँ यूटी से कहने का मतलब है। इन तीन लोगों के, इन तीन लोगों के कंपोजिशन पे ये एक कमेटी बनाई गई है। ये कमेटी अल्टीमेटली एलजी को, लेफ्टिनेंट गवर्नर को यहां पर रिकमेंडेशन देगी रिगार्डिंग ट्रांसफर, पोस्टिंग, विजिलेंस या फिर किसी भी तरीके का अगर इंसिडेंटल मैटर होता है तो उसको लेकर के। अब यहां पर देखेंगे तो दिस इज मतलब prima facie this is looking good, but actually यहां पर फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट की एक डोमिनेशन देखने को मिल रही है। दो लोग सेंट्रल गवर्नमेंट के, एक अकेला बंदा दिल्ली का है, तो कहीं ना कहीं यहां पर जो केस होगा 2-1 से ये एक तरीके से कह लीजिए central government will dominate here. खैर वो हमारा मैटर ऑफ कंसर्न नहीं है।
अब यहाँ पर एलजी की पावर्स क्या क्या है? एलजी की कई सारे डिस्क्रिशनरी पावर यहाँ पर दी गई है। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो हर जगह पर ही एलजी की ही डोमिनेटिंग पावर हमें देखने को मिल जाती है। Matter outside the legislature competence, यानी पुलिस हो गया, लैंड हो गया, पब्लिक ऑर्डर हो गया, किसी भी तरीके से चीज़ें हो गई, जो भी दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली के कंपिटेंस में नहीं है वो सब डेलीगेटेड टू द एलजी होती है। Matter where he or she is required by law to act in the discretion और एक्सरसाइज एनी जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल मैटर, कोई भी मैटर रहेगा तो वहां पर एलजी की ही चीजें होती हैं। इसके अलावा अगर हम प्राइमेसी के बारे में बात करें तो यहां पर जो भी रिकमेंडेशन दी जाएगी इस कमेटी के द्वारा वो अल्टीमेटली गवर्नर यानी कि जो एलजी है यहाँ पर उन्हीं के द्वारा अप्रूव की जाएगी, और ये अप्रूवल फाइनली मतलब एक फाइनल तौर पर माना जाएगा। अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता भी है तो भी यहाँ पर एलजी का ही डिसीजन माना जाएगा। इसके अलावा मिनिस्टर्स को भी कुछ यहाँ पर काम दिए गए हैं, जैसे कि peace and tranquillity of Delhi maintain करना, relation between Delhi government and the central government, Supreme Court and other state government, summon prorogation and dissolution of the legislative assembly, matter on which LG is to give an order in sole discretion. ये सारी चीजें दी गई हैं एलजी को, और एलजी को रिकमेंडेशन दी जाएगी यहाँ पर सीएम के द्वारा, या फिर अगर बात किया जाए जो भी ये जो कमेटी बनाई गई है एनसी एनसीसीएसए, इसके द्वारा जो भी रिकमेंडेशन दी जाएगी वो यहाँ पर एलजी को माना जाएगा। तो ये मेन इस कमेटी के बारे में ज़्यादा कुछ खास है नहीं। आर्टिकल नंबर 39, 239 ए ए, जहां पर ये 69 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बारे में बताया गया था। ध्यान आपको ये रखना है कि ये एस बालाकृष्णन कमेटी के द्वारा रिकमेंड किया था और उसके बाद में अल्टीमेटली 1991 में इस चीज़ को इंटीग्रेट किया गया था। स्टेटहुड के, स्टेटहुड तो नहीं कह सकते हैं, state UT with state legislature के बारे में यहाँ पर बात की गई है। नेक्स्ट आर्टिकल प्रिवेंटिव डिटेंशन को लेकर के है। प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या होता है इसके बारे में जरा समझ लेते हैं। प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब है कोई एक बंदा है जिसकी अपनी एक पास्ट हिस्ट्री है क्रिमिनल केस को लेकर के, या फिर मान लेते हैं कि ये बंदा ऐसा है कि अगर इसकी अच्छी खासी साख है, यानी इसकी अपनी एक कम्युनिटी है। अब ये बंदा मान लेते हैं किसी एक ऐसे एरिया में जा रहा है जहां पर जाने पर हो सकता है कि वहां पर दंगे फसाद हो जाएं। एग्जाम्पल के तौर पे बात करते हैं, हाथरस केस के बारे में आप लोगों को याद होगा, हाथरस केस हुआ था और उस हाथरस केस में कई सारे आम आदमी पार्टी के नेता थे या फिर समाजवादी पार्टी के भी लीडर्स थे। ये लोग जब जा रहे थे हाथरस में तो हाथरस पहुंचने से पहले इन लोगों को गिरफ्तार कर लिया जा रहा था, और गिरफ्तारी करने के पीछे का कोई रीज़न नहीं है क्योंकि इन्होंने कोई क्राइम नहीं किया, वो तो बस जा रहे हैं। चूंकि ये लोग पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं तो पब्लिक की किसी भी तरीके की अगर प्रॉब्लम होगी तो वहां पर जाना इनका लाजमी भी है और वो लोग जाते भी हैं। तो यहाँ पर जब लोग जा रहे थे तो उन लोगों को डिटेन कर लिया जा रहा था, यानी कि अरेस्ट कर लिया जाता था। और ये जो तरीका होता है, ये जो पूरी की पूरी प्रिंसिपल है, इसी को बोलते हैं हम लोग प्रिवेंटिव डिटेंशन।
सुप्रीम कोर्ट ने अभी ये कहा है कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन किया जा रहा है ये कॉलोनियल लीगेसी को दर्शाता है और ये एक rarest of the rare case में होना चाहिए, लेकिन आज की डेट में ये खुलेआम तौर पर चीजें की जा रही हैं। कहीं ना कहीं this is the dictatorial nature, ये एक डिक्टेटोरियल नेचर के तौर पर देखने को मिल सकता है। जैसे कि रॉलेट एक्ट है जहां पर आपको बिना वकील बिना दलील जो बोली जाती हैं बातें, वो सारी चीजें यहां पर भी लागू होती हैं। 2017 का एनसीआरबी का जो डेटा है उस डेटा में ये बोला जाता है कि 67,000 पीपल को प्रिवेंटिव डिटेन किया गया था इन द ईयर ऑफ 2017। 2021 में इन लोगों की संख्या 1.1 लाख लोग हो गई। अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स के बारे में बात करें तो आर्टिकल नंबर 22 टॉक्स अबाउट दिस प्रिवेंटिव डिटेंशन। दो चीजों के बारे में यहां पर बात की जाती है, preventive detention and punitive detention. यहां पर आर्टिकल नंबर 22 सब क्लॉज 1 में बोला जाता है कि no person can be detained in custody without being informed. इसीलिए अरेस्ट करने से पहले आपको अरेस्ट वारंट दिखाया जाता है कि आपको अरेस्ट वारंट दिखाई जा रही है कि दिस इज द वारंट, ये वो आपका कारण है जिसके थ्रू आपको अरेस्ट की जा रही है। लेकिन अरेस्ट करने के बाद भी आपको राइट टू कंसल्ट यानी अपना एक वकील आप रख सकते हैं और एक लीगल प्रैक्टिशनर के को हायर करके आप अपनी जो भी बातें हैं उसको डिफेंड करवा सकते हैं। आर्टिकल नंबर 22 सब क्लॉज 2 में यह बोला गया है कि हर एक पर्सन जो भी अरेस्ट किया गया है उसकी अपनी, उसको एक राइट दिया गया है कि विद इन 24 आवर उसको मजिस्ट्रेट के पास लेकर के जाया जाएगा। अब यहां पर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग फैक्ट है, 24 आवर ही क्यों है उसके पीछे का भी मतलब अपना एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। और दूसरा है कहीं ना कहीं executive has its responsibility towards judiciary. सारा का सारा जो भी जुडिशरी का काम करता है वो तो, तो जुडिशरी को ही करना है। तो इसी वजह से किसी को अरेस्ट किया गया है तो हमेशा इंफॉर्म करना होता है जुडिशरी को कि भाई मैंने यहां पर इस बंदे को अरेस्ट करके रखा है। अगर मान लेते हैं 24 घंटे से ज्यादा हो गया और मान लेते हैं कि पुलिस ने या फिर एग्जीक्यूटिव ने जुडिशरी के यानी कि मजिस्ट्रेट के पास लेकर के नहीं गए तो क्या होगा? तो आप हैबियस कॉर्पस का केस लगा सकते हैं। हैबियस कॉर्पस का केस कि टू शो द बॉडी, क्योंकि 24 आवर के अंदर अंदर में लेके जाना था तब तो ऑन रिकॉर्ड होता, ऑन रिकॉर्ड नहीं जा रहा है तो you can file habeas corpus. दूसरी चीज, 24 घंटे ही क्यों? हालांकि इसके पीछे का कोई खास रीजन नहीं है, लेकिन आप इसको बायोलॉजिकल रीजन के तौर पर जरूर देख सकते हैं। 24 आवर में क्या होता है कि बॉडी डिग्रेड करने लगती है और इसी वजह से 24 आवर का एक मैटर रखा गया है कि 24 आवर के अंडर अंडर में लेकर के जाया जाए ताकि पोस्टमार्टम या किसी तरीके की चीज़ अगर होती है तो भी पता लग जाए। इसका कोई खास रीजन नहीं है। आर्टिकल नंबर 23 सब क्लॉज 3, यहां पर यह बोला गया है कि above two clauses will not apply to a person who is detained in accordance with the law providing for preventive detention. अब जैसे प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में अगर देखें तो यहां पर चाहे तो पार्लियामेंट या फिर स्टेट लेजिस्लेचर, ये दोनों के दोनों ही एक लॉ बना सकते हैं। कई सारे लॉ बना करके रखे गए हैं, जैसे अगर देखें तो एनडीपीएस एक्ट हो गया, जैसे नारकोटिक्स ड्रग्स का होता है, या फिर यूएपीए का हो गया, या फिर Multiple law such as code of criminal procedure, CrPC का हो गया, मकोका हो गया, कई सारे होते हैं जो कि यहाँ पर <coughs> पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा बना करके रखे गए हैं। और इस पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के बनाने के बाद में अगर आपको डिटेन किया जा रहा है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। 3 महीने तक का ये आप बना सकते हैं, मैक्सिमम टू मैक्सिमम 6 मंथ के लिए ही आप बना सकते हैं। 6 महीने से ज़्यादा अगर आपको बनाना है तो एक कमेटी होती है, उस कमेटी को बन, उस कमेटी को हायर किया जाता है, उस कमेटी के बाद चीज़ें बनाई जाती हैं। उसमें एक जुडिशियल मजिस्ट्रेट का भी एक मेंबर के तौर पर रहते हैं। हालांकि महाराष्ट्र ने और बिहार ने अभी रिसेंट में ही 1.5 साल तक की डिटेंशन को अप्रूव किया है। दे हैव मेड लॉ जिसमें उन्होंने 1.5 साल तक का डिटेंशन रखा है। यही चीज़ यहां पर बोली गई है कि मैक्सिमम 3 मंथ के लिए किया जा सकता है, अदरवाइज एक एडवाइजरी बॉडी की जरूरत पड़ जाती है। आर्टिकल नंबर 22 सब क्लॉज 7 में अगर बात करें, a person can be preventively detained for more than 3 month without opinion of an advisory board if parliament by law provide. Maximum period of such detention circumstances, यानी कि वही है, पार्लियामेंट अपना एक लॉ बना करके रखेगी, उसी के थ्रू यहां पर चीजों को किया जाता है। ये तो बात हो गई जो प्रिवेंटिव डिटेंशन की पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स है उसको लेकर के। कई सारे केसेस भी आए हैं जहां पर प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में बताया गया है, जैसे कि ए के गोपालन केस हो गया, इसके अलावा सिब्बन लाल का केस है और है शंभू लाल का केस। इन तीनों केसेस के नाम नाम आपको याद रखने और ये बात ध्यान रखनी है कि किसी भी जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स में ये नहीं कहा गया कि प्रिवेंटिव डिटेंशन को रोकना है या गलत है या कुछ भी है, सबने इस चीज को सही ठहराया है, क्योंकि ये लॉ एंड ऑर्डर के मेंटेनेंस के लिए, पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए दिस इज इंपॉर्टेंट, और ये सारे ही जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स में बोली गई है। Next article is related with the personality rights. Personality rights को लेकर के अभी रिसेंट में हुआ है। फिलहाल एक केस आया था जहां पर दिल्ली हाई कोर्ट ने अनिल कपूर, जो कि एक एक्टर हैं, इनके पर्सनालिटी राइट्स को लेकर के मतलब इनको प्रोटेक्ट किया गया था। पर्सनालिटी राइट आखिर में होते क्या है? पर्सनालिटी राइट ऐसे डिफाइंड नहीं है, लेकिन किसी भी पर्सनालिटी से रिलेटेड, चाहे उसकी आवाज़ हो, उसका फोटोग्राफ हो, उसके डायलॉग्स हो, या anything related with the person अगर आती है, जो कि आर्टिकल नंबर 19, आर्टिकल नंबर 21 के तहत अगर पर्सन के से रिलेटेड होता है तो वह पर्सनालिटी राइट के अंतर्गत आ जाता है। ये कहीं पर भी एक्सप्रेसिटली मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन आप बोल सकते हैं राइट टू प्रॉपर्टी और राइट टू प्राइवेसी के अंतर्गत आ जाती है। दो कंपोनेंट यहां पर मेनली माना गया है, राइट टू पब्लिसिटी, यानी कि कोई एक बंदा किसी बंदे की, किसी पर्सन की, किसी पर्सनालिटी की इमेज का यूज करके कॉमर्शियली उसका इस्तेमाल कर रहा है, उससे कुछ लाभ कमा रहा है, तो वो इस पर्सनालिटी राइट के अगेंस्ट जाएगा। जैसे ट्रेडमार्क एक्ट 1919 का या कॉपीराइट एक्ट 1957 का होता है, जहां पर ट्रेडमार्क दूसरे सिंबल को दिखा करके कॉमर्शियलाइज करना या फिर किसी दूसरे व्यक्ति के काम को यूज करके उससे कॉमर्शियल कुछ लाभ कमाना, ये दोनों के दोनों ही आ जाते हैं अंडर दिस पर्सनालिटी राइट के।
So this is broadly governed under article number 21 और ये चीज़ के, अ, जो पुट्टास्वामी केस हुआ था वहां पर भी इस चीज़ को बताया गया है। आर्टिकल नंबर 21 यहाँ पर राइट टू पर्सनल लिबर्टी के बारे में बात की जाती है और इस पर्सनल लिबर्टी में इस पर्सनालिटी राइट्स को भी इंक्लूड किया गया है। इसके अलावा आर्टिकल नंबर 300 ए जो राइट टू प्रॉपर्टी के बारे में बात करता है, ये, अ, पहले, अ, मतलब आर्टिकल नंबर 31 हुआ करता था जो कि फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बाद में वहां से हटा करके आर्टिकल नंबर 300 ए कर दिया गया है। दो जुडिशियल केसेस भी हैं और दोनों को आपको ध्यान रखना है। एक है दीपा जयकुमार को लेकर के केस, जहां पर पर्सनालिटी, अ, राइट्स को लेकर के अगेन यहां पर भी बातें की गई हैं, और साक्षी मलिक का केस है। इन दोनों केसेस को अगेन नाम याद रखना है, केसेस को लेकर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आप ये समझ सकते हैं ना कि किसी एक पर्सनालिटी का यूज किया जा सकता है एडवर्टाइजमेंट के नाम पर, एडवर्टाइजमेंट भी यूज कर लिया गया, पता ये चला कि इन्होंने इनके पैसे तो लिए ही नहीं है, तो ये यहाँ पर एक मैटर आ जाता है। पर्सनालिटी राइट को लेकर के कुछ इंटरनेशनल डॉक्ट्रिन्स भी हैं, डायरेक्टली तो नहीं है लेकिन इनडायरेक्टली आप बोल सकते हैं कि they are related with the personality right, जैसे कि रोम कन्वेंशन हो गया, यहां पर परफॉर्मर के राइट्स के बारे में बात की गई है, फोनोग्राम्स के बारे में बात की गई है। इसी तरीके से ट्रिप्स एग्रीमेंट है, जो भी, अ, लाइव कॉन्सर्ट्स होते हैं, परफॉर्मेंस होती है, उनको लेकर के होती है। वी-, <coughs> वीपो की अपनी परफॉर्मेंस एंड फोनोग्राम ट्रीटी भी है जो कि अगेन इसी तरीके के पर्सनालिटी राइट को, अ, बचाती है। Next article is related with the places, places of worship act 1991। तीन केसेस के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। एक ज्ञानवापी का केस जो अभी रिसेंट में चल रहा है, इसके अलावा अयोध्या का एक मामला था, और तीसरा मामला कृष्ण जन्मभूमि दैट इज मथुरा का केस है, शाही ईदगाह को लेकर के। तो तीन केसेस हैं, अयोध्या का मैटर, काशी विश्वनाथ ज्ञानवापी मैटर, और तीसरा कृष्ण, श्री कृष्ण जन्मभूमि मथुरा का मैटर। सारे केसेस चल रहे थे 1991 में फाइनली। अब जैसे 1989 से ही अयोध्या जन्मभूमि का केस आप लोगों को पता है, यहाँ पर तूल पकड़ लिया था और काफ़ी, अ, इश्यूज वगैरह, काफ़ी, अ, मतलब एजिटेशन वगैरह स्टार्ट हो गई थी, प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए थे और माहौल काफ़ी गड़बड़ हो गया था। काफ़ी इस समय ब्लड शेड वगैरह भी हो गई थी, तमाम दिक्कतें हो गई थी। इस समय के तत्कालीन जो उस समय के प्रधानमंत्री थे उन्होंने इन सारी कंडीशंस को देखा और ये कहा कि देखो ऐसा है, अयोध्या का मामला तो हो गया, लेकिन ये मामला अब रिपीट नहीं होना चाहिए। रिपीट होने से मतलब कि अब इस तरीके का ब्लड शेड नहीं होना चाहिए। इसके लिए एक लॉ प्रोवाइड कर देते हैं और लॉ बनाने के लिए इन्होंने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 बनाया और इन्होंने ये कहा कि एक कटआउट डेट बना देते हैं 15 अगस्त 1947। 15 अगस्त 1947 के बाद जितनी भी चीजें होंगी वो तो अपना जो भी कानून है वो देख लेगा, लेकिन 15 अगस्त 1947 तक इस डेट को जो हिंदू इंस्टीट्यूशन है वो हिंदू रहेंगे, जो मुस्लिम इंस्टीट्यूशन है वो मुस्लिम रहेंगे, डजेंट मैटर इससे पहले क्या था।
तो ये हमारा 15 अगस्त 1947 वाला केस उठा लिया गया और यहाँ से अल्टीमेटली जो भी रिलीजियस कन्वर्जन या जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप है वो फिक्स कर दिए गए कि जिस भी सेक्शन का होगा वो वहाँ पर अपना काम करना शुरू कर देगा। तो this was, this has imposed a positive obligation on the state to maintain the religious character of every place of worship as it existed at the time of independence. Independence के समय जो भी चीजें थी वो अपना देखेंगी। एक्सेप्शन से यहाँ पर डाले गए थे। एक्सेप्शन जो डाले गए वो अयोध्या का एक मैटर डाला गया था जो कि पहले से भी चला आ रहा था और 1991 में, अ, केस को बनाया गया था। 1987 से ही अयोध्या का मैटर स्टार्ट हो गया था। इसके अलावा दो तीन और भी चीजें थीं। एक जो ancient monument and archaeological site and remains act को लेकर के था। अगर कोई, अ, इंस्टीट्यूशन या कोई मॉन्यूमेंट अगर इस एक्ट के तहत आता है तो यहाँ पर ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट काम नहीं करेगा। इसलिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको आर्कियोलॉजिकल सर्वेज के थ्रू चीज़ों को देखने हुए, मतलब जो भी जजमेंट्स वगैरह है वो इसी एक्ट का सहारा लेती हैं। इसके अलावा अगर कोई डिस्प्यूट है जो फाइनली सेटल वगैरह हो जाता है वो भी इसके अंडर में नहीं आएगा। Any conversion of such place affected before such commencement of the acquisition. Penalty वगैरह के बारे में भी यहाँ पर चीज़ें की गई हैं, बट हमारे लिए ज़्यादा कुछ खास है नहीं। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए और डिटेल चाहिए then you can watch these two videos, और काफ़ी अच्छे तरीके से, काफ़ी डिटेल तरीके से बताया गया है truth of Gyanvapi and places of worship act. आप इन दोनों को चेकआउट कर सकते हैं on the YouTube. You can search the title and, uh, effectively you will get the link. Next article is related with the hate speech. Hate speech कई सारे, uh, रैलीज में या फिर कुछ, uh, जो भी स्पीकर होते हैं तो हेट स्पीच का कई बार सहारा ले लेते हैं अपनी इमेज को बढ़ाने के लिए और साथ-साथ में दूसरे की इमेज को डाउन करने के लिए। यह आज का एक तरीका भी बन चुका है कि अगर आप अपनी, अपनी बातों को दिखाना चाहते हैं तो आप दूसरे की बातों को नलीफाई कर दीजिए। आप अपनी एक खास बात को मत बताइए, दूसरे की जो कमी है उसको बताना शुरू कर दीजिए। ये एक हेट स्पीच के ही अंतर्गत आ जाता है। This is actually the negative connotation, ये निगेटिव केस में आता है मेनली। तो कहीं ना कहीं ये एक रिलीजियस ग्रुप में एक, अ, गलत तरीका प्रोवाइड कर, मतलब कि गलत एक, अ, इमेज जाती है और लोग इससे, अ, काफ़ी वायलेंट भी हो सकते हैं और तमाम तरीके होते हैं। इस हेट स्पीच का जरिया केवल और केवल बातों से, स्पीचेस से या freedom of speech and expression से नहीं होता, बल्कि ये image, cartoon, meme, objects, gesture किसी भी तरीके से हमें देखने को मिल सकती है। इनफैक्ट, आप लोगों ने देखा भी होगा Charlie Hebdo case, most probably आप लोगों ने सुना होगा फ्रांस का, that is also part of hate speech you would say. कई सारे जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स भी आए थे, जैसे प्रवासी, अ, भलाई संगठन, अ, जो कि, अ, 2014 में केस आया था, यहाँ पर भी सेम इसी तरीके के हेट स्पीच के बारे में बात की गई है। श्रेया सिंघल केस जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है राइट टू प्राइवेसी को लेकर के, और अमीश देवगन के केस 2020 में जो कि एक न्यूज़ रिपोर्टर है बेसिकली, उससे भी रिलेटेड एक केस आया हुआ था। ये सभी हेट स्पीच का ही मेन केस आता है।
कई सारे यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी दिए गए हैं। Article number, article number 19 sub clause 2 जहां पर बोला गया है कि, अ, freedom of speech and expression होना चाहिए, लेकिन हमेशा public order, incitement to the offence and security of the state को ध्यान में रखते हुए ये आर्टिकल दिया गया, यानी कि इसके थ्रू आपके आर्टिकल नंबर 19 को कर्टेल किया जा सकता है। इसके अलावा भारतीय न्याय संहिता दैट इज आईपीसी, यहाँ पर भी चीज़ों को बताया गया है। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 जो कि चुनावी रैलीज और जितने भी, आ, मतलब इलेक्शन के दौरान में चीज़ें होती हैं, स्पीचेस वगैरह के बारे में, उसको यहाँ पर कवर करता है। Protection of civil right act 1955, यहाँ पर अनटचेबिलिटी और जितने भी, आ, साइन, सिंबल या रिटर्न चीज़ें होती हैं उसको यहाँ पर रोका गया है, मना किया गया है हेट स्पीच के नाम पर। इसके अलावा religious institution prevention of misuse act 1958, ये भी प्रोहिबिट करता है रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को कि आप यहाँ पर अपने जो रिलीजियस प्रीमाइसेस होते हैं वहाँ पर हार्मनी के लिए यूज़ करेंगे, यहाँ पर हेट स्पीच को फैलाने के लिए यूज़ नहीं करेंगे। छोटी मोटी चीज़ें और भी हैं न्यूज़ आर्टिकल्स में, जैसे शेड्यूल नंबर 8, शेड्यूल नंबर 8 लैंग्वेज से रिलेटेड है। यहाँ पर लैंग्वेज 22, अ, जो हमारी लैंग्वेजेस हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज है, उसके बारे में बताया गया है। शुरुआत में अगर बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन, जब शुरुआत शुरुआत में बात करेंगे तो 14 लैंग्वेज, 14 लैंग्वेजेस हुआ करती थी, लेकिन बाद में समय के साथ में बढ़ते बढ़ते ये 22 हो गई हैं। यहाँ पर अमेंडमेंट ध्यान रखना है। ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1967 में आई थी, उसमें सिंधी को ऐड किया गया था। सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1992 में कोंकणी, मैथिली और नेपाली को ऐड किया गया। और बानवे, नाइन्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003, यहाँ पर सैंथली, डोगरी, मैथिली और बोडो इनको भी इंक्लूड किया गया है। ध्यान रखना है ये तीनों काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आए हैं इससे और आने की संभावना भी हमेशा बनी रहती है। रिसेंट में अभी ये न्यूज़ में क्यों आया है? अभी रिसेंट में हुआ ये है कि उड़ीसा गवर्नमेंट ने कोई लैंग्वेज जो है उसको, अ, 8 शेड्यूल में ऐड करने के लिए प्रपोजल दिया है। आखिर में फ़ायदा क्या होता है? ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में अगर बात करते हैं तो कुछ बेसिक्स जरा देख लेते हैं हम लोग। अगर हम लोग बात करें कि हमारे इंडिया का नेशनल लैंग्वेज क्या है, राष्ट्रीय भाषा क्या है, हिंदी नहीं, हिंदी नहीं है। इनफैक्ट हमारे राष्ट्रीय भाषा कोई नहीं है, नन ऑफ द एबव। लेकिन हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है, हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों ही है। शुरुआत शुरुआत में जब इंडिपेंडेंट हुए थे तो सारी चीज़ें हमारी इंग्लिश में थी, सारी वर्किंग, सारी प्रोसेसिंग सब कुछ इंग्लिश में हुआ था। तो ये कहा गया चलो ठीक है, वी विल प्रमोट हिंदी, लेकिन इंग्लिश को 1965 तक के लिए रख लेते हैं। फिर बाद में 1963 का एक ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट आता है जो ये बोल दिया कि इंग्लिश को इनफाइनाइट टाइम के लिए यूज़ किया जाएगा। स्टेट को ये अधिकार दिया गया कि they can choose their own language, जो भी वहाँ की लोकल लैंग्वेज होगी उसको ऐड किया जा सकता है। जुडिशरी को अगर सुप्रीम कोर्ट में बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर इंग्लिश चलती है, लेकिन अगर हाई कोर्ट या लोकल कोर्ट में आ जाते हैं तो स्टेट लेजिस्लेचर डिसाइड करता है कि कौन सी लैंग्वेज यहाँ पर यूज करनी है। ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर एक राष्ट्रपति को बोला गया है कि आपको एक कमीशन अपॉइंट करना होगा। 1955 और 1960 में पाँच पाँच साल के अंतर पर बेसिकली ये बोला गया था कि आपको, आ, मतलब लाना होगा, जिससे हिंदी भाषा का जो इस्तेमाल है वो बढ़ सके और इंग्लिश का इस्तेमाल कम किया जा सके। 1955 में राष्ट्रपति इसी ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन के आ, मतलब यूज़ करते हुए खेर कमेटी को अपॉइंट करते हैं। फिर दो साल बाद उन्नीस सौ सत्तावन में पंत कमेटी लाया जाता है। 1960 में कुछ हुआ नहीं, लेकिन उन्नीस में सीधे ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट ला दिया गया। इस ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट में यह बोल दिया गया कि इंग्लिश को इनफाइनाइट टाइम के लिए यूज किया जाएगा। साथ साथ में एक कमेटी बनाई गई, committee of parliament on official language. इस कमेटी ने पहली मीटिंग की 1976 में। 30 मेंबर होते हैं, 20 मेंबर लोकसभा से और 10 मेंबर राज्यसभा से। ये जो ऑफिशियल लैंग्वेज की बातें हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंतर्गत आती है और इसीलिए चेयरमैन इसके बनाए गए थे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। जो भी होम मिनिस्टर हैं वो यहाँ पर चेयरमैन के तौर पर रहेंगे। ऐसा कोई लॉ नहीं है, लेकिन ये जस्ट एक कन्वेंशन के तौर पर यहाँ पर बना करके रखा गया है। इसके अलावा आर्टिकल नंबर 343, आर्टिकल नंबर 351 एंड आर्टिकल नंबर 350 बी, इन तीन आर्टिकल्स को जरा आप लोग ध्यान रखिएगा। These are important articles. Article number 343, 351 and 350 B. दो इंस्टीट्यूशन है ध्यान रखना है, central institute of Indian language जो कि मैसूर में है और यहाँ पर इंडियन लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए बोला गया है। दूसरी होती है डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लैंग्वेज जो कि गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है और यहाँ पर हिंदी को प्रमोट करने के लिए बोला गया है। यहाँ पर इंडियन लैंग्वेज है, बहुत सारी इंडियन लैंग्वेज है, यहाँ पर हिंदी को प्रमोट करने के लिए बोला गया है। दिस इज गृह मंत्रालय और हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करेगा। एक और चीज होती है classical language. Classical language official language या शेड्यूल एट से अलग होती है, डिफरेंट होती है। ये 2004 में बनाई गई थी। क्लासिकल, जहां पर क्लासिकल जो मतलब कि जिसकी अपनी पुरानी अपनी एक इतिहास है, जिसका अपना 1500 हजार साल पुराना अपना एक इतिहास है, उस इतिहास के बेसिस पर अल्टीमेटली यहाँ पर मतलब जो क्लासिकल लैंग्वेज है उसको बनाया जाता है। अब इस ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में अगर बात किया जाए तो जैसे तमिल हो गई जो तमिलनाडु में हो गई, यहाँ पर तमिल हो गया। इसके अलावा मलयालम में केरला हो जाती है। इसके अलावा कर्नाटक में बात करते हैं तो कन्नड़ा हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आंध्रा एरिया में आ जाते हैं तो ये तेलुगु वगैरह चल जाती है। और बाकी का उड़िया, उड़िया एक एरिया ले लीजिए तो दिस इज उड़िया। बाकी जितना बचा यहाँ पर प्योर ये संस्कृत रीजन मेनली कहा जाता है और इसी वजह से तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम एंड उड़िया, ये छह लैंग्वेज को यहाँ पर क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया। दिस इज इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना है। इसके खास बात मतलब इसके बेनिफिट्स क्या है। एक, यूनिवर्सिटी में पहली बात डिपार्टमेंट खुल जाता है ऑफिशियल लैंग्वेज को ले, मतलब क्लासिकल लैंग्वेज को लेकर के। दूसरा फायदा इसका, दो अवार्ड ओपन हो जाते हैं अवार्ड देने के लिए, और साथ साथ में फाइनेंशियल असिस्टेंस मिल जाती है, तो फाइनेंशियल भी हेल्प मिल जाती है to explore more in these classical languages. तो ये मेन यहाँ पर चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। शेड्यूल 9 के बारे में देख लेते हैं। झारखंड ने अभी uh, अपना एक नया बिल निकाला है, नई चीज़ें निकाली हैं, जिसमें कहा गया है कि कुछ नए भी चीज़ों को ऐड कर दिया जाना चाहिए शेड्यूल नंबर 9 में। What is this schedule number 9? Schedule number 9 actual में प्रॉपर्टी को लेकर के जब मैटर चल रहा था तो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए एक लिस्ट ऐड कर दिया गवर्नमेंट ने, यानी कि पार्लियामेंट ने एक नया लिस्ट ऐड कर दिया और उस लिस्ट में यह बोला गया कि अब से हम लोग एक एक मतलब प्रॉपर्टी के एक एक लॉ को लेकर के हम लोग नहीं आएंगे और पार्लियामेंट में पास नहीं कराएंगे। हम लोगों ने लिख दिया शेड्यूल नंबर 9 और फिर अट-, मतलब एक आर्टिकल भी ऐड कर दिया गया आर्टिकल नंबर 31 ए के अंतर्गत, और ये बोल दिया गया कि जो भी लॉ शेड्यूल नंबर 9 के अंतर्गत लेकर के आया जाएगा वो ऑटोमेटिकली मान लिया जाएगा अंडर मतलब कि आर्टिकल नंबर 31 ए। ये बात बोल दी गई, चलो ठीक है। फिर अन-, अब यहां पर कई सारे एक्ट ला दी, मतलब कई सारे यहां पर लॉ ला दिए गए थे। इनफैक्ट शुरू में अगर बात करें तो कुछ शुरुआत में अगर देखें तो बहुत कम लॉज वगैरह हुआ करते थे, कुछ 13-14 लॉ हुआ करते थे। धीरे धीरे इनकी संख्या बढ़ करके 284 लॉ हो गई। इतने सारे हो गए जो कि शेड्यूल नंबर 9 में ऐड कर दिए गए। बाद में पता ये चला, कोर्ट ने इसकी जुडिशियल रिव्यू की और ये कहा कि यार देखो ऐसा है कि आप इस तरीके का काम नहीं कर सकते हैं, you need to, uh, verify, you need to take it through parliament. लेकिन फिर यहां पर, uh, कोर्ट ने ये बोला, मतलब court in the sense parliament ने ये बोला आर्टिकल नंबर 31 डी के तहत कि इस चीज की जुडिशियल स्क्रूटनी की जरूरत नहीं होती है। इसे चैलेंज किया गया I R Coelho case में, एंड, uh, यहां पर यह बोला गया कि शेड्यूल नंबर 9 में 8 अप्रैल 24, ये 1973 केशवानंद भारती केस वाला टाइम है, यहां पर यह बोला गया कि कोई भी आप शेड्यूल या किसी भी तरीके से आप आर्टिकल शेड्यूल नंबर 9 में कोई ऐड करेंगे कोई भी चीज तो वो कोर्ट के जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत आएगी। तो 31 डी का तो काम ही समाप्त हो गया यहां पर। तो ये I R Coelho को इस, this is actually giving the power to court to scrutinise this schedule number 9। Schedule number 9 को यहां पर स्क्रूटिनाइज करने का एक यहां पर लॉ दे देता है। तो बेसिकली जुडिशियल रिव्यू को देखें तो जुडिशियल रिव्यू ने कभी भी विस्डम को नहीं रोका है। विस्डम का मतलब कि पार्लियामेंट आप अपना काम करो, लॉ बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, दिस इज योर विजडम। लेकिन इसके पीछे की जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है, इसके पीछे का जो संवैधानिक दर्जा है, वो जरूर हम जांचेंगे, उसको हम जरूर देखेंगे। तो कोर्ट जुडिशियल रिव्यू के थ्रू एक्चुअल में कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी ऑफ द लॉ को चेक करता है, न कि विस्डम ऑफ द लॉ को लेकर के। छोटे मोटे कुछ एक्ट बनाए गए हैं, जैसे कि राइट टू साइलेंस हो गया। तो राइट टू साइलेंस ये फंडामेंटल राइट माना गया है और ये बेसिकली जो भी, अ, आर्टिकल नंबर 20 के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि तीन चीज़ें होती हैं मेनली। एक होता है आपका नो डबल जियोपार्डी हो गया या फिर सेल्फ इंक्रिमिनेशन हो गया। तो ये जो चीज़ें होती हैं उसके अंतर्गत ही राइट टू साइलेंस को भी रखा गया है कि अगर बंदा नहीं बोलना चाहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ये इस तरीके से चीज़ें आ जाती हैं। तो राइट इज नॉट अवेलेबल, किस चीज़ में अवेलेबल नहीं है? कस्टम एक्ट में ये अवेलेबल नहीं है। इसके अलावा फेमा एक्ट है, वहां पर भी अवेलेबल नहीं है। यू नीड टू स्पीक, यहां पर आपको बताना पड़ेगा। एक केस है नंदिनी सतपथी का, और यहां पर कोर्ट ने यह चीज़ बोली है कि दे, अ, मतलब कि कोर्ट को has the limitation limit of the police station, यहां पर आर्टिकल नंबर 20, अ, सब क्लॉज 3 के तहत में ये बोला गया है। तो राइट टू साइलेंस, अ, हो सकता है सीधे क्वेश्चन आ जाए किस आर्टिकल से रिलेटेड है, तो आपको ध्यान रखना है this comes under article number 20 sub clause 3।
Reservation of locals in private sector, Punjab और हरियाणा ने अभी रिसेंट में 75% रिजर्वेशन दे दिया था प्राइवेट सेक्टर में। कहानी हालांकि काफ़ी कुछ है। शुरुआत में एससी और एसटी को ही केवल और केवल रिजर्वेशन दिया गया था। अब इसकी शुरुआत देखें तो पूना पैक्ट से स्टार्ट होती है, दिस इज पूना पैक्ट, और बाद में फिर फाइनली रिजर्वेशन दे दिया गया था। और this comes under article number 338, 339, ध्यान हो अगर आप लोगों को। फिर बाद में अल्टीमेटली ओबीसी के लिए अपना एक कमीशन बनाया गया और मंडल कमीशन फिर फाइनली आते हैं। मंडल कमिश्नर ने अपनी रिकमेंडेशन दी। रिकमेंडेशन देने के बाद में यहाँ पर जॉब में, एम्प्लॉयमेंट में, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में यहाँ पर ओबीसीज को रिजर्वेशन देना शुरू कर दिया गया। बाद में इस चीज़ को एक्सटेंड कर दिया गया, 2007 से एक्सटेंड कर दिया गया एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में भी, और फिर फाइनली यहाँ पर ओबीसीज को भी दिया गया। बाद में यहाँ पर अमेंडमेंट की गई और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी भी निकाला गया, इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन है उन लोगों को भी रिजर्वेशन दिया गया। कई सारे स्टेट हैं उन लोगों ने वुमेन को रिजर्वेशन दे करके रखी गई है। इंदिरा साहनी केस है जहाँ पर 50% का एक कैप लगा करके रखा गया था, बट हालांकि उसका कुछ वो जस्ट एक गाइडलाइन के तौर पर था। तो फिलहाल अभी पंजाब और हरियाणा आ, आ, मतलब यहाँ पर जो है रिजर्वेशन के बारे में बात की गई है, 75% रिजर्वेशन दिया गया है to the private sector job. High court ने ये डिक्लेयर किया कि this is unconstitutional and violative of fundamental right, और 75% रिजर्वेशन टू द लोकल ये काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। और ये कहा गया है कि कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को भी ये इंटरफियर कर रहा है। सो एक छोटी सी बात थी जो आप लोगों को ध्यान रखनी है, और ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, पूरा चैप्टर नंबर 1 हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। एक छोटी सी बात और भी है, रंगनाथ मिश्रा कमेटी हो गई। रंगनाथ मिश्रा कमेटी ये national commission for religious and linguistic minority के नाम से जानी जाती है। कई सारे इश्यूज हैं जो कि लिंग्विस्टिक और रिलीजियस माइनॉरिटी को लेकर के हैं, और इसी चीज़ को लेकर के यहाँ पर इन्होंने अपनी एक रिकमेंडेशन दी हुई है। तो बस आपको ध्यान रखना है रंगनाथ मिश्रा कमेटी किससे रिलेटेड है, तो this is related with linguistic and religious minority को लेकर के। इसके अलावा लास्ट आर्टिकल है आपका राइट टू वॉक। तो पंजाब ने पहला स्टेट ऐसा बन गया है जो राइट टू वॉक को बोला है, और यहाँ पर एनएचएआई को बोला गया है कि वो अपने फुटपाथ, साइकिल ट्रैक्स वगैरह बना करके रखेंगे। तो ये हमारा लास्ट आर्टिकल था। तो इसी के साथ में हमारा पहला चैप्टर खत्म हो जाता है। चैप्टर नंबर 2, जहां पर हम लोग बात करने वाले हैं functioning of parliament, state legislative assembly and local government के बारे में। ये वो आर्टिकल्स हैं जो हम लोगों को डिस्कस करना है, तो वन बाय वन करके जरा फटाफट डिस्कस करना शुरू करते हैं। नो कॉन्फिडेंस मोशन। अभी रिसेंटली यूनियन गवर्नमेंट को नो कॉन्फिडेंस मोशन फेस करना पड़ा था मानसून के सेशन में। अब ये नो कॉन्फिडेंस मोशन जो अपोजिशन होती है वो बेसिकली गवर्नमेंट को सेंसर करने के लिए लेकर के आती है और कॉन्फिडेंस चेक करने के लिए लाया जाता है। हालांकि प्रेजेंट कंडीशन में नो कॉन्फिडेंस क्यों लाया गया है ये तो खैर अपोजिशन पार्टीज ही जाने, लेकिन खैर इसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिटेल्स है जरा उसके बारे में हम लोग जरा डिस्कशन कर लेते हैं। सो नो कॉन्फिडेंस मोशन ये एक लेजिस्लेटिव रेजोल्यूशन के तौर पर लोकसभा में लाया जाता है, जहां पर अपोजिशन गवर्नमेंट की मेजॉरिटी को चेक कर रही होती है। गवर्नमेंट की अगर मेजॉरिटी नहीं निकल आती है तो फिर उसे रिजाइन करना पड़ता है। नो कॉन्फिडेंस मोशन केवल और केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है। उसका कारण ये है क्योंकि आर्टिकल नंबर 75 में ये चीज़ बोली गई है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं they are collectively responsible to the Lok Sabha only. Lok Sabha को ही केवल और केवल ये लोग रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से अगर हम स्टेट लेजिस्लेचर और स्टेट गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो आर्टिकल नंबर 164 में भी सेम यही सारी चीज़ें कही गई हैं। Rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha, इस यहाँ पर भी सेम यही नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में बात किया गया है। ध्यान आपको ये रखना है, no confidence motion as such constitution में मेंशन नहीं किया गया है, ये रूल बुक में यहाँ पर हमें मेंशन मिल जाता है, लेकिन ये कहीं ना कहीं एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में ही यहाँ पर बात की जाती है। किस ग्राउंड पे आखिर में ये नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है, एज सच इसका कोई भी ग्राउंड नहीं है, बस ये सेंसर करने के लिए होता है। अगर अपोजिशन को लगता है कि गवर्नमेंट की मेजॉरिटी नहीं है तो फिर ये नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा सकता है। इसमें स्पीचेस को लेकर के बात करें तो कोई ग्राउंड नहीं बनता है जहां पर कोई स्पीच दे या फिर कुछ भी दे। मोशन लाना होता है, मोशन के बाद उसके बाद आपका वोटिंग हो जाती है, देख लिया जाता है whether there is a majority of the government और नॉट, और फिर अल्टीमेटली गवर्नमेंट कंटिन्यू होती है या फिर गवर्नमेंट का फॉल डाउन हो जाता है। अब एक बार आपने नो कॉन्फिडेंस मोशन अगर ला दिया तो उस सेशन में आप वापस से नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं ला सकते हैं, यानी कि छः महीने का आपको एक पीरियड मिलता है नो कॉन्फिडेंस लाने के लिए, अकॉर्डिंग टू द अगर कॉन्स्टिट्यूशन बात करते हैं तो, क्योंकि छः महीने में मिनिमम एक बैठक तो करानी ही होती है, तो इसी वजह से कहा जा सकता है कि छः महीने का एक पीरियड मिल जाता है नो कॉन्फिडेंस के लिए। अगर प्रोसेस के बारे में बात करें तो ये डायग्राम प्रोसेस के बारे में बताता है। अगर मान लेते हैं हाउस को ऐसा लगता है कि कॉन्फिडेंस नहीं है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का, तो स्पीकर को ये नो कॉन्फिडेंस मोशन के लिए लेकर के आते हैं, रेजोल्यूशन देते हैं। Member who has tabled the notice ask for leave of the house to move the motion. Speaker फिर अल्टीमेटली मेंबर को बोलते हैं कि हाँ ठीक है, ग्रांट किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। इसके लिए 50 मेंबर का मिनिमम, 50 मेंबर का मिनिमम असेंट चाहिए होता है, या कह दीजिए कि उनका एक अप्रूवल चाहिए होता है। फिर अल्टीमेटली मोशन ला दिया जाता है, डिस्कशन हो जाती है और फिर फाइनली यहाँ पर जो भी आ, मतलब आ, जो भी फॉल डाउन हुआ या फिर अप्रूवल हुआ वो चीज़ देख लिया जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल है पार्लियामेंट्री प्रिविलेज को लेकर के। तमाम केसेस हुए थे अभी रिसेंट में, जैसे महुआ मोइत्रा का भी केस हुआ था जहां पर पैसे लेकर के क्वेश्चन पूछने वाली बात हो गई थी। सिमिलरली इसी तरीके से नरसिम्हा राव का भी एक केस आया था 1998 के जजमेंट में, यहाँ पर 7 जज की एक बेंच बैठी हुई थी।
इनके केस में भी सेम यही झारखंड मुक्ति मोर्चा ब्राइबरी केस को लेकर के मैटर हुआ था कि इन्होंने भी पैसे लेकर के ब्राइबरी चार्जेस इनके ऊपर लगे हुए थे कि पैसे लेकर के यहाँ पर वोट किया गया या फिर स्पीच वगैरह दी गई है। और ये आपके आर्टिकल नंबर 105 सब क्लॉज 2 और 194 के अंतर्गत एक कह सकते हैं कि ब्रीच माना जा सकता है। ये जो 105 है ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेज देता है लोकसभा के जो मेंबर हैं उन लोगों को, और ये विधानसभा या फिर जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है यानी कि जो एमएलए लोग हैं उन लोगों को ये कलेक्टिव मतलब कि एक तरीके से, अ, स्टेट लेजिस्लेटिव प्रिविलेज दिया जाता है। तो अगर मान लेते हैं आपने ब्राइबरी पैसे लेकर के अगर इस पार्लियामेंट्री प्रिविलेज का अगर बद, मतलब, अ, एक तरीके से ब्रीच किया है तो कहीं ना कहीं ये हाउस के भी खिलाफ चला जाता है और इसी वजह से हाउस फिर या तो आपको एक्सपेल कर सकती है, हाउस से निकाल सकती है, आपकी मेंबरशिप को भी रद्द किया जा सकता है। और सेम वही केस अभी रिसेंट में महुआ मोइत्रा के साथ में भी हुआ था। पार्लियामेंट्री प्रिविलेज के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर लीगल इम्यूनिटी दी जाती है। कोई भी अगर लेजिस्लेटर है तो उसको सिविल और क्रिमिनल लाइबिलिटी रहती है। इनको जो पार्लियामेंट्री, अ, अ, जो कह लीजिए कि, अ, प्रिविलेज मिलता है वो सिविल केसेस में मिलता है, क्रिमिनल केसेस में नहीं मिलता है। पार्लियामेंट ने एज सच कोई भी कोई स्पेशल लॉ नहीं बनाया है जो कि सारे प्रिविलेज को कोडिफाई कर रहा हो। और यहाँ पर जो भी हाउस के हेड होते हैं, चाहे वो स्पीकर हो या फिर चेयरपर्सन हो, जो चेयरमैन हो, इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इनके ऊपर में सारा का सारा डिस्क्रिप्शन होता है कि वो क्या करना चाह रहे हैं। पार्लियामेंट की सोल अथॉरिटी अल्टीमेटली कहाँ चली जाती है, जो, अ, मतलब कोर्ट के, मतलब कह लीजिए कि जो स्पीकर है, हाउस है, उसके हाथ में चली जाती है। Member of the house can raise a question involving a breach of privilege with the consent of chairman और स्पीकर। अब यहाँ पर 5 सोर्सेज के बारे में बताया गया है जो कि पार्लियामेंट्री प्रिविलेज के बारे में बात करते हैं। एक आर्टिकल नंबर 105 जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है, 194 जो कि स्टेट के लेजिस्लेचर के प्रोविजंस के बारे में बात करता है। 105 में ही ये बात बोली गई है कि कोई भी person is not liable with respect to the publication of any report, paper, vote और प्रोसीडिंग बाय और under the authority of either house of parliament. बिना मंजूरी के कुछ भी आप छाप नहीं सकते हैं। Similarly freedom of speech and expression दिया गया है, मतलब को मतलब कि हाउस में दिया गया किसी भी तरीके का भाषण, कोई भी अगर बात कही जाती है तो वो कोर्ट में एडमिसिबल नहीं होती है। यहाँ पर फ्रीडम ऑफ स्पीच का एक फंडा दिया गया है। सिमिलरली आर्टिकल नंबर 121 में भी सेम वही चीज़ है कि को-, जज के द्वारा किया गया कोई भी काम पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं होगा। आर्टिकल नंबर 122 में भी सेम इसी तरीके के पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग के बारे में बोला गया है कि यहाँ पर किसी तरीके की रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगी, मतलब कि this restrict the court from inquiring the validity of any proceeding in the parliament. ना तो पार्लियामेंट कोर्ट के प्रोसीडिंग में दखलंदाजी करेगा, ना ही कोर्ट पार्लियामेंट में करेगा। अब ये जो बेसिकली प्रिविलेज दिए गए हैं ये चार चीज़ों को इंश्योर करने के लिए किया गया है ताकि मतलब जो freedom of speech and expression है वो भी आपका मेंटेन रहे। इसके अलावा अटेंडेंस ऑफ पार्लियामेंट्री सेशंस हुआ करे, carry out functions independently and effectively of both the house without any interference, कोई रोक टोक नहीं होना चाहिए, कोई दखल अंदाजी नहीं होनी चाहिए, और अथॉरिटी की डिग्निटी और लेजिस्लेचर को यहाँ पर मेंटेन किया जा सके। पार्लियामेंट के द्वारा कई सारे लॉ भी बनाए गए हैं, जैसे कि फ्रीडम फ्रॉम अरेस्ट। अब ये जो मतलब कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 है, यहाँ पर बोला गया है कि जो भी लेजिस्लेटर होगा, कोई भी एमपी या एमएलए होगा, उसको 40 दिनों तक हाउस शुरू होने और हाउस खत्म होने तक किसी भी सिविल केस में इम्यूनिटी रहेगी, उसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। लेकिन ये क्रिमिनल केस में नहीं होता है। एक सीरीज आई थी महारानी, अगर आप लोगों ने देखा हो तो महारानी सीरीज आप लोगों ने देखा होगा। यहाँ पर जो सीएम होते हैं, बिहार के सीएम होते हैं, उनका हाउस अरेस्ट मतलब हा, मतलब हाउस से ही अरेस्ट करके भेजा जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट मतलब यहाँ से आप चीज़ों को देख सकते हैं। इसके अलावा rule of both the house के बारे में अगर बात करें तो privilege based on the rule of procedure and precedence, parliament के पास में अपना एक राइट होता है जिससे वो इन, मतलब कि अरेस्ट, डिटेंशन या किसी भी चीज़ की जो इंफॉर्मेशन होती है वो दी जा सकती है। तो राइट टू एक्सक्लूड स्ट्रेंजर, बाहर के जो लोग होते हैं उनको पार्लियामेंट में आने से रोका जा सकता है। हो सकता है कि वहां पर एक सीक्रेट सिटिंग भी की जाए। इसके अलावा पार्लियामेंट्री कन्वेंशन और जुडिशियल इंटरप्रिटेशंस वगैरह भी यहाँ पर इंक्लूड किए जाते हैं। प्रिविलेज कमेटी एक बना करके रखी गई है। अब ये जो प्रिविलेज कमेटी है वो दोनों में है, लोकसभा में भी है, राज्यसभा में भी है। लोकसभा में 15 मेंबर की होती है जबकि राज्यसभा में 10 मेंबर की होती है। इसके जो चेयरमैन रहेंगे, राज्यसभा के चेयरमैन रहेंगे हेड, एंड सिमिलरली इसी तरीके से लोकसभा में जो स्पीकर रहेंगे वो हेड के तौर पर काम करते हैं। किया क्या जाता है, बस इन्वेस्टिगेट किया जाता है ब्रीच ऑफ द प्रिविलेज अगर कहीं हुआ है या नहीं हुआ है, दैट्स इट। यही चीज़ मेन यहाँ पर देखी जाती है, इसी चीज़ को किया जाता है। एक होती है कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस। जैसे कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट होती है वैसे ही कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस होती है। हाउस की बातों को नहीं मानना, हाउस के जो भी ऑर्डर या फिर हाउस ने जो भी चीज़ बोली उसको नहीं मानने से या कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस मान लिया जाएगा। Obviously it is different from breach of privilege. Breach of privilege में क्या हो रहा है कि जो यहाँ पर पार्लियामेंटेरियन है उसने अपने अधिकारों का मिसयूज किया है, और जबकि कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस में कंटेम्प्ट यानी कि स्पीकर ने जो कुछ बोला उसको आप नहीं मान रहे हैं अगर, यानी कि आ, स्पीकर की या तो आपने बेइज्जती कर दी, डिफेमेशन कर दिया, तो वो कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस में आ जाता है। It is an act और omission which obstruct और has the tendency to obstruct either house of parliament या member official in performance of their function. Parliament sole authority है ब्रीच या कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस को देखने के लिए। यहां पर कोर्ट इंक्वायरी कराने की जरूरत है सच नहीं होती है। हाउस कैन कमिट और एन ऑफेंडर टू कस्टडी और प्रिजन, क्योंकि यहां पर कोर्ट मतलब जैसे कोर्ट में होता है सेम वैसे ही कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस के भी केस में होता है। यहां पर भी ये कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस के नाम पर इनको इम्प्रिजन किया जाता है, जेल भेजा जा सकता है। अगर कोई एमपी गिल्टी पाया भी जाता है तो उसकी मेंबरशिप को भी पूरी तरीके से सस्पेंड किया जा सकता है।
लॉ मेकर्स के एक्सपल्जन को लेकर के यहाँ पर कुछ केस बताए गए हैं। अभी रिसेंटली लोकसभा में एक मेंबर को मतलब गिफ्ट वगैरह लेने और इलीगल ग्रेटिफिकेशन के नाम पर हटा दिया गया है, मेंबर हटा दिया गया है। कुछ यहाँ पर लॉज हैं, उनके बारे में जरा बात कर लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस क्या बताया गया है? ब्रीच ऑफ प्रिविलेज को लेकर के बोला गया है। अगर मान लेते हैं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है या फिर कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस किया जा रहा है तो सिंपल मेजॉरिटी से एक रिजोल्यूशन लेकर के आया जाएगा और हर एक हाउस से उसको पास करा करके इसकी जो मेंबरशिप होगी उसको रद्द कर दिया जाएगा। सिमिलरली कुछ लीगल बेसिस भी बोले गए हैं, जैसे प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास में पावर होती है मेंबर के जो भी मतलब to force a member to withdraw from the house, उनको मतलब विड्रॉ किया जा सकता है। सिमिलरली अगर एक्सट्रीम मिसकंडक्ट अगर हो रहा है तो हाउस के पर्सन को अगेन उसकी मेंबरशिप को रद्द किया जा सकता है। एक एथिक्स कमेटी बना करके रखी गई है लोकसभा के द्वारा। यहाँ पर पंद्रह मेंबर के लोग होते हैं, स्पीकर यहाँ पर इसके हेड ऑफ द कह लीजिए कि इस कमेटी के होते हैं। ये लोग बस चेक करते हैं कि एथिकल मैनर में सारी चीज़ें होती रहे, अगर कोई अनएथिकल चीज़ें हो रही हैं तो उसको सेंसर किया जाएगा। Recommendation and formula code for the conduct of the members, ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। जो पहली एथिक्स कमेटी बनाई गई थी लोकसभा की वो 2000 में बनाई गई थी और राज्यसभा की 1997 में बनाई गई थी। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर होगा आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए कि पहली एथिक्स कमेटी कब बनाई गई है, लोकसभा में या फिर राज्यसभा में। यहाँ पर rules and procedure and conduct of the business को कंपेयर किया गया है लोकसभा और राज्यसभा। बस कंपैरिजन देखना है, ये रूल नंबर वगैरह याद करने की जरूरत एज सच नहीं है। यहाँ पर लोकसभा में अगर बात किया जाए तो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है वो एमपी को विड्रॉ कर सकता है रिमाइंडर ऑफ द डे के लिए, यानी कि जस्ट लाइक एडजर्नमेंट जिस तरीके से होती है तो वही एडजर्नमेंट का केस यहाँ पर है, किसी एक पर्सन को उस दिन के लिए रेस्ट्रिकेट किया जा सकता है। सिमिलरली इसी तरीके से चेयरमैन जो होंगे राज्यसभा के वो भी विड्रॉ कर सकते हैं immediately for the disorder conduct. दूसरी होती है just like adjournment sine die होती है, वैसे यहाँ पर भी है कि remainder period of the session के लिए यहाँ पर ये इनको सस्पेंड किया जा सकता है। वही अगर राज्यसभा के केस में बात करें तो यहाँ पर एक मोशन लाया जाएगा suspending of the suspending the member disregarding chair's authority और abusing the rule for a period not exceeding the remainder of the session. तो जो भी सेशन का बचा हुआ पीरियड है उसके लिए ही केवल और केवल किया जा सकता है। इसके बाद होती है रूल जो 374 ए बोला जा रहा है, इसमें बोला गया है speaker to name an MP who will then automatically stand suspended for five day और remainder part of the session whichever is less. तो ये चीज़ें की गई है और यहाँ पर लोकसभा के बजाय राज्यसभा में ऐसा कोई चीज़ नहीं किया जा सकता, ऐसा कोई मोशन वगैरह नहीं लाया जाता है। तो केवल और केवल कुछ बेसिक डिटेल्स है जिनके बारे में एक बार देख लीजिएगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट खास तो नहीं है, बट एक बार गो थ्रू कर लेने में क्या ही जा रहा है। आर्टिकल 122 ऑफ indian constitution के अगर बारे में बात करें तो यहाँ पर पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग के बारे में बोला गया है कि यहाँ पर जो कोर्ट होगी वो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग को इंक्वायर नहीं करेगी। राजा रामपाल एक केस हुआ था, ये एक इंपॉर्टेंट केस है नाम ध्यान रखने के लिए। यहाँ पर कोर्ट ने बोला था एक्सपल्जन ऑफ द राजा रामपाल के लिए, और अगेन फिर वही चीज़ थी कि पार्लियामेंट्री जो स्क्रूटिनी थी वो करना था, लेकिन the proceeding tainted by the substantial illegality are open to judicial scrutiny.
तो कहीं ना कहीं अगर मान लेते हैं कोर्ट इंक्वायरी करना चाहती है तो नॉर्मल केसेस में तो नहीं, लेकिन स्क्रूटिनी के केस में अगर करना चाहे तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी और कहीं ना कहीं ये चीज़ की भी जा सकती है। Expulsion and disqualification are not the same. Expulsion का मतलब होता है निकाल देना, डिस्क्वालिफिकेशन का मतलब होता है उसकी मेंबरशिप को ही रद्द कर देना क्योंकि वो हटाया जा गया है। Disqualification representation of peoples act 1951 में बात करती है, टेंथ शेड्यूल में बात किया जाता है और आर्टिकल 102 एंड 191 में बात किया जाता है। अब डिस्क्वालिफिकेशन आ ही गया है तो एंटी डिफेक्शन के बारे में भी बात कर लेते हैं। सो एंटी डिफेक्शन का मतलब होता है किसी एक एमपी या फिर एमएलए को एंटी डिफेक्ट कर देना, यानी कि उसकी मेंबरशिप को रद्द कर देना। क्यों? क्योंकि वो पार्टी के हाउस के खिलाफ गया है, इस वजह से। तो एंटी डिफेक्शन में अभी रिसेंट में यही हुआ है कि महाराष्ट्र के जो स्पीकर हैं इन्होंने डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ एमएलए के सारे केसेस को, सारे पिटिशंस को लाइन से डिसमिस कर दिया है। अब ये टेंथ शेड्यूल में इसको ऐड किया गया है फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1985 के द्वारा ये ऐड किया गया था। और ये ऐड एक्चुअली किया गया था, एक साहब थे आया राम गया राम के नाम से, बेसिकली वही जो ऊपर अभी केस हुआ था उसी राम राम के ही केस में। यहाँ पर हुआ यही था कि कभी ये बंदा जो होता है एक पार्टी को ज्वाइन कर रहा था, फिर अगले दिन दूसरे पार्टी को ज्वाइन कर रहा है, फिर तीसरे, तो कहीं ना कहीं पार्टी इन पावर जो थी वो बदलते आ रही थी और ये साहब हमेशा लगातार अपना कैबिनेट संभालते रह रहे थे। तो यहाँ पर रूल बनाया गया कि कोई एक मेंबर अगर वॉलंटियर बेसिस पर अपनी पार्टी की मेंबरशिप को त्याग देता है या फिर हाउस के खिलाफ जा करके, मतलब पार्टी के खिलाफ जा करके वो वोट करता है, यानी कि विप के खिलाफ जा करके अगर वोट करता है, विप जारी की जाती है पार्टीज के द्वारा, ये एक डिसिप्लिनरी तौर पे ही किया जाता है कि पार्टी के डिसिप्लिन के साथ रहे, या फिर कोई इंडिपेंडेंट मेंबर अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेता है, कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर आफ्टर सिक्स मंथ एक्सपायरी के बाद अगर कोई ज्वाइन करता है, तो ये सब डिस्क्वालिफिकेशन के एक आ, कह सकते हैं कि डिस्क्वालिफिकेशन का एक मैटर बन जाता है। यहाँ पर एक्सेप्शन ये दिया गया है कि अगर मान लेते हैं किसी पार्टी के दो थर्ड, मतलब कि टू थर्ड पर्सन अगर किसी दूसरे पार्टी में ज्वाइन हो जाते हैं तो फिर यहाँ पर किसी तरीके का डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगेगा। डिस्क्वालिफिकेशन की जितनी भी चीज़ें हैं वो स्पीकर के डिस्क्रिप्शन पे होती है, स्पीकर के हाथ में होती है सारी चीज़ें कि क्या करना है कैसे करना है। लेकिन यहाँ पर कोई टाइम लिमिट का नहीं फंडा दिया गया है, कोई प्रोविज़न नहीं है टाइम लिमिट का कि इतने समय में जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसके मैटर को देख लेना है या फिर हटा देना है या जो भी करना है। एक केस आया था किहोतो होलोहन का केस, कि तो किहोतो होलोहन 1992 में केस आया था और यहाँ पर जो एंटी डिफेक्शन का जो केस है इसको बोला गया कि ये सब्जेक्ट टू जुडिशियल रिव्यू होता है, यानी इसकी जुडिशियल रिव्यू की जा सकती है। एक और केस आया था 2020 में, दैट इज कीशम मेघचंद्र सिंह का केस। यहाँ पर डिस्क्वालिफिकेशन पिटीशन को बोला गया था एंड ये कहा गया कि नॉर्मली तीन महीने के अंदर अंदर में ये जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसको देख लेना चाहिए। ठीक है, Supreme Court also noted that the issue of partisan behaviour on the part of the speaker due to their political allegiance and suggest a permanent tribunal to decide cases under tenth schedule. ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बस ध्यान रखना है कि जो टाइम पीरियड है वो तीन महीने का सजेस्ट किया गया है, ऐसा कोई रोक टोक नहीं है लेकिन सजेस्ट किया गया है।
व्हिप क्या होती है इसके बारे में तो हम लोग बात ही कर लिए हैं। ये पार्टी का अपना एक डिसिप्लिन रखने का तरीका होता है, ब्रिटिश प्रैक्टिस से लाया गया है। इंडिया के ना तो किसी कॉन्स्टिट्यूशन में या लोकसभा या राज्यसभा किसी के रूल बुक में कहीं पर भी कुछ भी मेंशन नहीं है इस व्हिप का। ये जस्ट एक प्रैक्टिस के तौर पर हमें देखने को मिलती है। Next one is ordinance making power of president and governor. अभी रिसेंट में हम लोगों ने देखा कि जो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है वो अब काफ़ी हद तक ड्रॉप हो गई है और इस साल किसी भी तरीके का कोई ऑर्डिनेंस प्रमलगेट नहीं किया गया है। ये उन-, उनसठ साल में पहली बार ऐसा हुआ है जहां पर ऑर्डिनेंस मेकिंग नहीं की जा रही है। ऑर्डिनेंस होती क्या है? ऑर्डिनेंस होने की जो पावर है ये हमारे इतिहास से, जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट थी वहाँ से हम लोग डिराइव कर सकते हैं। ये 1861 से स्टार्ट हुआ था, फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 और 1935 में भी इसका मेंशन हमें देखने को मिल जाता है। जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती है, यानी लोकसभा सेशन में नहीं होती है, तो फिर पार, अ, मतलब ये जो लेजिस्लेटिव प्रोग्रेस है इसको आगे कंटिन्यूटी मेंटेन करने के लिए प्रेसिडेंट इमरजेंसी कंडीशन में आर्टिकल नंबर 123 एंड गवर्नर आर्टिकल 213 ये यूज करके प्रमलगेट कर देते हैं कोई ऑर्डिनेंस अगर होती है तो। इस ऑर्डिनेंस की सेम पावर होती है जैसा कि एक लेजिस्लेचर यानी कि पार्लियामेंट के थ्रू बन करके आती है, बस ये टेम्पररी नेचर के होते हैं। मतलब हाउस जिस दिन ओपन हुई, जिस दिन ओपन हुई उसके 6 हफ्ते अंदर अंदर इन लोगों को पास कराना होता है ये बिल। अगर पास नहीं होता है तो अल्टीमेटली ये लैप्स कर जाता है और जो भी इसके पावर होंगे वो सब उसी दिन से लैप्स कर जाते हैं। अगर स्टेट लेजिस्लेचर है डिसअप्रूव अगर कर देता है तो ये लैप्स कर जाता है। Ordinance can only be issued on the matter on which parliament और लेजिस्लेटर कैन मेक लॉ। अब जैसे पार्लियामेंट है तो ये अपना यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट पे बना सकता है और जो लेजिस्लेचर है वो अपने स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट पर लॉ बना सकता है। जो गवर्नर के हाथ में जो पावर होती है वो किस तरीके से होती है, गवर्नर किस किस के मतलब सेंस में अपना, आ, ये जो पावर है लेजिस्लेशन का वो यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लेते हैं कोई एक बिल, नॉर्मल कोई जो बिल जो स्टेट लेजिस्लेचर के थ्रू होकर के गुजरता है, जहां पर प्रायर सेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट की ज़रूरत होती है, जैसे मनी बिल वगैरह या फिर कुछ अल्ट्रा वायल्स वगैरह चीज़ें होती हैं जहां पर प्रेसिडेंट की परमिशन की ज़रूरत होती है, तो ऑर्डिनेंस बनाने के दौरान में भी प्रेसिडेंट की परमिशन की ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा, अगर गवर्नर किसी बिल को रिजर्व करते हैं और सेम वैसा ही प्रोविज़न अगर मान लेते हैं कि, अ, कंसिडरेशन ऑफ द प्रेसिडेंट के लिए गया है, तो यहाँ पर फिर से इनको अप्रूवल लेना पड़ेगा, यानी कि परमिशन लेनी पड़ेगी। State legislation containing the same provision would have invalid without receiving the president's assent. President के असेंट यहाँ पर जरूरी हो जाती है। यहाँ पर ऑर्डिनेंस को लेकर के तीन इंपॉर्टेंट केस है जिनका नाम आपको ध्यान रखना है। एक है आरसी कूपर केस, काफी इंपॉर्टेंट है। दूसरा है डीसी वाधवा केस और तीसरा है कृष्ण कुमार सिंह केस। हालांकि इसके डिटेल के बारे में जरूरत नहीं है, लेकिन इन जो केस की, अ, जो टाइमिंग्स है, यानी कि 1970 हो गया, 1987 हो गया और ये 1994 हो गया, ये आपको ध्यान रखना है। और ये ध्यान रखना है कि ये केस किससे रिलेटेड था, तो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर से रिलेटेड है, दैट्स इट, यही आपको ध्यान रखना है।
पार्लियामेंट को कामकाज को सही तरीके से चलाने के लिए पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज होती हैं, यानी सेक्रेटेरिएट होती है लोकसभा के लिए लोकसभा सेक्रेटेरिएट होती है और राज्यसभा के लिए राज्यसभा सेक्रेटेरिएट होता है। इसको काम करने के लिए जितने भी ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, बेसिकली ये ब्यूरोक्रेट्स होते हैं जो इनका काम करते हैं। मतलब जो भी लॉ या जो भी बिल वगैरह लेकर के जाना है वो इसी के थ्रू मतलब कि एक तरीके से फॉर्मेशन होती है, ड्राफ्टिंग यहीं पर होती है। हाल फिलहाल में अभी पार्लियामेंट ने अपना पचहत्तरवां वर्षगांठ यानी सेवेंटी फिफ्थ मतलब एनिवर्सरी कंप्लीट कर लिया है और पार्लियामेंट सेक्रेटेरिएट ने भी यही सेम प्रोसीजर प्रेसिडेंस ये बनाते हुए अपना 75 ईयर इन्होंने भी कंप्लीट किया है। आर्टिकल नंबर 98 में ये बात मेंशन की गई है कि सेपरेट सेक्रेटेरियल स्टाफ होना चाहिए लोकसभा और राज्यसभा के लिए। सिमिलरली इसी तरीके से 187 में स्टेट लेजिस्लेचर के लिए भी सेम यही सारी बातें बोली गई हैं। काउंसिल ऑफ स्टेट सेक्रेटेरिएट शुरुआत में नाम हुआ करता था राज्यसभा वाले का और पार्लियामेंट सेक्रेटेरिएट लोकसभा वाले का नाम हुआ करता था, लेकिन फिर उसके बाद से इनका नाम बदल दिया गया 1954 में और राज्यसभा सेक्रेटेरिएट और लोकसभा सेक्रेटेरिएट इसका नाम रख दिया गया है। इसके अलावा secretariat of both the houses, अब अलग-अलग सर्विस के लिए वो अपना अपना निकालते रहते हैं, चाहे वो लेजिस्लेचर का हो, एग्जीक्यूटिव का हो, ज़्यादा कुछ खास पॉइंट नहीं है, इसको स्किप भी कर सकते हैं। स्पीकर या चेयरमैन नए पोस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। Secretary general of both the house hold rank of cabinet secretary. अब जैसे एक होती है जिसको ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस बोलते हैं, यहाँ पर एक लिस्ट लगा दी गई है ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंट की। सबसे पहले नंबर पे प्रेसिडेंट आते हैं, फिर वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, गवर्नर होते हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट्स होते हैं, डेप्यूटी पीएम होते हैं, सीजेआई होते हैं, स्पीकर होते हैं, कैबिनेट सेक्रेटरीज होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं। तो ये बेसिकली लिस्ट आप लोग देख सकते हैं, ये जितनी भी चीज़ें लिखी गई हैं इससे आपका एग्जामिनेशन में काम चल जाएगा। सेक्रेटेरिएट के बारे में एक यहाँ पर स्ट्रक्चर कंपैरिजन किया गया है। लोकसभा में लोकसभा वाले ऑब्वियसली स्पीकर जो होंगे वो रहेंगे यहाँ के, एक तरीके से कह लीजिए कि गाइडेंस और कंट्रोल करने के लिए। सिमिलरली यहाँ पर चेयरमैन रहेंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव हेड के तौर पर सेक्रेटरी जनरल होते हैं, यहाँ पर भी secretary general for the Rajya Sabha. Basically ये ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। यहाँ पर इन लोगों का जो मेन काम होता है वो वही है, प्रमलगेशन या फिर जो भी डॉक्यूमेंटेशन ड्राफ्टिंग वगैरह करनी है उसके लिए यहाँ पर ये लोग हेल्प कर देते हैं। Next article is democratic decentralisation in India. Democratic decentralisation का मतलब वही है पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस और जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बनाई गई थी उसकी थर्टीएथ एनिवर्सरी है तिहत्तरवें और चौहत्तरवें अमेंडमेंट एक्ट की। यहाँ पर जो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया गया था 1992 में किया गया था और 1993 में ये फोर्स में आया था। ये डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। यहाँ से पावर का डिसोल्यूशन हुआ था, रिसोर्सेज, डिसीजन मेकिंग, फाइनेंसेस, इन सब चीज़ों को कहीं ना कहीं डिसेंट्रलाइज किया गया था और ये डिसेंट्रलाइजेशन गांधी जी का भी अपना एक आइडिया था।
Seventy third constitutional amendment act और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट अगर कंपैरिजन किया जाए तो सेवेंटी थर्ड में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में बात की गई है। पार्ट नंबर नाइन ऐड किया गया था, 243 से 243 ओ तक आर्टिकल्स ऐड किए गए हैं और 11 शेड्यूल ऐड किया गया था जिसमें 29 फंक्शंस हैं। सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में सेम वही चीज़ अर्बन लोकल बॉडीज़ के बारे में बात किया गया है, पार्ट नाइन ए ऐड किया गया था, आर्टिकल 243 पी से लेकर के आर्टिकल 243 जेड जी तक ऐड किया गया और 12 शेड्यूल और 18 फंक्शंस इसमें ऐड किए गए हैं। कई सारे और भी गवर्नमेंट स्कीम्स वगैरह स्टार्ट की गई हैं, जैसे कि राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान हो गया, जिससे कि जो पी आर आईज है उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है, उनको स्ट्रेंथन करना है। ई ग्राम स्वराज स्टार्ट किया गया था, जो कि वेब बेस्ड पोर्टल है, जहां पर प्लानिंग, अकाउंटिंग, इन सारी चीज़ों जो ग्राम पंचायत की चीज़ें उसको यहाँ पर किया जाता है। पीपल प्लान कैंपेन, सब, सबकी योजना सबका विकास स्कीम ग्राम पंचायत के डेवलपमेंटल प्लान्स को ड्रॉ करने के लिए किया गया था। सिमिलरली बैकवर्ड एरिया को डेवलप करने के लिए बैकवर्ड रीजन ग्रांट फंड बनाया गया है। National institute of rural development and Panchayati Raj एक और मतलब ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है, जिससे कि अगेन वही पंचायती राज वगैरह का कैपेसिटी बिल्डिंग किया जा सके। नेशनल पंचायत अवार्ड दिया जाता है जो भी अच्छा प्रोग्राम करता है। स्वामित्व स्कीम बनाई गई है जहां पर right of record of rights रखा जाता है, यानी कि गांव के जो हाउस होल्डर्स हैं या जो ओनर्स हैं उनके जो प्रॉपर्टी है उसको भी यहाँ पर स्वामित्व स्कीम के तहत उनका रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है, उनके राइट्स को रिकॉर्ड किया जा रहा है। पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के लिए ये जो टेबल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। सबसे पहले बलवंत राय मेहता कमेटी 1957 में आई थी, 1959 में उन्होंने अपनी रिकमेंडेशन दी थी। फिर अशोक मेहता कमेटी आ जाती है, एच एन हनुमंथा राव कमेटी आती है, G V K Rao committee, L M Singhvi committee और थुंगन कमेटी। ये हमारे पास में सारी कमेटीज आ जाती हैं जिन्होंने अपनी अपनी रिकमेंडेशंस दी है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को बनाने के लिए। फिर लास्ट में आ जाती है finances of Panchayati Raj institution को लेकर के। अब यहाँ पर आरबीआई ने अपना एक रिपोर्ट निकाला है finances of Panchayati Raj institution, और इसमें बताया गया है कि 2021, 22, 23 में किस तरीके का फिजिकल पोजीशन रहा है। पंचायती राज के बारे में बात करें तो आर्टिकल नंबर 243H में यहाँ पर प्रोविजन किया गया है कि जो पंचायत हैं they are getting funds from consolidated fund of the state, state से ये लोगों की फाइनेंसिंग हो जाती है। इसके अलावा पंचायत को कुछ एरियाज है जहां पर वो अपना टैक्स कलेक्शन कर सकते हैं, टैक्स ले सकते हैं, ड्यूटीज़ वगैरह ले सकते हैं। 243 आई में यहाँ पर स्टेट फाइनेंस कमीशन के बारे में बताया गया है कि हर पाँच साल पर यहाँ पर ये गठित की जाएगी गवर्नर के द्वारा, और ये रिकमेंडेशन देते हैं कि किस तरीके से फाइनेंशियल पोजीशन बनानी है। 280 फाइनेंस कमीशन में अगेन रिकमेंडेशन दी जाती है कि स्टेट वाले किस तरीके से पंचायत को अपना फाइनेंसिंग पूल किया जाए। कुछ और भी छोटी मोटी चीज़ें हैं जैसे कि इंटरनल और ओन सोर्सेज ऑफ रिवेन्यू, जैसे एक टैक्स रिवेन्यू हो गया, टैक्स रिवेन्यू यानी कि जो टैक्स वगैरह रहेगा, जैसे property tax on the land हो गया, ठीक है, इसके अलावा बिल्डिंग हो गया, तो किस तरीके से शेयरिंग करनी है। और दूसरी हो गई नॉन टैक्स रिवेन्यूज जो मार्केट फीस के बेसिस पर निकल करके आता है।
इसके अलावा transfer of funds from central funds finance scheme and state finance commission. तो यहाँ पर टाइड ग्रांट हो गया, जो भी स्पेसिफिक पर्पस के लिए दिया जाता है, जैसे सैनिटेशन एजुकेशन हो गया। इसके अलावा अनटाइड ग्रांट्स होते हैं जो जनरल पर्पस के लिए दे दिए जाते हैं, जैसे कि मान लेते हैं कि जो भी लोकल नीड या प्रायोरिटीज़ वगैरह हैं उसके लिए हो गया। परफॉर्मेंस बेस्ड ग्रांट, अगर जो भी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा होगा उसको फिर अल्टीमेटली एडिशनल फंड दिया जाता है। स्पेशल कैटेगरी ग्रांट होती है, ग्रांट होती है जो किसी एक स्पेशल चीज़, किसी एक यूनिक चैलेंज को फुलफिल करने के लिए दिया जाता है। अदर सोर्सेज होते हैं जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कई बार फंड आ जाते हैं, जैसे मनरेगा वगैरह का हो गया। स्टेट गवर्नमेंट्स के लिए भी, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा भी फंड आ जाते हैं, ठीक है। संसद आदर्श ग्राम योजना वगैरह हो गई जहाँ पर गोद लिया जाता है। इसके अलावा इंटरनेशनल बॉडीज़ वगैरह से भी फंड्स आते रहते हैं। तो ये एक important table I would say, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर फाइनेंसिंग के बारे में बड़े डिटेल में बात की गई है। नेक्स्ट आर्टिकल है capacity building of urban local bodies को लेकर के। कैपेसिटी बिल्डिंग एक कमीशन 2021 में ही बनाया गया है और ये बेसिकली किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी इंस्टीट्यूशन की कैपेसिटी बिल्डिंग को लेकर के आता है, यानी कि उनकी फंक्शनिंग को और स्ट्रेंथन करता है, उनको और ज़्यादा ट्रेन करता है। It established at independent body with complete executive and financial autonomy. अब यहाँ पर civil services capacity building mission Karmayogi जैसे है, सेम वैसे ही यहाँ पर भी कैपेसिटी बिल्डिंग इंस्टीट्यूशन की की जाती है। Department of personnel and public grievance and training के द्वारा ये निकल करके आता है। It build credibility and shape to the uniform approach to capacity building on a collaborative and co-sharing basis. इसमें चेयरपर्सन होते हैं, दो और मेंबर होते हैं जो कि अल्टीमेटली सारा काम अपना करते हैं। यहाँ पर डिपार्टमेंट के साथ में कोऑर्डिनेशन लेकर के आया जाता है और जित जो भी मतलब जिस तरीके का भी कैपेसिटी बिल्डिंग वगैरह करता है वो लोग अपना यहाँ पर प्लानिंग कर लेते हैं। इसके अलावा अपना एक रिपोर्ट बना करके रखते हैं, प्लस साथ में ऑडिटिंग वगैरह भी करते रहते हैं। अब ये फिलहाल में हुआ क्या है, हाल फिलहाल में capacity building in collaboration in Ministry of Housing and Urban Affair organized a national workshop on capacity building of urban local bodies to foster unified approach to capacity building of urban local bodies. Urban local body के ही कैपेसिटी बिल्डिंग को इन लोगों ने फॉस्टर करने के लिए अप्रोच लेकर के लाया गया है। तीन की इनिशिएटिव्स इसमें लाए गए हैं। एनुअल कैपेसिटी बिल्डिंग प्लान, दूसरा सिक्स पायलट मतलब इस प्रोग्राम के तहत सिक्स पायलट यूएलबीज यानी अर्बन लोकल बॉडीज को उठाया गया है। कौन कौन सी वो हैं? गुजरात की दो हैं, अहमदाबाद, राजकोट, इसके अलावा मैसूर हो गया, भुवनेश्वर हो गया, नागपुर हो गया और पुणे हो गया। इंपॉर्टेंट ही है, ध्यान रखना है। कॉम्प्रिहेंसिव टूल किट बनाई जाती है ताकि जो अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं उनके बिल्डिंग प्लान बिल वगैरह को बिल्ड किया जा सके, ग्रोथ वगैरह को ले आने के लिए। अर्बन लोकल बॉडीज़ के बारे में तो आप लोगों को पता ही है, सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू अर्बन लोकल बॉडीज़ बनाई गई हैं। छोटी छोटी होती हैं, मेट्रोपॉलिटन, इसके अलावा जो आ, मतलब नोटिफाइड एरिया कमेटी होती है, टाउनशिप वगैरह होती है, तमाम चीज़ें होती हैं। स्टेट लिस्ट में ये मेंशन किया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इसको आ, मतलब थर्ड टायर ऑफ गवर्नमेंट का दर्जा दिया गया है। तीन मेन इसमें आ, तीन मेन कंपोनेंट होते हैं। एक होते हैं नगर panchayat, municipal council and municipal corporations. This is super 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 important.
फिर हमारे पास नेक्स्ट आ जाती है measures taken for capacity building of urban local bodies. National Urban Digital Mission launched in 2021 by Ministry of Housing and Urban Affairs. It focuses on citizen-centric digital resolution in urban local bodies in India. It aims to create a shared digital infrastructure working across three pillars. और ये थ्री पिलर्स कौन से हैं? People, processing and platform to provide framework for digital governance in the country. National Institute of Urban Affair, this has, इन्होंने अपॉइंट किया गया है इस मिशन को एंकर करने के लिए। तो ये सारी डिटेल्स हैं। इसके अलावा म्यूनिसिपल बॉन्ड का हो गया, जहां से ये अपने कुछ फाइनेंसेस वगैरह लेकर के आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर दिया गया है पंचायती राज, जो एक्सटेंशन है बेसिकली पेशा एक्ट 1996 का। अब जो पेशा है इसके जरा बेसिक डिटेल के बारे में हम लोग जरा देख लेते हैं। नॉर्मली होता क्या है, नॉर्मली होता यह है कि हमारे पास में जितने भी एरियाज हैं वहाँ पर पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को अप्लाई कर दिया गया, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। दो एरियाज ऐसे हैं जहां पर यह पंचायती राज नहीं काम किया, वो है शेड्यूल नंबर 5 के एंड शेड्यूल नंबर 6 के। शेड्यूल नंबर 6 में हालांकि बहुत ज़्यादा ऑटोनॉमी दी गई है, यहाँ पर एडीसीज वगैरह होते हैं, और इस वजह से शेड्यूल नंबर 5 में अलग से पंचायती राज को एक्सटेंड करने के लिए पेशा एक्ट लाया गया, जो कि 1996 में लाया गया था। ये केवल और केवल शेड्यूल नंबर 5 के ही जो भी एरियाज हैं उसके लिए लाया गया, और इसमें 10 ऐसे स्टेट हैं जिनका मेंशन किया गया है, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, एटसेट्रा एटसेट्रा। ध्यान आपको ये रखना है कि इसमें उत्तर प्रदेश नहीं है। जो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है वो उत्तर प्रदेश का नाम डालेगा, क्योंकि यहाँ पर भी एससी की पॉपुलेशन, एसटी की पॉपुलेशन है, लेकिन यहाँ पर ये शेड्यूल्ड, अ, मतलब इसमें ऐड नहीं किया गया है। अब अगर बात किया जाए तो यहाँ पर 8 स्टेट ऐसे थे जिन्होंने पेशा तो लागू कर दिया, लेकिन झारखंड और उड़ीसा ने नहीं किया था। तो अभी रिसेंट में यही हुआ है, झारखंड ने जो है पेशा एक्ट को ड्राफ्ट रूल वगैरह बना दिया, पब्लिक में डाल दिया गया है, अब हो सकता है आगे जाकर के इसको ला दिया जाएगा। ये जो पेशा एक्ट है ये दिलीप सिंह भूरिया कमेटी के द्वारा रिकमेंड किया गया था, और कहीं ना कहीं पंचायती राज यानी डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ द पावर को ही प्रमोट करने के लिए ये चीज़ लाई गई थी। पार्ट 9 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की जो भी चीज़ें हैं उसको यहाँ पर मेंशन किया गया है, थोड़े अलग तरीके से जरूर किया गया है, एग्जैक्टली सेम मैनर में नहीं किया गया है। पंचायती राज की जो मिनिस्ट्री है वही नोडल मिनिस्ट्री होती है। आखिर में क्या क्या है यहाँ पर कुछ जो भी, अ, मतलब फीचर्स है उनके बारे में अगर बात किया जाए तो जो भी कस्टमरी लॉ है उसके कन्फॉर्मिटी के साथ में ही यहाँ पर इन लोगों को काम करना होता है, क्योंकि ये ट्राइबल एरिया है तो कहीं ना कहीं इनके खुद के अपने कस्टमरी लॉज होते हैं, सोशल एंड रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती है, उसी के साथ में उसी के कन्फॉर्मिटी में इनको काम करना होता है। ग्राम सभा को पावर दी गई है, हर एक विलेज के पास में ग्राम सभा होती है जो कि इलेक्टोरल रोल में, मतलब वहाँ के लोगों को इलेक्टोरल रोल में मेंशन करता है। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत सारी दी गई है ग्राम सभा के लिए, जैसे बेनिफिशियरी को आइडेंटिफाई करना, सर्टिफिकेट फंड्स का यूटिलाइजेशन का करना, इसके अलावा जो माइनर मिनरल्स हैं, ध्यान रखना है दिस इज माइनर जो मिनरल्स हैं इसके लिए भी परमिशन देते हैं अगर इसकी एक्सट्रैक्शन करनी है तो। माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए भी यही लोग देते हैं। तो कल्चरल आइडेंटिटी, कम्युनिटी रिसोर्स और कस्टमरी रिमोट, ये सब भी कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड अगर डिस्प्यूट भी होता है तो भी ग्राम सभा सॉर्ट आउट कर लेगा, यानी हाई कोर्ट वगैरह जाने की जरूरत नहीं होती है। रिजर्वेशन भी दिया गया है, मिनिमम 50% रिजर्वेशन दिया गया है, जो कि आ, मतलब एससी की पॉपुलेशन होगी, एसटीज़ की जो पॉपुलेशन होगी उसको दिया गया है, और जो भी ऐसे एरियाज होंगे वहाँ के चेयरपर्सन को भी एसटी की रिजर्वेशन दी जाएगी। अब यहाँ पर कुछ छोटी मोटी और भी चीज़ें दी गई हैं जो मेजर पावर्स ऑफ ग्राम सभा अंदर पेशा है, जैसे कि mandatory consultation in the matter of land acquisition, अगर किसी के लैंड को लेना है तो ग्राम सभा से बात करनी पड़ेगी। इसके अलावा लैंड से रिलेटेड या फिर एलिनेटेड लैंड की रिस्टोरेशन कर, मतलब लैंड से रिलेटेड कोई भी मैटर होगी तो मतलब ग्राम सभा से बात करनी पड़ेगी। या इसके अलावा सोशल सेक्टर या लोकल प्लान अगर करने हैं तो भी ग्राम सभा से बात करनी पड़ेगी। माइनर वाटर बॉडीज, ध्यान रखना ये सब माइनर है, ठीक है, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हो गया, माइनर मिनरल्स हो गए, इसके लिए भी ग्राम सभा से बात करनी पड़ेगी। अगर मान लेते हैं लिकर या फिर जो गांव की मार्केट है उसको अगर देखना है, कंट्रोल करना है तो ग्राम सभा से बात करनी पड़ेगी। सिमिलरली इसी तरीके से लाइसेंस या माइनर माइनिंग लीज के लिए लेना है, माइनर मिनरल्स के लिए तो भी बात करनी पड़ेगी। फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने बात कर लिया। आर्टिकल नंबर 244 में यहाँ पर फिफ्थ शेड्यूल के बारे में बात की जाती है, जो कि असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को छोड़ करके, क्योंकि ये स्टेट जो है सिक्स शेड्यूल में मेंशन किए गए हैं। स्टेट लेजिस्लेचर काउंसिल क्रिएट करती है, यहाँ पर एडीसीज होते हैं जिसके पास ऑलरेडी बहुत सारी ऑटोनॉमी रहती है, ठीक है, क्लियर। छोटी मोटी और भी कुछ डिटेल्स है, जैसे पैनल ऑफ वाइस चेयरपर्सन। अभी हाल फिलहाल में राज्यसभा के जो चेयरपर्सन हैं इन्होंने all women panel vice chairperson बनाया। जैसे कि मान लेते हैं कि हमारे पास चेयरपर्सन होते हैं, फिर उसके बाद से डेप्यूटी चेयर होते हैं, और ये दोनों के एब्सेंस में फिर वाइस चेयरपर्सन होते हैं जो कि इन दोनों के एब्सेंस में हाउस का काम करेंगे। तो इसके लिए सारी महिलाओं का ही सब, मतलब सभी महिलाओं का एक ग्रुप बना दिया गया है। पार्लियामेंट्री सेशंस के बारे में बात की गई है, कुछ स्पेशल सेशन है। स्पेशल सेशन का मेंशन नहीं है कहीं पर भी कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन ये चीज़ कही गई है कि sessions government has convene for specific occasion, तो ये चीज़ कही गई है। आर्टिकल नंबर 85 में बोला गया है कि जो पार्लियामेंट का सेशन है वो साल भर में एटलीस्ट दो बार मिलना चाहिए, यानी कि छः महीने पे एक बार तो मिलना ही मिलना चाहिए। लेकिन कन्वेंशन होती है, तीन सेशंस नॉर्मली होते हैं, विंटर सेशन होती है और इसके अलावा मानसून सेशन होती है और एक आपका बजट सेशन होता है। इम्यूनिटी फॉर द प्रेसिडेंट, ये बड़ा अच्छा आर्टिकल मुझे लगा, बड़ा ही बेहतरीन सा लगा। अब जैसे मान लेते हैं कि कोई एक गैजेट है या कोई एक प्लान है, इस पर राष्ट्रपति का साइन नीचे कर दिया जाता है, इसको चलाती है सरकार, यानी स्टेट चलाती है, यानी गवर्नमेंट चलाती है। अब कल को अगर कोई केस होता है तो गवर्नमेंट फंसेगी, पार्टी बनेगी। गवर्नमेंट ने कहा कि देखो ऐसा है, प्रेसिडेंट ने साइन करके रखा है तो प्रेसिडेंट भी पार्टी बनेगा। अब कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से अगर बात करें तो प्रेसिडेंट को इम्यूनिटी होती है, लीगल इम्यूनिटी होती है, किसी भी तरीके का क्रिमिनल या फिर लीगल सिविल केस नहीं चलना है इनके ऊपर में, तो इस तरीके से स्टेट भी अपने आप को बचा लेती थी। तो कोर्ट ने यही कहा कि देखो ऐसा है, ये जो आप क्लेम करते हैं इम्यूनिटी का, क्योंकि इसमें प्रेसिडेंट एक पार्टी बन जा रहा है, ये काम आपको नहीं करना है।
तो आर्टिकल नंबर 299 के ही तहत यहाँ पर बोला गया है कि प्रेसिडेंट के नाम पर या गवर्नर के नाम पर this does not give the government power to break the statutory law, ऐसा नहीं है कि आपको पावर दी जाएगी। 361 में यही है, इम्यूनिटी दी गई है प्रेसिडेंट और गवर्नर को। प्रेसिडेंट और गवर्नर इम्यून होते हैं कोर्ट की इंक्वायरीज से, अपने एक्शन और ड्यूटीज जो भी ऑफिस में किया गया है, साइन जो किया गया है, ठीक है, ये मेन चीज़ होती है। इसके अलावा रूल्स ऑफ प्रोसीजर वगैरह के बारे में बात की गई है, जैसे रूल नंबर 176 अलाउ करता है शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन को, और 267 अलाउ करता है special power to suspend the pre decided agenda of the house, not important. Adjournment motion के बारे में बात किया गया है, 50 मेंबर की जरूरत होती है, किसी एक पर्टिकुलर अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस की चीज़ को डिस्कस करने के लिए होती है और मिनिमम 2.5 घंटे की यहाँ पर डिस्कशन की जाती है, ठीक है। Next subordinate legislation, subordinate legislation को लेकर के एक पास्ट ईयर में भी क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं। अगर मान लेते हैं किसी तरीके से राज्यसभा या फिर कहीं पर भी अगर मान लेते हैं कि, अ, लेजिस्लेशन बनाने में डिले किया जा रहा है, तो वहाँ पर ये सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन जो बॉडी है ये सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन कर देती है। इनके पास में अपने मेंबर्स होते हैं, इनके पास एक्सपर्टाइज होती है, तो ये लोग अपना लेजिस्लेशन बना करके दे देते हैं, दूसरे को लेजिस्लेशन बना करके दे देते हैं। पार्लियामेंट की सिक्योरिटी ब्रीच को लेकर के सब यहाँ पर एक, अ, मतलब आया हुआ है। पार्लियामेंट के पास में अपनी खुद की कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस भी होती है और साथ ही साथ में पार्लियामेंट की अपनी खुद की सीक्रेट सेशन करने की भी पावर होती है। अगर मान लेते हैं किसी बाहरी पर्सन को आना है तो उनको रोक टोक भी लगाई जा सकती है और उनको परमिट भी किया जा सकता है। तो ये चीज़ है। अभी हाल फिलहाल में हुआ क्या था कि एक विजिटर आया था और कुछ ग्रीन गैस वगैरह, अ, फैला दिया था, उससे अफरा तफरी मच गई थी। सरपंच पति का केस है, पंचायत सीरीज आप लोगों ने देखा होगा, वहां पर सरपंच पति का केस होता है। अब जैसे सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में या सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में ये बोल तो दिया गया कि वन बाई थर्ड सीट जो होंगी वो वुमेन के लिए रिजर्व रहेंगी। अब वुमेन की सीट निकल करके आती है, लेकिन इनके जो पति होते हैं वो बेसिकली सारा कामकाज देखने लगते हैं और पत्नियों को बोल देते हैं घर पे रहो, और अगर कहीं साइन वाइन कराना होता है तो घर पे पत-, चिट्ठी पत्री भेज देते हैं। तो कई सारे स्टेट हैं जहां पर इस तरीके का हमें, अ, मेंशन मतलब चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। कई सारे स्टेट हैं जिन्होंने इस रिजर्वेशन को 50% करके रखा है, वहाँ पर तो सरपंच पति और ज़्यादा हो रखे हैं। तो ये चीज़ है, कहीं ना कहीं इस चीज़ को हमें रोकना है, कहीं ना कहीं इस चीज़ को हमें सही करना है। नेक्स्ट इज अर्बन लोकल बॉडी में कोटा देना है ओबीसीज को। अब जैसे वन बाई थर्ड पोजीशन दे दी गई है वुमेन के लिए, बाकी इसके अलावा एससी और एसटी के लिए तो रिजर्वेशन दिया गया है, लेकिन जो ओबीसीज हैं ये स्टेट के ऊपर में जिम्मेदारी होती है, स्टेट चाहे तो रिजर्वेशन दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते हैं। तो हरियाणा कैबिनेट में अभी यही कहा है कि जो भी स्टेट बैकवर्ड रिपोर्ट है उसके आधार पर बैकवर्ड क्लास को भी यहाँ पर, अ, मतलब, अ, दिया जाएगा, रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो यहाँ पर यही चीज़ कही गई है। के कृष्णमूर्ति केस में ये बोला गया था कि रिजर्वेशन आप दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 50% का जो कोटा है, 50% का जो बैरियर है वो क्रॉस नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ थी जो हमारे इस पूरे आर्टिकल में बात की गई है। Chapter number three, chapter number 3 is related the centre state relations, जहां पर हम इन टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वन बाय वन करके डिस्कस करना जरा शुरू करते हैं। सेंटर स्टेट रिलेशन में हमेशा एक टसल देखने को मिलती रहती है।
और इस टसल के बीच में जो मेन बॉडी निकल करके आती है वो होती है रोल ऑफ गवर्नर। अब चूंकि जो गवर्नर हैं वो बेसिकली सेंटर के द्वारा अपॉइंट किए हुए एक शख्सियत होते हैं, हालांकि गवर्नर कभी भी सेंटर को रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, वो एक independent authority and he is the head of the state, state government की हेड होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं एक टसल देखने को मिल जाती है। अगर वो स्टेट गवर्नमेंट दूसरी सरकार है, यानी दूसरी पार्टी की सरकार और सेंटर में दूसरे पार्टी की सरकार है, तो कहीं ना कहीं गवर्नर और स्टेट के बीच में एक टसल देखने को मिलती है। ये टसल अगर आप दिल्ली में देखे होंगे तो दिल्ली में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है एलजी और सीएम के बीच में। और इस न्यूज़ को भी लगातार, मतलब ऐसे कोई हफ्ता नहीं जाएगा जहां पर एलजी और सीएम के बीच में इशू को लेकर के कोई न्यूज़ ना बन रही हो। ऐसी ही न्यूज़ निकल करके आई है केरला, तमिलनाडु और पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा। इन स्टेट के लोग सुप्रीम कोर्ट में पहुंचते हैं और ये लोग कहते हैं कि जो गवर्नर है वो बेसिकली जो पेंडिंग बिल्स है उसको रोक करके रखे हुए हैं, मतलब जितने भी बिल्स हैं उनको रोक करके रखा गया है। तो पहले समझ लेते हैं कि आखिर में गवर्नर के पास ऐसा कौन सा अधिकार होता है जिसके तहत वो बिल्स को पेंडिंग में डाल सकते हैं, यानी रोक सकते हैं। आर्टिकल नंबर 200 ये कहता है कि assent of governor is necessary for a bill to become a law. जिस तरीके से राष्ट्रपति के असेंट करने के बाद में अल्टीमेटली फिर वो एक बिल लॉ में बदलता है, वैसे ही स्टेट गवर्नमेंट के लिए राष्ट्रपति की जगह पर गवर्नर ये काम करते हैं। Governor is the authority to pass a bill and to become a law. अब यहां पर कई सारी चीजें होती हैं, गवर्नर के पास में कई सारा ऑप्शन होता है, इसे हम लोग डिस्क्रिशन बोलते हैं। इनके पास में अपना एक डिस्क्रिशन होता है। इस डिस्क्रिशन में एक ऑप्शन होता है कि गवर्नर अपना असेंट दे सकते हैं जिससे कि बिल जो है वो लॉ में तब्दील हो जाएगा। दूसरा होता है कि वो अपने असेंट को विदहोल्ड कर सकते हैं, यानी रोक सकते हैं, तो इससे जो बिल है वो रुक जाएगा, यानी कि fail to become a law. हालांकि यहां पर इसको जब हम प्रेसिडेंट के केस में देखते हैं तो इसको हम लोग वीटो बोलते हैं, और वीटो अलग-अलग तरीके का होता है। जैसे कि एक होती है जिसे हम लोग एब्सोल्यूट वीटो बोलते हैं, दूसरी होती है जिसे हम लोग सस्पेंडेड वीटो बोलते हैं, और तीसरी होती है जो कि पॉकेट वीटो होती है। This is pocket veto. यहां पर सरकार, मतलब कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो कहीं ना कहीं राष्ट्रपति के ऊपर में एक दबाव बना सकती है, लेकिन गवर्नर के साथ ऐसा कोई रूल नहीं है, ऐसा कोई प्रिंसिपल नहीं है, और इसी वजह से गवर्नर यहां पर ज्यादा डिस्क्रिशनरी पावर होल्ड करते हैं। तीसरा होता है कि बिल को रिटर्न कर दिया जाए रिकंसिडरेशन के लिए। अब यहां पर स्टेट लेजिस्लेचर अपने ओरिजिनल स्टेप में या मॉडिफाइड फॉर्मेट में वापस से बिल को भेज सकती है री एनेक्टमेंट के लिए, लेकिन यहां पर कोई भी बाउंडेशन नहीं है कि गवर्नर साइन करे। गवर्नर के पास में ऐसा कोई टाइम लिमिट भी नहीं होता और ऐसा कहीं पर कोई प्रोविजन भी नहीं है, जबकि राष्ट्रपति के केस में ऐसा नहीं होता है कि राष्ट्रपति को बाउंड होना पड़ता है उसको साइन करने के लिए।
एक और ऑप्शन होता है जहां पर राष्ट्रपति के कंसिडरेशन के लिए बिल को रिजर्व कर लिया जाता है, और ये एक तरीके से ऐसे समझिए कि स्टेट गवर्नमेंट है, इस स्टेट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने गवर्नर को भेजा और गवर्नर ने फिर प्रेसिडेंट को भेज दिया। तो अब यहां पर जो डिस्कशन या फिर जो सारी चीजें होंगी प्रेसिडेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में होगी, गवर्नर को यहां पर बाईपास कर दिया जाता है। ये तो तरीका हो गया जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, ये तरीके बना करके रखे गए हैं और ये एक हेल्दी डेमोक्रेसी के लिए इंपॉर्टेंट है, एक हेल्दी फेडरल सिस्टम के लिए इंपॉर्टेंट नेचर ये बना करके रखा गया था। लेकिन यहां पर जो रोल ऑफ गवर्नर है, कहीं ना कहीं this plays important role even, um, in the centre state tussle also, ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब यहां पर कहा क्या गया है, आर्टिकल नंबर 201 के तहत जब राष्ट्रपति को अपना असेंट के लिए भेजा जाता है तो यहां पर कहीं ना कहीं जो गवर्नर है वो बिल्कुल रोकने की कोशिश करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल समझिए, ये मान लेते हैं स्टेट लेजिस्लेचर है, स्टेट लेजिस्लेचर ने अपना कोई कानून बनाया और गवर्नर को भेजा। गवर्नर ने कहा कि चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको होल्ड करके रखे हुए हैं। काफी टाइम तक इन्होंने होल्ड करके रखा, होल्ड करने के बाद में रिकंसिडरेशन के लिए भेज दिया। अब वापस से इसको भेजा गया रिकंसिडरेशन मॉडिफाई करने के बाद में गवर्नर के पास में, फिर गवर्नर इसको होल्ड करके रखा और फिर उसके बाद से होल्ड करने के बाद में प्रेसिडेंट के पास भेज दिया। अब यहां पर प्रेसिडेंट के पास, मतलब ये कहीं ना कहीं बिल को रोकने का एक तरीका है। आप पहले भी तो प्रेसिडेंट के पास भेज सकते थे, या फिर जो मॉडिफाइड फॉर्मेट है उसको आप true nature of federal system लेकर के आइए। तो कहीं ना कहीं ये एक टसल सेंटर स्टेट के बीच में जो टसल है उसको दिखाता है। अब यहां पर कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी दिए गए हैं गवर्नर से रिलेटेड, जैसे कि आर्टिकल नंबर 153, यहां पर बोला गया है कि एक गवर्नर होगा हर एक स्टेट का। हालांकि सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए यह बोल दिया गया है दो या दो से ज्यादा स्टेट के भी एक गवर्नर हो सकते हैं। आर्टिकल 154 में इसी तरीके से बोला गया है executive power of the state shall be vested in the governor, head of the state जो होगा वो गवर्नर होगा। 155 में बोला गया है कि गवर्नर जो होगा shall be appointed by president. इसके अलावा 161 में यहां पर power to grant pardon, reprieve, ये सब चीजें दी गई हैं। 163 में कहा गया है कि सीएम जो होंगे वो गवर्नर को एड एंड एडवाइस करेंगे। 164 में appoint chief minister and other ministers governor appoint करेंगे। 213 में ऑर्डिनेंस प्रमलगेशन के बारे में बोला गया है। एंड 217 में जजेस ऑफ द हाई कोर्ट के अपॉइंटमेंट को लेकर के यहां पर बात बोली गई है। कुछ जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स भी हैं और ये काफी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जामिनेशन के लिए। जैसे शमशेर सिंह केस 1974 में हुआ था और यहां पर बोला गया था, सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि governor does not exercise discretionary power while withholding assent और returning a bill to the state legislature, और ये फेडरल नेचर को लेकर के आना चाहिए। नबम रेबिया केस में इसी तरीके से 2016 में गवर्नर को बोला गया था कि governor exercise his discretion beyond his jurisdiction और power if it would fall under the subject matter of judicial review.
सिमिलरली इसी तरीके से कुछ रिसेंट जजमेंट आई है, जैसे कि स्टेट ऑफ पंजाब के केस में यहां पर बोला गया है कि जो गवर्नर है वो अपनी मतलब जो एसेंट पावर है उसको विदहोल्ड कर सकता है, then he और she has to return the bill to the legislature for reconsideration. ऐसा नहीं है कि इसको इनफाइनाइट टाइम के लिए इसको रखा जाएगा। दूसरा, vice chancellor case, governor acting university chancellor are not bound by the aid and advice of council of minister. ये इंपॉर्टेंट जजमेंट है, ये ध्यान रखना है। तमिलनाडु गवर्नर के केस में इसी तरीके से बोला गया है कि जो बिल होगा जो प्रेसिडेंट को दिया जाएगा री इनैक्टमेंट के बाद में the bill following the governor's withholding of assent, मतलब ये डायरेक्ट प्रेसिडेंट के पास जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि ये जो केसेस के जजमेंट्स आए हैं इसमें क्या-क्या जजमेंट दिए गए हैं, that is the important part. Second article है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को लेकर के। दो चीजें होती हैं फेडरलिज्म का, फिलोसॉफिकल अगर बात करेंगे तो दो नेचर होता है, एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म और दूसरी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं competitive federalism. This is competitive federalism. Cooperative federalism का मतलब होता है जहां पर स्टेट और सेंटर मिलकर के कोऑपरेशन का काम करते हैं। जैसे नीति आयोग एक कोऑपरेशन है जहां पर स्टेट और सेंटर दोनों मिलकर के आते हैं और जो भी इश्यूज या जो भी गवर्नेंस, जो भी डेमोक्रेसी का तरीका वो लेकर के आते हैं। सिमिलरली इंटर स्टेट, इंटर स्टेट जो काउंसिल है ये भी एक तरीके का कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है। Similarly zonal council cooperative federalism है, इंटीग्रेशन काउंसिल कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है। कहने का मतलब जहां पर भी सेंटर और स्टेट मिलकर के आते हैं and they are making some progress for the federal nature of the democracy, तो वो बन जाती है कोऑपरेटिव। कॉम्पिटिटिव का मतलब यहां पर यह होता है जहां पर स्टेट स्टेट आपस में कंपीट करते हैं या फिर स्टेट और सेंटर आपस में कंपीट करते हैं। जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये एक तरीके का कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म है जहां पर एक दूसरे के साथ में कंपटीशन होती है, या पंचायत की जो इंडेक्स निकलती है, या फिर इसी तरीके से पॉवर्टी की जो इंडेक्स निकलती है, या फिर एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट को लेकर के हो गया, ये सब कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म में चला जाता है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का समझ में आ गया होगा कि there is a horizontal relationship between union and state, जहां पर यूनियन और स्टेट साथ मिलकर के आते हैं और चीजों को ज्वाइंटली एक्सरसाइज करते हैं। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी दिए गए हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के लिए, जैसे सेपरेशन ऑफ द पावर जो सेवन शेड्यूल में दिया गया है, जहां पर सबके अपने अपने कार्य दिए गए हैं, कंकरेंट लिस्ट में दोनों मिलकर के आते हैं। इसके अलावा all India service under article number 312, integrated judiciary system, inter state council under article 263, 261 के तहत यह बोला गया है कि जो स्टेट होने चाहिए उनके पास फुल फेथ और क्रेडिट होना चाहिए within the territory of the India to all the public act, record and judicial proceedings, सभी स्टेट को यह मानना होगा। इसके अलावा जोनल काउंसिल हो गया, फाइनेंस कमीशन हो गया, या आर्टिकल नंबर 279 ए के तहत जो, जो जीएसटी काउंसिल है ये हो गया।
कई सारे स्टेप्स भी लिए गए हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को बूस्ट करने के लिए, फॉस्टर करने के लिए, जैसे कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने जो टैक्स रिवेन्यू है वो बत्तीस परसेंट से बढ़ा करके बयालीस परसेंट कर दिया गया था। ये एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का एक एग्जाम्पल बन सकता है। इसके अलावा जितनी भी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स है उनको रिस्ट्रक्चर करना, फाइनेंशियल सेक्टर को बेल आउट प्रोग्राम प्रोवाइड करना, जैसे कि उदय स्कीम आई थी, दैट इज उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना, नीति आयोग हो गया, या फिर इसी तरीके से कई सारे स्टेप लिए गए हैं नीति आयोग के द्वारा भी, जैसे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हो गया, या फिर model law for land leasing को लेकर के, एरिया स्पेसिफिक इंटरवेंशन, ये सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस कर ली हैं। मेनली यहाँ पर ये सब एग्जाम्पल्स हैं और कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स हैं। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म या फिर जो कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म है, ये बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आर्टिकल है इंटर स्टेट बॉर्डर डिस्प्यूट। अब जैसे देखिए कई सारे स्टेट्स हैं जिनका आपस में बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर के है। अब यहां पर एक लिस्ट प्रोवाइड की गई है जो बॉर्डर डिस्प्यूट को दिखा रही है। जैसे कि पहला है हरियाणा और हिमाचल के बीच का। हरियाणा और हिमाचल के बीच का जो पंचकुला का रीजन है, जहां पर परवाणु ये रीजन है, इसको लेकर के बॉर्डर डिस्प्यूट है। सिमिलरली इसी तरीके से हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को लेकर के है, सरचू रीजन को लेकर के, हरियाणा पंजाब के बीच में चंडीगढ़ को लेकर के, गुजरात और राजस्थान में जो हमारा मंगध हिल है उसको लेकर के है, उड़ीसा वेस्ट बंगाल में इसी तरीके से है, ठीक है। सिमिलरली महाराष्ट्र और कर्नाटक में बेलगांव इशू को लेकर के है, कर्नाटक केरला में इसी तरीके से आपका करासोगोड जो पार्ट है उसको लेकर के है। तो यहां पर कई सारे पार्ट हैं। अब यहां पर बताया गया है कौन सा एक्टिव है, कौन सा यहां पर खत्म हो चुका है। जैसे कि ये हिमाचल वाला हो गया एक्टिव है, हरियाणा वाला इसी तरीके से एक्टिव है, सिमिलरली इसी तरीके से महाराष्ट्र वाला एक्टिव है, कर्नाटका वाला नहीं, कर्नाटका वाला हो चुका है, सॉर्ट आउट हो चुका है। तो यहां पर जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं इसको लेकर के कुछ चीजें बनाई गई हैं। अब जो बॉर्डर डिस्प्यूट होता है ये सब इंटर स्टेट काउंसिल में सारी चीजें सॉर्ट आउट कर ली जाती हैं। असम और अरुणाचल प्रदेश ने अभी एक एमओयू साइन किया है जो दोनों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा था उस चीज को सॉर्ट आउट करते हुए। आर्टिकल नंबर 131 के तहत सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक कह सकते हैं कि एक्सक्लूसिव यहां पर ज्यूरिसडिक्शन निकाला है। इस एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या एक या एक से ज्यादा स्टेट या फिर स्टेट स्टेट के बीच में जो भी डिस्प्यूट होते हैं उनको ये रिड्रेसल करता है, सॉर्ट आउट करता है। आर्टिकल नंबर 263 के तहत इंटर स्टेट काउंसिल्स भी होती हैं, जहां पर अगर कोई डिस्प्यूट होती है तो उसकी इंक्वायरी कर ली जाती है और आपस में मिल मिलजुल करके सॉर्ट आउट कर लिया जाता है। इसके अलावा इन्वेस्टिगेशन ऑफ द सब्जेक्ट और ये सब चीजें होती हैं। इंटरस्टेट जो काउंसिल्स होते हैं वो सरकारिया कमीशन के द्वारा रिकमेंड किया गया था और ये 1990 में ही रिकमेंड किया गया था, हालांकि इसको लागू होते होते काफी टाइम लग गया था। प्रेसिडेंट इंटरस्टेट काउंसिल को बनाते हैं और इसकी जो डिटेल्स हैं वो आप लोग बेसिक्स पढ़ लीजिएगा और this is important, inter state council की चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। सिमिलरली इसी तरीके से जोनल काउंसिल है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी पांच जोनल काउंसिल्स बनाए गए हैं। स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 के तहत ये बनाया जाता है और ये एक एडवाइजरी रोल प्ले करता है, जहां पर अलग-अलग तरीके से, जैसे कि ईस्टर्न के लिए अलग है, वेस्टर्न के लिए अलग है, नॉर्दर्न के लिए अलग है, साउथ के लिए अलग है, सेंटर के लिए अलग है और साथ-साथ में नॉर्थ ईस्ट के लिए अपना एक अलग जोनल काउंसिल बनाया गया है। तो पांच है प्लस साथ में एक और है, that is north east council को लेकर के यहां पर लिखा गया है।
नदर्न, सेंट्रल हो गया, ईस्टर्न हो गया, वेस्टर्न हो गया, सदर्न हो गया। पांच जोनल काउंसिल है। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट के लिए एक अलग से बनाया गया है। वाटर डिस्प्यूट को लेकर के कुछ बातें यहाँ पर है। वाटर डिस्प्यूट को लेकर के देखिए यहाँ पर फिर से डिटेल लिखी गई है अलग अलग रिवर को लेकर के, जैसे रावी और ब्यास को लेकर के यहाँ पर एक ट्रिब्यूनल बनाया गया था जो कि पंजाब, हरियाणा और राजस्थान को लेकर के है। नर्मदा वाटर डिस्प्यूट है जो कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र को लेकर के है। महादाई रिवर जो कि गोवा में है तो गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र को लेकर के है। कृष्णा वाटर डिस्प्यूट को लेकर के कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में है। इसी तरीके से वंशधारा वाटर है तो ये आंध्र प्रदेश और उड़ीसा को लेकर के है। गोदावरी को लेकर के महाराष्ट्र, आंध्रा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और उड़ीसा को लेकर के है। कावेरी वाला काफी फेमस हुआ था, केरला, कर्नाटक, पुडुचेरी और तमिलनाडु को लेकर के है। तो ये आप जरा ध्यान रखिएगा, दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट। यहां पर यह पूछा जा सकता है कि कौन सा वाटर डिस्प्यूट किस स्टेट से रिलेटेड है। अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि कृष्णा वाटर डिस्प्यूट का जो पार्ट टू है, ट्रिब्यूनल टू, वो स्टैब्लिश किया गया दो हज़ार चार में। बेसिकली ये सब स्टेट ये सब स्टार्ट हुआ था। Inter state river water dispute 1956 act के तहत स्टार्ट होता है। अगर हम लोग बात किया जाए ये inter state river water dispute, ये आर्टिकल नंबर 262 में इसका मेंशन किया गया, but this is not constitutional. ऐसा इसलिए क्योंकि इस आर्टिकल में ये लिखा गया है कि पार्लियामेंट को ये पावर दी जा रही है कि अगर किसी तरीके का वाटर डिस्प्यूट होता है तो उसके लिए अलग से एक लॉ बनाया जाएगा, और पार्लियामेंट ने लॉ बनाया inter state water dispute act 1956, और साथ में एक और रिवर बोर्ड एक्ट 1956 बनाया, जहां पर रिवर, वाटर बेसिन और जितने भी रिपेरियन स्टेट्स हैं इन सब चीजों को लेकर के यहां पर चीजें की गई हैं। सेवन शेड्यूल में इसी तरीके से वाटर और जो वाटर से रिलेटेड जितनी भी चीजें होती हैं उसको स्टेट लिस्ट में प्रोवाइड किया गया है, इसीलिए स्टेट स्टेट के बीच में आपस में यहाँ पर टसल चलती रहती है, यहाँ पर आपस में इश्यूज होते रहते हैं। तो आर्टिकल 262 के बारे में क्या चीजें हैं वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। आर्टिकल नंबर 136 के तहत सुप्रीम कोर्ट को इंपावर किया जाता है कि आप ट्रिब्यूनल के जो भी ऑर्डर्स होंगे उनको रिव्यू कर सकते हैं, उनका एक तरीके से कह लीजिए कि वापस से देखा जा सकता है। वाटर नेशनल वाटर पॉलिसी 2012 जो 2012 में लाई गई थी, यहां पर भी कई सारे इश्यूज को एड्रेस किया गया, वाटर स्केर्सिटी हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के हो गया, सारी चीजें की गई हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यूनियन लिस्ट में मेंशन किया गया है इंटर स्टेट वाटर का जो रीडिस्ट्रीब्यूशन है या रेगुलेशन है उसको लेकर के। कुछ इंटरनेशनल यहां पर रूल्स भी हैं, जैसे हेलसिंकी रूल हो गया, इसके अलावा Campion consolidation of ILA rule हो गया। इन दोनों का नाम नाम केवल आपको ध्यान रखना है किससे रिलेटेड है, तो आपको ध्यान रखना है this is related with the water resource, water resource से रिलेटेड है, इंटरस्टेट वाटर हो गया। कुछ यहां पर सरयू यमुना कैनाल के बारे में बताया गया है। सरयू यमुना कैनाल जो कि 1966 में प्लान की गई थी, 214 किलोमीटर की लॉन्ग कैनाल थी। रावी और ब्यास नदियों के वाटर शेयरिंग को लेकर के बनाया गया है और हरियाणा और पंजाब इसमें स्टेट पार्टी है। बस इतनी ही डिटेल आपको ध्यान रखनी है, दैट्स इट. रिपेरियन प्रिंसिपल क्या होता है ये आपको ध्यान रखना है। रिपेरियन प्रिंसिपल का मतलब जैसे ये मान लेते हैं कि वाटर जा रही है तो ये हो गई मान लेते हैं पंजाब की बाउंड्री, तो पंजाब के बॉर्डर से जो भी पानी लग रहा होगा वो पानी यूज किया जाएगा पंजाब के द्वारा, और जो हरियाणा के साथ में पानी लग रहा होगा वो हरियाणा के द्वारा यूज किया जाएगा। इसी को बोलते हैं रिपेरियन प्रिंसिपल, ठीक है। तो जो भी आ, पानी जिसके भी साथ में आएगा वहां पर वो पानी यूज कर लिया जाता है। Krishna water dispute, Krishna water dispute पहली वाली जो थी, मतलब फर्स्ट ट्रिब्यूनल जो बनाया गया था वो 1969 में।
और फिर वापस से ये सेकंड बनाया गया है। इसमें ज़्यादा कुछ खास है नहीं, जो इंपॉर्टेंट हो सकता है, जो एग्जामिनेशन में आ सकता है, वो ये आ सकता है कि कृष्णा वाटर की ट्रिब्यूटरीज कौन-कौन सी हैं। तो यहाँ पर वाटर की ट्रिब्यूटरीज ये आप लोगों को ध्यान रखना होगा। दूसरी चीज़ कौन-कौन से स्टेट्स इसमें पार्टी है, इसको आप लोगों को ध्यान रखना होगा। बाकी कुछ यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है वो ध्यान रखना, और सुप्रीम कोर्ट का कौन सा आर्टिकल है ये ध्यान रखना है। So that's it for this chapter. Judicial appointment, judicial appointment यानी कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, यहाँ पर जजेस की जो अपॉइंटमेंट है वो किस तरीके से होगी, वहाँ ये आर्टिकल इसके बारे में बताता है। सबसे पहले अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बारे में बात करें तो आर्टिकल नंबर 124 और आर्टिकल नंबर 217, 217 इसके बारे में बताता है। 124 में सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट बताया गया है, जहां पर यह बताया गया है कि यहां पर प्रेसिडेंट के द्वारा after consultation with the Supreme Court chief justice appointment कर दी जाएगी। 217 में बताया गया है कि हाई कोर्ट के जजेस का किस तरीके से अपॉइंटमेंट होगा, तो यहां पर president, chief justice of India और साथ ही साथ में गवर्नर, इन तीनों का कंसल्टेशन होगा और फिर जाकर के इनके अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा कर दी जाएगी। ये जो जुडिशियल अपॉइंटमेंट है इसको लेकर के कई सारे जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स भी हुए थे, कई सारे केसेस हुए थे। पहला जज केस हुआ था 1981 में। यहां पर बोला गया था कि जो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेंगे ये अपने रिकमेंडेशन देंगे प्रेसिडेंट को कि किस जज का अपॉइंटमेंट किया जाना चाहिए। हालांकि ये जो रिकमेंडेशन है या ये जो कंसल्टेशन है ये बाइंडिंग नेचर का नहीं होगा। सेकेंड जज केस आता है 1993 में और ये बोला गया है कि ये जो कंसल्टेशन है this is actually binding in nature, ये बाइंडिंग इन नेचर रहेगा। और थर्ड जज केस में 1998 में ये बोला गया कि एक्चुअल में ये जो सीजीआई, सीजीआई के साथ साथ फोर सीनियर मोस्ट जज और रहेंगे जो कि एक कोलेजियम सिस्टम बनाएंगे, जो कि एक कोलेजियम सिस्टम बनाएंगे और ये कोलेजियम अल्टीमेटली जिस भी जज का अपॉइंटमेंट कराना होगा, यानी जो भी कंसल्टेशन दी जाएगी, प्रेसिडेंट बाउंड रहेंगे कि उनको अपॉइंट कर देना है। हालांकि इसी वजह से हमेशा सरकार यानी एग्जीक्यूटिव और यहां पर जुडिशरी, इन दोनों के बीच में टसल होती रहती थी। इस चीज को सॉर्ट आउट करने के लिए, पेंडेंसी ऑफ द केसेस को कम करने के लिए और साथ ही साथ में जजेस का जो अपॉइंटमेंट है उनकी जो वैकेंसी है उसको कम करने के लिए एक नया एक्ट लाया गया था, that is NJAC, National Judicial Appointment Committee. हालांकि इस चीज को सुप्रीम कोर्ट ने बाद में जुडिशियल रिव्यू के तहत अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया और उसके बाद से फिर अगेन वही टसल, वही सारी problem, pendency of the cases, vacancy of the जजेस। तो इस कारण से अब सरकार और यानी एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर साइन हुआ कि अब हम कोलेजियम के सिस्टम को लेकर के आएंगे और कोलेजियम को ही सही तरीके से चलाएंगे।
अब यहाँ पर अभी भी आज भी कोलेजियम सिस्टम ही काम करता है, लेकिन ये कोलेजियम सिस्टम, कोलेजियम सिस्टम में रहता कौन-कौन है? यहाँ पर रहेंगे chief justice of India plus साथ में चार सीनियर मोस्ट जज रहेंगे, सीनियर मोस्ट जज रहेंगे। अब मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर ये कहता है कि इस कोलेजियम के द्वारा, कोलेजियम के द्वारा अब जजेस का जो भी अपॉइंटमेंट है, यानी कि जो सिलेक्शन किया जाएगा, सिलेक्शन करने के बाद में प्रेसिडेंट के हाथ में दे दिया जाएगा, प्रेसिडेंट को दे दिया जाएगा, यानी सरकार को एक तरीके से दे दिया जा रहा है। अब ऑप्शन है प्रेसिडेंट के पास में, they can return back the list. अगर किसी का नाम या किसी बंदे का नाम इनको नहीं सही लग रहा है, एक्चुअल में यहाँ पर आई, एक इंक्वायरी होती है आईबी के द्वारा, इंटेलिजेंस के द्वारा इंक्वायरी होती है कि कहीं पर आ, मतलब नेपोटिज्म तो नहीं हो रहा है, या फिर सही तरीके से, अनबायस तरीके से, ट्रांसपेरेंट मैनर में या अपॉइंटमेंट की जा रही है या नहीं की जा रही है, इस चीज़ को देखा जाता है। अगर प्रेसिडेंट या एग्जीक्यूटिव को ऐसा लगता है कि नहीं ये वाले नाम सही नहीं है, तो उसे रिटर्न बैक कर दिया जाता है। कोलेजियम वापस से अगर वही सेम नाम फिर से रिकमेंड करती है, now the president is bound, अब वो बाउंड है और अल्टीमेटली इनका अपॉइंटमेंट कर दिया जाता है। लेकिन अब यहां पर प्रेसिडेंट के हाथ में एक चीज होती है और वो होती है कि जो भी लिस्ट आई है उसको डिले कर देना। इसको ये लोग डिले करते रहते हैं और डिले करने का नाम बस ये कह देते हैं कि अभी इंक्वायरी चल रही है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है, सारी चीज़ें इस तरीके से बोल दी जाती हैं। हाल फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट ने अभी यही कहा है कि जो जजेस की अपॉइंटमेंट हो रही है उसमें आप ज़बरदस्ती का डिले कर रहे हैं और डिले करने के कारण से आपके ऊपर में एक कंटेम्प्ट का केस लगाया जा रहा है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, अगर आपको लगता है कि कोई नाम सही नहीं है, तो आप उसको स्पेसिफिक ऑब्जेक्शन लगा करके वापस भेज दीजिए, हम उसको देखेंगे और अगर हमें लगेगा नहीं ऑब्जेक्शन सही तरीके से लगाया गया तो हम उस नाम को हटा देंगे और उसके बाद से दूसरे नाम को सजेस्ट कर देंगे। At least vacancy of the vacancy of the जजेस तो नहीं रहेगी, जो पेंडेंसी हो रखी है उस पेंडेंसी को सॉर्ट आउट तो किया जा सकेगा, ये बात बताई गई थी। तो ये जितनी भी चीज़ें हम लोगों ने किया ये सभी अपॉइंटमेंट ऑफ द जजेस के बारे में बात की है। अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस इन हायर कोर्ट जुडिशरी के बारे में अगर देखें तो यहाँ पर एक कोलिजियम सिस्टम होता है 124 और 217 के अंतर्गत, जिसके थ्रू सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में अपॉइंटमेंट की जाती है। It has evolve through judgment of Supreme Court, three जजेस केसेस के थ्रू यहाँ पर निकल करके आया है। सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम में चीफ जस्टिस होते हैं और चार सीनियर मोस्ट जज होते हैं। कोलेजियम सिस्टम में अगर हम हाई कोर्ट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया साथ में दो सीनियर मोस्ट जज होते हैं, ठीक है। यहाँ पर गवर्नर की भी कंसल्टेशन ली जाती है, गवर्नर भी यहाँ पर देखे जाते हैं। हाई कोर्ट में अगर देखते हैं तो यहाँ पर chief justice of high court होते हैं और दो सीनियर मोस्ट जज और भी होते हैं यहाँ पर। अभी फिलहाल हाल फिलहाल में जो मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर साइन किया गया है वहां पर इंक्वायरी कंडक्ट की जाती है वही आईबी के द्वारा, जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया है।
नेक्स्ट आर्टिकल आता है हमारा all India judicial services. Just like article 312 जहां पर ऑल इंडिया सर्विस के बारे में बात की जाती है, सेम वैसे ही ऑल इंडिया जुडिशरी के बारे में बात की जाती है। अब ये जो ऑल इंडिया जुडिशरी है एक्चुअल में this is not for the higher judiciary. अभी आज की डेट में अगर कंडीशंस को देखते हैं तो आज की डेट में जो स्टेट के हाथ में जो लोकल जुडिशरी होती है, लोकल का मतलब वही डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी हो गई या फिर सेशन कोर्ट हो गया, तो यहाँ पर जो भी लोग होते हैं जैसे सिविल साइड क्रिमिनल साइड अलग अलग होते हैं, जुडिशियल मजिस्ट्रेट सीजीएम का कोर्ट होता है, फिर इसी तरीके से यहाँ पर मुंसिफ का कोर्ट होता है। तो इस तरीके से और फाइनली यहाँ पर एडीजे और डीजे होते हैं, डीजे हो गया डिस्ट्रिक्ट जज और एडीजे होते हैं। तो अगर हम लोग देखेंगे तो इनकी जो अपॉइंटमेंट्स वगैरह की जाती है वो स्टेट के द्वारा एक एग्जाम कंडक्ट किया जाता है, दैट इज पीसीएसजे, और हायर जुडिशरी का एग्जाम होता है एचजेएस जिसको बोलते हैं। इनके थ्रू यहाँ पर इन लोगों की अपॉइंटमेंट की जाती है। एचजेएस के थ्रू यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट जज है, एडीजे है, इनकी होती है, और pcs जज के थ्रू, पीसीएसजे के थ्रू मुंसिफ वगैरह की अपॉइंटमेंट की जाती है। अब ये हर एक स्टेट अलग अलग तरीके से कराता है। एस्पिरेंट्स के लिए भी दिक्कत होती है कि भाई अलग अलग जगहों पर जा करके ये अपॉइंटमेंट मतलब कि अलग अलग जगहों जा करके एग्जाम देना पड़ता है। तो इस चीज़ के लिए ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस जो ये पीसीएसजे वाले एग्जामिनेशन है, इसकी जगह पर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस को रिकमेंड किया जा रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन डे 26 नवंबर के दिन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के बारे में बात किया कि हमें रिक्रूट करने के लिए, जजेस को रिक्रूट करने के लिए ये एचजे मतलब कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस का एग्जाम कराना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस का ये जो एग्जाम है वो अभी अभी नया स्टार्ट किया गया है। ये फोर्टीन्थ रिपोर्ट ऑफ लॉ कमीशन जो थी, फोर्टीन्थ रिपोर्ट बहुत पहले इन 1958 इवन इस समय भी रिकमेंड की गई थी। इसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी अगेन सेम होगी। आर्टिकल नंबर 312 में जिस तरीके से ऑल इंडिया सर्विस के बारे में बात की गई है, सेम वैसे ही फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने इसी आर्टिकल में ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के बारे में भी मेंशन किया था। तो ये चीज़ बोली गई है। प्रेजेंट स्टेटस के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है। आर्टिकल नंबर 233 और 234 में ये बताया गया है कि जो डिस्ट्रिक्ट जज की अपॉइंटमेंट होती है वो किस तरीके से होती है। यहाँ पर ऑल जजेस ऑफ लोअर judiciary up to the level of district जज आर सेलेक्टेड थ्रू पीसीएसजे एग्जामिनेशन जैसे होता है वैसे ही होता है। और हाई कोर्ट के कंस, मतलब कंसल्टेशन में होती है। क्यों होती है? क्योंकि हाई कोर्ट के पास में एक जिम्मेदारी होती है कि जो भी सबऑर्डिनेट कोर्ट है they should look after, they should supervise the subordinate judiciary of the state. Legal aid, legal aid just like NALSA एक एक्ट है दैट इज नालसा। नालसा में क्या होता है, आर्टिकल नंबर 39 ए के तहत यहां पर बोला गया है free justice and free legal aid. अगर कोई बंदा मान लेते हैं कि गरीब है, ठीक है, या नीडी है तो और अफोर्ड नहीं कर सकता है लॉयर को, तो उस केस में यहां पर नालसा का प्रावधान किया गया है। कई सारे इनिशिएटिव्स यहां पर दिए गए हैं, जैसे कि लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987, यहां पर एक नालसा स्टेट के लिस्ट में सालसा हो गया और डिस्ट्रिक्ट के लिए डीएलएसए ये सब बना करके रखा गया है। इसके अलावा लोक अदालत भी होती है जो कि एड्रेस करती है डिस्प्यूट रिजोल्यूशन का इन आर्बिट्रेशन के मैनर के तरीके से। ये प्री लिटिगेशन स्टेज में होती है और इसे सेटल करने का तरीका होता है। लोक अदालत जुडिशरी का पार्ट नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। This is not part of judiciary, या out of the court settlement का एक तरीका है, out of the court settlement का एक तरीका है। इसके बारे में अभी डिटेल में डिस्कशन हम लोग करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल ये दिया गया है तो इसके बारे में डिटेल डिस्कशन अभी करते हैं। हाल फिलहाल में अभी parliamentary standing committee on the personnel public grievance and law ने एक अपना रिपोर्ट निकाला है इसी लीगल सर्विस अथॉरिटी को ही लेकर के। अगर हम लोग इस नालसा के बारे में बात करें तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और ये लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987 के द्वारा स्टैब्लिश की गई है। इसके कंपोजिशन में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, साथ ही साथ में यहाँ पर सर्विंग और रिटायर्ड जजेस वगैरह भी होते हैं। इनका काम होता है फ्री लीगल सर्विस प्रोवाइड कर देना वो सभी लोग जो कमजोर सेक्शन से आते हैं। इसके अलावा इस एक्ट में एलिजिबल लिटिगेंट के बारे में भी बताया गया है, जैसे वुमेन और चिल्ड्रन हो गए, member of scheduled caste and scheduled tribe हो गए, इंडस्ट्रियल वर्कमैन हो गए, पर्सन विद डिसेबिलिटी या फिर कस्टडी में। इस पर देखिए एक सवाल भी पूछा गया था पास्ट ईयर क्वेश्चंस में। आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर कोई ओल्ड या फिर जो सीनियर सिटीजन है इनके बारे में कोई मेंशन नहीं किया गया है। जब भी आप इस तरीके के कोई आर्टिकल्स वगैरह को पढ़िए तो वहाँ पर देखिए कि कौन मेंशन नहीं किया गया है, क्योंकि वही हमारा ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसर्न रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ऑप्शन में वो चीज़ निकल करके आएगी। हर एक बंदे का नाम आप यहाँ पर याद नहीं रख सकते हैं, बस आपको ये देखना है लॉजिक वाइज कि आखिर में कौन सी चीज़ जो है इंटीग्रेट नहीं की गई है। इसके अलावा यह भी बोला गया है कि वो पर्सन जिसके annual income less than 5 lakh rupees अगर होगी तो वहां पर भी ये हमारा जो नालसा का केस है ये काम करेगा। इसके अलावा पैरा लीगल वॉलंटियर्स भी होते हैं, ये बेसिकली ट्रेंड पर्सन्स होते हैं जो लोक अदालत में अपनी फ्री लीगल एड प्रोवाइड करते हैं, वो सभी लोग जो जरूरतमंद हैं। Supreme court legal service committee एक बना करके रखी गई है, ये भी यही लीगल सर्विस एक्ट 1987 के तहत ही बना करके रखी गई है, जो कि फ्री लीगल एड प्रोवाइड करती है गरीब को, अंडर प्रिविलेज को और जो भी मार्जिनलाइज्ड हैं। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है बेसिकली वो रहते हैं, साथ में इसके अलावा सिटिंग जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होते हैं और 9 अदर मेंबर्स होते हैं जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। कई सारी छोटी-छोटी स्कीम्स और भी लागू की गई हैं जिससे कि लीगल सर्विस को और बेहतर तरीके से चलाया जा सके। जैसे एक दिशा स्कीम बनाई गई है। दिशा का मतलब designing innovative solution for holistic access to justice. यहां पर डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, लीगल सर्विस में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के साथ साथ एजुकेशन, कम्युनिकेशन, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयरनेस फैले, लीगल सर्विस की अवेयरनेस फैले। इस दौरान में न्याय बंधु भी एक स्कीम चलाई गई है। न्याय बंधु जो pro bono legal services provide करती है ऑल इंडिया पे। जैसे मान लेते हैं कि किसी को लीगल सर्विस की ज़रूरत है और बंदे को जानकारी नहीं है, तो वो इस न्याय बंधु से मिल सकता है। जस्ट लाइक बैंक के एजेंट होते हैं वैसे ही न्याय बंधु होते हैं।
टेली लॉ, टेली लॉ का मतलब ये है जहां पर मान लेते हैं कहीं दूर दराज में लोग बैठे हुए हैं और उनको लीगल सर्विस चाहिए या फिर मान लेते हैं लीगल एड चाहिए, तो उसके लिए कॉमन सर्विस सेंटर्स होते हैं जहां पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बंदा जाएगा, यहां पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो भी इसको लीगल एडवाइस चाहिए वो यहां पर टेली लॉ के जरिए इसको मिल जाएगी। सिमिलरली इसी तरीके से एल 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 ए पी है, legal literacy and legal awareness programme, जहां पर कोई vulnerable section of the society है उसे अपने लीगल राइट्स और एंटाइटलमेंट के बारे में अगर जानना है तो वो इस अवेयरनेस प्रोग्राम के थ्रू जान लेगा। न्याय मित्र स्कीम इसी तरीके से चलाई गई थी, जहां पर जो पेंडेंसी ऑफ द केसेस है, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में बहुत सारे पेंडेंसी ऑफ द केसेस जो, अ, यहाँ पर, अ, अ, जमे हुए हैं उसको दूर करने के लिए, उसको डिस्पोज करने के लिए अल्टीमेटली ये न्याय मित्र स्कीम एक चलाई गई थी। Supreme court middle income group legal aid scheme है, जहां पर जो मिडिल इनकम है या फिर ग्रॉस इनकम जिसकी, जिसकी, अ, मतलब साठ हज़ार पर मंथ से कम है या फिर एनुअल बेसिस पर बात करें तो साढ़े सात लाख रुपए से अगर कम है तो उनको यहाँ पर फ्री लीगल एड दिया जाता है। कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स यहाँ पर बात किए गए हैं, जैसे कि, अ, आर्टिकल नंबर थर्टी नाइन ए हो गया जहां फ्री लीगल एड के बारे में बात की जाती है, आर्टिकल ट्वेंटी वन ए जहां पर राइट टू लीगल असिस्टेंस के बारे में बात की जाती है। दो इंपॉर्टेंट केसेस भी हैं यहाँ पर, एक है एम एच हॉस्कॉट का केस और दूसरा है हुसैन आरा खातून का केस। आपको ध्यान रखना है कि ये दोनों जो आर्टिकल्स हैं, ये दोनों आर्टिकल कहीं ना कहीं फ्री लीगल एड को आपके पर्सनल राइट और पर्सनल लाइफ और लिबर्टी के साथ में भी जोड़ करके यहाँ पर बताए गए हैं। तो इन दोनों केसेस का नाम भी ध्यान रखना है। And you need to also know that these are directly और indirectly related with article number twenty one, that is personal life and liberty. अगला जो आर्टिकल है वो है मेडिएशन एक्ट को लेकर के। मेडिएशन को समझने के लिए सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि आखिर में ये जो हमारा एडीआर होता है क्या चीज़ होती है। एडीआर का मतलब होता है alternate, alternate dispute redressal mechanism. अब जैसे कई सारे ऐसे मैटर होते हैं जो सिविल साइड के होते हैं, सिविल साइड के मैटर होते हैं और कुछ क्रिमिनल मैटर भी ऐसे होते हैं जो दो पार्टी आपस में मिल बांट करके समझ सकते हैं। जैसे मान लेते हैं सपोज एक ये बंदा है, एक दूसरा बंदा है, ठीक है। अब मान लेते हैं इसके बच्चे ने इसके बच्चे को मान लेते हैं कि मार दिया, मार दिया मतलब ऐसे ही छोटा मोटा मार दिया, ज़्यादा कुछ खास डैमेज नहीं हुआ है। तो अब ये हो सकता है कि ये बंदा जो पिटा हुआ है उसके पिताजी हो सकता है इस बंदे को स्यू कर दें, ये कह दें कि भाई इनका बच्चा सही तरीके से इन्होंने पाला नहीं है, रोका नहीं है और या करके हमारे बच्चे को मार दिया। तो ये क्रिमिनल केस वगैरह जो होती है वो छोटे मोटे यहाँ पर रिड्रेसल से चीज़ें देखी जा सकती हैं, अल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म के थ्रू यहाँ पर देखी जा सकती हैं। या इसी तरीके से सिविल मैटर होता है। सिविल मैटर का मतलब जैसे मान लेते हैं कोई एक बंदा है दूसरे बंदे की प्रॉपर्टी को जब्त करके रखा है, ठीक है, तो यहाँ पर दोनों के बीच में अप-, आ, आपस में सुलह करवा ली जाती है बजाय कि कोर्ट में जा करके, क्योंकि कोर्ट का मेन काम होता है ना, सुप्रीम कोर्ट को देखें, सुप्रीम कोर्ट का जो मेन काम होता है वो होता है कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रिटेशन करना। तो कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन के लिए ही मेनली रखा गया है। हाई कोर्ट में ऑलरेडी इतने ज़्यादा पेंडेंसी है, बहुत सारे केसेस हैं, तो कई सारे इंपॉर्टेंट जो केस होते हैं वो कहीं ना कहीं इस छोटे मोटे केसेस के कारण से बहुत ज़्यादा पेंडेंसी हो जाती है और जो इंपॉर्टेंट केसेस होते हैं वो फिर नहीं सुने जा पाते हैं। तो इसके लिए ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म किया गया है। इस ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म में पांच तरीके बताए गए हैं। एक होता है नेगोशिएशन का। नेगोशिएशन का मतलब ये हो गया जहां पर जो दोनों पार्टी है ये दोनों बिना किसी तीसरे पार्टी के इन्वॉल्वमेंट के आपस में मिल करके बैठ करके बातचीत करके सुलझाने की कोशिश करते हैं। <clears throat> मान लेते हैं कि अगर नेगोशिएशन मतलब दोनों पार्टी आपस में मिल करके बैठ करके बात करके नहीं निपटा पा रही हैं तो उसके लिए हमारे पास में मेडिएशन होती है। मेडिएशन एक फ्लेक्सिबल प्रोसेस के थ्रू होता है जहां पर एक तीसरा बंदा आएगा और ये तीसरा बंदा अल्टीमेटली दोनों के जो भी चीज़ें हैं उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करता है। फिर एक और चीज़ होती है जिसे हम लोग बोलते हैं कंसिलिएशन। यहाँ पर एक तीसरा बंदा आएगा अगेन जो एक न्यूट्रल रहेगा, जो दोनों पार्टी से कम्युनिकेट करेगा और फिर सेटलमेंट करने की कोशिश करेगा। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर एक पहला बंदा है, दूसरा बंदा है, इस इन ये दोनों बंदे तीसरे बंदे के पास गए, ये दोनों से बातचीत किया और फिर अल्टीमेटली सेटलमेंट करने की कोशिश करेगा। फिर एक और होती है जिसको हम लोग बोलते हैं कोलैबोरेटिव लॉ। कोलैबोरेटिव लॉ में अब यहाँ पर जो दोनों बंदे हैं, ठीक है, ये दोनों जो बंदे हैं, ये दोनों बंदे अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजेंगे, अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजेंगे, ये दोनों आपस में बात करेंगे और अल्टीमेटली यहाँ पर जो भी आ, मतलब दोनों के बीच में निगोशिएशन हुई उसको लेकर के आएंगे। अगर मान लेते हैं कुछ भी काम नहीं किया तो वहाँ पर होती है आर्बिट्रेशन। आर्बिट्रेशन में होता यह है कि जैसे बिल्ली और बंदर की कहानी आप लोगों ने सुनी होगी, ये दोनों आपस में लड़े, सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे हैं, ये दोनों कहते हैं चलो ऐसा है एक तीसरे बंदे के पास चलते हैं। अब ये तीसरा बंदा दोनों की बातों को सुनेगा और ये न्यूट्रल है, अनबायस्ड है। अब उसके बाद से अपना एक जजमेंट दे देगा। ये जो जजमेंट होगा वो इन दोनों के ऊपर बाध्यकारी होगा, बाइंडिंग रहेगा। इसको बोलते हैं आर्बिट्रेशन। ये जो आर्बिट्रेशन है इसके एग्जाम्पल के तौर पर आप बोल सकते हैं जैसे लोक अदालत। जो लोक अदालत होती है वो इसी तरीके के आर्बिट्रेशन पर ही काम करती है। तो ये मीडिएशन की जो टेक्निक है, जो ये मीडिएशन का जो तरीका है, this is very important. And even ये कोर्स के कोर्ट के सारी चीज़ों को ना सिर्फ केवल और केवल ये सॉर्ट आउट करता है, बल्कि पेंडेंसी ऑफ द केसेस को भी कम कर देता है। प्लस छोटे मोटे जो केसेस हैं उससे काफ़ी कुछ फाइनेंसेस भी बच जाते हैं, रिसोर्सेज भी बच जाते हैं और काफ़ी समाज में ये एक एकजुटता का एक तरीका भी बनता है, ब्रदरहुड भी इससे कहीं ना कहीं बनती है। सो अभी हाल फिलहाल में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इस मीडिएशन एक्ट को साइन कर दिया है, पास कर दिया है, जिससे कि अल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म अब प्रेफर्ड मोड बन जाएगा। अब इस प्रेफर्ड मोड में लोग बिना ट्रायल के अल्टीमेटली जो होते हैं अपने जो भी निगोशिएशन हो सकती है वो करवा लेंगे। अब ये जो आर्बिट्रेशन है वो अलग अलग एक्ट से चलता है, जैसे आर्बिट्रेशन एक्ट 1996 का हो गया, आर्बिट्रेशन अमेंडमेंट एक्ट 1919 हो गया, सॉरी 2019 हो गया। इसके अलावा लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987 हो गया, जिससे लोक अदालत भी बनाई गई है। New Delhi international arbitration centre act 2019 हो गया, कॉमर्शियल कोर्ट एक्ट 2015 हो गया, और सिंगापुर का भी अपना एक मीडिएशन है that is uniform and efficient framework, जो कि इंटरनेशनल सेटलमेंट के लिए बनाया गया। नाम नाम याद रखना है, ज़्यादा कोई डिटेल जानने की ज़रूरत नहीं है।
इस एक्ट के अगर कुछ खास बात के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर मेडिएशन को डिफाइन किया गया है। ये बताया गया मेडिएशन क्या तरीका हो गया, तो expression mediation, pre litigation mediation, online mediation and community mediation, ये अलग-अलग तरीके की मेडिएशन के बारे में बताया गया है। यहाँ पर यह भी बताया गया एक मीडियोकर रहेगा, मीडिएटर रहेगा जो कि बेसिकली इन दोनों के मेडिएशन कराने में मदद कर रहा होगा। वॉलेंट्री प्री लिटिगेशन, आप लोगों के पास में प्री लिटिगेशन यानी कि कोर्ट में जाने से पहले हमेशा एक ऑप्शन रहेगा और ये वॉलंटियर बेसिस पर रहेगा, आप चाहे तो यहाँ पर आकर के सॉर्ट आउट कर सकते हैं। कौन से डिस्प्यूट ऐसे होंगे जो कि मेडिएशन नहीं कराए जा सकते हैं? ऑब्वियसली जो ग्रेव इंपॉर्टेंस के केसेस होंगे, जो बहुत ज़्यादा हीनियस होंगे। जैसे मान लेते हैं कि कोई माइनर या फिर अनसाउंड माइंड, अगर मान लेते हैं कोई बंदा ऐसा है जो डिसेबल्ड है या फिर, अ, थोड़ा सा जिसको मेंटली डिस्टर्ब है अगर मान लेते हैं, तो उसके क्लेम को मेडिएट नहीं कराया जाएगा। इसके अलावा क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन का अगर केस है या फिर राइट ऑफ थर्ड पार्टी अगर है, तो ये सब मेडिएशन के काम में नहीं आएंगे, ये सब डायरेक्टली कोर्ट में जाएंगे और कोर्ट जुडिशरी ही इन लोगों को देखेगा। टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन के बारे में अगर बात करें तो टेरिटोरी के अंदर अंदर में ही ये जितनी भी आर्बिट्रेशन होती है वो की जाती है। अगर ऑनलाइन मोड है तो ऑनलाइन मोड में फिर टेरिटरी का कोई खास रोल नहीं आता है। अब टाइमलाइन के बारे में अगर बात करें तो 120 दिन का मौका दिया गया है, यानी कि आपके 4 महीने का मौका दिया गया है। इसके अलावा 2 महीने का और एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है, यानी कि टोटल टोटल 180 के दिन के अंदर अंदर में मेडिएशन करवा देनी होती है। इसके अलावा मेडिएशन काउंसिल भी एक बनाया जाएगा जिसमें एक चेयरपर्सन रहेंगे, 2 फुल टाइम मेंबर रहेंगे, एक पार्ट टाइम मेंबर रहेगा और 3 एक्स ऑफिशियो मेंबर्स रहेंगे। बस ध्यान रखना है इसमें कोई सोसाइटी का मेंबर नहीं है, कोई सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन का कोई बंदा इसमें नहीं है। मेडिएशन सर्विस प्रोवाइडर को भी यहाँ पर डिफाइन किया गया है और ये डिफाइन किया गया under this legal service authority act 1987। Conduct of community mediation, यहाँ पर यह बताया गया है किस तरीके से कंडक्ट होगा। इन्फोर्सिबिलिटी के बारे में बताया गया है कि ये कोर्ट के अंदर में 90 दिन के अंदर अंदर में जो भी जजमेंट आया है, जो भी नेगोशिएशन आर्बिट्रेशन हुई है, उसको आप चैलेंज कर सकते हैं इन द कोर्ट. अब यहाँ से मान लेते हैं कोई फ्रॉड, करप्शन या फिर इम्पर्सोनेशन या फिर डिस्प्यूट, इससे रिलेटेड केस होगा तो वो फिर कहीं ना कहीं जो होता है, मतलब कोई भी केस रहेगा, you can challenge it in the court. Next आती है लोक अदालत को लेकर के। लोक अदालत जिसके बारे में अभी तक हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं, वो आर्बिट्रेशन का एक तरीका होता है अल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म के अंतर्गत। यहाँ पर ट्रेडिशनल कोर्ट से बाहर रह करके चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जाता है, जल्दी, चीपर और मोर एमिकेबल अप्रोच ये प्रोवाइड करता है। लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987 के तहत इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है। अलग-अलग टायर में अवेलेबल है, जैसे सबसे ऊपर के लेवल पर नेशनल लेवल पर अवेलेबल है, फिर उसके बाद से आपका स्टेट लेवल पर अवेलेबल है, हाई कोर्ट लेवल पर है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है और फिर लास्ट में तालुका यानी ब्लॉक लेवल पर भी अवेलेबल है। नेशनल लेवल लो, लोक, लोक अदालत के बारे में बात करें तो ये एक दिन, अ, मतलब हफ्ते में एक दिन नॉर्मली होती है और पहले से ही इसका अनाउंसमेंट हो जाता है, बता दिया जाता है। अब जैसे मान लेते हैं आपके गाड़ी का चालान है या छोटा-मोटा कोई केस है तो आप यहाँ लोक अदालत में जा करके सॉर्ट आउट करवा सकते हैं। इसके अलावा मोबाइल लोकल अदालत भी ऑर्गेनाइज कराई जाती है। ध्यान रखिएगा, दिस इज नॉट ग्राम न्यायालय। ग्राम न्यायालय अलग चीज़ है और ये अलग चीज़ है।
ज्यूरिसडिक्शन के बारे में बात करें तो अगेन प्री लिटिगेशन स्टेज में ही इसको, अ, रिड्रेस करने की कोशिश की जाती है। नेचर ऑफ द केसेस वही है, सिविल केस हो गया या मैट्रिमोनियल हो गया, लैंड डिस्प्यूट हो गया, पार्टीशन या फिर प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट हो गया, लेबर का डिस्प्यूट हो गया, ये सब चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। सिविल कोर्ट की इसकी पावर है, सम्मन करने की पावर होती है, नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल पर ये काम करता है। अगला है प्रिजन को लेकर के। अब जो प्रिजन वगैरह है ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो प्रिजन होती है ये स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आती है। स्टेट इस पर अपना जो भी कानून वगैरह है वो बनाती है। इसके सुपरिटेंडेंस के लिए अपना जेल सुपरिटेंडेंट होते हैं जो कि स्टेट अपने एग्जाम कंडक्ट करवा करके जो pcs वगैरह का एग्जाम होता है वहाँ से ये लेकर के आते हैं। अब प्रिजन में कई सारी दिक्कतें हैं। प्रिजन में दिक्कत ये है, एक तो पहली बात ओवर बर्डनिंग है, बहुत ज़्यादा लोग हैं, प्रिजन की संख्या कम है, कई सारे लोग जो होता है एक ही जेल में भर दिए गए हैं, प्रॉपर वहाँ पर सैनिटेशन नहीं है, जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं वो अवेलेबल नहीं है, और इस तरीके की जितनी भी बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं वो सब अवेलेबल नहीं है, कहीं ना कहीं इसकी दिक्कत आ जाती है। इसके अलावा प्रिजन को लेकर के तमाम, ए, मतलब आर्टिकल्स भी आपको समय-समय पर देखने को मिल जाते हैं। इसी वजह से प्रिजन को रिफॉर्म करने की कोशिश की जाती है। आपको ये ध्यान रखना होगा कि अब हम ब्रिटिश एरा में नहीं है। प्रिजन का मेन मतलब होता है जहां पर आप व्यक्ति को सुधार सकें, एट द सेम टाइम आप उसको सजा भी दे रहे हैं, तो सुधारने का मेन यहाँ पर दायित्व होता है। और इसी चीज़ को लेते हुए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने प्रिजन एक्ट 2023 निकाला है। ये पुराने 1894 वाला जो एक्ट है उसको रिप्लेस करेगा। 1894 वाले अगर एक्ट के बारे में बात करें तो बहुत पुराना एक्ट है और पहला लेजिस्लेशन बनाया गया था हमारे मैकॉले साहब के द्वारा, 19 नहीं 1836 में ये बनाया गया था। यहाँ पर प्रिजन को डिफाइन किया गया था और साथ ही साथ में ये सब जो फैसिलिटीज़ हैं इसको भी बोला गया था कि इस पर ध्यान रखना चाहिए। हाल फिलहाल में अगर बात करें तो प्रिजन जो अभी नया एक्ट आया हुआ है इसमें तीन चीज़ों को बड़े ही क्लियरली डिफाइन किया गया है। एक है पैरोल, फरलॉग और साथ ही साथ में बेल। बेल तो बात समझ में आ रही होगी, कोई एक बंदा है, इसका अभी ट्रायल चल रहा है और ट्रायल के दौरान में यहाँ पर कोर्ट बोल देती है कि इसको इम्प्रिजन कर दो, जेल में भेज दो, कस्टडी में जिसको भेजा जाता है, दिस इज कस्टडी में जो भेजा जाता है। तो इस दौरान में बेल भी मिल जाती है क्योंकि अभी तक इसको जजमेंट नहीं आया है इसका, और इस वजह से अगर समाज को खतरा नहीं होता इस बंदे के से तो फिर बेल वगैरह दे दिया जाता है। लेकिन अगर मान लेते हैं किसी एक बंदे को, अ, जेल हो चुकी है, मान लेते हैं इसको 7 साल की जेल हो चुकी है, सजा करार हो चुकी है, लेकिन मान लेते हैं कि इस बंदे के, अ, सपोज बेटी की शादी है, तो कोई एक स्पेसिफिक रीज़न है, इस स्पेसिफिक रीज़न के लिए ये बंदा कोर्ट से, अ, एप्लीकेशन कर सकता है कि मेरे को इस शादी के लिए जाने दिया जाए। तो कोर्ट आपको पैरोल पर छोड़ती है किसी एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए, इतने समय के लिए, फिर वो काउंट नहीं होता है, फिर वापस जब आएंगे तो फिर से आपका जो जेल टर्म है वो काउंट होना शुरू हो जाएगा। दूसरी चीज़ होती है, अगर मान लेते हैं कि कोई बंदा है उसका नेचर बड़ा अच्छा है, जेल में रहते हुए उसका नेचर बहुत अच्छा है, सभी लोग कहते हैं अच्छा बंदा है, इनफैक्ट जेल सुपरिटेंडेंट भी बोलता है अच्छा है, रिपोर्ट्स वगैरह भी अच्छी आती हैं, तो उसे फरलॉग पर भेज दिया जाता है कि ठीक है अब बाकी का जो समय है आपका वो आप बाहर भी बिता सकते हो, बस केस ये होता है कि आपको हमेशा जब भी बुलाया जाएगा तो आपको आना पड़ेगा। तो मेन चीज़ यहाँ पर ये होती है।
इसकी ये जो मेन चीज़ होती है वो होती है attitudinal change towards prisoner, vocational training वगैरह देना। इसके अलावा सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को भी मेजर किया जाता है यहाँ पर। Separate accommodation for women and transgender inmate के लिए प्रावधान किया गया है। इसके अलावा टेक्नोलॉजी का भी यहाँ पर इस्तेमाल किया जाएगा for establishment of high security jails. इसके अलावा open and semi open jails का प्रावधान किया जा रहा है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रिजन रिफॉर्म्स को लेकर कमिटीज़ बनाई गई थी, जैसे अलेक्जेंडर कार्डियो कमेटी और दूसरा है मुल्ला कमेटी। नाम ध्यान रखिएगा, अगेन नाम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। कुछ यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी किए गए हैं, जैसे कि सेवन शेड्यूल में ये चीज़ बोली गई है कि जो प्रिजन होते हैं वो स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आते हैं। आर्टिकल नंबर 39 ए में बोला गया है कि फ्री लीगल एड ये आपका मतलब डीपीएसपी के अंतर्गत आ जाती है। इसके अलावा बाकी और भी एक्ट्स हैं, जैसे repatriation of prison act, criminal procedure identification act, etcetera etcetera. तीन यहाँ पर जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स भी की गई थी, एक गयासुद्दीन केस में, दूसरा प्रेम शंकर केस में और तीसरा है शीला बरसे केस में। तीनों में ही यहाँ पर जेल और जेल की ही जो कंडीशंस है उसको लेकर के ही क्या-क्या इंप्रूवमेंट या क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं उसको लेकर के यहाँ पर बातें की गई हैं। अब हम लोग जरा बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अदर जो न्यूज़ है उसको लेकर के। जैसे एक आर्टिकल आया आर्टिकल नंबर 142। आर्टिकल नंबर 142 पे सुप्रीम कोर्ट के जो कंसल्टेशन है उसको लेकर के यहाँ पर, अ, मेन आर्टिकल यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। यहाँ पर जो मेन केस होता है वो होता है कंप्लीट जस्टिस का। तो complete justice is the main thing, जहाँ पर बंदा अगर मान लेते हैं कि, अ, अ, वापस से अगर चैलेंज वगैरह करता है तो यहाँ पर आर्टिकल नंबर 142 का यूज़ कर लिया जाता है। दो आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है, एक है आर्टिकल नंबर 137 क्यूरेटिव जस्टिस जिसको बोलते हैं और आर्टिकल नंबर 142, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में जरा ध्यान से आप लोग प्रोविजंस जो है इसके वो देख लीजिएगा। फिलहाल में अभी जो आया है केस वो इसलिए आया है, इसका कोई रिलेवेंस नहीं है कंटेक्स्ट का, बस ये ध्यान रखिएगा कि डिवोर्स के लिए जो होता है ये केस फाइल किया गया था, जहां पर अल्टीमेटली आर्टिकल नंबर 142 का यूज़ करके कोर्ट ने इसे, अ, जो इसका डिवोर्स है वो, अ, एक्सेप्ट कर लिया है। आर्टिकल नंबर 142 के कुछ इंपॉर्टेंट जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स भी हैं, जैसे प्रेमचंद के गर्ग केस, इसके अलावा union carbide corporation case, supreme court bar association case. ये सब केसेस का नाम नाम केवल ध्यान रखना है, इसके डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। एक चीज़ होती है जिसे बोलते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ प्रॉमिसरी एस्टॉपेल, जहां पर आप प्रॉमिस करके, जैसे कई बार होता है ना कि प्रॉमिस करके बंदा शादी करने का प्रॉमिस कर लेता है और उसके पास साथ फिर लिव इन में रहने लगता है और बाद में फिर अल्टीमेटली उसे डंप कर देता है। ये काम आप नहीं कर सकते हैं। यही आता है डॉक्ट्रिन ऑफ प्रॉमिसरी एस्टॉपेल के अंतर्गत कि आपने अगर किसी को प्रॉमिस किया है और उस प्रॉमिस के बाद आपने कोई कृत्य किया है तो आप उस प्रॉमिस के बाउंड हो जाते हैं। हाल फिलहाल में अभी अग्निपथ स्कीम को लेकर के बातें हुई हैं। अग्निपथ स्कीम को लेकर के एक एस्पिरेंट ने कोर्ट में गया और उसने ये कहा कि ये जो, अ, इसमें जो कॉन्ट्रैक्ट है या जो इससे रिलेटेड कॉम्पनसेशन है उसका मुझे लिखित में यानी कि डॉक्ट्रिन में, डॉक्ट्रिन ऑफ एस्टॉपल में चाहिए। तो यहाँ पर कोर्ट ने यही चीज़ बोली है कि आप ठीक है रिटर्न में दे दो, दैट इज द थिंग।
नार्को एनालिसिस टेस्ट, या अभी नार्को एनालिसिस टेस्ट, अ, जो रेसलर्स प्रोटेस्ट कर रहे थे दिल्ली में उनका किया गया था। ये, ये बेसिकली सोडियम पेंटोथॉल एक, अ, केमिकल कंपाउंड होता है जो ट्रू सीरम के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर बंदा सच बोलना शुरू कर देता है क्योंकि वो अपने सेल्फ कॉन्शियसनेस में, अ, रहता है। फिर इसके बाद से, अ, यहाँ पर एक केस है सुप्रीम कोर्ट का, Selvi and Urs versus Karnataka and A N R case, जहाँ पर बोला गया था कि नार्को टेस्ट या ब्रेन मैपिंग केस या फिर जो पॉलीग्राफ टेस्ट है ये सब बिना बंदे के कंसेंट के नहीं किया जा सकता है। इन दोनों को प्रोटेक्ट किया गया आर्टिकल नंबर 20 एंड आर्टिकल नंबर 21 में। 20 में राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन और 21 आपकी पर्सनल लाइफ जो है। नार्को टेस्ट की जो रिपोर्ट होती है वैसे तो कोर्ट में परमिसिबल नहीं होती है तब तक जब तक यहाँ पर कोई सब्सिक्वेंटली कोई एक सब्सटेंस निकल करके ना आए। नेक्स्ट आर्टिकल है रिक्यूजल बाय जजेस। अब जैसे मान लेते हैं कि कोई एक जज है, ठीक है, इनके पास कोई केस आया तो केस कैसे आता है, सीजेआई जो होते हैं वो केसेस को किस कोर्ट में जाना है वो सीजेआई बताते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि किस बेंच के पास में कौन सा केस जाना है। मान लेते हैं केस गया, केस में जो पार्टी है पता ये चल रहा है कि जो जज साहब के रिलेटिव निकल गए। अब यहाँ पर जज साहब का कहीं ना कहीं जाने अनजाने में एक थोड़ा सा फेवरेबल, फेवरेबल कंडीशन बन जाएगी, इसको बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। अब ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को बचाने के लिए या तो जज साहब खुद डिक्लेयर कर दें कि भाई ये बंदा हम जानते हैं, इस वजह से हमारे बेंच से इस केस को हटा करके दूसरे बेंच में डाल दिया जाए, या ये बंदा भी बोल सकता है कि ये जो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है, ये जो जज साहब हैं ये हमारे जान पहचान के हैं। तो अगर जज साहब बोलेंगे तो इसको कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के थ्रू सीजेआई जो होता है दूसरे कोर्ट में भेज देंगे। अगर मान लेते हैं कि बंदा बोलता है तो इसको बोलते हैं रिक्यूजल। हाल फिलहाल में अभी हुआ यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने के एक जज थे, उन्होंने कहा किसी बंदे ने ऐसे ही आईपीएस था तो किसी बंदे ने उसको रिक्यूज़ किया, तो वहाँ पर जज साहब ने रिफ्यूज़ कर दिया है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। आगे एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड के बारे में है, ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं। एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड बस यही है, जो भी केस लड़ने आता है वो हमेशा एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड होना चाहिए। वो फाइल लेकर के आते हैं, कुछ लोग वहाँ पर बैठे भी जो रहते हैं वो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड होते हैं, जो भी केसेस फाइट कर सकते हैं। फास्ट ट्रैक कोर्ट का सीधा मतलब यही है कि अगर मान लेते हैं कि कोई भी ऐसा केस है जो पॉक्सो से रिलेटेड है या फिर सेक्सुअल ऑफेंस से रिलेटेड है, गैंग रेप से रिलेटेड है, रेप से रिलेटेड है, तो सब फास्ट ट्रैक कोर्ट में चला जाता है। फास्ट ट्रैक कोर्ट अल्टीमेटली इन सारी चीज़ों को फास्टर वे में देखती है, क्योंकि यहाँ पर जो केसेस होते हैं एक्सपर्टाइज होती है, स्पेशल केसेस ही आते हैं और, अ, एक सेंसेशनल केसेस भी होते हैं जो कि अल्टीमेटली इन सारी चीज़ों को देख करके फटाफट, अ, जस्टिस करने की कोशिश करते हैं। ये जो फास्ट ट्रैक कोर्ट है ministry of law and justice के डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के द्वारा सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के तहत लाया गया था, जहां पर जो फंड आती है वो निर्भया फंड से पैसे इसको मिलते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नारी अदालत, नारी अदालत का मतलब ये है जो मिशन शक्ति के अंतर्गत संबल सब स्कीम है वो मतलब इसका पार्ट है ministry of women and just, women and child development के अंतर्गत।
यहाँ पर वुमेन की सेफ्टी, सिक्योरिटी, एम्पावरमेंट का ध्यान रखा जाता है। यहाँ पर जो वुमेन है उनको एक अल्टरनेट ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म भी दिया जाता है, जिससे कि केसेस को फटाफट सॉर्ट आउट किया जा सके। छोटे मोटे केसेस ही होते हैं, जैसे डोमेस्टिक वायलेंस का केस हो गया, डावरी का केस हो गया, या फिर मैरिटल रेप का केस हो गया, ये सारे केसेस यहाँ पर आ जाते हैं। इस प्लेटफॉर्म के जरिए पब्लिक में एक अवेयरनेस फैलेगी, फीडबैक मिलेगा और कहीं ना कहीं जो होता है पब्लिक की जो सर्विस डिलीवरी है वो भी बढ़ेगी। न्याय विकास पोर्टल के अंतर्गत जो भी कोर्ट में इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट वगैरह किया जा रहा है, इसको मॉनिटर किया जाता है। तो बेसिकली मॉनिटरिंग के लिए ये स्टार्ट किया गया है। न्याय विकास जैसे डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस में जो भी डेवलपमेंटल ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ वगैरह है वो सब इस न्याय विकास के अंतर्गत किया जा रहा है। सेंट्रल असिस्टेंस दिया जाता है, जैसे कि कोर्ट हॉल बनाना या फिर रेजिडेंशियल यूनिट्स वगैरह बनाना, ये सब चीज़ें हैं। फंडिंग के बारे में बात करें, जो भी नॉर्थ ईस्ट या जो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस है 90-10 वहाँ होता है, यूटी में 100% और बाकी जो स्टेट है वहाँ पे 60-40 का केस होता है। जस्टिस क्लॉक का मतलब ये है कि जैसे एक क्लॉक वहाँ पर रहेगी जहाँ पर पेंडेंसी ऑफ द केसेस बताएगा और ये बताएगा कितने केसेस आज सॉल्व कर दिए गए। तो ये हो जाती है हमारी जस्टिस क्लॉक। ये इलेक्ट्रॉनिक साइनेज है जो कोर्ट के बाहर लगाई जाती है। इससे इफिशियंसी आएगी, अकाउंटेबिलिटी आएगी, यही सब चीज़ें हैं। Technology in the judiciary, Supreme Court ने सारे हाई कोर्ट को यही बोला है कि आप अपने जो भी लोअर कोर्ट्स हैं उनको आप डिजिटाइज कर दीजिए, जो भी केसेज हैं उनको डिजिटाइज कर दीजिए। ई कोर्ट मिशन हो गया जिसके थ्रू डिजिटाइजेशन हो रही है। Interoperable criminal justice system, faster and secure transmission of electronic record that is fast, SUVAS that is Supreme Court विधिक अनुवाद सॉफ्टवेयर और ई एस सी आर जहां पर जजमेंट का डिजिटल वर्जन यहां पर निकाल करके लाया जाएगा। ये सारी चीज़ें जुडिशरी से रिलेटेड है, यहाँ पर टेक्नोलॉजी और डिजिटाइजेशन का ही मेन काम किया जा रहा है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट ये टाटा ट्रस्ट के द्वारा रिलीज की गई है, जो दक्ष फाउंडेशन के साथ में मिलकर के निकालता है। यहाँ पर सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के जो लोग होते हैं बेसिकली वो जस्टिस डिलीवरी सिस्टम की जो मैकेनिज्म है इसी को इंश्योर करते हैं और देखते हैं कि इस स्टेट की क्या प्रोग्रेस हमें देखने को मिल रही है। तो ये थी पूरा आर्टिकल जो जुडिशरी से रिलेटेड था। नेक्स्ट चैप्टर है चैप्टर नंबर 5, जहां पर हम बात करने वाले हैं इलेक्शन से रिलेटेड। तो ये सब टॉपिक्स हैं जिनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए फटाफट शुरू करते हैं discussion. Chief Election Commissioner and other Election Commissioner Act 2023। इस एक्ट में कई सारे चेंजेस किए गए हैं, जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं। इस एक्ट से पहले आखिर में क्या चीज़ें चल रही थीं? इस एक्ट से पहले जो इलेक्शन कमिश्नर हैं या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इनका अपॉइंटमेंट किया जाता था प्रेसिडेंट के द्वारा on the recommendation of a selection committee. लेकिन ये सिलेक्शन कमेटी का पता नहीं था, मतलब ये सिलेक्शन कमेटी के बारे में कुछ बताया, जिक्र नहीं किया गया था कि क्या सिलेक्शन कमेटी में कितने लोग होंगे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इस एक केस था और उस केस के सुनवाई करते हुए अल्टीमेटली ये कहा था, this is Anup Barnwal case, इसमें ये कहा गया था कि जो सिलेक्शन कमेटी होनी चाहिए उसमें प्राइम मिनिस्टर होने चाहिए, leader of opposition in parliament होने चाहिए, और साथ साथ में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होने चाहिए। अब जैसे इसमें अगर आप देखेंगे तो पीएम जो कि एग्जीक्यूटिव के हो गए, लीडर ऑफ अपोजिशन हो गए जो कि कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने के लिए होने ज़रूरी होते हैं, और साथ में सीजेआई रहेंगे। अब सीजेआई की जगह पर पीएम ने यहाँ पर अपने कैबिनेट मिनिस्टर को रख दिया। इससे हुआ क्या, two is to one again सरकार के फेवर में आ गई। अब जो इलेक्शन कमिश्नर होंगे, अब उनके ऊपर में इलेक्शन कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनके ऊपर में कहीं ना कहीं एक डाउट हमेशा जाता रहेगा कि कहीं ये शायद सरकार के फेवर में चीज़ें ना करें। और वही अगर चीफ जस्टिस रहते हैं तो यहाँ पर चीज़ें जो होंगी वो फेयर रहेंगी। जैसे एक एग्जीक्यूटिव का बंदा हो गया, एक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल को बनाते हुए बंदा हो गया और एक जुडिशरी का बंदा रहेगा। ये एक ज़रूरी चीज़ थी। हालांकि इस चीज़ को लिया नहीं गया और अभी सिलेक्शन कमेटी में एक एक्ट के द्वारा चेंजेस कर दिए गए और इसमें यह बोला गया है कि चेयरपर्सन के तौर पर यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे और साथ साथ में यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर रहेंगे, जो कि अगेन यहाँ पर टू इज टू वन का रेशियो बन गया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यहाँ पर सेक्रेटरी रैंक का बंदा होना चाहिए, उसको अपॉइंट किया जा सकता है। He should be person of integrity who has knowledge of and experience in management and conduct of elections. तो ये चीज़ होती है। सैलरी जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट के बराबर दी जाती है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर या जो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं उनका जो टर्म होता है वो छः साल के लिए होता है और मैक्सिमम टू मैक्सिमम 65 ईयर्स, यानी कि छः साल या उनकी उम्र पैंसठ साल, जो भी इसमें से पहले आएगी वो हो जाएगी। मान लेते हैं कि अगर इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन कमिश्नर है और इसकी अपॉइंटमेंट हो गई चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर, तो यहां पर दोनों मिला करके टर्म होता है सिक्स ईयर। जैसे मान लेते हैं कि तीन साल इन्होंने इलेक्शन कमीशन के तौर पर रहे, इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर, तो केवल और केवल तीन साल के लिए ही ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह सकते हैं। ऐसा नहीं है कि छः साल इसका हो गया, छः साल इसका हो गया, बारह साल के लिए ये रहेंगे, ऐसा नहीं है। एग्रीगेट फॉर्मेट में होना चाहिए। कंडक्ट ऑफ बिजनेस के बारे में बात करें तो इनका जो कंडक्ट होना चाहिए वो यूनानिमसली होनी चाहिए। अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है तो यहाँ पर मेजॉरिटी के द्वारा यहाँ पर ये देखा जाएगा। अगर मान लेते हैं रिमूव करना है तो same just like supreme court के जज को रिमूव किया जाता है वैसे ही यहाँ पर भी इनको रिमूव किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन रिमूव किए जाते हैं on the recommendation of CEC. CEC and election commission में resign at any time by writing to president. President को ये अपना रेजिग्नेशन दे सकते हैं। यहाँ पर कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के बारे में बात किया गया। आर्टिकल नंबर 324 जहां पर इलेक्शन कमीशन को एक ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी बताई गई है। आर्टिकल नंबर 324 सब क्लॉज 2 में बताया गया है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे chief election commissioner and election commissioner को, और यहाँ पर एक सिलेक्शन कमेटी रहेगी जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया है। कुछ और भी छोटे मोटे चीज़ें हैं aspects of election process and reform को लेकर के। कुछ यहाँ पर चीज़ें की गई हैं, कुछ रिफॉर्म्स किए गए हैं जो कि जो department related parliamentary standing committee है जिसे हम लोग डीआरएससी बोलते हैं, इसने कुछ यहाँ पर रिफॉर्म्स प्रपोज किए हैं, कुछ बताए हैं।
जैसे कि इंडिया में अगर बात करें तो दो तरीके का इलेक्टोरल रोल होता है। एक होता है जिसे हम लोग जनरल इलेक्टोरल रोल बोलते हैं, जो कि इलेक्शन कमीशन के द्वारा बनाया जाता है। लोकसभा इलेक्शन हो गया या फिर जो कॉन्स्टिट्यूएंसी के इलेक्शंस होते हैं, मतलब एमएलसी वाले, एमएलए वाले जो इलेक्शन होते हैं। और दूसरा होता है जो सेपरेट इलेक्टोरल रोल होता है, जो म्यूनिसिपैलिटी वगैरह के द्वारा बनाया जाता है, that is state election commission के द्वारा बनाया जाता है। कहा गया है कि कॉमन इलेक्टोरल रोल बनाया जाना चाहिए। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, जैसे आर्टिकल 324, यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के जो इलेक्टोरल रोल है उसके बारे में बताया गया है। और दूसरा है आर्टिकल नंबर 343 के एंड थ्री फोर्टी, सॉरी, 243 के एंड 243 जेड ए। यहाँ पर म्यूनिसिपैलिटी और लोग जो हमारे लोकल, अ, बॉडीज हैं उनके इलेक्शन के बारे में बताया गया है। एक हो गया आपका जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है और दूसरा हो गया जो आपका म्यूनिसिपैलिटीज है। इसके अलावा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 में भी यहाँ पर भी इलेक्टोरल रोल का जिक्र किया गया है कि पार्लियामेंट्री और असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के द्वारा यहाँ पर इलेक्टोरल रोल प्रिपेयर किए जाने चाहिए। False declaration during filing of nomination for election, जब भी इलेक्शन नॉमिनेशन फाइल की जाती है, जैसे जो भी इलेक्शन कमीशन में जाकर के अपना नॉमिनेशन फाइल करना होता है, कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल के तहत ये अपना, अ, जो भी इलेक्शन है उसमें एफिडेविट अपना एक भेजना होता है। उस एफिडेविट में ये बताना होता है कहाँ तक पढ़े हैं, क्या करते थे, कितनी प्रॉपर्टी है, कितने केसेस चल रहे हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो यहाँ पर यह भी बताना होता है कि आपको punishable by more than 2 year imprisonment अगर दिया गया है तो कब कब दिया गया है, क्या क्या चीज़ें हुई हैं, तो इसको लेकर के भी चीज़ें कही गई हैं। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में भी ये बात बोली गई है कि, अ, अगर कोई फॉल्स इंफॉर्मेशन देता है तो उसका पेनाल्टी लगती है। एक्चुअल में क्या है, इसकी डिस्क्वालिफिकेशन हो जाती है, डिस्क्वालिफिकेशन हो जाती है। अगर मान लेते हैं कि डिस्क्वालिफिकेशन चुनाव होने के पहले पहले तक में अगर पता चल जाता है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही डिस्क्वालीफाई कर देती है, लेकिन अगर चुनाव हो गया तो ये पहुंच जाता है हाई कोर्ट में मामला, और कोर्ट इस चीज़ को सुनवाई करती है और अल्टीमेटली डिस्क्वालिफिकेशन करती है इनकेस अगर कोई भी फॉल्स डिक्लेरेशन यहाँ पर की गई है तो। तो ध्यान रखना है कि अप टू इलेक्शन रिजल्ट ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के हाथ में होता है। After the election once they take the oath, oath जब ले लेते हैं तो फिर अल्टीमेटली ये हाई कोर्ट में मैटर चला जाता है। वही अगर प्रेसिडेंट के बारे में बात करें, प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट के बारे में बात करें तो ये मैटर चला जाता है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। Minimum age of voting and minimum age of, uh, contesting election ये आप लोगों को पता ही है, 84 में बताया गया है, 25 ईयर लोकसभा के लिए, 30 में 30 ईयर होता है राज्यसभा के लिए। सिमिलरली 173 में आर्टिकल में बताया गया 25 साल स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए और 30 साल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए, और 18 साल होता है वोटिंग करने के लिए। सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा ये बनाया गया था। नेक्स्ट आर्टिकल है साइमल्टेनियस इलेक्शन को लेकर के। साइमल्टेनियस इलेक्शन का मतलब क्या होता है? साइमल्टेनियस इलेक्शन का मतलब है कि जो भी लोकसभा के इलेक्शंस हो रहे हैं या जो एमएलए के इलेक्शन, इलेक्शन हो रहे हैं, यानी कि पार्लियामेंट का इलेक्शन और साथ में स्टेट लेजिस्लेचर का इलेक्शन, ये दोनों साथ में होना चाहिए।
साथ का मतलब ऐसा नहीं है कि सिंगल डे, साथ का मतलब है कि एक साथ होंगे, यानी कि पार्लियामेंट का जो सेशन होने वाला है, पार्लियामेंट का जो डिसोल्यूशन, जो समन टाइम होगा, वही स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज का भी होना चाहिए। एक साथ रहेगा ताकि सीक्वेंस बना रहे, चीज़ें बनी रहे। बस इलेक्शन के लिए क्या होगा, फेज वाइज इलेक्शन होगा, फेज वाइज, कभी कहीं पर कभी कहीं पर, इस तरीके से हो जाएगा। काफ़ी फ़ायदे भी हैं, काफ़ी नुकसान भी है। जैसे एक साथ इलेक्शन हो जाएगा, सिंक्रोनाइज रहेगा, चीज़ें बनती रहेंगी, हर रोज़ मतलब हर रोज़ जो होता है प्रमोशन के लिए नहीं निकलना पड़ेगा। ऐसा नहीं रहेगा कि आज पार्टी रैली चल रही है, ऐसा चल रहा है, वैसा चल रहा है, काम काज में लोग अपना मन लगाएंगे। लेकिन कुछ दिक्कतें भी हैं। दिक्कत यह है कि उतना ज़्यादा फोर्स नहीं है हमारे पास, एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा होगा, कहीं पर किसी तरीके का कोई न्यूजेंस हो जाए तो किस तरीके से उसको मैनेज किया जाएगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इसके लिए साइमल्टेनियस इलेक्शन होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इसको लेकर के अगर हम लोग कुछ इसके इतिहास के बारे में बात करें या उससे पहले कुछ आर्टिकल्स के बारे में बात कर लेते हैं, तो आर्टिकल 83 में हाउस ऑफ पार्लियामेंट के ड्यूरेशन के बारे में बात की गई है। सिमिलरली 172 में स्टेट लेजिस्लेचर के ड्यूरेशन के बारे में बात की गई है। 85 में और 174 में इसी तरीके से सेशंस के बारे में बात की गई है और 356 में स्टेट इमरजेंसी के बारे में बात की गई है। अब देखिए, अगर बात किया जाए जो हमारा इलेक्शन वगैरह है, ये इलेक्शन वगैरह हमारा अच्छा खासा चल रहा था टिल 1967 तक। 68 69 में यहाँ पर कुछ गड़बड़ी हुई और इस कारण से यहाँ पर साइमल्टेनियस इलेक्शन नहीं हो पाए। बाद में 83 में वापस से इलेक्शन कमीशन ने कहा कि साइमल्टेनियस इलेक्शन लेकर के आना चाहिए। दिनेश गोस्वामी कमेटी ने भी यही रिकमेंड किया कि आना चाहिए और इसी वजह से एक कमेटी बना दी गई। प्रेसिडेंट जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद, उनके दिशा निर्देशन में बना दिया गया कि चलो चेक करो कि साइमल्टेनियस इलेक्शन मतलब वन नेशन वन इलेक्शन वाली जो चीज़ है क्या वो फिजिबल है या नहीं है, इस चीज़ को लेकर के अभी रिसेंट में रिपोर्ट ला दिया गया है और इन्होंने बोला yes there is a feasibility, हमें ले आना चाहिए, ये बात इन्होंने बोली है। क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। अब जैसे पॉलिटिक्स में अगर देखें तो बहुत ज़्यादा क्रिमिनलाइजेशन है। क्रिमिनलाइजेशन का मतलब बहुत सारे यहाँ पर इन लोगों के ऊपर में एफ आई आर्स हैं, कई सारे चार्जेस लगे रहते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। केरल में अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर हाईएस्ट एमपीज हैं with criminal cases, followed by Bihar and Maharashtra. Criminalisation of politics ये हमेशा मतलब पॉलिटिक्स का हमेशा से पार्ट बना ही रहा है। इसके कुछ मतलब आ, कह सकते हैं कि जिनविन कारण भी हैं, क्योंकि मान लेते हैं कहीं पर प्रोटेस्ट हुआ, वहाँ पहुंचे, एफआईआर होनी ही होनी है, उनके ऊपर में क्रिमिनल केस लगने ही लगने हैं, या इस तरीके से कहीं ना कहीं जो होता है एक पार्टी दूसरे पार्टी के मेंबर को भी कई बार इस तरीके से अपना केस वेस लगवा देते हैं। तो अभी रिसेंट में एक एनजीओ है, that is ADR, association for democratic reform and national election watch, इन लोगों ने रिपोर्ट रिलीज की थी जिसमें बताया था कि जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है वो काफ़ी ज़्यादा है। कई सारी कमिटीज़ हैं जैसे एन एन वोहरा कमेटी, इसने भी क्रिमिनलाइजेशन के बारे में बात की है, और working of constitution, second ARC, इन सब ने भी इसी क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स को देखा है, रिव्यू किया हुआ है। ध्यान रखने वाली जो बात है, केरल में सबसे ज़्यादा क्रिमिनलाइजेशन यानी क्रिमिनल केसेस हैं, और ये जो एडीआर है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब प्रशांत भूषण इसके मेंबर I think है, चेयरपर्सन या मेंबर है।
और सॉरी चेयरपर्सन वगैरह नहीं है, रिप्रेजेंट करते हैं। और इनफैक्ट अभी रिसेंट में इलेक्टोरल रिफॉर्म का जो केस हुआ था वो भी अगेन यही इलेक्टोरल बॉन्ड वाला जो केस हुआ था वो भी एडीआर नहीं फाइल किया, प्रशांत भूषण उसका केस लड़ रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ एक्ट्स और दिए गए हैं, सेक्शन ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 में ये चीज़ बोली गई है कि दो साल का अगर जेल टर्म होता है तो छः साल तक के लिए उनको बार्ड कर दिया जाता है, इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं। जैसे लालू प्रसाद यादव का केस आप लोगों ने देखा होगा, अभी रिसेंट में राहुल गांधी का भी केस हुआ था, उनको भी पार्लियामेंट से निष्कासित कर दिया गया था और ये कहा जा रहा था दो साल से ऊपर की उनके ऊपर में चार्जेस लग गए थे तो छः साल तक वो डिस्क्वालीफाइड रहेंगे। लेकिन राहुल गांधी ने भी इस्तेमाल किया रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 का एक क्लॉज, जहां पर यह बोला गया है कि विद इन थ्री मंथ, तीन महीने के अंदर अंदर में अगर उसको आप वापस से चैलेंज कर देते हैं तो आपकी मेंबरशिप भी बच जाएगी और साथ साथ में आपका जो छः साल वाला जो डिस्क्वालिफिकेशन है वो भी रुक जाएगा। हालांकि लिजी थॉमस केस एक हुआ था जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भैया ये क्या कर रहे हो, ये तो एक दूसरे के साथ में मतलब एक दूसरे के कॉन्ट्ररी हैं, कंट्रडिक्शन में आ रहे हैं, तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल बनाया गया था, लेकिन अभी भी ये केस चल रहा है। कुछ और भी क्रिमिनलाइजेशन को लेकर के जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स हैं, जैसे एडीआर का केस है 2002 का, यहाँ पर बोला गया राइट टू इन्फॉर्म्ड होना चाहिए, जो भी कैंडिडेट है उसके जो पूर्वज है उसके बारे में पता होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कहीं डाकू वगैरह के खानदान से निकल करके आ रहे हैं और फिर अल्टीमेटली केस लड़ने जा रहे हैं, तो हमेशा एक वहाँ पर थ्रेट रहता है डेमोक्रेसी को। इसके अलावा पीयूसीएल का भी एक केस हुआ था जहां पर रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट को अनकॉन्स्टिट्यूशनल और वॉइड बोला गया था। पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन का भी एक केस है 2018 का, जहां पर पॉलिटिक्स में ये बोला गया है कि जो क्रिमिनल रिकॉर्ड है उनको, मतलब जो भी कैंडिडेट है उन्हें अपने वेबसाइट, सोशल मीडिया वगैरह पर जो होता है डाल देना चाहिए, मतलब पब्लिक में आना चाहिए, पब्लिक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर रहना चाहिए जहां पर लोग देख सकें। इसके अलावा राम बाबू सिंह ठाकुर का भी एक केस है 2020 का, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला non compliance by political parties. बस ये सब केसेस के बारे में ध्यान रखना है कि क्या क्या चीज़ें हैं। इलेक्टोरल फंडिंग यानी इलेक्टोरल बॉन्ड, अभी रिसेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला इलेक्टोरल बॉन्ड की जितनी भी डेटा है उसको पब्लिश किया जाए। हालांकि इसका पूरा मैटर एक वीडियो की सजेशन मैं लगा दूंगा यहाँ पर, उसको आप लोग चाहे तो देख सकते हैं। काफ़ी डिटेल में, काफ़ी ब्रॉडली डिस्कस किया गया है और काफ़ी कुछ चीज़ों को बताया गया है। तो for for making an opinion और इसके डिटेल को जानने के लिए you can watch this video, you can simply go to YouTube and search for the video. 2019 में एडीआर ने अपना इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को लेकर के एक केस फाइल किया था और ये बोला था, एसबीआई ने बोला कि केवल और केवल 25 पॉलिटिकल पार्टीज है जिन्होंने अपना बैंक अकाउंट मतलब इलेक्टोरल बॉन्ड ये रिसीव किया है। डिटेल्स आप इन वीडियो में देख लीजिएगा। इलेक्टोरल बॉन्ड के कुछ बेसिक्स के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ये एक इंटरेस्ट फ्री बियरर बॉन्ड है, कुछ लोग बोल रहे हैं स्कैम भी है, तो ये स्टेट बैंक के द्वारा जारी किया जाता है, कंपनीज वगैरह इंडिविजुअल वगैरह ये खरीद सकते हैं। यूनियन बजट 2017-18 में ये अनाउंस किया गया था। मल्टीपल्स में होते हैं, जैसे एक हज़ार का हो गया, दस हज़ार का हो गया, एक लाख का हो गया, दस लाख का हो गया, एक करोड़ का हो गया, सब में एक एक जीरो बढ़ाते जाइए, आपको बॉन्ड का वैल्यू मिल जाएगा। कितने भी आप बॉन्ड खरीद सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। केवाईसी बस होना चाहिए, दैट्स इट, कोई लिमिट नहीं है।
अप्रैल जून, जून अप्रैल, सॉरी जनवरी अप्रैल जुलाई और अक्टूबर, इस मंथ में ये ओपन होता है खरीदने के लिए, 10 दिन के, के लिए खरीद सकते हैं। खरीदने के बाद में विद इन 15 डेज आपको ये जो बॉन्ड पेपर है वो जा करके पॉलिटिकल पार्टी को दे देना होता है। एसबीआई से खरीदे, जा करके बॉन्ड दे दिए पॉलिटिकल पार्टी को, फंडिंग हो गई, दैट्स इट। तो ये चीज़ हो गई। ये सारे ट्रांजेक्शन जो होते हैं this can be carried out via cheque या फिर डिजिटली किसी भी तरीके से किया जा सकता है। अब यहाँ पर कुछ छोटी मोटी और भी न्यूज़ है, जैसे नेशनल पार्टी स्टेटस को लेकर के है। तो नेशनल पार्टी का जो स्टेटस है electoral symbol reservation and allotment order 1968 के थ्रू होता है। 6 नेशनल पार्टीज हैं हाल फिलहाल में, एक बीजेपी हो गई, कांग्रेस हो गया, बहुजन समाज पार्टी बीएसपी हो गई, सीपीआई मार्क्सिस्ट वाला हो गया, एनपीपी हो गया और आम आदमी पार्टी। ये अभी पहली सबसे उभरती पार्टी है जो कि मतलब कह सकते हैं कि विद इन 10 ईयर्स केवल इसने जो है नेशनल पार्टी का दर्जा प्राप्त कर लिया है। यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल्स हैं कि नेशनल पार्टी कैसे डिसाइड होती है। तो यहाँ पर 6% ऑफ द वोट्स अगर 4 या 4 से ज़्यादा स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर लोकसभा मिलते हैं तो वो नेशनल पार्टी घोषित हो जाती है। या फिर 2% ऑफ द लोकसभा सीट अगर ये हासिल कर लेते हैं नॉट लेस देन 3 स्टेट में तो भी ये बन जाते हैं। या फिर 4 स्टेट में अगर ये स्टेट पार्टी के तौर पे होंगे तो भी ये बन जाएंगे। बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, जैसे इनको एक सिंबल मिल जाता है परमानेंटली। इसके अलावा 1 person to propose a candidate's name हो जाता है टू फाइल नॉमिनेशन। ब्रॉडकास्टिंग मिल जाती है आकाशवाणी वगैरह पे, और साथ साथ में 40 कैंपेनर का एक आ, मतलब कह लीजिए कि उनको 40 लोगों का एक स्टार कैंपेनर का एक आ, कह सकते हैं कि एग्जम्पशन ही कह सकते हैं कि मिल जाता है, बाकी लोगों को बीसी का मिलता है। स्टार कैंपेनर क्या होते हैं? Star campaigner model code of conduct, sorry star campaigner जो होते हैं वो पॉलिटिकल पार्टी नॉमिनेट करती है। जिस दिन इलेक्शन नोटिफाई किया जाता है उसी के एक हफ्ते हफ्ते के अंदर अंदर ही इलेक्शन कमिश्नर के जो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर होते हैं उनको बताना हो जाता है, मतलब पार्टीज बता देती हैं सीईओ को कि देखो ऐसा है कि हमारे स्टार कैंपेनर्स हैं। जो स्टार कैंपेनर होते हैं political party recognise national level है तो 40 मिल जाते हैं, अदरवाइज 20 होते हैं। इनका फ़ायदा ये होता है कि इनका पोल एक्सपेंडिचर, ट्रैवल वगैरह वाला जो चीज़ होता है, ट्रांसपोर्ट वगैरह, वो काउंट नहीं किया जाता है। ये बड़ी चीज़ हो जाती है। हाल फिलहाल में ये बोला गया है कि जितने स्टार कैंपेनर है थोड़ा सा इज्जत का ध्यान रखिए और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के दायरे में रहते हुए अपना काम करिए। फ्रीबीज को लेकर के यहाँ पर CBIC, central board of indirect tax and custom ने एसओपीज निकाला है। कई सारे फ्रीबीज वगैरह देते हैं अलग अलग फॉर्मेट में, कोई ड्रग्स के फॉर्मेट में या अल्कोहल के फॉर्मेट में या फिर पैसे ही बांट देता है, ये सब चीज़ें होती हैं। तो इसको लेकर के एसओपीज बनाया गया है। कई सारे हाईलाइट्स दिए गए हैं, जैसे जीएसटी और कस्टम ऑफिशियल्स ये लोग मॉनिटर करते रहेंगे। इसके अलावा फ्लाइंग वाले लोग होते हैं, ठीक है, उड़न दस्ता बोलते हैं इसको, लिखा रहेगा गाड़ियों वगैरह पे लिखा रहता है। जब भी मतलब इलेक्शन नोटिफाई हो जाता है तो गाड़ियों की चेकिंग होती है और एक अमाउंट से ज़्यादा पैसा अगर कैश में मिलता है तो सीज़ कर लिया जाता है उससे, और अगर पैसा लेकर के आप चल रहे हैं तो उसका रसीद लेकर के आपको चलना होता है, इतना पैसा कहाँ से लेकर के आप आ रहे हैं। इसके अलावा movement of saris, party flag, ये सब चीज़ें जो होती हैं, ई वे बिल कन्फिस्केटेड होता है, देखते रहना चाहिए। हम्म, इलेक्टोरल लिटरेसी, इलेक्टोरल लिटरेसी अभी हाल फिलहाल में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ में मिल करके कुछ यहाँ पर एमओयू साइन किए हैं। एमओयू में एक है SVEEP, that is systematic voter education and electoral participation, जहां पर बच्चों को एजुकेट किया जाएगा और वोटर अवेयरनेस दी जाएगी। इसके अलावा एक इलेक्टोरल लिटरेसी क्लब भी बनाया जा रहा है, जहां पर बच्चों को नुक्कड़ नाटक वगैरह करा करा करके अल्टीमेटली इलेक्शन और इलेक्शन अवेयरनेस दी जाएगी। एक इस एक प्लेटफॉर्म बनाया गया एनकोर, that is enabling communication on real time environment, जहां पर इलेक्शन कमीशन और जो इसके जो रिटर्निंग ऑफिसर्स वगैरह होते हैं ये लगातार चीज़ों को वॉच करते रहेंगे। जो भी वोटर पोल्ड हुई है या राउंड वाइज डेटा जो भी निकल करके आया है, मतलब इलेक्शन की सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा इनक्योर स्क्रूटिनी एक एप्लीकेशन है, जहां पर जो आरओ होंगे वो नॉमिनेशंस को स्क्रूटिनाइज कर सकते हैं। एक और लास्ट है इनकोर नोडल ऐप, जहां पर जो भी एनओसीज वगैरह लेने हैं रैली करने के लिए या रोड शो करने के लिए, वो यहाँ से लिया जा सकता है। वीवीपैट एक चीज़ होती है, जैसे हमारा ईवीएम होता है, ईवीएम के साथ में वीवीपैट जुड़ा होता है जो सात सेकंड के लिए डेटा दिखाता है। क्या डेटा? सीरियल नंबर, जो भी पार्ट जिसको आपने वोट किया उसका नाम, सिंबल वगैरह दिया रहता है। रिसेंट में भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इस वीवीपैट को डिफेंड किया है और बताया है कि जो भी यहाँ पर वोट किया जाता है वही यहाँ से पर्ची निकल करके आती है। That's it. Next is chapter number six, और चैप्टर नंबर सिक्स में हम लोग बात करेंगे इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन की। तो चलिए फिर फटाफट शुरू करते हैं। First article is related with the Nari Shakti Vandan Constitution 106th Amendment Act 2023. Recent में अभी पार्लियामेंट ने अपने 106वें अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू महिलाओं को one by third, one third reservation देने की बात कही गई है। ये रिजर्वेशन दी गई है लोकसभा में, स्टेट असेंबलीज में और साथ ही साथ में दिल्ली की भी असेंबली में। अब ऐसा नहीं है कि पहली बार ये काम किया जा रहा है, इससे पहले भी कई बार रिजर्वेशन देने की कोशिश की गई है, लेकिन एक्चुअल में दिया नहीं गया है। कहने का मतलब ये हो गया कि 1992 में अगर बात किया जाए तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस यानी वही जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है उसके बारे में बात की गई थी और यहाँ पर महिलाओं को वन थर्ड रिजर्वेशन दिया गया था और ये रिजर्वेशन दिया गया था स्टेट के ऊपर में, मतलब स्टेट के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कहिए या स्टेट की ये एक डिस्क्रिशन बोलिए, स्टेट को ये पावर दिया गया है कि they can deliver the one by third. One by third तो देना ही है, लेकिन उससे ज़्यादा भी कुछ लोग जैसे कि बिहार वगैरह में फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन के बारे में भी बात की गई है। So that is the main thing. 1996 में इसी तरीके से एटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल लाया गया था, जहां पर फिर सेम वही लोकसभा और स्टेट असेंबलीज में वन बाई थर्ड सीट वुमेन के लिए रिजर्व करने के बारे में बात की गई थी, लेकिन यहां पर यह बिल लैप्स हो गया और फिर अल्टीमेटली ये चीज़ खत्म हो गई। 1998 और 1999 में भी सेम इसी तरीके का अटेम्प्ट किया गया था, लेकिन अल्टीमेटली कोई रिजल्ट नहीं निकला था। 2008 में इसी तरीके का एक लास्ट अटेम्प्ट किया गया था रिजर्वेशन देने के लिए, लेकिन फिर अल्टीमेटली ये बिल फिर से लैप्स हो गया था, लोकसभा खत्म हो गई, फिर अल्टीमेटली ये बिल लैप्स हो गया था।
तो अभी फिलहाल 106वें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू नारी शक्ति कर दिया गया है, यानी कि अब लोकसभा, स्टेट असेंबलीज और दिल्ली में वन बाई थर्ड रिजर्वेशन दिया जा चुका है। लेकिन ये जो रिजर्वेशन दिया गया है वो अभी से लागू नहीं होगा। ये अब जब लोकसभा जब खत्म हो जाएगी या फिर जो भी स्टेट असेंबलीज हैं जो जो डिसॉल्व हो जाएंगी तो उसके बाद से ये लगना शुरू हो जाएगा। तो फिलहाल अभी ये एक्ट बना कर रख दिया गया है, but implementation work to be done ये आगे अभी की जाएगी। किस किस आर्टिकल में आखिर चेंजेस किए गए हैं? अब जैसे दिल्ली के बारे में अगर बात करें तो दिल्ली का आर्टिकल आता है 239 ए ए। यहां पर स्टेट असेंबली में वन बाई थर्ड रिजर्वेशन की बात कर दी गई है। सिमिलरली इसी तरीके से लोकसभा और स्टेट असेंबलीज के लिए आर्टिकल नंबर 330 ए और आर्टिकल नंबर 332 ए इसका प्रावधान कर दिया गया है। सिमिलरली इसी तरीके से आर्टिकल नंबर 330 के अंतर्गत एस सीज एंड एस टीज का रिजर्वेशन किया गया और 332 में स्टेट असेंबलीज में जिस तरीके से एस सी और एस टी का रिजर्वेशन किया गया तो वहां पर भी वन बाई थर्ड महिलाओं का रिजर्वेशन कर दिया गया है। अब रिजर्वेशन के बारे में अगर बात किया जाए तो थोड़ा सा समझ लीजिए, दो तरीके की रिजर्वेशन होती है। एक होती है जिसे हम लोग बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन और दूसरी होती है जिसे हम लोग वर्टिकल रिजर्वेशन बोलते हैं। वर्टिकल रिजर्वेशन का मतलब हो गया जैसे पहले जनरल लोग होते हैं, सिमिलरली इसी तरीके से ओबीसीज होते हैं, फिर एससीज होते हैं एंड एसटीज होते हैं। ये चार कैटेगरी बेसिकली प्रोपाउंड की गई है। विद इन द जनरल यहाँ पर ऐसा कुछ खास हॉरिजॉन्टल नहीं होता है, लेकिन OBC, SC and ST they are getting the reservation और इस वजह से इनकी एक हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी होती है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का मतलब within the OBC caste male और फीमेल दोनों आते हैं, जहां पर they are getting the benefits of reservation. तो यहां पर फीमेल को यानी वुमेन को अलग से रिजर्वेशन दिया जाएगा विद इन दैट कट ऑफ या within that reservation category. तो ये चीज भी दी जाती है, उसको बोलते हैं वर्टिकल रिजर्वेशन। तो यहां पर जो एससी और एसटी का रिजर्वेशन है ये वर्टिकल रिजर्वेशन नहीं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन किया जाएगा वुमेन का, बिकॉज एससी और एसटी का पहले से लोकसभा में रिजर्वेशन हुआ करता था। सवाल ये उठता है कि क्या राज्यसभा में रिजर्वेशन है? तो राज्यसभा में किसी भी तरीके का रिजर्वेशन नहीं होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होती है और स्टेट को रिप्रेजेंटेशन यहां पर मिलता है। सिमिलरली इसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में भी बात करें तो यहां पर भी सेम केस होता है, रिजर्वेशन यहां पर भी नहीं होता है। रिजर्वेशन चूंकि यहां पर केवल लोगों का रिप्रेजेंटेशन जहां होगा वहीं पर किया जा सकता है और वो लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज आती हैं। आर्टिकल नंबर 334 ए में इसी तरीके का प्रावधान किया गया है, जहां पर यह बोला गया है कि जो डीलिमिटेशन कमीशन है, डीलिमिटेशन कमीशन जब नेक्स्ट सेंसस जब भी आएगी तो उसके बाद से अल्टीमेटली इस प्रावधान का काम कर दिया जाएगा और ये वुमेन रिजर्वेशन का काम कर दिया जाएगा। साथ ही साथ में कुछ और भी बात की गई है, जैसे इसमें सनसेट क्लॉज रखा गया है। सनसेट क्लॉज का मतलब ये हो गया कि ऐसा नहीं है कि यह हमेशा के लिए रहेगी, ये अभी फिलहाल 15 साल तक के लिए कर दिया गया है। जब लागू होगा उसके बाद से 15 साल तक के लिए कर दिया गया है, लेकिन पार्लियामेंट आगे बाय लॉ, पार्लियामेंट लॉ बना करके आगे ये इसे एक्सटेंड वापस से किया जा सकता है। जैसे कि अभी रिजर्वेशन को लेकर के एक्सटेंड किया जाता रहता है, वैसे ही इस फीमेल यानी कि वुमेन रिजर्वेशन को भी आगे कंटिन्यू किया जा सकता है। इसके अलावा पीरियोडिक रोटेशन ऑफ सीट्स रहेंगी, जैसे डिलिमिटेशन किया जाएगा और डिलिमिटेशन के बाद में जहां जहां महिलाओं का जिस तरीके का रिप्रेजेंटेशन रहेगा वैसा वहां पर रिजर्वेशन भी कर दिया जाएगा। जैसे कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में हुआ था, जहां पर महिलाओं की सीट अलग से निकलती है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो भी ग्राम पंचायत का चुनाव होता है या फिर, अ, म्यूनिसिपैलिटी का चुनाव होता है तो वहां पर महिला सीट निकलती है, और महिला सीट जो निकलती है वहां मतलब वो डिलिमिटेशन के बाद ही अल्टीमेटली निकलता है। यहाँ पर, अ, किसी तरीके का जो एग्जिस्टिंग लेजिस्लेटिव असेंबली अभी फिलहाल जो चल रही है या जो लोकसभा अभी चल रही है उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। आगे जब वो डिसॉल्व हो जाएंगी तब जाकर के ये वाला सारे प्रावधान अल्टीमेटली लगना शुरू हो जाएंगे। इनफैक्ट जम्मू एंड कश्मीर और जो यूटीज़ हैं, यूटीज़ का मतलब जो पुडुचेरी की असेंबली है, चूंकि लद्दाख में कोई असेंबली भी फिलहाल नहीं है, तो पुडुचेरी असेंबली पर यहाँ पर काम कर जाएगा और यहाँ पर भी 33% सीट जो है वुमेन के लिए रिजर्व कर दी गई है। तो मेन चीज़ ये है जो आपको ध्यान रखना है। कुछ आर्टिकल्स है जो आपको ध्यान रखने हैं एंड बैकग्राउंड हिस्ट्री भी आपको ध्यान रखनी है। एक यहाँ पर जो मेन बात हो सकती है, जो थोड़ा डिस्कशन पॉइंट हो सकता है, वो ये हो सकता है कि क्या महिलाओं को रिजर्वेशन देने के बाद में क्या उनकी जो एम्पावरमेंट है वो हो जाएगी। जिस तरीके से पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में प्रधान पति का कंसेप्ट होता है, क्या उस तरीके का चीज़ फिर से यहाँ पर लोकसभा या फिर स्टेट असेंबली में नहीं हो जाएगा? तो ये सब बातें हैं, लेकिन कहीं से शुरुआत तो करनी पड़ेगी। तो शुरुआत करने के लिए this is the best step I would say. और कहीं ना कहीं reservation is a way, not among the best way, is a way to empower the women. क्योंकि कहीं ना कहीं पूना पैक्ट भी इसी चीज़ को देखता है कि अगर आपको, अम, एम्पावरमेंट चाहिए, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट चाहिए, तो कहीं ना कहीं उस ग्रुप का रिप्रेजेंटेशन होना ज़रूरी है और उस ग्रुप के रिप्रेजेंटेशन के लिए reservation is the one way. Next article is related with the multi state cooperative society amendment act 2023। आप सभी लोगों को पता है कि 2011 में कोऑपरेटिव सोसाइटी को अल्टीमेटली 97th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दे दिया गया था और इस दौरान में कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाई जानी शुरू कर दी गई। कोऑपरेटिव होता क्या है पहले ये समझ लीजिए। कोऑपरेटिव जिसे सहायक ग्रुप, सहायक ग्रुप भी बोल देते हैं, समूह जिसको बोल देते हैं। गांव वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा या फिर वहां रहे होंगे तो आप लोगों ने सुने होंगे कि समूह की महिलाएं हैं या फिर समूह के लोग हैं। तो बेसिकली समूह का मतलब ये होता है कि कुछ लोग यहाँ पर आपस में मिलकर के आते हैं और ये लोग आपस में अपना पैसा पूल करते हैं, दो दो हज़ार रुपये, तीन तीन हज़ार रुपये जैसा भी होता है ये पैसा पूल कर लेते हैं। हर महीने इस तरीके से पैसा पूल किया जाता है और पैसा पूल करने के बाद में किसी मेंबर को अगर किसी तरीके की ज़रूरत है पैसे की, जैसे मान लेते हैं इनको दो लाख रुपए की ज़रूरत है, तो समूह इनको दो लाख रुपए दे देगा। और चूंकि इन्होंने दो दो हज़ार रुपये करके यहाँ पर कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है, इसलिए ये लायबल बन जाते हैं, यानी कि इनको, इनको, इनके पास में राइट आ जाता है कि they get loan from this group. और फिर बाद में इन लोगों, ये लोग अपना चुका देते हैं, जो भी लोन है, जिस तरीके का भी यहाँ पर ब्याज वगैरह बैठता है वो दे देते हैं। तो ये एक इनफॉर्मल वे पहले हुआ करता था, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस पाने के बाद में इसे फॉर्मलाइज कर दिया गया। अब ये कोऑपरेटिव कई तरीके के हो सकते हैं, फाइनेंशियल भी हो सकते हैं या किसी एक कामकाज वर्क को लेकर के भी कर सकते हैं, जैसे अचार वगैरह बनाना, इसको लेकर के मैट वगैरह बनाना या अचार मतलब पापड़ बनाना, किसी भी तरीके की चीज़ें की जा सकती हैं। आपको इन कोऑपरेटिव्स वगैरह को अगर ग्राउंड रियलिटी में जाकर के देखना है तो आप लेबर मिनिस्ट्री, लेबर मिनिस्ट्री या फिर लेबर डिपार्टमेंट में जाकर के देख सकते हैं, या फिर लेबर जो डिपार्टमेंट है या फिर टूरिज्म डिपार्टमेंट, ये अलग-अलग जिलों के अपने-अपने महोत्सव मनाता है। उस महोत्सव में जाकर के आप देख सकते हैं ये सारे कोऑपरेटिव ग्रुप भी आते हैं और अपना रिप्रेजेंटेशन करते हैं। एक ऑफिस होता है जिसे बोलते हैं डीआईसी ऑफिस। डीआईसी ऑफिस होती है। ये डीआईसी ऑफिस बेसिकली इन्हीं लोगों को रिप्रेजेंटेशन के लिए बनाया गया है और कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज को और प्रमोट करने के लिए किया गया है। खैर, ये सब छोटी-छोटी बातें हैं जो आप लोगों को ध्यान रखनी है। Once you get into the government, जब आप एक बार सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको यही सारी चीज़ें भी देखनी होती है, depending on the department you are getting. Multi state cooperative society act 2002। अब एक तो कोऑपरेटिव हो गया, अच्छा एक ये जो कोऑपरेटिव है ये बेसिकली स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आता है। अब चूंकि ये स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आता है तो सेंटर का यहाँ पर कोई इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। लेकिन कई बार क्या होता है कि यहाँ पर जो स्टेट्स हैं, दो स्टेट्स आपस में आते हैं और बीच में ये जो इंटर स्टेट वाली चीज़ है ये भी एक कोऑपरेटिव बन जाती है, और इंटर स्टेट मामले हमेशा सेंटर में जाते हैं। और ये सेंटर के लिए अलग से एक एक्ट बना करके रखा गया है जिसे बोलते हैं multi state cooperative society act 2002। इस मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी में यही कहा गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर चीज़ों को देखती है, जहाँ पर एक या एक से ज़्यादा स्टेट के लोग इन्वॉल्व होते हैं तो बन जाती है आपकी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी। ये सेल्फ हेल्प या फिर म्यूचुअल एड आपस में मिलकर के कर लेते हैं, वॉलंटरी फॉर्मेशन होती है। अब यहाँ पर मेनली तीन तरीके के नेशनल लेवल के मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी को आइडेंटिफाई किया है, कैबिनेट ने अभी अप्रूव किया है। एक है जो एक्सपोर्ट सोसाइटी है, दूसरा है ऑर्गेनिक सोसाइटी और तीसरी है सीड सोसाइटी। ये तीन तरीके की सोसाइटी है। चाहे तो आप इसका नाम ध्यान में रखिएगा और हो सकता है कि एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि इस पर क्वेश्चन बन जाए। फिलहाल अभी कोऑपरेटिव सोसाइटी के अमेंडमेंट को प्रेसिडेंट ने एसेंट दे दिया है। क्या-क्या फीचर्स हैं इसके, ज़्यादा कोई खास फीचर है नहीं। देखिए सेम वही जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के हुआ करते थे सेम वही यहाँ पर भी कर दिया गया है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को अभी फिलहाल में रिव्यू जब किया गया था तो इसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया था, क्योंकि चूंकि ये मैटर आता है स्टेट लिस्ट में और सेंटर यहाँ पर सारे कानून बना रही थी, तो अब यहाँ पर जो स्ट्रक डाउन किया गया है वो कोऑपरेटिव एक्ट को किया गया है, मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट को नहीं किया गया है। मल्टी स्टेट को इसलिए नहीं किया गया है क्योंकि ये सेंटर के ही अधीन आती है, यूनियन लिस्ट के अधीन आती है, क्योंकि यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा स्टेट का इन्वॉल्वमेंट हमें देखने को मिल जाता है। अब आते हैं multi state cooperative society act के कुछ की फीचर्स को लेकर के। यहां पर एक कोऑपरेटिव इलेक्शन अथॉरिटी बनाई जाएगी। ये जो अथॉरिटी है वो 5 मेंबर की बनाई जाएगी, 5 मेंबर की ये बॉडी बनाई जाएगी, जिसमें एक रहेंगे चेयरपर्सन, दूसरे एक वाइस चेयरपर्सन रहेंगे और इसके साथ में 3 मेंबर रहेंगे जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। आपको ध्यान रखना है हर जगह पर सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करने वाली है, क्योंकि this body comes under union list. इसके अलावा अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी में अगर मान लेते हैं कि अपने आप को मर्ज करना चाहता है तो वो भी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी में आकर के अपने आप को मर्ज करवा सकता है। इसके अलावा cooperative society rehab and reconstruction development एक फंड बना करके रखा जाएगा, जिसके थ्रू मल्टी स्टेट जो कोऑपरेटिव सोसाइटी जो लैग बिहाइंड है या फिर मान लेते हैं काम सही से नहीं कर रही है तो उनको हेल्प किया जाएगा, उनको रिवाइव किया जाएगा। इसके अलावा गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग की रिडम्पशन पर भी रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने मान लेते हैं कि कहीं पर पैसा लगा के रखा हुआ है, अचानक से विड्रॉ वो नहीं कर सकते हैं। They can not redeem without the share holders approval. ऐसा इसलिए क्योंकि कई बार, कई बार क्या होता है, गवर्नमेंट अपना शेयर लगा करके रखी हुई है, पैसा उनके पास में है, पैसा अगर विड्रॉ कर लेंगे तो कोऑपरेटिव सोसाइटी के फॉल डाउन होने का काफी डर रहता है। इसके अलावा अगर आ, कोई कंप्लेंट आती है तो उसके लिए अपना एक ऑम्बड्समैन मैकेनिज्म बना करके रखा गया है जो कि सेंट्रल रजिस्ट्रार के पास रहती है। ध्यान रखना है, this comes under again union ministry, तो ये सेंट्रल रजिस्ट्रार के अंतर्गत आ जाता है। इसके अलावा यहाँ पर 21 डायरेक्टर्स होते हैं और इन 21 डायरेक्टर में ये प्रोविजन होता है कि एक एससी का बंदा, एक एसटी का बंदा और 2 वुमेन मेंबर होने ही चाहिए, मिनिमम टू मिनिमम इतने होने ही चाहिए। और ये किसी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए ये एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल के तरीके से काम कर जाता है। अब यहाँ पर कुछ कोऑपरेटिव सोसाइटी के बेसिक्स के बारे में बात किया गया है, जैसे वॉलंटरी एसोसिएशन होती है जहां पर लोग अपने कॉमन नीड के कारण से मिलकर के आते हैं और अपना इकोनॉमिक इंटरेस्ट यहाँ पर अपना सर्व करते हैं। ये एक स्टेट सब्जेक्ट के अंतर्गत आ जाता है और अगर वही मल्टी स्टेट इन्वॉल्वमेंट होती है तो यूनियन लिस्ट के अंतर्गत आ जाता है। जो कोऑपरेटिव के सब्जेक्ट्स हैं वो मेनली स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा डील किए जाते हैं और बाकी सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे डील किया था वो हम लोग पता ही कर लिए हैं। सबसे ज़्यादा कोऑपरेटिव सोसाइटी हमें महाराष्ट्र में देखने को मिलते हैं, जहां पर इनकी संख्या 663 है और इसके बाद से उत्तर प्रदेश में देखने को मिलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। अगर इसके कुछ हिस्ट्रीज वगैरह के बारे में बात करें तो सेवन शेड्यूल में कोऑपरेटिव सोसाइटी स्टेट लिस्ट के अंतर्गत ये फॉल डाउन करता है। इसके अलावा ये voluntary, autonomous functioning, democratic control and professional management of cooperative society article number 1, article number 19 sub clause 1 sub clause C में दिया गया है कि आप अपनी कोऑपरेटिव सोसाइटी फॉर्म कर सकते हैं। और ये नाइन्टी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ही यहाँ पर लाई गई थी, ऐड किया गया था।
43 बी डीपीएसपी में भी सेम वही चीज़ बोला गया है कि आपको राइट टू कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने का एक, अ, अधिकार दिया जाता है। Basically this is the responsibility of the state. और साथ ही साथ में आर्टिकल, अ, पार्ट नाइन बी भी ऐड किया गया था, जहां पर आर्टिकल 243 जेड एच से लेकर के 243 जेड टी तक ये किया गया है। इसके आर्टिकल्स को भी देख लीजिएगा, हम लोग एक डिफरेंट सेशन में जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स हैं उनको वन बाई वन करके देखेंगे भी। Multi state cooperative society act 2002, यहाँ पर registration of society with the cooperation with the operation in more than one, uh, state अगर होता है तो उसको यहाँ पर कर दिया जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल है सिनेमेटोग्राफ एक्ट अमेंडमेंट एक्ट 2023। ज़्यादा कुछ खास है नहीं यहाँ पर भी, मोर और लेस सेम सेम सी ही चीज़ें हैं। सिनेमेटोग्राफ एक्ट एक इंपॉर्टेंट एक्ट है जिसके थ्रू सिनेमा में यानी एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए कोई भी वीडियो या फिर कोई डॉक्यूमेंट्री या किसी भी तरीके का अगर, अ, डॉक्यूमेंटेशन किया जाता है तो वो इसी एक्ट के थ्रू यहाँ पर चीज़ों को मैनेज किया जाता है या फिर रेगुलेट किया जाता है। सिनेमेटोग्राफ एक्ट 1952 का बना करके रखा गया था और इस सिनेमेटोग्राफ एक्ट के ही तहत एक बॉडी बना करके रखी गई है जो कि रेगुलेट करती है, and this body is central board of film certification. ये किसी भी फिल्म को, किसी भी वीडियो को एक सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करती है और ये सर्टिफिकेशन अलग-अलग कैटेगरी में प्रोवाइड करती है कि वेदर कौन सी ग्रुप ऑफ सेक्स मतलब पीपल, जैसे बच्चे या फिर किस एज ग्रुप के लोग ये मूवी देख सकते हैं। सीबीएफसी के कुछ बेसिक डिटेल्स के बारे में अगर बात करें तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और ये सिनेमेटोग्राफ एक्ट 1952 के तहत बनाई गई है। ये ministry of information and broadcasting के अंतर्गत आती है। इनका विजन है कि मेनली एक हेल्दी इंटरटेनमेंट हो, एक गुड इंटरटेनमेंट हो, लोगों को एक, अ, मतलब, अ, जो भी, अ, चीज़ें दिखाई जाए दैट शुड बी प्रोडक्टिव। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उससे वायलेंस या किसी तरीके की कोई निगेटिव कॉनोटेशन जाए सोसाइटी में। कंपोजिशन में यहाँ पर नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होते हैं और एक चेयरमैन होता है, और ये जो चेयरमैन होते हैं बेसिकली ये सभी लोग सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। नॉर्मली जो चेयरमैन होते हैं वो किसी न किसी, अ, सिनेमा के ही में, अ, सिनेमा से ही जुड़े रहते हैं ताकि उनको आइडिया रहे। इसके अलावा 9 रीजनल ऑफिसेज हैं जो कि अलग-अलग एरिया में यहाँ इंडिया में फैले हुए हैं। कुछ यहाँ पर की प्रोविजंस है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बस एक बार वन बाई वन करके गो थ्रू कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर एज बेस्ड सर्टिफिकेशन दिया जाता है। मेनली शुरुआत में अगर बात करें 1952 में तो मेन चार कैटेगरीज हुआ करती थी। एक होती थी यूनिवर्सल कैटेगरी जो कोई भी देख सकता है, यूए होती थी जहां यूनिवर्सल एंड एडल्ट यानी कि कोई भी देख सकता है, लेकिन अगर कोई है तो पेरेंट्स के गाइडेंस में ही देख सकता है। एडल्ट ओनली जो 18 साल से ऊपर के लोग हैं, और एस का मतलब हो गया अगर कोई साइंटिफिक या किसी particular class of the people को अगर दिखाना, जैसे एच आई वी एड्स को लेकर के कई बार डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह बनी थी तो वो एस कैटेगरी में आती थी।
लेकिन अब इस कैटेगरी में यहाँ पर यूए वाला जो चीज़ है और जो ए वाला चीज़ है, इसमें काफ़ी कुछ सब कैटेगराइजेशन कर दिया गया है। जैसे यू ए सेवन प्लस, सात साल से ऊपर के लोग देख सकते हैं, U S thirteen plus and U S sixteen plus. लेकिन ये जो कैटेगराइजेशन किया गया है ये ओनली रिकमेंडेटरी नेचर का है, कोई ऐसा बाउंडेशन नहीं है, करना चाहे तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहे तो नहीं कर सकते हैं। अब इसका क्या मतलब है ये तो खैर समझ से परे है कि रिकमेंडेटरी नेचर होने के बावजूद में ये कैटेगराइजेशन आखिर में क्यों इतना लोड लेगा और क्यों अलग अलग तरीके के सर्टिफिकेट्स लेगा। खैर आप लोगों को ध्यान रखना है कि yes there is a provision of three category, three age based certification under UA category. इसके अलावा separate certificate for television and other media. अगर मान लेते हैं कि टेलीविजन या अदर मीडिया, ओटीटी प्लेटफॉर्म वगैरह भी है तो वहां पर आपको एक अलग से सर्टिफिकेट लेना पड़ जाता है। सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी पहले एक दस साल के लिए हुआ करती थी और हमेशा के लिए रहती थी, तो अब ये चीज़ खत्म कर दी गई है। Certificate will be perpetually valid as opposed to the present validity of ten years. Certificate की वैलिडिटी रहेगी। इसके अलावा पहले क्या होता था कि एक बार जब सर्टिफिकेट दे दिया गया तो गवर्नमेंट उसको विड्रॉ नहीं कर पाती थी, लेकिन फिर अल्टीमेटली एक केस आया, शंकरप्पा केस, जहां पर कोर्ट में यह कहा गया कि एक बार अगर मान लेते हैं कि सर्टिफिकेट दे दिया गया तो ऐसा नहीं है, बाद में वो फिर वापस से रिविजनल पावर के थ्रू सर्टिफिकेट वापस ले सकती है। Make film piracy a punishable offence. कई लोग जैसे क्या करते थे, मूवी हॉल में जाते थे, मोबाइल में मूवी रिकॉर्ड कर लेते थे और फिर उसके बाद से उसको बेचते थे। कॉपीराइट एक्ट के अंतर्गत ये चीज़ इलीगल मानी गई है और इसका पनिशमेंट अगर आप सुनेंगे तो हिल जाएंगे, तीन साल की सजा और साथ ही साथ में five percent of the film production cost. सौ करोड़ की अगर मूवी बनी है तो पाँच करोड़ रुपए आपको फाइन के रूप में देना पड़ जाएगा, साथ में तीन साल की जेल भी आप जाएंगे। सो बड़ा अमाउंट है। खैर, OTT regulation in India. OTT के बारे में आप लोगों को, सभी लोगों को पता होगा, आज की डेट में कई सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स आ रखे हैं। अमेजॉन प्राइम हो गया, नेटफ्लिक्स हो गई, सोनी हो गया, फिर उसके बाद से और तमाम है ना, डिज्नी हॉटस्टार हो गया। तो इस तरीके के ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं। अब चूंकि ये ओटीटी प्लेटफॉर्म्स अब बहुत ज़्यादा इंडिया में चलना शुरू हो गए हैं, बहुत ज़्यादा फेमस हो गए हैं, तो अब इस पर रेगुलेशन की भी एक इंपॉर्टेंस आ गई है, क्योंकि कई तरीके की न्यूडिटी और तमाम इंसेशनल सेंसेशनल चीज़ें भी यहाँ पर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे है और इसी वजह से एंड इसका एक्सेस तो हर जगह पर ही है, हर कैटेगरी ऑफ द मतलब व्यूअर्स में है, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है इसको रेगुलेट करना, क्योंकि वायलेंस वगैरह दिखा करके कहीं ना कहीं दिक्कत हो जाती है। तो इस वजह से एक काउंसिल बनाई गई है, that is digital publisher content grievance council. अब इन्होंने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर प्यूनिटिव एक्शन रिकमेंड किया हुआ है। क्या चीज़ है ये digital publisher content grievance council? ये काउंसिल है बेसिकली जो कि Internet and Mobile Association of India के साथ मिलकर के बनाई गई है। ये Ministry of Information and Broadcasting के अंतर्गत ही आती है। इसका जो मैंडेट है प्राइमरली ऑनलाइन जितनी भी चीज़ें हैं उसको रेगुलेट करने का है। जैसे ये एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी है for online curated content providers. Online content curated providers का मतलब हो गया एक तरीके से ओटीटी ही समझिए आप इसको। तो ये क्या है, रेगुलेटरी बॉडी है। इसका एम क्या है, redressal mechanism which ensures a balance between addressing viewer complaint fairly and showcasing content without ad hoc intervention. IT rule के अंतर्गत ये काम भी करती है। कुछ यहाँ पर रूल्स वगैरह को जो बना करके रखा गया उसके थ्रू ये चीज़ों को वॉच आउट करती है। अब आज की डेट में करंट मैकेनिज्म क्या है ओटीटी को रेगुलेट करने का। अब देखिए आज की डेट में ओटीटी को रेगुलेट करने का कोई सेपरेट लॉ अलग से नहीं बना करके रखा गया है, फिलहाल अभी तक में नहीं है। लेकिन जो हमारे पास में एग्जिस्टिंग लॉज हैं, जैसे आईटी एक्ट 2000 हो गया, आईपीसी 1860 और साथ में Indecent Representation of Women Prohibition Act, ये सब अभी इस ओटीटी प्लेटफॉर्म को रेगुलेट करते हैं। इसके अलावा technology intermediary guidance and digital media ethics code के थ्रू भी इसको रेगुलेट किया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग समय समय पर कुछ अपने नए रूल्स भी निकालते रहती है। Code of ethics for online news and OTT platform and digital media, ये भी लगा करके रखा गया। अब ये कोड ऑफ एथिक्स से ज़्यादा कुछ खास दिक्कत तो नहीं है फिलहाल में, लेकिन ध्यान रखिएगा ऑनलाइन न्यूज़ का मतलब यूट्यूब पर भी अगर किसी तरीके की न्यूज़ प्रसारित हो रही है या फिर कोई डिस्कशन हो रहा है, इनफैक्ट न्यूज़पेपर डिस्कशन जो हम सभी लोग भी करते हैं, ये सब भी इस कोड ऑफ एथिक्स के अंतर्गत आता है। और देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि इस पर एक आगे जा करके नया रूल्स एंड रेगुलेशन भी बन जाए। फिलहाल अभी ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि ये चीज़ आगे बढ़ जाए, क्योंकि यूट्यूब पर काफ़ी कुछ <clears throat> काफ़ी कुछ चीज़ें अनसेंसर्ड भी होती हैं और साथ ही साथ में काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर मेन स्ट्रीम मीडिया से बाहर की होती हैं, जो कि कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के लिए तो अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार इस चीज़ को रोकती है। इसके अलावा सेल्फ कैटेगराइजेशन है, ओटीटी प्लेटफॉर्म अपना सेल्फ कैटेगराइजेशन कर लें, यूनिवर्सल में, सेवन प्लस में, थर्टीन प्लस, सिक्सटीन प्लस और ये हमारा एडल्ट में। पेरेंटल लॉक भी होता है, आप लोगों ने अगर ओटीटी प्लेटफॉर्म खोला होगा तो पेरेंटल लॉक होता है कि वहाँ पर आप पेरेंटल लॉक लगा सकते हैं। ध्यान रखना है क्लासिफाइड होती है थर्टीन ईयर प्लस और हायर पे ये पेरेंटल लॉक, मतलब एक तरीके से क्लासिफाइड होती है यहाँ पर कि आप किस तरीके से लगाना चाहते हैं। Co-regulation approach, OTT regulation can be uh, termed as light touch co-regulation model and there is self-regulation at the industry level and final oversight mechanism at the ministry level. अब यहाँ पर दो तीन चीज़ें और भी की गई हैं कि अगर मान लेते हैं किसी को कंप्लेंट वगैरह करना है तो कंप्लेंट करने के लिए पहले ओटीटी प्लेटफॉर्म का खुद का अपना एक रिड्रेसल मैकेनिज्म होता है। अगर वो काम नहीं करेगा तो फिर उसके बाद से OTT, group of OTT platforms का अपना एक ग्रुप होता है और फिर फाइनली गवर्नमेंट के बंदे होते हैं। तो ये बेसिकली कंप्लेंट रिड्रेसल जिस तरीके से, अम, आरटीआई में होता है ना, पीआईओ होती है, सीपीआईओ होती है, सेम वैसे ही यहाँ पर भी चीज़ें होती हैं। ओटीटी प्लेटफॉर्म को, अ, ग्रीवांस रिड्रेसल के लिए भी चीज़ें होती हैं। एक और पॉइंट यहाँ पर ऐड किया गया है, cigarettes and tobacco product film rules, कि अगर कोई भी, अ, वीडियो या डॉक्यूमेंट्री या मूवी स्टार्ट होने वाली है तो उससे पहले जो टोबैको का मैसेज है वो दिखाना कंपलसरी हो गया है। Next article is digital personal data protection act. This is very important, जो आपको ध्यान रखना है। आज की डेट में डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट है और डेटा कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है। डेटा की अहमियत आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि आपको मान लेते हैं कि सपोज, अ, ट्रैवल करना है और आपका फ़ोन की बैटरी मान लेते हैं कि 5% पे हो गई है, तो आप ओला या ऊबर या फिर जो भी आपका, अ, प्लेटफॉर्म है उसके थ्रू आप अपनी व्हीकल को मंगाएंगे। अब आपके एक फ़ोन है जो आपका 100% चार्ज पर है और एक है जो 5% पे है। सपोज मान लेते हैं आपने ओला को बुलाया, ओला बुलाया आपने, यहाँ पर भी ओला बुलाया, चूंकि आपकी बैटरी 5% है और ये जो 5% बैटरी है ये रीड करता है जो भी ये प्लेटफॉर्म है, मतलब जो भी ये, अ, अ, ऐप है वो रीड करती है हमेशा, तो हमेशा वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे। चूँकि ये डेटा 5% वाला इनके पास पहुंच गया है, तो आप किसी 100 रुपये वाली चीज़ को हो सकता है कि ये 150 या 170 के बीच में दिखा दें। क्यों? क्योंकि आपको तो डर है 5% बैटरी आप तो मतलब हायर करके चले जाएंगे। और अगर मान लेते हैं वही 100% है तो हो सकता है आपको 100 या 90 ही दिखाए कि चलो ठीक है पहुंच जाओ खाली। तो ये सब डेटा ब्रीच का रीज़न है। इसके अलावा कई बार ऐसा भी होता है कि आपके डेटा को, आपके मोबाइल जो भी आप काम कर रहे हैं, जो भी बातें कर रहे हैं, उसको रीड करके उसी एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ एड को रन किया जाएगा आपके ऊपर में, ताकि आपको प्रोवोक किया जाए कि आप उस प्रोडक्ट को परचेज कर लें। आपके मन में तो आ चुका है, अब बार बार जब इसी चीज़ को पब्लिश किया जाएगा, दिखाया जाएगा, तो अल्टीमेटली आपके मन में आ जाएगा चलो ठीक है खरीद ही लेते हैं। तो ये आपने खुद खरीदा नहीं, आपको प्रोवोक किया गया था कि आप खरीदें। जैसे कि बचपन से वीरांगना लक्ष्मीबाई और इस तरीके की सीख दी जाती है महिलाओं को, और महिलाएं समझती हैं कि सैक्रिफाइस बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो बचपन से ही वो चीज़ सिखाई गई है। बड़े होकर के भी वो सैक्रिफाइस करने पर ही तैयार होती हैं, बट एक्चुअल में sacrifice was not in their nature, वो बनाया गया है, वो नर्चर किया गया है। तो वो भी एक तरीके का एडवर्टाइजमेंट ही हो गया, डेटा प्रोटेक्शन, डेटा ब्रीच ही आपका हो गया। खैर, that is the main thing. अब ये जो, अ, डेटा है या जो प्राइवेसी है, ये फंडामेंटल राइट के तौर पर के पुट्टास्वामी केस में यहाँ पर कोर्ट ने बताई थी, और यहीं से फिर अल्टीमेटली इस सारी चीज़ों की शुरुआत होती है। हालांकि अगर बात किया जाए तो डेटा प्रोटेक्शन को लेकर के जो शुरुआत हुई थी वो यूरोप से, यूरोप से शुरुआत हुई थी। यूरोप में सबसे पहले इसकी डिमांड होनी शुरू हुई थी। गूगल ने काफ़ी कुछ वहाँ पर डेटा ब्रीच का काम किया था, तो इस वजह से यूरोप से ये चीज़ स्टार्ट हुई और अल्टीमेटली ये पूरे वर्ल्ड में जस्ट लाइक अरब स्प्रिंग वैसे ही यहाँ पर भी फैल गई थी। एक और चीज़ ध्यान रखना है कि डेटा प्रोटेक्शन बिल के लिए जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी बनाई गई थी और इन्होंने ही <clears throat> इन्होंने ही अल्टीमेटली प्रपोजल दिया है जिसके through digital personal data protection act बना करके रखा गया है। क्या चीज़ है आखिर इस एक्ट में? इस एक्ट में जो भी पर्सनल डेटा है उसको इंश्योर करने के बारे में बात की जाती है।
It protect digital personal data by providing, किस तरीके से, अब देखिए यहाँ पर डेटा फिड्यूशरी को ऑब्लिगेशंस दी गई है। डेटा फिड्यूशरी का मतलब हो गया कि जिनके पास भी डेटा रखा जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि कई सारी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस होती हैं जो डेटा को रखती हैं, जैसे सीबीआई हो गया या फिर ईडी हो गई, ये लोग अपना खुद का अपना एक, अ, डेटा डायरेक्टरी बना करके रखे होते हैं जिसके थ्रू चीज़ों को मैच करते हैं, या फिर आईबी वगैरह हो गई, ये सभी जो होते हैं अपना डायरेक्टरी बना कर रखे गए, यानी इनके पास भी डेटा होता है, they are the data fiduciary persons. दूसरा, गवर्नमेंट की इंस्टीट्यूशन जैसे कि यूडाई, ठीक है, ये भी कहीं ना कहीं जो होता है चीज़ों को रखी हुई है। तो ये मेन चीज़ आ जाती है यहाँ पर जो चीज़ों को देखना होता है। बात समझ में आ गई क्या है? तो ये सब हो जाते हैं डेटा फिड्यूशरी, इन लोगों को बोलते हैं। Second is right and duties of data principals. यहाँ पर डेटा प्रिंसिपल्स के, uh, मतलब राइट्स और ड्यूटीज के बारे में बताया गया है। Data financial penalties for breach of rights and duties and obligations, financial penalties के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है। खैर ये सब चीज़ें तो ऐसे ही हैं। डेटा प्रिंसिपल्स के बारे में आप लोग समझ लीजिएगा। डेटा प्रिंसिपल का मतलब कि the person to whom the data relate. जैसे मान लेते हैं दिस इज सपोज यू, अगर आप ये हैं तो आप, आपका जो डेटा जा रहा है ये आपका डेटा प्रिंसिपल हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर की प्रोविजंस क्या है डेटा के, उसके बारे में जरा समझ लेते हैं। Applicability, processing of digital personal data within India. अब देखिए डेटा जो होगा वो इंडिया में प्रोसेस हो रहा होगा या फिर, अ, बाहर में प्रोसेस हो रहा होगा, इस पे कोई दिक्कत नहीं है। ये वाला यहाँ पर तो काम कर रहा है, ये जो एक्ट है वो काम कर रहा है। कहाँ पर काम नहीं कर रहा है उसके बारे में जरा समझ लेते हैं। कहाँ पर काम नहीं करेगा, अगर मान लेते हैं कि किसी भी डेटा का पर्सनल पर्पस पर काम किया जाए, ठीक है, तो personal data processed for any personal purpose, वहां पर यह एप्लीकेबल नहीं होगा। Personal data is made और caused to be made publicly, अगर मान लेते हैं आपने खुद, आपने खुद अपना डेटा पब्लिक करके रखा हुआ है तो वहां पर भी ये काम नहीं करेगा। डेटा प्रिंसिपल, जो भी आप लोग भी लोग हैं जो डेटा शेयर किए हुए हैं, अगर वो पर्सनल डेटा पब्लिक करते हैं तो वहां पर ये एक्ट लागू नहीं होगा। इसके अलावा कोई लीगल ऑब्लिगेशन कहीं पर भी अगर बनता है तो वहां पर भी डेटा पब्लिक किया जा सकता है। एग्जाम्पल मान लेते हैं जैसे यूडाई है, ठीक है, अगर आप जैसे कोई सिम लेने जाते हैं, सपोज जियो का आपने सिम खरीदा, तो जब आप सिम खरीदते हैं तो वहां पर जाने के बाद में आप अपना आधार ऑथेंटिकेशन करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको, अम, आप मतलब एक साइन करते हैं कि yes you can use my data for the integration of this SIM. तो यहां पर आप पहले ऑथेंटिकेट किए, यानी आपने अपना जो पर्सनल डेटा है, आप एक डेटा प्रिंसिपल, आप, अ, जो है चीज़ों को पब्लिक करने के लिए पहले ही ऑथराइज कर रहे हैं, तो वहां पर जियो फिर आपके डेटा को यूज कर रहा है, ठीक है। तो मेन यही चीज़ है एप्लीकेबिलिटी ऑफ दिस एक्ट, कि ऐसा नहीं है कि ये जियो चोरी से आपके डेटा को यूज कर लिया और उसके ऊपर में आप जो है डिजिटल पर्सनल, अ, प्रोटेक्शन डेटा लगा दें, ऐसा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपने खुद ऑथराइज किया है जियो को कि आप मेरा डेटा यूज कर सकते हैं। Now the consent part, पर्सनल डेटा केवल तभी प्रोसेस किया जा सकता है जब आपकी या तो कंसेंट रहे, लेकिन ये कंसेंट जब तक रहेगी तभी तक केवल आप ये मतलब, अ, यूज़ कर सकते हैं। आप कभी भी अपना कंसेंट किसी भी समय पर विड्रॉ भी कर सकते हैं। You have the right to withdraw the consent, यानी कि आप अपनी पावर कभी भी यूज़ कर सकते हैं। जियो को कभी बोल सकते हैं कि आप मेरे डेटा अब से यूज़ मत करो। कंसेंट लेकिन रिक्वायर्ड नहीं होगी कुछ चीज़ों में, जैसे गवर्नमेंट या फिर मेडिकल इमरजेंसी का केस होता है। जैसे मान लेते हैं कि पीडीएस स्कीम है, पीडीएस स्कीम गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जा रही स्कीम है जहां पर आधार का डेटा लिया जाता है। अब यहां पर आधार के डेटा को आप गवर्नमेंट को ये नहीं बोल सकते हैं कि नहीं नहीं आप मेरा यूज़ ना करो। इसके अलावा चाइल्ड और पर्सन विद डिसेबिलिटी, इसके लिए जो पेरेंट्स होंगे या जो भी इसके लीगल गार्डियन होंगे वो लोग बेसिकली यूज़ करेंगे। Data protection board of India ये बना करके रखा गया है। अब ज़्यादा कुछ खास है नहीं, मेन चीज़ जो थी वो आप लोगों को समझने वाली वो आप लोग समझ गए हैं। यहाँ पे data protection board of India बना करके रखा गया है जो कि, आ, मतलब, जितनी भी कंप्लायंस वाली चीज़ें हैं या फिर पेनाल्टीज़ वगैरह उसको इम्पोज करेगा, मॉनिटर करेगा। जो भी डेटा फिड्यूशरी है यानी कि जो भी डेटा कलेक्ट करके रखा गया है उसके लिए जो भी नेसेसरी मेजर्स होंगे जिससे कि डेटा को बचाया जाए, प्रोटेक्ट किया जाए, उसके लिए काम करता रहेगा। या फिर अगर किसी कोई अफेक्टेड पर्सन है, कोई परेशान है, तो उसकी ग्रीवांस जो भी है उसको सॉर्ट आउट भी करने के लिए ये बना करके रखा गया है। जो बोर्ड मेंबर हैं वो दो साल के लिए अपॉइंट किए जाएंगे और एलिजिबल रहेंगे रीअपॉइंटमेंट के लिए। और अगर मान लेते हैं चैलेंज अगर आपको करना है तो आप टेलीकॉम डिस्प्यूट रिड्रेसल मतलब सेटलमेंट एंड अपीलेट ट्रिब्यूनल में जा करके अपना वापस से इसको अपील कर सकते हैं। क्या राइट्स एंड ड्यूटीज़ है डेटा प्रिंसिपल्स के, मतलब हम सभी लोग जो लोग के पास में डेटा है उसके क्या राइट्स और ड्यूटीज़ हैं। आप अपनी इन्फॉर्मेशन मांग सकते हैं कि भैया क्या प्रोसेसिंग चल रही है उसके बारे में ज़रा मेरे को बताओ। कोई भी पर्सनल डेटा है उसको आप करेक्शन करा सकते हैं, जैसे आधार में जा करके आप कोई करेक्शन करवाना चाहें तो आप करवा सकते हैं, जैसे एड्रेस या फिर मोबाइल नंबर कुछ भी कराना चाहे करा सकते हैं। ग्रीवांस रिड्रेसल, किसी तरीके की प्रॉब्लम है तो आप ग्रीवांस रिड्रेसल करा सकते हैं। आप किसी एक पर्सन को नॉमिनेट भी कर सकते हैं कि अगर आपकी डेथ हो जाती है या फिर इनकैपेसिटी हो जाती है तो ये वाला मेरी जगह पर ये वाला बंदा इस्तेमाल कर लेगा या फिर बताएगा। Data पर data principals must not register a false और frivolous complaint and furnish any false particular. ऐसा नहीं है झूठ बोल करके नहीं कोई चीज़ की जा सकती है, अदरवाइज पेनाल्टी लगेगी दस हज़ार की, ठीक है। ऑब्लिगेशन ऑफ डेटा फिड्यूशरी, तो जो डेटा फिड्यूशरी है यानी कि जो लोग भी डेटा अपने पास स्टोर करके रखे हुए हैं उन लोगों के ऊपर में भी कुछ ऑब्लिगेशंस यहाँ पर इस एक्ट के द्वारा दी गई हैं। इसमें यह बोला गया है कि आपको जो लोग भी डेटा स्टोर करके रखे हैं उनको इंश्योर करके रखना है कि एक्यूरेसी और कंप्लीटनेस होनी चाहिए, कोई भी चीज़ रहे वो गलत नहीं होनी चाहिए, फॉर्जरी नहीं होनी चाहिए और साथ ही साथ में इनकम्प्लीट नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा डेटा ब्रीच को बचाने के लिए अपना एक सिक्योरिटी सेफगार्ड बना करके इनको रखना होगा। इसके अलावा जो भी हमारे पास में डीपीबीआई है, मतलब जो इस बोर्ड है बेसिकली डेटा प्रोटेक्शन को लेकर के जो बनाया गया है, वो लोग उनको इन्फॉर्म करना पड़ेगा इन केस अगर कोई डेटा ब्रीच होती है या फिर कोई पर्सन इससे अफेक्टेड होता है तो। साथ ही साथ में erase personal data as soon as the person has the purpose has been met. जो भी पर्पस होगा वो जब हो जाएगा तो फिर अल्टीमेटली डेटा को डिलीट कर दिया जाएगा। हालांकि देखिए ऐसा होता नहीं है, लेकिन फिर भी इस भी इस एक्ट के द्वारा ये चीज़ स्टैट्यूटरी प्रोविजन में ला दिया गया है कि आपको डेटा इरेज कर देना and you have to ensure a proper sustainable system. इसके अलावा अगर बात करते हैं सिग्निफिकेंट डेटा फिड्यूशरीज को भी बनाया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट डेटा फिड्यूशरी को नोटिफाई करेगी as S D F, that is significant data fiduciary. किस फैक्टर पर? कुछ फैक्टर्स यहां पर लिए गए हैं, जैसे कि अगर किसी के पास में बहुत ही सेंसिटिव और high volume of the data है तो उसे S D F significant data fiduciary घोषित कर दिया जाएगा। इसके अलावा data principals, risk to the right of data principals, जो भी डेटा शेयर करने वाले लोग हैं उनके राइट्स के रिस्क को लेकर के यहां पर किया जाएगा। साथ ही साथ में sovereignty, integrity, security of the state, risk to the electoral democracy and public order, ये सब चीज़ें तो आप लोगों को पता होनी चाहिए। ये सब तो बेसिक चीज़ें हैं और जो बेसिक कॉन्स्टिट्यूशनल रोक टोक के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल यू कैन से कि कर्टेलमेंट के लिए नॉर्मली लगाई जाती हैं। एसडीएफ जो होगी it will have certain additional obligation. क्या क्या चीज़ें? एक डेटा प्रोटेक्शन ऑफिसर को ये लोग अपॉइंट करेंगे और साथ ही साथ में एक इंडिपेंडेंट डेटा ऑडिट भी किया जाएगा। कुछ एग्जाम्पशंस यहाँ पर दिए गए। एग्जाम्पशंस के नाम पर जैसे कि कुछ डेटा ऐसा रहेगा जो डेटा फिड्यूशरी एक तरीके से कह लीजिए कि पब्लिक डोमेन में रहेगी या फिर शेयर किया जाएगा तो उसके रिस्क को लेकर के ज़्यादा कुछ खास प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। जैसे अगर मान लेते हैं कि सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट से रिलेटेड है, सॉवरेनिटी, पब्लिक ऑर्डर, यानी वही जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशंस को लेकर के चीज़ें होती हैं तो वहाँ पर एजेंसीज उस चीज़ को यूज़ कर सकती हैं। रिसर्च के लिए चीज़ों को यूज़ किया जा सकता है, स्टार्टअप्स के लिए भी चीज़ों को यूज़ किया जा सकता है, लीगल राइट और क्लेम के लिए यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा ऑफेंसेस को प्रिवेंट और इन्वेस्टिगेट करने के लिए किया जा सकता है, perform judicial and regulatory functions. तो जहां पर भी एक तरीके से कह लीजिए कि जस्टिस, जस्टिस की बातें रहेंगी या फिर मान लेते हैं कि एक सपोर्ट के बारे में बातें रहेंगी, तो इन सब चीज़ों को लेकर के यहाँ पर अल्टीमेटली इस डेटा को एग्जेम्प्ट किया गया है। मतलब you can use the data. Processing of personal data of children, children के डेटा को कौन किस तरीके से होगा, तो जो भी मॉनिटर करेगा, यानी कि जो भी एक तरीके से गार्जियन होगा वो उस डेटा को बेसिकली एक डेटा प्रिंसिपल के तौर पर यहां पर काम कर रहा होगा। तो data fiduciary must not undertake, क्या क्या चीजें नहीं लेंगी, processing that is likely to cause any detrimental effect of on the wellbeing of child and tracking, behavioural monitoring and targeting advertisement. जैसे कई बार क्या होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं वो काफ़ी वल्नरेबल होते हैं, किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को अगर सोच लेते हैं तो उसको सर्च किए। अब जैसे मान लेते हैं कि कोई एक छोटा बच्चा है, मान लेते हैं पी एस सिक्स के लिए वो सर्च किया, उसकी मन में आ गया पी एस सिक्स खरीदते हैं, प्ले स्टेशन खरीदते हैं। अब लगातार इस पे जो भी पेज है उस पर ये ऐड रन करते रहेगी, ऐड आते रहेगी, ऐड आते रहेगी। या फिर मान लेते हैं कि छोटा बच्चा है, अब इसको गैम्बलिंग का शौक किसी तरीके से पकड़ लिया, तो गैम्बलिंग साइट्स जितने भी है उसका एडवर्टाइजमेंट बार बार रन करता रहेगा। तो ये कैसे हुआ है? डेटा के थ्रू ही हुआ है, डेटा शेयर कर दिया गया और अल्टीमेटली इस तरीके से यहाँ पर लगातार उसे Bombardment of the that thing advertisement के थ्रू दी जा रही है। तो ये चीज़ को हमेशा जो डेटा फिड्यूशरी होंगे, यानी कि जो डेटा स्टोर करके रखे हुए हैं, वो कभी भी इस तरीके की चीज़ों को नहीं देखेंगे। बच्चों की वल्नरेबल जितने भी लोग हैं उनकी चीज़ों को देखा जाएगा। क्रॉस बॉर्डर ट्रांसफ़र को लेकर के है कि अगर मान लेते हैं कि transfer of the personal data outside India अगर किया जाता है तो केवल उन्हीं देशों को किया जाएगा जहां पर सरकार ने अलाउ किया होगा, यानी कि जो रिस्ट्रिक्टेड एरियाज होंगे वहां पर चीज़ें ऐसी नहीं होंगी। पेनाल्टीज़ के बारे में भी किया गया है कि अगर मान लेते हैं इनकेस अगर किसी तरीके की पेनाल्टी होती है तो 200 करोड़ की non fulfilment of the obligation for the children and 250 crore for the failure to take security measure to prevent data breach, ये काम किया गया है। मतलब हाई पेनाल्टी लगाई गई है, बस ये चीज़ ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ खास इसमें है नहीं। हम लोगों ने डेटा प्रोटेक्शन के बारे में बात किया था तो वहाँ पर हम लोगों ने ये बात किया कि ये सारी जो कहानी है वो यूरोप से स्टार्ट हुई थी और यहाँ पर गूगल ने अपना एड वैलरम यानी कि जो आ, मतलब एडवर्टाइजमेंट को लेकर के अल्टीमेटली जो डेटा ब्रीच हुई थी उसको लेकर के बातें स्टार्ट हो गई थी और फिर अल्टीमेटली ये पूरे मतलब कह लीजिए पूरे वर्ल्ड में इस तरीके की चीज़ें स्टार्ट हो गई थी। तो यूरोपियन यूनियन अभी फिलहाल में कंफर्म करके रखा हुआ है कि जो 19 प्लेटफॉर्म्स हैं that will subject to online content rules under digital service act. क्या चीज़ है ये digital service act? Digital service act में नाम से ही पता चल रहा है कि कोई भी ऐसे प्लेटफॉर्म जो डिजिटल सर्विस प्रोवाइड कर रहे होंगे उनके ऊपर में एक रेगुलेशन लगाया जाएगा। तो एक तरीके का ये रेगुलेटरी टूल बॉक्स है जो जितने भी ऑनलाइन इंटरमीडियरीज हैं उनको रेगुलेशन उनको रेगुलेट करने का ये काम करता है। जो data digital security services act है ये अपना डिजिटल मार्केट एक्ट प्रपोज किया है, जहां पर एक कॉम्प्रहेंसिव फ्रेमवर्क बनाया जा रहा है जिससे कि एक सेफ, एक फेयर, एक डिजिटल स्पेस बना करके रखा जाएगा, जिससे कि किसी मतलब जैसे एक ऐसा मार्केट है, नॉर्मली देखेंगे हम मार्केट के बारे में बात करते हैं तो मार्केट में अगर कोई इलीगल कंपटीशन होती है या मोनोपोलिस्टिक नेचर होती है तो वहाँ पर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, या फिर मान लेते हैं किसी तरीके की फॉरेन करेंसीज आ रही है इलीगल फॉर्मेट में या डुप्लीकेसी हो रही है तो उसके लिए भी हमारे पास में अलग अलग एक्ट्स वगैरह हैं, तमाम चीज़ें हैं टू मेक श्योर कि यहाँ पर जो भी चीज़ें हों वो फेयर हों, सेफ हों। सेम वैसे ही डिजिटल मार्केट के लिए, चूंकि डिजिटल मार्केट या फिर ऑनलाइन सिस्टम को अगर देखें तो एक उभरता हुआ चीज़ निकल करके आया है। अब ये काफ़ी ज़्यादा लोगों के द्वारा अडॉप्ट भी किया जा चुका है, काफ़ी मास में लोग यहाँ पर हैं, तो अब इस पर रेगुलेशन बनाना काफ़ी ज़रूरी हो गया। तो जितनी भी चीज़ें हैं with the time to time ये चीज़ अब आते रहेगी, जहाँ पर हम नई नई चीज़ों को, नए नए जो एक्ट्स वगैरह हैं, नए नए रेगुलेशंस वो हम लोग देखते रहेंगे और इसी वजह से लगातार इस पर न्यूज़ भी बनती रहती है। तो जितने भी हमारे डिजिटल सर्विस जो एक्ट है ये बेसिकली किस किस को मतलब कवर कर रहे होंगे, जैसे गूगल हो गया, अमेजॉन हो गया, मेटा जो फेसबुक है बेसिकली। तो यहाँ पर इसके जो भी पर्सनल डेटाज वगैरह होंगे उस उस पर्सनल डेटा को यूज़ करके जो टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट होती है उससे बचाना है, उसको रोकना है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए इंडिया में जो हमारा आईटी रूल है, आईटी रूल 2021 जो बनाया गया और जो यूरोप का ये डिजिटल सर्विस एक्ट है, इन दोनों में क्या चीज़ें हैं। अब ऑब्वियस सी बात है कि हमारे इंडिया में अगर बात करेंगे तो यहाँ पर जो स्कोप रहेगा वो काफ़ी नैरो रहेगा, काफ़ी छोटा रहेगा। और वही अगर बात कर लेते हैं कि ये जो यूरोप का है वो काफ़ी वाइडर नेचर का हमें देखने को मिल जाता है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया के आईटी रूल के हिसाब से अगर बात करते हैं तो यहाँ पर स्कोप्स में देखते हैं तो सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज को इंक्लूड किया गया है, जो भी डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर है, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है, उन लोगों को इंक्लूड किया गया है। वहीं यूरोप के बारे में बात करें तो कुछ एडिशनल चीज़ें भी हैं, सोशल मीडिया इन सब के अलावा यहाँ पर ये क्लाउड बेस्ड जो चीज़ें हैं उसको भी इंक्लूड करते हैं। क्लाउड जैसे कि गूगल का ड्राइव हो गया, टेलीग्राम हो गया, ये भी क्लाउड है, एवरनोट हो गया, तमाम क्लाउड यहाँ पर हैं। तो क्लाउड्स पे भी ये डिजिटल सर्विस एक्ट लागू होता है, जबकि हमारे इंडिया में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मेन चीज़ यही है। और कुछ मार्केट प्लेस वगैरह भी हैं जो इंक्लूड कर लेता है। कहीं ना कहीं ये नैरो सेक्शन को दिखाता है इंडिया के, क्योंकि अभी उतना ज़्यादा यहाँ पर इंडिया में डिजिटल लिटरेसी भी नहीं है और डिजिटल अवेयरनेस और डिजिटल यूज़ भी उतना नहीं है जितना ज़्यादा यूरोप में हो चुका है। दूसरी चीज़ कंटेंट मॉडरेशन को लेकर के, तो rules require social media intermediaries to appoint a grievance officer. हम लोगों ने बात किया हुआ था ना कि एक ग्रीवांस ऑफिसर रहेगा, फिर ग्रुप रहेगी, तो एक नोडल ऑफिसर रहेगा और एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर रहेगा। और ये एक मैकेनिज्म है जिसके थ्रू जो भी ग्रीवांस किसी को होती है, किसी को कोई दिक्कत होती है, तो फिर अल्टीमेटली इस तरीके से उसे सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। जबकि वही यूरोप की जो डिजिटल सर्विस एक्ट है, यहाँ पर रेंज ऑफ कंप्लायंस यहाँ पर बताई गई है, अलग-अलग तरीके की चीज़ों को लेकर के, मॉडरेशन को लेकर, ट्रांसपेरेंसी को लेकर के और डेटा प्रोटेक्शन को लेकर के। ध्यान आपको ये रखना है कि this is more wider and this is more narrower. This is the main thing that you need to know. Next is criminal law reform. अब जैसे हमारे पास में आईपीसी थी, आईपीसी अंग्रेजों के ज़माने की है, 1859 में बनी थी, 1860 में ये बन करके तैयार हो गई थी, मैकॉले रिपोर्ट के द्वारा बनाई गई थी। दूसरी सीआरपीसी हो गई, सीआरपीसी हालांकि ये भी अंग्रेजों के समय की थी, लेकिन फिर भी हम लोगों ने इसे बना दिया है, 1973 का था। और उसके बाद से इंडियन एविडेंस एक्ट हो गया। ये तीन चीज़ें थी। अब चूंकि ये सभी कॉलोनियल एरा को दिखाती हैं और काफ़ी पुरानी हो चुकी है और आज की डेट में नए नए तरीके के क्राइम हो रहे हैं, नई नई चीज़ों को यहाँ पर इंटीग्रेट करना ज़रूरी हो गया है और इस वजह से ही इसे रिफॉर्म करना ज़रूरी हो गया था। तो आईपीसी के लिए नया निकाला गया है, दैट इज भारतीय न्याय संहिता, तो ये हमारे लिए बना दी गई है। इसके अलावा इसी तरीके से देखते हैं सीआरपीसी के लिए भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और लास्ट में हमारे जो एविडेंस एक्ट है उसके लिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। कुछ बेसिक बेसिक डिटेल्स है, केवल उसी को आप लोगों को ध्यान रखना है। बहुत ज़्यादा एक बार गो थ्रू करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मेन आपको कुछ ही बेसिक चीज़ों को ध्यान रखना है। जैसे अगर आईपीसी के कुछ बेसिक डिटेल्स के बारे में बात करें तो आईपीसी की जो शुरुआत हुई थी, ध्यान रखिए, हम लोगों के पास में एक एक्ट आता है 1833 का एक्ट, अगर आप लोगों को ध्यान हो तो 1833 के एक्ट में लॉ कमीशन बनाई गई थी और लॉ कमीशन का मेन काम था यही जो आईपीसी आईसी को बनाने के लिए मैकॉले के अंतर्गत बनाई गई थी। हालांकि उस समय इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी, ज़्यादा कुछ खास हो नहीं पाया था, तो इसलिए शटडाउन हो गया था। फिर उसके बाद से बाद में फिर से 1856 के बाद अल्टीमेटली वापस से इस मैकॉले को वापस से बनाया गया था और रिकमेंडेशन के लिए, और अल्टीमेटली 1859 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट बनाई थी और 1860 में आईपीसी 1860 के नाम से फाइनली इनकी लॉ रिपोर्ट निकल करके आती है। तो इससे पहले अगर बात करें तो parliament charter, East India company, ये सब अपना अपना लॉ बना करके रखे हुए थे, लेकिन इसको कोडिफाई कर दिया गया था 1860 में in the name of IPC 1860। Draft penal code 1837 यही चीज़ है जो 1833 में बन करके आया था, फिर फाइनली अपना ड्राफ्ट निकल करके आया था। 1857 में रिबेलियन के बाद में अल्टीमेटली आईपीसी निकल करके आ गई थी। पोस्ट इनैक्टमेंट कई सारे और भी अमेंडमेंट्स वगैरह की गई थी, जैसे कि ऑफेंस अगेंस्ट वुमेन को लेकर के, फूड एडल्ट्रेशन को लेकर के, डेथ पेनल्टी वगैरह को लेकर के। तो समय समय पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर भी चेंजेस वगैरह किए गए हैं, बट स्टिल उतना कुछ खास सिग्निफिकेंट चेंज यहाँ पर देखने को हमें उतना नहीं मिल पाता है। नेक्स्ट इज, अब जो अभी हम लोगों ने नया बना दिया भारतीय न्याय संहिता, इसमें कई सारी नई चीज़ों को भी इंटीग्रेट कर दिया गया है, जैसे कि कम्युनिटी सर्विस के नाम पर। कम्युनिटी सर्विस के नाम पर कई बार क्या होता है, धोखाधड़ी हो जाती है, चोरी हो जाती है, तो इसको एक पनिशेबल ऑफेंस भी बना दिया गया है। इसके अलावा जो गैंग रेप विक्टिम्स वगैरह हैं तो उसके लिए जो एज स्पेसिफाइड है वो 16 बना दी गई है बजाय कि 18। हालांकि इसको एडोलेसेंट एज बोली जाती है, लेकिन इसको 16 कर दिया गया है। क्रिमिनलाइज, क्रिमिनलाइज करती है sexual intercourse with women by deceitful means और मेकिंग फॉल्स प्रोमिसेस। अगर कुछ लोग होते हैं ना फॉल्स प्रॉमिस करके, प्रॉमिसरी नोट जिसको बोल सकते हैं, तो प्रॉमिस करके फिर अल्टीमेटली जो होता है, अ, सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लेते हैं, तो उसे भी क्रिमिनलाइज कर दिया गया है। It remove the offence of sedition and instead penalise the following. ये जो सेडिशन एक्ट है उसको हटाता है। सेडिशन एक्ट एक काफ़ी काला कानून इसको बोल सकते हैं, देशद्रोह जो डिफाइंड नहीं है, उसकी जगह पर क्या क्या किया गया है, अगर कोई भी एक्साइट करता है सीजेशन, आर्म्ड रिबेलियन या फिर सबवर्सिव एक्टिविटीज को लेकर के, चाहे वो स्पीच के थ्रू, चाहे डिजिटल मीडिया के थ्रू, चाहे किसी भी तरीके से, अगर वो हेट फैलाता है तो वहां पर ये लागू होता है। It encourages the feeling of separatist activity. अगर हमारे जैसे जैसे जो सब जो सेपरेटिस्ट होते हैं, जैसे जम्मू एंड कश्मीर में हमें सेपरेटिस्ट देखने को मिल जाते हैं, फिर, अ, इंटरनल सिक्योरिटीज़ के कई सारे ऐसे रीजंस होते हैं जहाँ पर सेपरेटिस्ट मिल जाते हैं, या फिर मान लेते हैं सॉवरेनिटी और यूनिटी के नाम पर अगर कोई इंडेंजरमेंट आती है तो। इसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को भी यहाँ पर, अ, इंटीग्रेट किया गया है, जैसे कि किडनैपिंग, एक्सटॉर्शन हो गया, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग वगैरह हो गया, ये सब चीज़ें। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में कुछ स्पेशल भी होते हैं, जैसे, अ, अनलॉफुल एक्टिविटीज़, यूएपीए जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये हम लोग बाद में देखेंगे आगे। यहाँ पर एक और चीज़ इंक्लूड की गई है, that is the thing. Murder और grievous hurt by a group on the ground of race, caste, community, sex, place of birth, language और पर्सनल बिलीफ। जैसे कई बार क्या होता है कि किसी एक पर्टिकुलर कास्ट, किसी एक पर्टिकुलर रेस या किसी एक particular gender, place of birth को लेकर के भी मर्डर या फिर हीनियस क्राइम्स वगैरह हो जाते हैं, तो उसके लिए भी डेथ पेनाल्टी और लाइफ इम्प्रिजनमेंट का यहाँ पर प्रोविज़न किया गया है और बाकी सात साल के लिए यहाँ पर इम्प्रिजनमेंट का भी टर्म कर दिया गया है इन केस ऑफ मतलब जो ग्रीवियस हर्ट है उसको लेकर के। फिर नेक्स्ट आती है सीआरपीसी को लेकर के। सीआरपीसी इनैक्ट की गई थी 1861 में ब्रिटिश रूल में, बाद में इसमें कई सारे अमेंडमेंट्स वगैरह किए गए। फिर अल्टीमेटली 1973 में लॉ कमीशन ने अपनी फोर्टी फर्स्ट रिपोर्ट में कई सारे सिग्निफिकेंट रिवीजन किए और अल्टीमेटली 90, इसलिए कहते हैं कि सीआरपीसी हमारा इंडियन खुद का है, बाकी आईपीसी तो खैर ब्रिटिश जमाने की ही चलती आ रही थी। इसको भी हम लोगों ने चेंज कर दिया है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के नाम पर। कई सारे यहाँ पर भी चेंजेस किए गए हैं। जैसे अगर मान लेते हैं किसी ने, ध्यान से समझिएगा, किसी ने अपने जो भी ट्रायल के दौरान में मैक्सिमम होने वाली सजा का अगर वन बाई थ्री उसने अगर गुजार लिया है तो उसे बॉन्ड पर रिलीज कर दिया जाता है कि चलो ठीक है जाओ, अब कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बॉन्ड पे इन केस अगर ट्रायल के बाद में आप गिल्टी पाए जाते हैं तो फिर जो भी कोर्ट बोलेगी उस हिसाब से काम करना होगा। नेक्स्ट इज, अगर मान लेते हैं किसी बंदे को किसी ऑफेंस पर ऑलरेडी इम्प्रिजन कर दिया गया है तो अगर वो अपने मैक्सिमम पीरियड, कैसे मान लेते हैं सात साल का अगर उसको सजा दिया गया तो साढ़े तीन साल अगर उसने गुजार लिया है तो उसके बाद से वो अपनी एक प्ली दाखिल कर सकता है और उसके बाद उसे बेल दिया जा सकता है, बेल पर ये छोड़ा जा सकता है। तो आ, लेकिन इसमें अगर मान लेते हैं डेथ के कारण से ये लाइफ इंप्रिजनमेंट या ये सब चीज़ें दी गई हैं तो उसमें ऐसा कुछ नहीं होगा, ये सब चीज़ें नहीं होती और ये डिपेंड कर जाता है अगेन जुडिशरी के ऊपर में। इसके अलावा मेडिकल एग्जामिनेशन का केस है, पुलिस जो होती है किसी भी समय मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए रिक्वेस्ट कर सकती है अगर केसेस गैंग रेप से रिलेटेड या रेप से रिलेटेड हो जाते हैं तो। सात साल से ऊपर की अगर किसी को सजा दी गई है तो वहां पर उसका एफएसएल करना यानी फॉरेंसिक करना काफ़ी मतलब इन्वेस्टिगेशन करना ये कंपलसरी कर दिया गया है। इसके अलावा मजिस्ट्रेट जो होते हैं वो कह सकते हैं किसी बंदे के स्पेसिमन लेना, स्पेसिमन लेने को, जैसे कि सिग्नेचर हो गया, हैंड राइटिंग हो गई, फिंगरप्रिंट हो गई, एटसेट्रा एटसेट्रा। बाकी केसेस के लिए अपनी एक टाइमलाइन भी प्रोवाइड की गई है कि इतने समय तक अल्टीमेटली आपको अपना जजमेंट दे देना है। नेक्स्ट आती है इंडियन एविडेंस एक्ट को लेकर के जो 1872 में बनाई गई थी, इसको चेंज करके भारतीय साक्ष्य अधिनियम बना दिया गया। एविडेंस एक्ट का मतलब यही है कि एविडेंस को लेकर के क्या क्या चीजें होती हैं। अब यहां पर जो एडिशनल चीजें ऐड की गई हैं हमारे भारतीय जो हमारा ये साक्ष्य अधिनियम है इसको लेकर के, तो यहाँ पर डिजिटल रिकॉर्ड को भी एविडेंस के तौर पर अब देखा जाना शुरू कर दिया जाएगा। जैसे मान लेते हैं जीमेल का ईमेल आया आपको तो आप उसकी कॉपी लगा सकते हैं, वो एक मान्य मतलब एक साक्ष्य माना जाएगा। इसके अलावा जो भी oral evidence in the format of electronic रहेगा, यानी व्हाट्सएप पर अगर कोई मैसेज है या फिर इस तरीके से चीज़ें हैं तो वो भी एविडेंस के तौर पर लिया जाएगा। इसके अलावा एक ही जैसे अगर मान लेते हैं कि मल्टीपल केसेस है तो उनको ज्वाइंट कर दिया जाएगा ताकि जल्दी स्पीडी ट्रायल हो सके।
या फिर अगर मान लेते हैं मल्टीपल पर्सन किसी एक पर्टिकुलर चीज़ में इन्वॉल्व है तो उनको भी ज्वाइंट कर दिया जाएगा, तो ज्वाइंट ट्रायल के फॉर्मेट में चला जाएगा। अब कुछ यहाँ पर स्पेशल और लोकल लॉज को लेकर के भी अलग से चीज़ें बनाई गई हैं। स्पेशल का मतलब ये हो गया, जैसे मान लेते हैं कि स्पेशल या लोकल का मतलब ये हो गया, कुछ लॉज होते हैं जो यूनियन बनाती है, कुछ लॉज होते हैं जो स्टेट वाले खुद बनाते हैं। जैसे कि प्रिवेंटिव डिटेंशन को लेकर के दोनों लोग बनाते हैं, प्रिवेंटिव डिटेंशन को लेकर के। तो वही चीज़ यहाँ पर स्पेशल और लोकल लॉ को निकल करके आ जाती है। जैसे महाराष्ट्र वालों ने अपना एक मकोका बना करके रखा हुआ है फॉर द ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को लेकर के। सिमिलरली बिहार वाले ने भी इंटरनल सिक्योरिटी के नाम पर अपना एक एक्ट बना करके रखा है। सेंटर में इसी तरीके से यूएपीए बना करके रखी गई है। तो ये सब स्पेशल और लोकल लॉज के अंतर्गत आ जाती है, जहां पर ये पावर दी जाती है कि they can, they can imprison a person, या फिर किसी पर्सन को वो जेल में रख सकते हैं तीन महीने से भी ज़्यादा, तीन महीने या छः महीने से भी ज़्यादा ये लोग रख सकते हैं। हालांकि अगर आर्टिकल नंबर 22 को आप लोग ध्यान कर रहे होंगे, जहां प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में हम लोगों ने बात किया था, तो वहां पर ये तीन महीने की लिमिट देता है, मैक्सिमम टू मैक्सिमम छः महीने, लेकिन वो भी एडवाइजरी कमेटी के बाद। लेकिन स्टेट या फिर जो यूनियन है, they can make their own law in the name of special and local law, और वहां पर ये हमारी आईपीसी सीआरपीसी वाली चीज़ नहीं काम करती है, वहां पर स्पेशल एंड लोकल लॉ वाली चीज़ काम कर जाती है। तो ये ध्यान रखना है। Next is registration of birth and death amendment act 2023। ज़्यादा कुछ खास है नहीं देखिए यहाँ पर, बस आपको ये ध्यान रखना है। अगर आप लोग घर में अगर देखेंगे तो एक चीज़ होती है जिसको हम लोग बोलते हैं कुटुंब रजिस्टर। कुटुंब रजिस्टर, ठीक है। कुटुंब रजिस्टर में क्या होता है कि आपके परिवार की सारी डिटेल्स लिखी होती है। कोई बच्चा पैदा हुआ तो उसको भी यहाँ पर जाकर के मेंशन कर दिया जाता है। बर्थ सर्टिफिकेट तो रहता ही रहता है, लेकिन साथ साथ में कुटुंब रजिस्टर होता है, और ये होती है तहसील में। तहसील का मतलब जो यहाँ पर मजिस्ट्रेट रहेगा उसकी जिम्मेदारी होती है, उसको देखेगा। और ये इस समय मतलब रजिस्ट्रार का मेन काम कर रहे होते हैं, तो रजिस्ट्रार जो होते हैं वो ये सारी चीज़ें देख रहे होते हैं। रजिस्ट्रार अलग अलग तरीके से होते हैं, जैसे कि आपका असिस्टेंट रजिस्ट्रार हो गया, यानी जो रजिस्ट्रार मतलब छोटे लेवल पे हो गया, फिर उसके बाद ऊपर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार होते हैं। इस तरीके से चीज़ें होती हैं। ये हमारा नॉर्मल सिस्टम चल रहा होता है। अब यहाँ अमेंडमेंट किया गया है, तो अमेंडमेंट से पहले देख लीजिए registration of birth and death act 1969। ये सब एक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इनकी ईयर्स इंपॉर्टेंट होती है। कई बार क्या होता है, मैच द फॉलोइंग करके आप लोगों से पूछ दिया जाता है कि ये वाला एक्ट किस ईयर में लाया गया था। Amendment is okay, but real act कब लाया गया था यह भी पूछ लिया जाता है। तो जो अभी पुराना वाला जो एक्ट है 1969 वाला, उसमें क्या क्या खास बात हुआ करती थी, यही कुटुंब रजिस्टर वाला जो बात किया हम लोगों ने, वही चीज़ यहाँ पर हुआ करती है कि registrar general of India central government के द्वारा यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है। प्लस साथ साथ में हायरार्की होती है, स्टेट अपना एक रजिस्ट्रार नियुक्त करता है, फिर उसके ऊपर में डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार होते हैं और सबसे ऊपर में चीफ रजिस्ट्रार होते हैं जो कि इन सारी चीज़ों को देख रहे होते हैं। It provide exact from the register related to any birth और डेथ, बर्थ और डेथ से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उसके बारे में लिख दिया जाता है। बाकी head of the house and hospital medical officer, इनकी ड्यूटी होती है कि रिपोर्ट करें बर्थ और डेथ का, इसीलिए बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट अपना हॉस्पिटल वाले रिलीज कर देते हैं। इनकेस अगर हाउस डेथ हुई है तो नगर निगम वाले, रिलीज कर देते हैं। बर्थ सर्टिफिकेट बिना किसी नाम, बच्चे का नामकरण किए बिना भी बर्थ सर्टिफिकेट दिया जा सकता है। उसमें माता पिता का नाम होता है। बर्थ सर्टिफिकेट मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों ने देखा होगा, अपना लिखा होता है जन्म स्थान कहाँ पर है, जन्म तिथि क्या है और माता पिता का नाम क्या है। मेन चीज़ यही होती है। जो रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ है ये फॉल करता है आपका कंकरेंट लिस्ट में। दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। The act had not been amended since its inception, लेकिन अब इसको 2023 में अमेंड किया गया है। तो अमेंड क्या किया गया होगा? आज की डेट में सीधी सी बात है, सारी चीज़ें डिजिटल चल रही हैं तो डिजिटल वाली चीज़ को यहाँ पर इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। साथ ही साथ में अब एक इंटीग्रेटेड सिस्टम बनाने की कोशिश की जा रही है। जैसे स्टेट में अलग-अलग तरीके से बना करके रखा गया है, लेकिन यूनियन को पता ही नहीं है, तो अब ये क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेट कर रहे हैं, यानी कि all the data of the state should be integrated with the union data. तो सारे स्टेट के डेटा को यूनियन के डेटा के साथ में इंटीग्रेट किया जा रहा है। तो स्टेट तक तो ठीक है कुटुंब रजिस्टर, अब इसको यूनियन के साथ भी इंटीग्रेट किया जाएगा, यानी कि यूनियन के साथ काम किया जाएगा। दूसरी चीज डिजिटल की जाएगी। यही दो अमेंडमेंट मेन यहाँ पर ऐड किए गए हैं। तो यही बोला जा रहा है कि जो डेटाबेस है, registrar general of India will maintain national database of register, यानी कि यही यूनियन गवर्नमेंट भी अपने पास में डेटा रखेगी। इसके लिए चीफ रजिस्ट्रार और जो रजिस्ट्रार की एक ड्यूटी रहेगी कि वो अपने जो डेटा है उसको नेशनल डेटाबेस में इंटीग्रेट करें। Chief registrar maintain a similar database at the state level, हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है जो कुटुंब रजिस्टर वाला केस है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट, वही डिजिटाइजेशन वाला जो केस हो गया, आधार के साथ में लिंक कर दिया जाएगा। इसके अलावा डेटाबेस के साथ में कनेक्ट कर दिया जाएगा, यानी जो जैसे मान लेते हैं कल को अगर वोटर लिस्ट बनाती है, इलेक्टोरल रोल बनाना है, राशन कार्ड बनाना है, या फिर जो पॉपुलेशन रजिस्टर एनपीआर बनाई जानी है, उन सब में इसका इस्तेमाल कर लिया जाएगा। अपील प्रोसेस, अगर मान लेते हैं किसी को अपील करना है तो within thirty days they can appeal. कोई भी अग्रीव्ड पर्सन है वो तीस दिन के अंदर में अपील कर सकता है। अगला जो आर्टिकल है वो है press and registration of periodicals act 2023। Periodicals क्या होते हैं? पीरियोडिकल्स का सीधा मतलब होता है कई तरीके की जो पब्लिशमेंट वगैरह होती है, जैसे रिसर्च जर्नल्स हो गए, इसके अलावा मैगजीन्स वगैरह होती हैं, बुक्स वगैरह होते हैं, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह होती हैं, तो न्यूज़पेपर होते हैं, तो अलग-अलग तरीके के पीरियोडिकल्स होते हैं, मेन ये चीज़ होती है। अब इस पीरियोडिकल्स के बारे में अगर बात करें तो अभी अमेंडमेंट किया गया है 2023 का, और ये 1867 से जो चीज़ें चली आ रही हैं press and registration of books act, उसको मतलब उसमें अमेंडमेंट किया गया है। अगर आप थोड़ा सा इसके इतिहास में जाएं तो कहानी की शुरुआत होती है लॉर्ड वेलेसली के टाइम पीरियड पे, और यहाँ पर प्रेस एक्ट ऑफ 1799 लाया गया था। और इसमें फ्रेंच रिवोल्यूशन के बाद में जब चीज़ें मतलब एक क्रांति वाली छापी जा रही थी तो उस समय रिस्ट्रिक्शन कर दिया गया था। फिर उसके बाद से हेस्टिंग के टाइम पीरियड में भी रिस्ट्रिक्शन किया गया था। फिर 1823 में एडम्स के टाइम पीरियड पर लाइसेंस राज लाया गया था, जहां पर लाइसेंसिंग की जानी शुरू कर दी गई थी। कभी भी किसी को भी अगर आप मान लेते हैं कि आ, किसी को भी प्रिंट करना है अपना न्यूज़पेपर, तो उसको पहले ही मतलब रजिस्ट्रेशन के लिए जाना पड़ता था, रजिस्टर करना पड़ता था। और इसी रजिस्ट्रेशन ना होने के कारण से राजा राम मोहन राय की मिरातुल अखबार की जो मैगजीन थी उसकी पब्लिशमेंट रोक दी गई थी, इनको रोकना पड़ गया था। 1835 में लिबरेशन हो जाती है मेटकाफ के अंतर्गत, और इसीलिए इनको बोला जाता है कि he was a liberator of the press. Press के लिबरेटर के तौर पर यहाँ पर चीज़ें निकल करके आ जाती हैं।
तो आ, मतलब यहाँ पर वर्नाकुलर में चीज़ों को छापना शुरू हो गया। फिर उसके बाद से आ जाता है लाइसेंसिंग एक्ट 1857, अठारह सौ सत्तावन के टाइम पीरियड में फिर चीज़ें चल रही थी और इस वजह से गड़बड़ हो गया। लॉरेंस ने अपना press and registration of book act 1867, और यही चीज़ मेन आज की डेट में होती है कि कोई भी बुक है, कोई भी प्रिंट है, तो वहाँ पर प्रिंटर का नाम होता है, पब्लिशर का नाम होता है, प्लेस ऑफ पब्लिकेशन, ये सारी चीज़ें प्रिंट होकर के रखी होती हैं। अमेंडमेंट्स बीच बीच में किया गया है, लेकिन ज़्यादा कुछ खास है नहीं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लॉर्ड लिटन के टाइम पीरियड में लाया गया था और यहाँ पर जितने भी वर्नाकुलर लैंग्वेज में चीज़ें थी उन सभी को शट डाउन कर दिया गया था। और फिर यही कारण था कि अल्टीमेटली फिर जितने भी वर्नाकुलर वाली चीज़ें थी, मतलब एक तरीके से कह लीजिए कि kind of Rowlatt Act for press Lytton का ये जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है उसको कह सकते हैं। अब यहाँ पर चेंजेस वगैरह कर दिए गए हैं, जो प्रेस रेगुलेशन है उसमें चेंजेस कर दिए गए हैं। क्या क्या चेंजेस किए गए हैं? जो पीरियोडिकल्स हैं, इस पीरियोडिकल्स में कुछ चीज़ें एग्जेम्प्ट कर दी गई हैं, जैसे किताबों का पब्लिशमेंट या फिर साइंटिफिक या फिर एकेडमिक जो जर्नल्स हैं, रिसर्च पेपर्स वगैरह जिसको बोलते हैं वो हो गए, या फिर किताबें जो कि इस एक्ट के परव्यू के अंतर्गत नहीं आती हैं उनको एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। बाकी इसके अलावा न्यूज़पेपर वगैरह ये सब तो चीज़ें रहेंगी ही, और इंपॉर्टेंट भी होता है क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ छापी जा रही है तो उसकी authenticity is important. In case अगर वो र्यूमर्स फैला रही है तो उसका कम से कम डेटा तो चाहिए कि कैसे आप जा करके उसको इन्वेस्टिगेट करेंगे, कैसे पकड़ेंगे, क्या चीज़ें होंगी, तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी होता है। इसके अलावा जो फॉरेन पीरियोडिकल्स होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं फैसिमिल, अब जैसे मान लेते हैं कि कोई चीज़ फ्रेंच में छप रही है तो उसका हिंदी अनुवाद कर दिया जाता है। ऐसे बहुत सारे आ, हमारे यहाँ पर जो है न्यूज़पेपर्स वगैरह होते हैं या फिर डिजिटल मीडिया के फॉर्मेट में होती हैं जो हिंदी अनुवाद कर देती है, तो वो भी कहीं ना कहीं जो होती है इंडिया की इमेज को गिराने के लिए या फिर फॉल्स क्लेम भी करते रहते हैं, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो यहाँ पर यही कहा गया है कि this may be printed in India only with the prior approval, central government उसे प्रायर अप्रूवल करेगी तो ही वो छापे जा सकते हैं। Next is declaration of printing press. अगर मान लेते हैं कोई भी प्रिंटिंग प्रेस है तो उसका अपना रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ऑनलाइन फॉर्मेट में वो भर सकते हैं और फिर जाकर के अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कुल मिलाकर के वही चीज़ फिर से है, digitisation, this is digitisation. Registration of printing press हो गया, प्रिंटिंग प्रेस अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पेनाल्टीज वगैरह दी गई है कि अगर मान लेते हैं कॉलोनियल एरिया वाले टाइम पे जो डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, अब केवल और केवल आपको फाइन देना होता है, मॉनेटरी पेनाल्टी लगाई जाएगी, दैट्स इट, जेल वेल नहीं किया जाएगा, ऐसा नहीं एक उठा करके जेल में डाल दिया जाएगा। इसके अलावा कैंसिलिंग और रजिस्ट्रेशन, प्रेस रजिस्ट्रार जनरल के पास में अपना एक ऑफ, मतलब ऑप्शन रहता है कि they can cancel the registration in case अगर कोई भी टेररिस्ट एक्टिविटी होती है, गलत चीज़ें होती हैं, तो उसके लिए यहाँ पर चीज़ें बंद की जा सकती हैं, पीरियोडिकल्स की पब्लिशमेंट जो होती है बंद की जा सकती हैं। तो ये मेन चीज़ है जो आप लोगों को ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं इसमें। अब देखिए ये एक तो ये हो गया एक one face of this act, लेकिन other face of this act is negative, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि ये तो वही चीज़ हो गई ना, कहीं पर भी ये नहीं बताया गया है कि आ, कौन डेजिग्नेटिंग अथॉरिटी होगी जो ये बताएगी, इंडिपेंडेंट रहेगी, अनबायस्ड रहेगी कि नहीं रहेगी।
तो हो सकता है कि सरकार वो इन सारे एक्ट का इस्तेमाल करते हुए अगर मान लेते हैं इनकेस गवर्नमेंट के खिलाफ कोई बात करती है तो उसको बोल देगा कि वो एक तरीके का गलत फॉल्स क्लेम कर रहा है, उसके ऊपर में फ़ाइन लगा सकती है और गवर्नमेंट वैसे ही हाई फाइन लगाती है, ज़्यादा फाइन लगा देगी, अल्टीमेटली उसका, उसको बंद करना पड़ जाएगा। तो ये एक निगेटिव साइड भी है, क्योंकि कहीं पर भी, अ, इस एक्ट में कहीं पर भी ग्रीवांस रिड्रेसल के बारे में बात नहीं की गई है, साथ ही साथ में कहीं पर भी प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है। ये कहा जा रहा है, माना जा रहा है पीरियोडिकल जो प्रिंट होंगे वो, अम, अब गलती नहीं कर सकते, इनकेस अगर गलती होगी तो दे विल, उनको फिर फाइन भरना पड़ेगा, उनके पास में कोई मैकेनिज्म नहीं है through which they can challenge this. तो ये एक यहाँ पर पॉइंट है। Next is telecommunication act 2023, this is again very very important act. अब जरा समझिएगा क्या यहाँ पर चीज़ें की गई हैं। इंडियन टेलीग्राफ एक्ट जो बहुत पुराना चल रहा था उस चीज़ को यहाँ पर रिप्लेस किया जाता है। अब जो पुराना चल रहा था 1885 का ही है। इंडियन वायरलेस टेलीग्राफ एक्ट 1933 और इसके अलावा telegraph wire unlawful possession act 1950, ये सारे एक्ट्स हैं जिनको कि अमेंड किया जा रहा है। अब यहाँ पर जरा समझिएगा, आप लोगों को याद होगा टू जी स्कैम हुआ था। टू जी स्कैम हुआ था, बहुत ज़्यादा चर्चाएं हुई थी। अल्टीमेटली अगर इसका जजमेंट पढ़ेंगे तो जजमेंट में कुछ खास निकल करके नहीं आया। कारण उसका ये है क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ था कि उस समय जब टू जी स्कैम यानी टू जी का जब, अ, मतलब बैंडविड्थ का जब, अ, स्पेक्ट्रम डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा था तो उसमें लिखा हुआ था कि एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पर यह काम किया जा सकता है। और ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस होती है इसका मतलब ये होता है सरकार अपनी सुविधा अनुसार चीज़ों को दे सकती है। सुविधा अनुसार देने का मतलब यही हो गया कि जो भी कंपनीज होंगी दे कैन ब्राइब देम। अब वो इलेक्टोरल बॉन्ड के फॉर्मेट में ब्राइब कर रहे हों या फिर उस समय पैसे के लेन देन के फॉर्मेट में कर रहे हों, तो अल्टीमेटली ये होती है एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस। स्कैम तो निकाला गया लेकिन अल्टीमेटली जजमेंट यही निकल करके आया कि जो सरकार ने किया है वो एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पर किया है, बस उसको आपको कोडिफाई करने की ज़रूरत है। सरकार बदलती है, एनडीए की सरकार आती है और अल्टीमेटली इन्होंने स्पेक्ट्रम एलोकेशन को ऑक्शन के बेसिस पर कर दिया था। ऑक्शन के बेसिस पर करने के ही कारण से जो फोर जी और फाइव जी की स्पेक्ट्रम थी वो काफ़ी फेयर फॉर्मेट में हुई थी, काफ़ी फेयर हुई थी, इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा दाम वाम भी काफ़ी ज़्यादा गिर गए थे। लेकिन फिर अल्टीमेटली अभी ऑप्टिकल फाइबर के बारे में बातें हो रही हैं और ऑप्टिकल फाइबर की ये वापस से जो स्पेक्ट्रम एलोकेशन है वो होने वाली है, तो वापस से सरकार ने बदल करके इसे एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस कर दिया, यानी कि again the two G scam is going to repeat. अब ये किस लिए किया गया? National security, defence, disaster management, weather forecasting, transport, satellite services, ये सब तो बेसिक सी चीज़ें हैं, तो ऑल ऑफ द एबव ही करेक्ट होगा। लेकिन ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो ऑक्शन वाली चीज़ थी it has been reverted back to administrative basis, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा for the first time administrative allocation will be done in the spectrum for the satellite broadband, यानी वो ऑप्टिकल फाइबर वाली जो चीज़ है, सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस जो है, सॉरी सैटेलाइट ब्रॉडबैंड है नॉट ऑप्टिकल फाइबर, तो उसके लिए यहाँ पर ये चीज़ें की जा रही हैं। अब यहाँ पर अपॉइंटमेंट टू द ट्राई, ट्राई जो टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी है उसको भी यहाँ पर अमेंड किया गया है। अमेंड ये किया गया है कि जो चेयरपर्सन होंगे जिनको 30 साल का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होगा केवल और केवल वही बनाए जाएंगे, और मेंबर जो 25 साल का एक्सपीरियंस है उन्हीं को केवल बनाया जाएगा।
एडजुडिकेटिंग प्रोसेस यानी एक एडजुडिकेटिंग ऑफिसर भी यहाँ पर बनाया जाएगा जो कि सिविल ऑफेंस को इंक्वायर कर रहा होगा। इसके अलावा अगर आपको चैलेंज करना है then you can challenge telecom dispute settlement and appellate tribunal में विद इन थर्टी डेज के अंडर में आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। इसके अलावा जो यूज़र्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के बारे में भी यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर प्रोविजंस वगैरह किए गए हैं। राइट ऑफ वे, यहाँ पर एक तरीका बताया गया है कि किस तरीके से आप चीज़ों को कर सकते हैं। तो entities building infrastructure can seek right of way, यानी कि facilitating the use of property over public और प्राइवेट प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर तरीका बताया गया है, किसी के छत पर अगर, अगर आपको छतरी लगानी है स्पेक्ट्रम के लिए, या फिर आपको जो बड़े-बड़े टावर्स लगाए जाते हैं वो लगाने होते हैं, तो उसके लिए ये तरीका बताया गया है किस तरीके से करेंगे। Power of interception and search, मान लेते हैं कि अगर कोई मैसेज है इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट करना है, मॉनिटर करनी है, ब्लॉक करना है, तो उसके लिए किस लिए करनी है, अगेन वही कॉन्स्टिट्यूशनल जो प्रोविजंस होते हैं, जैसे सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट हो गया, पब्लिक ऑर्डर हो गया, prevention of incitement of the offence हो गया, तो उसके लिए भी यहाँ पर प्रोविजंस किए गए हैं। Authorisation of telecom related activities हो गई, सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर प्रायर अथराइजेशन दे रही होगी। ओ टी टीज़ के रेगुलेशन के बारे में यहाँ पर कोई खास बात नहीं की गई है। ओ टी टी प्लेटफॉर्म अभी फिलहाल एक तरीके से कह लीजिए कि इससे एग्जेम्प्ट ही है, या फिर बोल सकते हैं अछूता है। बाकी इसके अलावा जो यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड है उसका नाम यहाँ पर रख दिया गया है डिजिटल भारत निधि, जिसके through ultimately research and development के लिए यहाँ पर खर्चा पानी जाएगा। Trusted source regime which come into being after the 2020 Indo China border skirmish to stop import of telecom equipment from hostile nation, यानी कि चाइना से अब कोई भी टेलीकॉम के सामान नहीं लिया जाएगा, ये चीज़ यहाँ पर इस एक्ट में भी बोल दी गई है। नेक्स्ट इज इंटरनेट शटडाउन को लेकर के। इंटरनेट शटडाउन को लेकर के अभी एक रिपोर्ट रिलीज की गई है Internet Freedom Foundation and Human Right Watch के द्वारा। इन्होंने बोला है कि तीन साल में जो भी इंटरनेट शटडाउन की गई है मेनली वो प्रोटेस्ट को कर्ब करने के लिए ही किया गया है। इंटरनेट शटडाउन इन इंडिया, तो इंटरनेट शटडाउन का मतलब क्या होता है, या तो इंटरनेट को पूरी तरीके से रोक दिया जाता है, या फिर उसकी स्पीड स्लो डाउन कर दी जाती है, या फिर किसी एक कंटेंट को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, कीवर्ड्स को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है। या अलग अलग एक्ट के थ्रू किया जाता है, जैसे कि temporary suspension of telecom service, public emergency and public safety rules, इसके थ्रू किया जाता है। 2017 में भी कुछ रूल्स बनाए गए थे। The law empower senior bureaucrat from the home ministry and centre कि आप शटडाउन कर सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये सब गृह मंत्रालय का ही मेन काम होता है, गृह मंत्रालय के थ्रू ही चीज़ें होती हैं। अब यहाँ पर एक केस है, दिस इज इंपॉर्टेंट, इस केस की डिटेल्स आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। केस है आपका Anuradha Bhasin versus Union of India case 2010 का ये केस है। यहाँ पर इंटरनेट की जो सप्लाई है उसको सस्पेंड कर दिया गया था। अब ये जो सस्पेंड किया जाता है नॉर्मली वो 15 दिन के लिए ही किया जाता है वन गो में, और इसका मेन चीज़ यही है कि ये टेम्पररी प्रोसेस है, इसी वजह से 15 दिन के लिए शटडाउन करो, उसके बाद से सिचुएशन को देखो क्या है, और फिर अल्टीमेटली यू कैन एक्सटेंड करना चाहे तो कर सकते हैं। लेकिन लगातार बार बार हर 15 दिन पर अगर आप एक्सटेंड करते रहेंगे तो ये तो एक परमानेंसी के तौर पर हो गया, ये तो वही हो गया ना ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो मिसयूज किया जाता है लेजिस्लेचर को बाईपास करने के लिए। वही चीज़ यहाँ पर बोली गई कि बार बार आप नहीं यूज कर सकते हैं, this is for a temporary duration only.
आपको चीज़ें फिर वापस से रीस्टोर करनी पड़ेंगी। An order suspending the internet issue under the suspension rule must adhere to the principle of proportionality and must not extend beyond necessary duration. ये बात बोली गई थी, बस आपको यही ध्यान रखना है कि temporary provision should be done temporarily. The court had also declared the freedom of speech and expression as well as freedom of trade and commerce through a fundamental right, article number 19 subclause 1A and subclause 1G. छोटी मोटी कुछ न्यूज़ है, जैसे एक है केबल टेलीविजन नेटवर्क, जैसे केबल के थ्रू जो चीज़ें की जाती थी, अब उसमें बस ये है डीक्रिमिनलाइज प्रोविजन कर दिया गया है। पहले जो, अम, जेल वेल का टर्म हुआ करता था वो मॉनेटरी पेनाल्टी पे कर दिया गया है, या फिर एडवाइजरी और केवल वार्निंग देकर के ही छोड़ दिया जाएगा। Ministry of broadcasting and information के अंतर्गत ये आता है। बस आपको ध्यान रखना है ये जो रूल है इसमें क्या चीज़ें की गई हैं। सेकेंड है एडवोकेट अमेंडमेंट एक्ट 2023। अब जैसे कुछ होते हैं जो टाउट्स होते हैं, टाउट का मतलब ये होता है, जैसे मान लेते हैं कोई एक बंदा होता है, वो कहता है कि हमारे अंडर में इतने सारे लीगल प्रैक्टिशनर है, तो ये टाउट हो गया, झूठ बोल रहा है। और इसी के लिए कोर्ट ने बोला है कि हाई कोर्ट और जो डिस्ट्रिक्ट जज है ये लोग अपना एक लिस्ट निकाल सकते हैं टाउट्स का, इस तरीके के जो दबंगई करते हैं, गुंडा राज लेकर के आते हैं और अपने अंडर में लीगल प्रैक्टिशनर्स को बताते रहते हैं, वो गलत काम है, ये काम नहीं कर सकते। और इसके लिए फिर अल्टीमेटली अपना एक मतलब, अ, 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 एक पेनाल्टी भी निकाल सकते हैं, ये लोग क्या-क्या कर सकते हैं। कमीशन ऑफ इंक्वायरी 1892, अब जैसे मणिपुर में देख रहे हैं कि काफ़ी वायलेंस हुआ, उसके लिए कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक बना दी गई है 1952 के ही तहत। यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों लोग अपना इंक्वायरी कमीशन यहाँ पर अपॉइंट करेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट जो, अ, मतलब लिस्ट 1 and 3 of the schedule 7 के अंतर्गत करेगा, और बाकी स्टेट गवर्नमेंट अपना शेड्यूल 7 में जो स्टेट लिस्ट में चीज़ें हैं उसको लेकर के करेगा। कुछ है नहीं खास, बस ये ध्यान रखना है कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 1952 का है, जिसके थ्रू अल्टीमेटली इंक्वायरीज वगैरह, इंक्वायरी कमीशन वगैरह बिठाया जाता है। दैट्स इट. इसमें कुछ खास है नहीं, बस ध्यान रखना है कि ये सिविल कोर्ट की अपनी एक पावर रखता है, यानी समन वगैरह जारी कर सकता है। फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, जो भी फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेती है तो उसके ऊपर में ये एक्ट लागू होता है। हाल फिलहाल में केयर इंडिया एक एनजीओ है जो कि फॉरेन फंडिंग ले रहा था, उसके लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है। अब ये जो एफसीआरए है ये 1976 के दौरान में लाया गया था। जो भी इंडिविजुअल्स या फिर एसोसिएशन फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेते हैं, फॉरेन लेते हैं, तो उनको रिपोर्ट बना करके दिखाना होता है। इनकेस अगर मान लेते हैं वो लोग नहीं दिखा पाते हैं या फिर गलत तरीके से पैसे लिए रहते हैं या फिर उन्हें पैसे को लेकर के इलीगल एक्टिविटीज़ वगैरह करवाए रहते हैं, तो उनके ऊपर में ये रोक टोक लगाई जाती है। 2020 में इसमें अमेंडमेंट किया गया था और बहुत ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट कर दिया गया था। एनिमी प्रॉपर्टी को लेकर के बाद, एनिमी प्रॉपर्टी क्या होती है, मान लेते हैं कि इंडिया, सशक्त भारत जो पुराना वाला इंडिया था तो वो थी। अब यहाँ पर पार्टीशन हुआ, तो पार्टीशन होने के बाद में पाकिस्तान बन गया और इंडिया बन गया। तो कुछ लोग ऐसे होंगे पाकिस्तानी लोग जो इंडिया में भी उनकी प्रॉपर्टी होगी लेकिन वो पाकिस्तान चले गए। तो अब इस प्रॉपर्टी का करे क्या, क्योंकि papers are in the name of that Pakistani people, तो इसको बोलते हैं एनिमी प्रॉपर्टी। अब इसमें सरकार ने अल्टीमेटली अपना एक लॉ लाया था 2017 में और ये बोल दिया था कि जो एनिमी प्रॉपर्टी है उसको हम अब आ, मतलब दूसरे लोगों को भी दे सकते हैं, यानी इंडियन पीपल को दे सकते हैं। तो मेन चीज़ यही है, ध्यान रखना, इसके अलावा कुछ खास है नहीं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है चैप्टर नंबर सेवन। चैप्टर नंबर सेवन में हम लोग बात करेंगे important constitutional statutory executive bodies को लेकर के। तो चलिए फिर वन बाय वन करके शुरू करते हैं। लोकपाल। लोकपाल की कहानी की शुरुआत होती है 2013 से। 2013 में आप लोगों को याद होगा कि अन्ना हजारे और अरविंद केजरीवाल और इस तरीके से कई और लोग थे जो प्रोटेस्ट कर रहे थे। बेसिकली इन लोगों के प्रोटेस्ट करने का जो मेन कारण था वो था करप्शन। लेकिन सवाल ये उठता है कि हमारे पास में बहुत सारे ऑलरेडी इंस्टीट्यूशंस हैं, हमारे पास ईडी है, हमारे पास डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है, डीआरआई है, या फिर सीबीआई है, फिर इसके बाद मतलब तमाम तरीके के इंस्टीट्यूशंस ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं जो करप्शन को रोकते हैं, करप्शन के खिलाफ सारी चीज़ों को करते हैं। तो आखिर में ये कौन सा वाला करप्शन है जिसके लिए अन्ना हजारे, अरविंद केजरीवाल ये लोग सड़कों पर बैठे थे? क्या आखिर में कारण था? करप्शन देखिए दो तरीके का होता है। एक होता है जहां पर किसी काम को करने के लिए कुछ डिमांड आपसे की जाए। एग्जाम्पल जैसे मान लेते हैं कि पासपोर्ट आप लोगों को बनवाना है, मान लेते हैं पासपोर्ट बनवाना है, तो पासपोर्ट के लिए हालांकि पहले तो प्राइवेटाइज सिस्टम है, टीसीएस में जा करके आपको जो भी एप्लीकेशन वगैरह भरनी होती है वो भर देते हैं, अपॉइंटमेंट होती है, फिर आप जा करके अपना वेरिफिकेशन कराते हैं, डॉक्यूमेंट देते हैं, फिर उसके बाद से पुलिस वेरिफिकेशन के लिए चला जाता है। अब पुलिस वेरिफिकेशन में कई बार क्या होता है कि पुलिस थाने जो होते हैं they are demanding money for the verification, या अलग अलग लेवल पे इसी तरीके से डिमांड होती है कि आप पैसे दीजिए तब जा करके आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा, अदरवाइज उसको कुछ ना कुछ नोट लगा करके उसको वापस रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये तो वो हो गया जहां पर पैसे की डिमांड हो रही है, जिसके लिए आपके पास ईडी या फिर डीआरआई, सीबीआई या फिर आपकी सीवीसी हो गई, तमाम इंस्टीट्यूशंस हैं वो इस चीज़ को कर्ब करते हैं, रोकते हैं। लेकिन एक दूसरा और होता है, एक और पार्ट ऑफ करप्शन है। इस पार्ट ऑफ करप्शन में होता क्या है कि मान लेते हैं आप राशन कार्ड बनवाने गए या फिर मान लेते हैं कि आप अपनी पेंशन लेने गए, यहां पर होगा क्या कि जो यहां पर लोग बैठे होंगे, जो ऑफिसर्स बैठे होंगे या जो बाबूज वगैरह बैठे होंगे, वो आपके काम को डिले करने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर कोई टाइम लिमिट पहले से निर्धारित नहीं है कि इस टाइम फ्रेम में आपका काम हो जाना चाहिए, और इस वजह से डिले करते हैं। जब एक बार डिले होनी शुरू हो गई तो फिर अल्टीमेटली आप कुछ ना कुछ उनको खुद ही अपनी तरफ से ऑफर करेंगे कि भाई कुछ ले दे करके हमारे मामले को निपटा दीजिए। तो यही वो डिमांड होती है। डिले करने का मेन कारण यही होता है कि कुछ ले दे करके मामले को सही कर दिया जाए। इसी चीज़ को, ये वाला जो पार्ट था वो लोकपाल को कवर करने के लिए, लोकपाल को इसी चीज़ को कर्ब करने के लिए लाया गया था।
और इसी के बाद अल्टीमेटली सिटीजन चार्टर बना दी गई और सिटीजन चार्टर में ये बता दिया गया अगर आप किसी भी सरकारी ऑफिस में जाएंगे वहाँ आपको एक बोर्ड पे लिखा हुआ मिल जाएगा कि इतने दिनों में फलाना टाइम में आपका ये काम हो जाना चाहिए। अब थर्टी डेज़ का टाइम है तो you need to wait for the thirty days. ऐसा नहीं है अब यहाँ पर भी पैसे देंगे, चीज़ों को करेंगे तो हफ्ते दस दिन में आपका काम हो जाएगा, लेकिन तीस दिन का जो टाइम लिमिट दिया गया है और तीस दिन के टाइम लिमिट में उनको करके आप देना है। साथ ही साथ में एक और काम कर दिया गया है, पोर्टल बना दिया गया है जहां पर आप कौन सी फाइल कहां पर है वो भी अपडेट होते रहेगी कि कहां तक पहुंचा हुआ है। ये मेन चीज़ है लोकपाल। तो आई थिंक बातें क्लियर हो गई होंगी करप्शन के क्या यहाँ पर मेन चीज़ें हैं और किस चीज़ की डिमांड आखिर में की जा रही थी। ये जो लोकपाल है इसको हम लोग बोलते हैं ओम्बड्समैन सिस्टम। ये जो ओम्बड्समैन सिस्टम है ये स्कैंडिनेवियन कंट्री से स्टार्ट हुआ था, बेसिकली फिनलैंड से स्टार्ट हुआ था और इसी वजह से ये कंट्रीज जो होती हैं आज की डेट में करप्शन फ्री पूरी तरीके से और काफ़ी ज़्यादा हाईली डेवलप्ड है। अब ऐसा नहीं है कि लोकपाल तो नहीं था, लेकिन लोकायुक्त की जो कहानी थी सेम जैसे सेंटर में लोकपाल होता है वैसे ही स्टेट में लोकायुक्त होते हैं। These are state equivalent. तो ये जो स्टेट इक्विवेलेंट्स है इनकी बहुत पहले से ही ये अपॉइंटेड हुआ करते थे। जो लोकपाल है इनकी शुरुआत होती है 1966 से, दैट इज मोरारजी देसाई के जो टाइम पीरियड था उस समय से ही एल एम सिंघवी ने इस टर्म को कॉइन किया था और डिमांड हो रही थी कि इसी समय से किया जाना चाहिए, लेकिन किया नहीं गया, डिले किया जाता था। स्टेट वाले ने अपना लोकायुक्त अपॉइंट कर दिया था, जैसे महाराष्ट्र पहला स्टेट बन गया था, केरला 1999 में इसी तरीके से किया था। यहां पर जो ये लोग कर्व करते हैं वो हर अथॉरिटी को कवर करते हैं, चाहे वो सीएम हो, चाहे वो मिनिस्टर्स हो, एमएलएज हो या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हो, ए बी सी डी अलग अलग तरीके से जो भी ग्रुप के ऑफिसर्स हैं उनको, सभी लोगों को यहाँ पर इंश्योर किया जाता है, सभी लोगों के ऊपर विजिलेंटिज्म होती है। सेम वही चीज़ यहाँ लोकपाल के लिए है। लोकपाल को लेकर के 2013 से बातें हो रही थी, इसके ड्राफ्ट बन गया, लॉ बन गया, सारी चीज़ें हो गई, बट अपॉइंट नहीं किया जा रहा था। सुप्रीम कोर्ट के इंटरफियर करने के बाद में फिर उसके बाद से चेयरमैन और मेंबर्स का अपॉइंटमेंट तो कर दिया गया, लेकिन अब फिर से यहाँ पर जो इंक्वायरी कमीशन को लेकर के इंक्वायरी के लिए जो ऑफिसर्स होता है उसकी अपॉइंटमेंट नहीं हो रही थी, तो इसी चीज़ को लेकर न्यूज़ थी। खैर न्यूज़ की रेलेवेंस तो नहीं है, लेकिन इससे रिलेटेड जो इसका बेसिक्स है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक एंटी करप्शन ओम्बड्समैन सिस्टम है जो कि पब्लिक सर्वेंट के कंप्लेंट्स को लेता है। ये जो कंप्लेंट्स है बेसिकली डिफाइन की गई है लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 में। यहां पर बताया गया है कि डायरेक्टर ऑफ इंक्वायरी होनी चाहिए जिसकी अपॉइंटमेंट नहीं हो रही है, not below the rank of joint secretary होना चाहिए और इसको गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाना चाहिए। ये जो डायरेक्टर ऑफ इंक्वायरी होती है ये प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करता है और ये रेफर किया जाता है सीवीसी के द्वारा बाय द लोकपाल। दो Lokpal came into 2019 2019 में लोकपाल की नियुक्ति हो जाती है, लेकिन जो डायरेक्टर ऑफ इंक्वायरी है इसकी अभी भी अपॉइंटमेंट नहीं हुई थी, इसी को लेकर के मेन न्यूज़ बन जाती है। अब इस एक्ट के बारे में जरा बेसिक डिटेल्स के बारे में कुछ डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे इसके कंपोजिशन के बारे में देखें तो इसमें चेयरमैन होते हैं और साथ साथ में इसके टोटल टोटल आठ मेंबर मैक्सिमम और हो सकते हैं, जिसमें फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट जो मेंबर्स होते हैं मैक्सिमम जुडिशियल मेंबर हो सकते हैं और जो बचे हुए फिफ्टी मेंबर्स होते हैं, फिफ्टी परसेंट मेंबर्स होते हैं वो S C, S T, O B C, minority और वुमेन से रिलेटेड होते हैं। टेन्योर के बारे में बात करें तो पाँच साल का टेन्योर होता है, maximum the period of seventy years तक ये आ सकते हैं। इनके जो चेयरमैन और मेंबर्स होते हैं उनका सिलेक्शन करने के लिए अपनी एक सिलेक्शन कमेटी होती है। जैसे इनका जो अपॉइंटमेंट होता है वो तो गवर्नर मतलब कि गवर्नमेंट तो करेगी ही करेगी, ये तो मेन अपॉइंटमेंट हो गया, लेकिन इससे पहले आखिर में वो कौन से लोग होंगे जिनका अपॉइंटमेंट करेगा, इसके लिए एक सिलेक्शन कमेटी होती है। इस सिलेक्शन कमेटी में अलग-अलग मेंबर्स होते हैं, जैसे कि एग्जीक्यूटिव की तरफ से पीएम रहेंगे, लोकसभा स्पीकर रहेंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेंगे और जूरिस्ट भी रहेंगे। ये basically chief justice of India और एमिनेंट जूरिस्ट इसीलिए रखा गया है ताकि यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपनी बायसनेस ना रखे। सेंट्रल गवर्नमेंट हमेशा चाहेगी कि अपने बंदे को रखे, और अगर अपने बंदे को रखेंगे जैसे पीएम हो गया, लोकसभा स्पीकर हो गया, ये तो सेंटर के बंदे हो गए। लीडर ऑफ अगर अपोजिशन केवल रखेंगे तो टू वन से फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर जुडिशरी को, जुडिशरी के मेंबर भी रहते हैं ताकि चीज़ों को अनबायस तरीके से रखा जाए और अपॉइंटमेंट एक फेयर मैनर में की जाए। लोकपाल एक्ट 2013 ये department of personnel and training के अंतर्गत आती है और यहाँ से बेसिकली चेयरमैन और जो भी मेंबर्स वगैरह होते हैं उनके चुनने के लिए तरीका बताया जाता है। तो अपॉइंटमेंट हो जाती है, सिलेक्शन कमेटी पहले सेलेक्ट करके देती है, प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंटमेंट हो जाती है एंड दैट्स इट। अब यहाँ पर अगर बात करते हैं कन्फिस्केशन ऑफ प्रॉपर्टी, ये जो भी करप्ट मीन से प्रॉपर्टी वगैरह ली जाती है उसको कन्फिस्केशन के लिए इसके पास में पावर होती है। इंक्वायरी के लिए साठ दिन का टाइम दिया जाता है for the completion of the inquiry. अगले छः महीने के लिए इन्वेस्टिगेशन होती है या उसके अलावा छः महीने की इन्वेस्टिगेशन होती है प्लस अगले छः महीने तक के लिए ये एक्सटेंड की जा सकती है, तो सिक्स मंथ पीरियड और एक्सटेंड किया जा सकता है। इसके अलावा सीबीआई को भी पावर रहती है, सीबीआई को ये केस रीडायरेक्ट कर दिया जाता है, सीबीआई फिर अल्टीमेटली इस चीज़ को अपने तरीके से इन्वेस्टिगेट करती है। अगर इसके मेंबर या चेयरमैन को अगर रिमूव करना है तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट की एक इंक्वायरी होती है और इंक्वायरी होने के बाद में प्रेसिडेंट इसको रिमूव कर सकते हैं। रिमूवल करने के लिए अल्टीमेटली एक जो एमपीज हैं, हंड्रेड एमपी का अपना एक साइन किया हुआ पिटीशन आना चाहिए। पिटीशन जाएगा फिर प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट इसको इंक्वायरी के लिए भेजते हैं। इंक्वायरी होने के बाद में फिर प्रेसिडेंट के पास में इंक्वायरी रिपोर्ट आती है और अल्टीमेटली इसे रिमूव कर दिया जाता है। लोकपाल की जो जुरिस्डिक्शन होती है वो एग्जीक्यूटिव के ऊपर होती है, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, मिनिस्टर्स हो, एमपी हो या फिर group A B C D के ऑफिसर्स हो, क्योंकि कहीं ना कहीं यही वो लोग हैं जिनके ऊपर डिले करने का एक आरोप लग सकता है। इसके अलावा अगर कोई सोसाइटी या ट्रस्ट जो कि सरकार से या फिर फॉरेन से फंडिंग पा रहा है दस लाख से ऊपर की, तो उसको भी, उसके ऊपर भी ये लोकपाल काम करता है।
नेक्स्ट आर्टिकल डिलिमिटेशन कमीशन को लेकर के है। Delimitation commission article number 82 of indian constitution में मेंशन किया गया है। डिलिमिटेशन कमीशन का मतलब होता है जो भी चुनाव के दौरान में <clears throat> कॉन्स्टिट्यूएंसीज वगैरह बनाई जाती हैं उसके लिए डिलिमिटेशन किया जाता है। अब जो भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज वगैरह बनाई जाती हैं वो बेसिकली पॉपुलेशन को ध्यान में रख करके बनाई जाती हैं। तो डिलिमिटेशन चार बार बेसिकली बनाया गया है, 1952 में, 63, 73, 2002 में। 1976 में फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में पहली बार 2000 के सेंसस को कह दिया गया कि हम 2000 के जो सेंसस है, 2000 वाली जो जनगणना है उसी को फ्रीज कर देते हैं। फिर 2002 में एट्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत 25 साल के लिए यानी कि 2026 तक के लिए डिलिमिटेशन को फ्रीज कर दिया गया है। और यही 2026 जब अभी गुजर जाएगा तो इसके बाद से कोर्ट ने यह कहा है कि अब वापस से नया डिलिमिटेशन करने की ज़रूरत है। और इस डिलिमिटेशन करने के दौरान में जब भी आप डिलिमिटेशन करिएगा उसमें इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि जो एससी और एसटी की जो पॉपुलेशन है उनका प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हमें देखने को मिले इन द न्यू डिलिमिटेशन। जैसे अभी मान लेते हैं जो भी डिलिमिटेशन की गई है, हो सकता है इसमें एससी की पॉपुलेशन प्रॉपर नहीं मेंशन की गई हो, या फिर उस समय अब जैसे लास्ट जो हुआ है वो 2002 में हो रखा है और ये जो दो हज़ार दो, दो हज़ार वाली जो पॉपुलेशन है उसी को 2026 तक लेकर के आ रहे हैं, तो पॉपुलेशन में काफ़ी मतलब एक तरीके से रीजनल इम्बैलेंस ऑलरेडी हो चुका है। तो इसी चीज़ को वापस से री ट्रेड करने के लिए किया जा रहा है। डिलिमिटेशन कमीशन रिस्पॉन्सिबल होती है रीएडजस्टमेंट के लिए जो भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, चाहे वो आपकी लोकसभा की इलेक्शन हो चाहे फिर स्टेट असेंबलीज हो। इसकी जो डिसीजन होती है वो फाइनल होती है, कहीं पर भी ये चैलेंज नहीं की जा सकती है। डिलिमिटेशन कमीशन ये अपने आप में एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। इस स्टैट्यूटरी बॉडी में जो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, चाहे वो रिटायर्ड हो चाहे करंट हो, वो एक चेयरमैन के तरीके से काम करते हैं। इसके अलावा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं वो भी इसके मेंबर के तौर पर होते हैं। अब चूंकि इलेक्शन कमीशन को डिलिमिटेशन के साथ मिलकर के काम करना होता है तो कहीं ना कहीं ये दोनों आपस में मिलकर के ही चीज़ों को देखते हैं। रिस्पेक्टिव स्टेट कमिश-, इलेक्शन कमिश्नर्स भी यहाँ पर मेंबर के तौर पर होते हैं, जिस भी स्टेट की डिलिमिटेशन करनी है वहाँ पर। अगर यूटी में आ जाता है तो यूटी में तो खैर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही केवल रहते हैं। तो ये मेन न्यूज़ थी डिलिमिटेशन कमीशन को लेकर के। नेक्स्ट आर्टिकल ईडी से रिलेटेड है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को लेकर के है। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भरा हुआ है, लगातार इस पर कई सारे केसेस भी आ रहे हैं और स्पेशली पीएमएलए का केस मेन यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है। हालांकि ये जो पीएमएलए वाला केस है, जो दिल्ली गवर्नमेंट वाला केस है, ये हमारे नेक्स्ट मैगजीन जब पब्लिश होगी तो उसमें डिटेल आएगा, तो हम लोग उसमें बात करेंगे। ईडी के बेसिक डिटेल्स को देख लेते हैं। ईडी बनाई गई थी 1952 में under department of revenue ministry of finance. ये जो ईडी होती है इसका अपना एक डायरेक्टर होते हैं और ये डायरेक्टर सीवीसी एक्ट 2003 से अपनी, अ, 2003 से अपनी पावर को डिराइव करते हैं। दो साल का इनका टर्म होता है, लेकिन दो साल के बाद में तीन बार इनको एक्सटेंशन दिया जा सकता है, यानी वन टू थ्री मैक्सिमम ये फाइव ईयर तक रह सकते हैं। आज फाइव ईयर बोला नहीं चाहिए, दो ही साल का इनका टर्म होता है, तीन साल एनुअल एक्सटेंशन इनको मिलता रहता है।
इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है बेसिकली वो इंक्वायरी करने की ही होती है, चाहे वो फेमा एक्ट के तहत हो, चाहे वो पीएमएलए एक्ट के तहत हो, या फिर फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर एक्ट के तहत हो, या फिर कॉफ़ी पोसा यानी कि conservation of foreign exchange and prevention of smuggling activities act के तहत हो। इन एक्ट का जो ईयर है ये आप लोग जरा ध्यान रखिएगा, ये एक्ट के जो ईयर्स होते हैं they are very very important, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। जो न्यूज़ है मेनली वो ये है कि दो साल के बाद में तीन एक्सटेंशन इनको मिल सकता है, तो फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने जो थर्ड वाली एक्सटेंशन है उसको इनवैलिड करार दे दिया है। कहीं ना कहीं मेल प्रैक्टिस का केस है और कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को मेंटेन करने के लिए कोर्ट इस चीज़ को देखता रहता है। पावर ऑफ ईडी को देखें तो ये असेट को सीज कर सकते हैं, सम्मन कर सकते हैं, यानी सिविल कोर्ट की इनके पास में पावर होती है, अरेस्ट करने की पावर होती है, इन्वेस्टिगेट करते हैं, अरेस्ट वगैरह कर लेते हैं, एडमिसिबिलिटी को रिकॉर्ड भी करते हैं, यानी कि जो भी स्टेटमेंट वगैरह ईडी के ऑफिसर्स लेंगे they are admissible in the court, और बाकी फाइन पेनाल्टीज ये लोग तो लेते ही हैं। Next article is related with the CBI. CBI के बेसिक डिटेल्स के बारे में सबसे पहले अगर बात किया जाए तो सीबीआई 1963 में बनाई गई थी ministry of personnel pension and public grievance के अंतर्गत। शुरुआत में ये होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करती थी, लेकिन बाद में इसको ट्रांसफर कर दिया गया था मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल के अंतर्गत। ये अपना खुद का कोई एक्ट नहीं है इसका, ये है Delhi special police establishment act 1946, यहां से अपनी पावर को डिराइव करती है। कई बार इसी वजह से ये हमेशा क्रिटिसिज्म भी किया जाता है सीबीआई का कि ये केस्ड पैरेट के तौर पर है, क्योंकि इसको खुद का अपना एक स्टैट्यूटरी स्टेटस भी नहीं मिला है। ये अपना जो पावर होता है वो दूसरे एक्ट से डिराइव करते हैं, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर में ये दिक्कत आती है। सीबीआई की जो रिकमेंडेशन थी वो संथानम कमेटी के द्वारा दी गई थी, और ये जो संथानम कमेटी है प्रिवेंशन ऑफ करप्शन को लेकर के बनाई गई थी। सीवीसी भी संथानम कमेटी के रिकमेंडेशन के तौर पर ही बनाई गई थी। कंपोजिशन में बात किया जाए तो यहाँ पर तीन मेंबर की कमेटी होती है जो आ, मतलब डायरेक्टर को अपॉइंट करती है। इस तीन मेंबर की कमेटी में प्राइम मिनिस्टर होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन पार्टी होते हैं और साथ में चीफ जस्टिस होते हैं। अगेन वही इंश्योर करने के लिए कि यहाँ पर अनबायस्ड व्यू निकले और सही एंड फेयर मैनर में अपॉइंटमेंट हो। दो साल का टेन्योर होता है, लेकिन अगेन तीन एनुअल एक्सटेंशन इनको भी मिल जाते हैं। तो this is one, two and three, just like ED के बारे में जिस तरीके से बात किए थे सेम वैसे ही यहाँ पर भी एक्सटेंशन मिल जाता है। इनके फंक्शनिंग के बारे में अगर बात किया जाए तो अगेन वही सेम चीज़ है, किसी इकोनॉमिक ऑफेंडर हो गया या वायलेंट क्राइम होती है तो उसको ये लोग इन्वेस्टिगेट करते हैं। साइबर क्राइम हो गया या फिर कोई अदर टेक्नोलॉजी वाली क्राइम हो गई, या फिर सीवीसी अपने किसी मतलब केस को इन्वेस्टिगेट करना है तो सीबीआई को यूज़ कर लेता है, लोकपाल अपने इन्वेस्टिगेशन के लिए सीबीआई को यूज़ कर लेता है। तो ये मेन चीज़ होती है। इसके अलावा इंटरपोल जो इंटरनेशनल पुलिसिंग होती है तो वहाँ पर भी ये नोडल पुलिस की एजेंसी के तौर पर यहाँ पर काम करता है। अब यहाँ पर जरा समझते हैं कि सीबीआई काम कैसे करती है।
मान लेते हैं कि ये हमारा पूरा का पूरा यूनियन है, this is our union India. अब यहाँ पर कई सारे स्टेट्स हैं, कई सारे स्टेट्स हैं। अब आप लोगों को ये पता है कि जो पब्लिक ऑर्डर होता है, ये जो पब्लिक ऑर्डर होता है ये स्टेट लिस्ट में आता है, स्टेट लिस्ट में आता है। जो पुलिस होती है ये भी स्टेट लिस्ट में आती है। सेंटर ऐसा तो है नहीं, सेंटर का कोई अपना खुद का टेरिटरी है, सेंटर तो सारे स्टेट से मिलकर के ही बना है। अब यहाँ पर हमारे पास में अलग-अलग चीज़ें हैं, जैसे एक होती है सीआरपीएफ हो गई, दिस इज सीआरपीएफ जो सेंट्रल पुलिस बोलते हैं। इसके अलावा हो गई सीबीआई। सीआरपीएफ तब डिप्लॉय की जाती है जब मैटर इंटरनल सिक्योरिटी का हो, तो वहाँ पर सेंट्रल पुलिस चली जाती है। मतलब जब पुलिस फेल हो जाती है, जब पुलिस फेल हो जाती है तब जाकर के यहाँ पर सीआरपीएफ लगाई जाती है। सीआरपीएफ मतलब एक तरीके से कर्फ्यू वगैरह का जब केस होता है तो वहाँ पर ये सीआरपीएफ लगा दी जाती है। सीबीआई का केस क्या है? सीबीआई तो कोई कर्फ्यू के दौरान में लगाई नहीं जाती है। अब सीबीआई कहीं किसी केस के इन्वेस्टिगेशन में अगर जा रही है तो वहाँ जाएगी तो सीधी सी बात है वहाँ की जो लोकल पुलिस है उसके साथ में इनको मिल करके काम करना होता है। दो बातें हो गई। पहली बात, within the territory of the state अगर आपको घुसना है as part of the investigation, investigation के लिए अगर आपको घुसना है तो आपको स्टेट से पहले परमिशन लेनी होती है, सभी अथॉरिटीज को परमिशन लेनी होती है। इनफैक्ट मान लेते हैं कि आप एक IAS हैं, मान लेते हैं कि आप IAS हैं, तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट आपको चुन करके, पहले सेंट्रल गवर्नमेंट आपको चुन ली, चुनने के बाद में अब यहाँ पर स्टेट में आपको भेजा जाता है। क्यों भेजा जाता है? क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर आपकी अपनी, अ, कह लीजिए कि स्टेट कैडर्स होते हैं, यहाँ पर ये कैडर होती है, कैडर सिस्टम है, और ये पहले से ही बना करके रखा गया है, जो अपना सिविल सर्विसेज एक्ट है उसमें कैडर सिस्टम बना के रखा गया है, और यहाँ स्टेट में चली आते हैं क्योंकि स्टेट सेंटर ने स्टेट से ऑलरेडी परमिशन लेकर के रखी हुई है। लेकिन इस सीबीआई को जब स्टेट में एंटर करना होता है तो उसको पहली परमिशन लेनी पड़ती है, और दूसरा जब पुलिस के पास जाएगी तो यहाँ पर फिर से एक परमिशन लेने की जरूरत पड़ती है, depending on the case that और for that, uh, CBI is going to investigate. तो दो तरीके की परमिशन होती है। स्टेट में घुसने के लिए स्टेट से एक जनरल कंसेंट लेना होता है जो कि पहले से लेकर के रखे रहते हैं। अब पहले से स्टेट लेकर के रखा रहेगा तो सीबीआई, जैसे मान लेते हैं तमिलनाडु में घुसना है तो तमिलनाडु ने अगर मान लेते हैं जनरल कंसेंट पहले से दे करके रखा हुआ है, पहले से दे के रखा हुआ है, तो सीबीआई बिना कोई दिक्कत के आराम से तमिलनाडु गवर्नमेंट में आ जाएगी और पुलिस के पास जाएगी, अपना आई कार्ड दिखाएगी कि हम सीबीआई से हैं, और इस तरीके से अपना पुलिस के साथ में जो भी काम करना है वो करेगी। लेकिन अगर वही कोई स्टेट ये जनरल कंसेंट विड्रॉ कर ले तो फिर सीबीआई उस स्टेट में घुस भी नहीं सकती है, क्योंकि वहां पर स्टेट ने डिनाई कर दिया है परमिशन। फिलहाल ऐसा ही हुआ है, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने जनरल कंसेंट हटा दिया है। दूसरी इसी तरीके से जब पुलिस के पास में जाते हैं तो यहाँ पर एक स्पेसिफिक कंसेंट लेना होता है, केस टू केस, हर एक केस को लेकर के यहाँ पर इन एवरी केस यहाँ पर परमिशन लेना होता है। क्यों? क्योंकि सपोर्ट करने के लिए पुलिस ही जाएगी गिरफ्तार करने के लिए। इनफैक्ट किसी भी एरिया में state police is the responsible for the arrest. जैसे मान लेते हैं सपोज कोई भी स्टेट है, बॉर्डर स्टेट है, मान लेते हैं उत्तर प्रदेश का एक, अ, मतलब जगह है, दैट इज, मान लेते हैं महाराजगंज का जिला है, ठीक है, महाराजगंज।
<coughs> यहाँ पर बॉर्डर लगती है नेपाल के साथ में, ठीक। महाराजगंज की अपनी खुद की पुलिस है, यूपी पुलिस। यहाँ पर लगी है एसएसबी। मान लेते हैं एसएसबी ने किसी को पकड़ा, कोई टेररिस्ट हो गया, स्मगलर हो गया, उसको पकड़ा। अब एसएसबी उसको पकड़ के रखेगी नहीं, वो उसको पुलिस को ले आकर के दे देगी। क्यों? क्योंकि अब पुलिस की जिम्मेदारी होती है, गिरफ्तारी वगैरह की जिम्मेदारी पुलिस की है। सेम वही चीज़ सीबीआई की भी है। सीबीआई किसी को पकड़ेगी तो वहां के पुलिस को दे देगी कि भाई चलो ऐसा है, तुम रखो, तुम्हारे पास जिम्मेदारी है, तुम्हारे जेल वेल सब कुछ जो होता है स्टेट गवर्नमेंट की ही होती है। तो इस वजह से ये चीज़ें होती हैं। खैर, तो स्पेसिफिक कंसेंट हमेशा ज़रूरत होती है। अगर मान लेते हैं पुलिस को आपको इन्वेस्टिगेट करवाना है, पुलिस का साथ देना होता है, तो उसके लिए ये जन मतलब स्पेसिफिक कंसेंट चाहिए होती है। सीबीआई की इन्वेस्टिगेशंस आखिर में किस किस तरीके की होती हैं? एक होती है जो एंटी करप्शन होती है, करप्शन के खिलाफ, तो ये जो खिलाफ होती है प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत होती है। इसके अलावा स्पेशल क्राइम्स होती हैं जहां पर सीरियस और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम होती है, जिसके तहत यहाँ पर मतलब कोर्ट या फिर मान लेते हैं कोई स्पेसिफिक गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, ये कह रहे हैं कि सीबीआई इंक्वायरी कराओ, तब जाकर के स्पेसिफिक स्पेशल क्राइम के लिए हो जाती है। सिमिलरली इसी तरीके से इकोनॉमिक ऑफेंडर के लिए होता है और बाकी सुओ मोटो भी होती है। CBI can suo motu take up investigation offence only in the UTs, क्योंकि यहाँ पर जनरल कंसेंट वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इसके अलावा सेंटर जो है वो कंसेंट देता है, स्टेट वाले अगर मान लेते हैं डिमांड करते हैं कि भाई मेरे यहाँ पर केस करो, मेरे यहाँ पर केस को इन्वेस्टिगेट करो, तो उसके लिए सीबीआई की इंक्वायरी हो जाती है। या फिर कई बार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी ऑर्डर दे देते हैं सीबीआई को कि इन्वेस्टिगेट करिए किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया में without the consent of the state. क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोर्ट ने बोला है उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। जनरल कंसेंट के बारे में बात करें तो Delhi special police establishment act के तहत ये रिक्वायर्ड होता है। Consent of the state government to CBI can either be general और case specific. General consent is consent by default. Multiple state, अभी रिसेंट में मल्टीपल स्टेट ने विड्रॉ करके रखा हुआ है, जैसे वेस्ट बंगाल, मिजोरम, पंजाब, जो भी स्टेट गवर्नमेंट अलग अलग रहती है, दूसरे पार्टी की रहती है, तो नॉर्मली ऐसा <clears throat> देखा गया है कि मिसयूज ऑफ द सीबीआई होता है और इस वजह से मिसयूज के कारण से ही जो दूसरे पार्टी के लोग होते हैं, पार्टी इन पावर होती है, वो इस जनरल कंसेंट को विड्रॉ कर देती है। कई बार एक्सेप्शंस भी होते हैं, जैसे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने अगर मान लेते हैं इन्वेस्टिगेट करने के लिए बोला तो यहाँ पर कंसेंट वंसेंट लेने की जरूरत नहीं होती है। या फिर मान लेते हैं किसी को रेड हैंडेड पकड़ा गया है, रंगे हाथों पकड़ा गया है, तो भी कंसेंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तुरंत यहाँ पर गिरफ्तारी हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल इज एनसीसी। अब एनसीसी का सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी हुआ है रिसेंट में और इस वजह से ये न्यूज़ में भी आया है। एनसीसी की जो शुरुआत हुई थी वो एनसीसी एक्ट 1948 से शुरुआत हुई थी। जो एच एन कुंजरो थे, इन इनके रिकमेंडेशन पर एनसीसी स्टार्ट किया गया था स्कूल और कॉलेजेस में एट द नेशनल लेवल।
ये एक्चुअली क्या होते हैं, थर्ड लाइन इन फोर्स होते हैं। थर्ड लाइन इन फोर्स का मतलब ये हो गया कि जो भी एनसीसी में ट्रेंड होते हैं, they are the trained person, और इनको टेरिटोरियल आर्मी हो गया, यहाँ पर भी जाने को मिल जाता है, या फिर मान लेते हैं कि अपनी जो मिलिट्री सर्विस है, मिलिट्री सर्विस में भी इन लोगों को प्रेफरेंस मिलती है, एनसीसी वालों को प्रेफरेंस मिलती है। सो यहाँ पर ये ऑर्गेनाइज्ड, ट्रेंड और मोटिवेटेड यूथ होते हैं जो भी आ, मतलब सर्विस नेशन को सर्व करने के लिए तैयार रहते हैं, तो उसके लिए होती है ये ट्राई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन होती है। हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है। इसके अलावा इसके जो डायरेक्टरेट है वो सत्रह डायरेक्टरेट है, अलग अलग जगहों पर है। नेचर ऑफ एनसीसी प्रोग्राम जो होता है वो वॉलंटरी होता है, आपको मन करे तो आप बिल्कुल एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकते हैं। And there is no liability for the active military service. आप एनसीसी का सर्टिफिकेट रख करके कोई दिक्कत नहीं, आप अपना प्राइवेट सरकारी कोई भी काम करना चाहे तो कर सकते हैं। कोई भी आपको बाउंडेशन या कोई भी आपके ऊपर में कंपल्सन नहीं होता है कि आप मिलिट्री सर्विस में ही जाइए। एनसीसी तीनों तरीके का सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है बेस्ड ऑन द ड्यूरेशन. अब एनसीसी के तरीके से एक और चीज़ होती है जिसको बोलते हैं NSS, that is national service scheme. ये जो नेशनल सर्विस स्कीम होती है ये भी वॉलंटरी इन नेचर होती है। दोनों में अगर कंपैरिजन किया जाए तो एनसीसी जो होती है वो डिफेंस के अंतर्गत आती है, क्योंकि यहाँ से फिर अल्टीमेटली आपको ट्रेन किया जाता है, जबकि जो एनएसएस होती है वो यूथ अफेयर और स्पोर्ट्स के अंतर्गत आती है, सोशल सर्विस के लिए मेनली होती है। 1948 में एनसीसी को बनाया गया था, 1969 में एनएसएस को बनाया गया था। जो एनसीसी का मेन एम होता है वो होता है डिसिप्लिन लेकर के आना, इसके अलावा ट्रेनिंग देना मिलिट्री सर्विस के लिए, मिलिट्री करियर के लिए आगे बढ़ाना, नेशन को सर्व करने के लिए, तो इसका मेन एम होता है। वही एनएसएस में देखें तो यहाँ पर मेनली होती है स्टूडेंट को कम्युनिटी सर्विस की तरफ लेकर के जाने के लिए। कम्युनिटी सर्विस सरकार मतलब कि जो भी आ, समाज के लिए, समाज कल्याण की जो बात होती है, समाज कल्याण के लिए लेकर के आते हैं। 1948 में नेशनल कैडेट कोर एक्ट के तहत ये बनाया गया था, और जबकि ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत एनएसएस लाई गई है। यूनिफॉर्म यहाँ पर कंपलसरी यूनिफॉर्म होती है, जबकि एनएसएस में किसी भी तरीके की कोई भी यूनिफॉर्म नहीं होती है। ये मतलब काम चलाऊ होते हैं, जैसे बर्ड वॉचिंग हो गया, फिर इसके बाद से ठंड का मौसम आ गया और जैसे रजाई वगैरह हो गई, ब्लैंकेट्स वगैरह बांटने लग गए, खाना चलाते हैं इस तरीके से, तमाम होती है इस तरीके से। अब यहाँ पर हुक एंड ज्वाइन, यहाँ पर जूनियर विंग होती है जो कि स्कूल के लिए होती है, और सीनियर विंग होती है जो कॉलेजेस वगैरह के होते हैं। यहाँ पर कोई भी कभी भी कहीं पर भी आकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं। सरकारी मतलब एक, एक तरीके से समझिए this is NGO type of work, NGO का मेन काम हो जाता है यहाँ पर। कुछ छोटी मोटी न्यूज़ और भी है। Competition commission of India, competition commission of India में पहली बार वुमेन चेयरपर्सन बनाई गई हैं रवनीत कौर, और इस वजह से न्यूज़ में आया है। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के बेसिक्स के बारे में देख लीजिए कि ये 2003 में लाया गया था और मोनोपोली, मार्केट मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए बेसिकली इसको लेकर के आया गया ताकि मार्केट में कंपटीशन जो रहे वो हेल्दी रहे, ट्रांसपेरेंट रहे, फेयर रहे।
मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के अंतर्गत ये आती है। कंपोजिशन के दौरान में यहाँ पर चेयरमैन होते हैं और साथ साथ में छह मेंबर और भी होते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। इनका जो मेन काम होता है वो यही होता है कि कंपटीशन को फेयर रखिए और मोनोपोली को एलिमिनेट करके आपको रखना है। एक कंपटीशन जो होना चाहिए, एक मतलब सस्टेनेबल कंपटीशन को आपको प्रमोट करना है। इसके अलावा जो भी कंज्यूमर है उनका इंटरेस्ट हमेशा प्रोटेक्टेड होना चाहिए। और freedom of trade in market of India, और ये फंडामेंटल राइट भी आपका article number 19 sub clause 1 sub clause I think F के अंतर्गत, एफ नहीं जी में आता है, ठीक है। चलिए next is global alliance of national human right institution. ये बेसिकली इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और ये ह्यूमन राइट की कम्युनिटी एक तरीके से बोल सकते हैं। This is human right commission के तरीके से ही काम करती है। 1993 में एस्टैब्लिश किया गया था international organisation committee of national institution for promotion and protection of human right. Human right के प्रोटेक्ट करने के लिए ही मेन होती है। बस यही ध्यान रखना है, इसमें ज़्यादा कुछ डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, कभी भी एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। Appointments of cabinet of committee of cabinet, इसे कैबिनेट कमेटी भी आप बोल सकते हैं। This is cabinet committee. Cabinet committee का मतलब जितने भी आपके कैबिनेट सेक्रेटरी हो गए, इन लोगों का अपॉइंटमेंट हो गया, ट्रांसफर हो गया, वो इसी के थ्रू ही होता है। तो ये जो हमारी appointment of committee of cabinet है, यहाँ पर इन्होंने डायरेक्टर ऑफ स्पेशल एसपीजी के जो डायरेक्टर है उसको अपॉइंट कर दिया, उसके अप्रूवल, अपॉइंटमेंट का अप्रूवल कर दिया गया है। एसपीजी पीएम की जो सिक्योरिटी होती है उसको देखती है। इस कमेटी के बारे में अगर बात किया जाए, ये कमेटी सारे जितने भी हायर लेवल अपॉइंटमेंट्स होते हैं सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में या फिर पब्लिक एंटरप्राइज में या बैंक ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, इसी कमेटी के द्वारा ही किए जाते हैं। इसके जो चेयरमैन होते हैं प्रधानमंत्री होते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर भी एक मेंबर के तौर पर यहां पर काम करती है। Super important I would say, super important. Similarly इसी तरीके से यहां पर एक और आर्टिकल दिया गया है कैबिनेट सेक्रेटरी का। जो कैबिनेट सेक्रेटरी है अगेन इसका भी जो अपॉइंटमेंट होता है वो इसी अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट के द्वारा ही किया जाता है, सीनियरिटी बेसिस पर होता है। जो कैबिनेट सेक्रेटरी होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं for the administration of government of India allocation of business rule 1961 and government transaction of business rule 1961। ये सिविल सर्विसेज बोर्ड के भी चेयरमैन होते हैं। तो मेन चीज़ ये ध्यान रखना है कि आखिर में ये हमारा जो appointment of committee of cabinet affair है या कैबिनेट है, ये क्या है, इसकी बॉडी किस तरीके से काम करती है, etcetera etcetera. Next article PIB से रिलेटेड है। पीआईबी की न्यूज़ आप लोगों ने देखी होगी। पीआईबी एक गवर्नमेंट और जो जनरल पब्लिक है या जो जनरल मीडिया है, इसके बीच का एक कनेक्टिंग लिंक के तौर पर काम करता है, इसीलिए इसकी जो न्यूज़ होती है बहुत ऑथेंटिक मानी जाती है। पीआईबी के थ्रू ही अल्टीमेटली सरकार पीआईबी के थ्रू अपने सारे नोटिफिकेशन, गैजेट जो भी चीज़ें होती हैं वो इसी के थ्रू जारी करती हैं और पीआईबी के थ्रू अल्टीमेटली ये जनरल पब्लिक में पहुंचता है। तो इसकी अभी फिलहाल सेंटिनियल एनिवर्सरी हुई। ये एक नोडल एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जिससे प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के फॉर्मेट में अपनी जो भी प्रोग्राम चीज़ें होती हैं वो निकाली जाती हैं। एक टेम्प्रेरी सेल के तहत ये एस्टैब्लिश किया गया था, बहुत पहले 1919 में ही एस्टैब्लिश किया गया था, बाद में इसको परमानेंट कर दिया गया था ब्यूरो ऑफ पब्लिक इंफॉर्मेशन के नाम पे।
इसका आज का जो नाम है 1946 में प्रोवाइड किया गया था, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के अंतर्गत ये आती है। इसके कंपोजिशन के तौर पर देखते हैं तो यहाँ पर डायरेक्टर जनरल होते हैं और इस डायरेक्टर जनरल को असिस्ट करने के लिए 8 एडिशनल डायरेक्टर जनरल्स होते हैं। This is again an important fact, ध्यान रखना है पीआईबी को लेकर के। अगेन ये कंपोजिशन पर लेकर के एक न्यूज़ बन सकती है। फंक्शन तो इसके समझ में आ गए होंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और मीडिया के बीच में ये काम करती है। इसके अलावा किसी को अपना, अ, मतलब, अ, अ, अपना ओपिनियन अगर देना होता है तो यहाँ पर आप जा करके ओपिनियन अपना दे सकते हैं। कई बार ओपन कर दिया जाता है किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए, मान लेते हैं सजेशन मांगी जाती है, सरकार, सरकार, सर, सरकार जो है वो कम, मतलब सजेशन मांगती है जनता की तरफ से कि, अ, जो भी आप लोगों को सजेशन देना है ओपन कर दिया जाता है, ओपन ड्राफ्ट जिसको बोलते हैं, तो यहाँ पर जाकर के आप अपना सजेशन वगैरह दे सकते हैं। Next is national centre for good governance. National centre for good governance फिलहाल अभी ट्वेंटी फोर्थ बैच ऑफ जो मालदीव की सिविल सर्वेंट्स हैं उनको ट्रेन किया है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि इंडिया की जो सिविल सर्विसेज है वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से ट्रेंड है, बहुत ज़्यादा हाईली क्वालिफाइड है और आसपास की जो भी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनको भी हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं और इसी national centre for good governance के थ्रू ही मतलब ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। ये जो ट्रेनिंग होती है ministry of personnel public grievance and pension के अंतर्गत आती है। इसकी जो गवर्निंग बॉडी है उसको हेड किया जाता है कैबिनेट सेक्रेटरी के द्वारा। इसमें मेन जो काम होता है वो होता है गवर्नेंस को इंप्रूव करना, पुलिस रिफॉर्म, पॉलिसी रिफॉर्म होती है, कैपेसिटी बिल्डिंग होती है और सिविल सर्विसेज की ट्रेनिंग होती है मेनली। एनआईए, एनआईए आप लोगों को पता होगा कि, अ, जब, अ, 1982 में, 1984 में बेसिकली असैसिनेशन ऑफ जब इंदिरा गांधी हुआ था तो वहाँ पर एनआईए फिर अल्टीमेटली बनाई गई थी ताकि, अ, जो भी, अ, मतलब इश्यू, सॉरी, अ, उस समय एसपीजी बनाई गई थी। अब यह, ये बनाया गया एनआईए जब 2008 में अभी ट्वें-, अ, 26/11 का जब अटैक हुआ था तो उस समय एनआईए बना दी गई थी कि स्पेशली ये इन्वेस्टिगेशन का ही काम करेगी, क्योंकि, अ, जितने भी विंग्स, जितने भी रिसर्च इंस्टीट्यूशंस है, रॉ वगैरह है, इन सब के पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वर्कलोड है, तो इसलिए एक अलग से एनआईए बनाई दी गई थी। NIA searches at various location to locate those involve in the attack of, uh, high commission of India in London. London में अभी फिलहाल हाई कमीशन पर जो अटैक हुआ था उसको लेकर के ये अपना, अ, जो भी, अ, मतलब रिपोर्ट वगैरह दिए हैं तो वो निकल करके आई है। ये एक फेडरल काउंटर टेरर एजेंसी है जो सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेती है जो भी टेररिस्ट एक्टिविटीज होती हैं एनी पार्ट ऑफ इंडिया को लेकर के। NIA amendment act 2019 empower NIA to investigate scheduled offences committed outside India subject to international treaty and domestic laws. जो भी इंटरनेशनली एग्रीमेंट हुए हैं, चीज़ें हुई हैं, उसके तहत यहाँ पर चीज़ें की जाती हैं। तो मेन यहाँ पर ध्यान रखना है कि एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज है जो within the India, inside India and outside India दोनों ही जगहों पर जो भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनको देखने के लिए, उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए मेनली बनाई गई है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 8 में हम लोग बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ गवर्नेंस। ये सारे टॉपिक्स हैं, चलिए फिर फटाफट वन बाय वन करके डिस्कस करना शुरू करते हैं। मिशन कर्मयोगी, मिशन कर्मयोगी गुड गवर्नेंस डे के दौरान में एक एक्सटेंडेड वर्जन में ministry of personnel, public grievance and pension के द्वारा स्टार्ट किया गया है। मिशन कर्मयोगी आखिर में इसका मतलब क्या होता है? ये एक सिविल सर्विसेज या सिविल सर्वेंट जो लोग हैं उनके ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग का एक तरीका है। यहाँ पर जो भी सिविल सर्विसेज में मतलब जो ट्रेनिंग के पार्ट के तौर पर निकल करके आए हैं, उनके राइट एटीट्यूड, उनकी नॉलेज और उनकी स्किल्स को ट्रेन किया जाता है, उसको कैपेसिटी बिल्ड किया जाता है। कुछ नए तरीके भी ऐड किए गए हैं इसमें। ये जो नए तरीके ऐड किए गए हैं मेनली वो डिजिटल ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत निकाल करके लेकर के आए गए हैं, क्योंकि आज की डेट में सारी चीज़ें डिजिटल फॉर्मेट में ज़्यादा होते आ रही हैं, तो डिजिटल ट्रेनिंग देना भी काफ़ी ज़रूरी है। अलग-अलग तरीके के प्रोग्राम चलाए गए हैं अलग-अलग नाम से, जैसे कि my I G O T, that is integrated government online training programme. इसके अलावा ब्लेंडेड प्रोग्राम्स हैं जहां पर आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही फॉर्मेट में ट्रेनिंग दी जाएगी। Vikas, that is variable and immersive Karmayogi advance support, curated programs और 12 dome domain specific capacity building e learning courses. सभी चीजों में डिजिटल फॉर्मेट में ट्रेनिंग और digital awareness, digital capacity building तरीका निकाला गया है। गुड गवर्नेंस आखिर में क्या है? Good governance day twenty fifth of December, जो कि हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर यहां पर मनाया जाता है। यहां पर सिटीजन सेंट्रिक अप्रोच को ले आने, एफिशिएंट एंड ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस को ले आने और सर्विस डिलीवरी को और इंप्रूव करने के लिए एक गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है, जिसमें जो भी सिविल सर्वेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग भी दी जाती है और गुड गवर्नेंस के लिए इनको कैपेसिटी बिल्ड भी किया जाता है। 6 पिलर्स हैं हमारे मिशन कर्मयोगी के लिए: policy framework, institutional framework, competency framework, इसके अलावा डिजिटल लर्निंग फ्रेमवर्क जो कि इंटीग्रेटेड, यही जो हमारा आई जी ओ टी है, that is integrated government online training programme, electronic human resource management system and monitoring and evaluation framework. मैं कहूंगा कि ये जो छह सिक्स पिलर्स हैं इनको आप लोग रट्टा मार लीजिएगा, कारण ये कि कहीं ना कहीं पेपर नंबर 4 जो आपका है एथिक्स का, वहां पर भी यूज हो जाएगा और there is a possibility that in the prelims also they may ask the 6 pillars of Karmayogi, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इस वजह से ध्यान रखना है। एक छोटी सी बात और भी है, जो भी गवर्नमेंट बॉडीज होती हैं या जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं या गवर्नमेंट सर्वेंट्स होते हैं, उनको किसी भी प्राइवेट बॉडी या इंस्टीट्यूशन से कभी अगर अवार्ड लेना होता है, कोई प्राइज या कोई गिफ्ट लेना होता है, तो उन्हें अपनी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, यानी जो उनके हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, उनसे उन्हें पहले परमिशन लेनी होती है कि हम एक्सेप्ट करें या नहीं करें, यानी कि उनको इस चीज़ का एफिडेविट या फिर बोल सकते हैं उनको इन्फॉर्म करना होता है। तो ये मेन चीज़ है। कर्मयोगी प्रारंभ, कर्मयोगी प्रारंभ ये एक रोजगार मेला के तहत जो लोग भी नए रिक्रूट्स निकल करके आए हैं, जैसे कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये कुछ लोगों को उठाती है, यानी कि रिक्रूट करती है, तो उनको जो भी ट्रेनिंग प्रोग्राम देना है उस वो सभी इस कर्मयोगी प्रारंभ के अंतर्गत आएगा। यहाँ पर 8 कोर्सेज हैं जो कि रोजगार मेला के तहत जो भी अपॉइंटीज आएंगे उनको, उनको ट्रेन किया जाएगा।
Next article is right to information. Right to information में अभी सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में को बोला है कि जहां जहां पर भी सीआईसी यानी सेंटर इंफॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन की जहां जहां पर भी वैकेंसीज है उनको फटाफट फुलफिल करो। न्यूज़ बस यही है, इसके बेसिक्स इंपॉर्टेंट है। राइट टू इंफॉर्मेशन का मतलब होता है कि जिसके थ्रू आप आर्टिकल नंबर 19, 19 sub clause 1 sub clause I think B, यहां पर आप अपनी इंफॉर्मेशन को पूछने का अधिकार रखते हैं। राइट टू इंफॉर्मेशन नहीं, राइट टू इंफॉर्मेशन को फाइल करने का अधिकार आप रखते हैं। राइट टू इंफॉर्मेशन या आरटीआई एक्ट के तहत लेकर के आया गया था और इस वजह से ये एक आपका स्टैट्यूटरी लॉ बन जाता है या स्टैट्यूटरी राइट बन जाता है। इसको आप लोग लीगल राइट भी बोल सकते हैं कि ये आपका लीगल अधिकार भी बन जाता है। तो राइट टू इंफॉर्मेशन का मतलब ये हो गया कि कोई भी सिटीजन किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन को मांग सकता है। ये जो इंफॉर्मेशन मांगी जाती है वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और डिपार्टमेंट से मांगी जाती है विद सम एक्सेप्शंस। इसकी जो नोडल एजेंसी है वो ministry of personnel public grievance and pension है, जो डीओपीटी डिपार्टमेंट है हमारा। की प्रोविजंस के बारे में अगर बात किया जाए तो यहां पर सबसे पहले पब्लिक अथॉरिटी को डिफाइन किया गया है। पब्लिक अथॉरिटी वही आपकी जो आर्टिकल नंबर 12 में डिफाइन की गई है, सेम वैसे ही आप बोल सकते हैं यहां पर भी अथॉरिटी है कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशन से या पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर से या फिर सरकार के द्वारा नोटिफिकेशन के थ्रू या तो गवर्न करती है या फिर उनको पावर्स होती है, लेजिस्लेशन पावर होती है या फिर फाइनेंशियल पावर्स होती है। इन सब के तहत जो भी बॉडी आएगी उसे हम लोग पब्लिक अथॉरिटी मानेंगे। सेक्शन 6 के तहत अगर कोई बंदा मान लेते हैं इंफॉर्मेशन प्राप्त करने की चाहत रखता है, प्राप्त करना चाहता है, तो अपना राइट टू इंफॉर्मेशन जो आरटीआई वाली पोर्टल है वहां पर जाकर के देख सकता है और पीआईओ को या स्टेट पीआईओ को हमेशा मतलब कि वो बोल सकता है कि they, they want to get the information. अब तरीका क्या होता है? तरीका बस सिंपल होता है। आरटीआई की अपनी वेबसाइट है, उस पर जाकर के आप अपनी जो भी इंफॉर्मेशन है उसको दीजिए। दस रुपये का एक पैसा लगता है। और अगर मान लेते हैं कि आप बीपीएल हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन के अंतर्गत हैं, तो आप अपना उसका प्रूफ लगाएंगे और अल्टीमेटली दस रुपये भी आपको देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तीस दिन का आपको समय मांगा जाता है। तीस दिन के बाद में इंफॉर्मेशन या तो आपको दे दी जाती है ईमेल के थ्रू या फिर जो है पोस्ट कर दिया जाता है। अगर तीस दिन के तहत भी, अगर तीस दिन पर भी नहीं होता है तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। चैलेंज करने के बाद में आपके एक बार और चैलेंज करने का मौका मिल जाता है। पीआईओ के पास में, जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर है उनके पास में चैलेंज करने का एक ऑप्शन मिल जाता है। जरूरत नहीं है, लेकिन बस इंफॉर्मेशन के लिए जानते रहिएगा। यहाँ पर टाइम लिमिट होती है, वही तीस दिन की एक टाइम लिमिट होती है जिसके अंतर्गत इनको इन्फॉर्मेशन देनी होती है। कुछ यहाँ पर एग्जाम्पशंस भी हैं, ऐसी नहीं है कि सभी लोगों को इन्फॉर्मेशन दे ही दी जाएगी। इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाएगी किस नाम पर, सिक्योरिटी ऑफ द नेशन के नाम पर, या फिर इंटेलिजेंस जो एजेंसीज हैं उनको नहीं दिया जा सकता है। या फिर मान लेते हैं कि कहीं पर भी information pertaining to allegation of corruption and human right violation shall not be included, ये दिया जाएगा। एग्जाम्पशंस यहाँ पर बहुत सारा लिखा गया है, ये पूरी टेबल बना करके रखी गई है, जैसे कि sovereignty, integrity of the country, security, strategic, scientific या इकोनॉमिक इंटरेस्ट, या फिर मान लेते हैं कि कहीं से भी अगर गलत यूज, मैल इंटेंशन के तहत अगर कोई इंफॉर्मेशन रहेगी तो वो नहीं दी जाएगी।
कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट को लेकर के हो गया, या फिर लेजिस्लेटिव प्रिविलेज को लेकर के हो गया, या फिर फॉरेन गवर्नमेंट फंडिंग को लेकर के हो गया, या फिर person in the fiduciary relationship को लेकर के हो गया, कॉमर्शियल कॉन्फिडेंस, ट्रेड सीक्रेट्स को लेकर के हो गया, या फिर लाइफ इंडेंजरमेंट या physical safety of any person को लेकर के हो गया, process of investigation, cabinet papers या फिर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इन सब के तहत इंफॉर्मेशन आपकी रोकी जा सकती है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर आरटीआई की आपको पावर तो दी गई है, लेकिन यहाँ पर कई सारे यहाँ पर एक्सेप्शंस हैं। अब ये जो एक्सेप्शन है ऑब्वियसली वो मेल इंटेंशन को रोकने के लिए और safety of the country and the security of the country को बनाए रखने के लिए यहाँ पर बना करके रखी गई है। छोटी मोटी डिटेल्स है यहाँ पर सीआईसी को लेकर के। सीआईसी आरटीआई एक्ट 2005 के अंतर्गत जो हाईएस्ट बॉडी है उसको बनाया गया है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और इसका जो स्टैट है वो है RTI act 2005। President of India के द्वारा ये अपॉइंट किए जाते हैं। अपॉइंट करने से पहले एक कमेटी होती है जिसमें चेयरपर्सन होते हैं prime minister, leader of opposition member के तौर पे होते हैं और यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जो कि पीएम के द्वारा नॉमिनेट करते हैं। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो टू इज टू वन का रेशियो है, जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट की अपनी खुद की एक डोमिनेशन है। तो कहीं ना कहीं ये जो बॉडी होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के थोड़ा सा बायस्ड जरूर रहती है। इनका जो टर्म है वो 3 साल का होता है, up to the year of 65 year. CIC and not more than 10 information commissioners, ये इनकी कैपेसिटी होती है। कोई भी इसमें से एलिजिबल नहीं है रीअपॉइंटमेंट के लिए। इनके पास में सिविल कोर्ट की पावर होती है, किसी को समन कर सकते हैं। इसके अलावा कोई कंप्लेंट अगर फाइल की जाती है तो उसको भी ये लोग इंक्वायर कर सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल इज आधार को लेकर के। अभी फिलहाल में हुआ यह है कि चूंकि हम लोग डिजिटल डेटा प्रोटेक्शन जो है उसको भी एक्ट बना दिया गया है, प्लस साथ में आधार के लिए यूआईडीएआई वाला पोर्टल हो गया, तो अब ये कहा जा रहा है कि कुछ प्राइवेट बॉडीज़ को भी हम ये जो डेटा है वो बना करके मतलब रखने के लिए, स्टोर करने के लिए दे सकते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं डेटा फिड्यूशरी। तो डेटा फिड्यूशरी अब प्राइवेट हाथों में भी जा सकती है, ऐसा बोला गया है। तो MeitY has proposed rule to enable Aadhaar authentication by entities other than government ministries and department for better service delivery. अब जैसे कई सारी चीज़ें हैं, सिम कार्ड अगर आपको लेना है तो आपको ऑथेंटिकेशन करानी होती है, या फिर पासपोर्ट बनवाना है ऑथेंटिकेशन करानी होती है, किसी भी तरीके की सर्विसेज आपको लेनी है ऑथेंटिकेशन कराना होता है। तो कहीं ना कहीं आधार एक बहुत ही बेसिक डॉक्यूमेंट के तौर पर अब लग रहा है, जहां पर आपकी ओनरशिप, आपकी आइडेंटिटी के लिए ये ले लिया जाता है। इनफैक्ट आप व्हीकल खरीदने जा रहे हैं वहां पर आधार लग जाएगा, आप किसी तरीके का लोन लेने जा रहे हैं वहां पर आधार लगेगा। तो आधार बहुत ही बेसिक चीजें हो गई हैं। अब आधार चूंकि डेटा भी बहुत ज़्यादा है इसमें, और डेटा बहुत ही सीक्रेट होता है, काफ़ी ज़्यादा कह लीजिए कॉन्फिडेंशियल भी होता है, तो इस वजह से वो सभी प्राइवेट बॉडीज़ जो इस कॉन्फिडेंशियलिटी को मेंटेन कर सकती हैं केवल उन्हीं को ये दिया जाएगा। और इसीलिए कहा गया है कि जो लोग भी मतलब लीकेज को बचा सकते हैं, गुड गवर्नेंस के इंटरेस्ट में काम कर सकते हैं, पब्लिक फंड और इनोवेशन को आगे बढ़ा सकते हैं, वही लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद में अल्टीमेटली यहाँ पर देखा जाएगा क्या वो स्टैंडर्ड ऑफ प्राइवेसी और सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं।
फिर इसके बाद से उनको दे दिया जाएगा एक तरीके का लाइसेंस, समझिए ऑथराइज कर दिया जाएगा कि आप ठीक है, आप आधार के डेटा को यूज़ कर सकते हैं, you can take the data. अब यहाँ पर आधार में देखें तो कुछ इसके की फीचर्स हैं, जैसे इसकी यूनिकनेस। यहाँ पर 12 डिजिट का यूनिक नंबर होता है जो कि एक बंदे के पास ऑब्वियसली एक ही रहेगा। रैंडम नंबर्स होते हैं, इस रैंडम नंबर में आपकी जो बेसिक जेस्चर है, जैसे आयरिस स्कैन करेंगे, फिंगरप्रिंट लेंगे, ये सब चीज़ें होती हैं। कहीं पर भी कास्ट, रिलीजन, इनकम, हेल्थ, ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। स्केलेबल टेक्नोलॉजी आर्किटेक्चर होती है। इसके अलावा टारगेटेड डिलीवरी के लिए यूज़ किया जाता है। Proof of address and identity होती है। कभी भी ये सिटीजनशिप का पार्ट नहीं बनता है। इनफैक्ट कोई आ, मतलब दूसरे कंट्री का बंदा भी अगर इंडिया में रह रहा है तो अपना आधार बनवा सकता है। आधार बनवाने के लिए दूसरे अगर मान लो कंट्री के हैं तो जो भी लोकल एमएलए हैं या लोकल पार्षद हैं, उनका एक साइन लगता है, उनका एक लेटर हेड पे एक रिकमेंडेशन लगती है कि हाँ ये बंदे को मैं जानता हूँ, इतने दिनों से यहाँ रह रही हैं, तो उस पर फिर अल्टीमेटली ये आधार बन जाता है। इलेक्ट्रॉनिक बेनिफिट ट्रांसफ़र के लिए भी ये यूज़ किया जाता है। तो कहीं ना कहीं आधार एक मतलब डिलीवरी, सर्विस डिलीवरी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बन गया है। कुछ की टेक्नोलॉजी फीचर्स भी अब लेकर के आए जा रहे हैं, जैसे बायोमेट्रिक बेस्ड डी डुप्लीकेशन, जैसे जो भी बायोमेट्रिक सर्विस प्रोवाइडर्स होंगे, बायोमेट्रिक सर्विसेज जो प्रोवाइड करते हैं, फेशियल एक्सप्रेशन को भी अब उसे यूज़ किया जाएगा। 10 फिंगरप्रिंट और 2 आयरिस के साथ साथ यहाँ पर फेशियल इंटर जो फेशियल एक्सप्रेशंस वगैरह भी होते हैं उनको भी लिया जाएगा। फेशियल एक्सप्रेशन देखिए कई तरीके से, लेंस कार्ड अगर आपने देखा हो तो लेंस कार्ड भी फेशियल एक्सप्रेशन को यूज़ करता है, या फिर क्रेडिट कार्ड जितनी भी एजेंसीज हैं तो क्रेडिट कार्ड के वेरिफिकेशन के लिए भी फेशियल एक्सप्रेशन यूज़ किया जाता है। बायोमेट्रिक फ्रॉड डिटेक्शन, अगर जो भी बायोमेट्रिक सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, चूंकि ये सारा एक्सप्रेशन वगैरह ये लोग नोट कर लिए हैं, तो कहीं ना कहीं उनके उनके पास सारी पावर होती है, उनके पास डिटेक्शन पावर होती है किसी भी तरीके की बायोमेट्रिक फ्रॉड अगर होती है तो। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के बारे में भी बात की गई है, जैसे आधार को जब के पुट्टास्वामी केस में यहाँ पर चैलेंज किया गया था तो यहाँ पर चैलेंज किया गया था कि इसे एक मनी बिल के तौर पर बनाया गया है जबकि मनी बिल नहीं है। उस समय सरकार ने बोला था, उस समय कोर्ट ने भी बोला था कि नहीं, ये बिल्कुल सही तरीके से और पार्लियामेंट के द्वारा पास किया गया है। पुट्टास्वामी केस में constitutionality of the Aadhaar act को भी कंफर्म किया गया था। कुछ ऑब्जेक्टिव जो इसके हैं वो सिंपल यही है कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने इसको पास किया, दैट इज द पार्लियामेंट. यहाँ पर कहीं पर भी फंडामेंटल राइट का वायलेशन नहीं हो रहा है और वेलफेयर स्कीम के लिए बिल्कुल ओपनली इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। ये सारी बातें आधार को लेकर के बोली गई थी। आधार बॉडी के बारे में बताया गया, दैट इज यूडाई। यूडाई एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, आधार एक्ट के थ्रू इसको बनाया गया है, Aadhaar act 2016। Ministry of information and ministry of electronics and information technology that is METI के द्वारा ये एक तरीके से रेगुलेट किया जाता है, मेती के अंडर ही आता है। इसके जो फंक्शंस है वो यही है कि ये यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर प्रोवाइड करता है, दैट इज आधार का जो 12 डिजिट का नंबर है। It is responsible for Aadhaar enrolment and authentication. अब ये अलग अलग कियोस्क बना करके, अलग अलग आधार सेंटर बना करके इसको बनाता है। जो भी पॉलिसी, प्रोसीजर या सिस्टम है रिलेटेड विद आधार, उसको डेवलप करने का काम करता है। ऑथेंटिकेशन का भी यही काम करता है। नेक्स्ट आर्टिकल है regulation of online gaming. This is Not only important with respect to the exam, exam के लिए सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं है बल्कि आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ऑनलाइन गेमिंग का इस समय बहुत ज़्यादा प्रचलन बढ़ गया है। ऑनलाइन गेमिंग दो तरीके के हैं, एक जो रेगुलेटेड है, रेगुलेटेड मतलब जो लीगल वे में चल रहे हैं। लीगल वे में चलने में जैसे आप लोगों ने देखा होगा ड्रीम इलेवन हो गया, माई इलेवन सर्कल हो गया, जूपी हो गया और इसी तरीके के बहुत सारे लीगल हैं। लेकिन बहुत सारे इलीगल भी चल रहे हैं और ये जो इलीगल हैं और ये जो लीगल है, आखिर लीगल और इलीगल को कैसे हम डिमार्केट करें, उसी का ये लॉ बनाया गया है, उसी का ये एक लॉ लेकर के आया गया है, that is IT intermediary guidelines and digital media ethics code rule 2021। समझते हैं जरा डिटेल में, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट केवल एग्जाम के लिए नहीं बल्कि एक अवेयरनेस के लिए भी है, ताकि आप लोगों को समझा भी सकें। अब देखिए, जितने भी आप लोगों को ये गैम्बलिंग वाले जितने भी <clears throat> एप्लीकेशंस हैं वो आप लोगों ने सुन तो रखे होंगे, लेकिन बहुत सारे और भी गैम्बलिंग के एप्लीकेशंस हैं जो कि बहुत ईजिली अवेलेबल हैं और डार्क वेब पे बहुत ही सरफेशियली अवेलेबल हैं, ऊपर ऊपर से ही दिख जाते हैं। इनफैक्ट कई सारे जो इलीगल साइट्स भी हैं वहां पर इसका प्रचार प्रसार भी किया जाता है, एडवर्टाइजमेंट भी किया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये इलीगल ऐप्स बहुत ही फ्रीक्वेंट मैनर में कह सकते हैं लोगों के बीच में मौजूद हैं, दे आर यूजिंग इट। और इससे गैम्बलिंग का जो नशा है, जो एक सट्टा वाला जो केस है और जो लूजिंग ऑफ द मनी है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। सट्टा खेलने पे कभी भी फ़ायदा नहीं होता है, वो शुरू में आपको जिताएगा और फिर अल्टीमेटली फिर वही सारा सब कुछ लूज़ कर जाएंगे और फिर अल्टीमेटली वही महाभारत का खेल हो जाएगा। क्या है आखिर में न्यूज़ में वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पर जो मेन एम है वो यही है कि जो ऑनलाइन गेमिंग और सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज हैं ऑनलाइन गेमिंग को लेकर के, वो सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें और गवर्नमेंट के साथ मिलकर के एक वेलफेयर का ही काम करें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो जनता, कंज्यूमर जो है, जो पब्लिक है, जो यूजर है, उसको लूटने। रूल्स जो बनाए गए हैं वो सेक्शन 87 ऑफ इंफॉर्मेशन IT act 2000 के अंतर्गत बनाए गए हैं, नॉट इंपॉर्टेंट। यहां पर सोशल मीडिया इंटरमीडियरी को रेगुलेट करने के बारे में बात की जा रही है। अब जरा समझिएगा, चाहे फेसबुक हो, यहां पर भी गेमिंग अवेलेबल है, यहां पर भी आप गेमिंग कर सकते हैं। इसके अलावा गूगल पे बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर आप गेमिंग कर सकते हैं। इसके अलावा कई और भी साइट्स हैं जहां पर आप गेमिंग वगैरह कर सकते हैं और बाकी तो एप्लीकेशंस वगैरह हैं ही। जो की फीचर्स हैं ऑनलाइन गेमिंग के, सबसे पहले उसमें डिफाइन किया गया ऑनलाइन गेम और ऑनलाइन गेमिंग इंटरमीडियरी होते क्या हैं। ऑनलाइन गेम का मतलब सिंपल यही है, जो कंप्यूटर रिसोर्स और इंटरमीडियरी को यूज करके जो भी इंटरनेट के सहारे चल रहा हो उसको गेमिंग बोलते हैं, और इंटरमीडियरी जिस प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल होता है उसको बोल देते हैं इंटरमीडियरी। रोल ऑफ इंटरमीडियरी क्या है? रोल ऑफ इंटरमीडियरी यही है, जैसे फेसबुक है, अब फेसबुक पर गेमिंग चल रही है, गेमिंग कई तरीके की है, या गूगल प्ले स्टोर समझिए, जो गूगल प्ले स्टोर है यहाँ पर भी बहुत सारे गेमिंग साइट्स वगैरह हैं।
गेमिंग एप्लीकेशंस है। तो यहाँ पर जितने भी जो भी होस्ट हैं जो ऑनलाइन गेमिंग को पब्लिश कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन गेमिंग को शेयर कर रहे हैं, उनके पास उनको मतलब आ, वो एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के साथ में पहले अपने आप को रजिस्टर करवाएंगे, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बना के रखा होगा। आप ऐसे समझिए, यह हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ बहुत सारे सेल्फ रेगुलेटरी बॉडीज होंगी जो अपने आप को रजिस्टर करके रखेंगी। This is self regulatory bodies, ये सब एसआरबीज हैं, सेल्फ रेगुलेटरी बॉडीज हैं। अब जितने भी यहाँ पर गेमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं वो किसी भी सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी पर जा करके अपने आप को रजिस्टर कर सकती हैं। ये गेमिंग इंडस्ट्री है, लेकिन ये जो एसआरबीज होंगे वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होंगे, एनपीओज होंगे। और ये इस तभी ना आखिर में एनपीओ होगा, तभी ना वो अपना कोई प्रॉफिट नहीं देखेगा और अल्टीमेटली सही तरीके से रेगुलेशन करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में रहते हुए। तो यही मेन चीज़ है यहाँ पर एसआरबी का मेन काम, कि जो भी यहाँ पर इंटरमीडियरीज होंगी they need to register themselves under any SRB, that is self regulatory bodies. इसके अलावा जो भी ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्रीज हैं उनके ऊपर में कुछ एडिशनल ऑब्लिगेशंस होंगी। क्या एडिशनल ऑब्लिगेशन होंगी, अब यहां पर बात करते हैं। जैसे मान लेते हैं ड्रीम इलेवन का ही आप एक एग्जांपल ले लीजिए। जब आप ड्रीम इलेवन पे जाएंगे तो वहां पर मार्क ऑफ वेरिफिकेशन होगा। इस तरीके से मार्क ऑफ वेरिफिकेशन होती है कि यस दिस इज सर्टिफाइड या वेरीफाइड है। किसके द्वारा? सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के द्वारा वेरीफाइड है। यहां पर किसी भी तरीके का जोखिम नहीं है। सट्टा खेलेंगे तो जोखिम है ही, लेकिन सट्टा खेलने के बाद अगर जीत भी गए तो भी कोई जोखिम आपको नहीं है कि पैसा जीतेंगे फिर भी पैसा लेके भागेगा नहीं कोई। इसके अलावा जो भी विड्रॉल या रिफंड की पॉलिसी है वो आपको प्रॉपरली बताया जाएगा। वहां पर एक डॉक्यूमेंट रहता है टीएनसी को लेकर के और जो भी रिफंड है उसको लेकर के। केवाईसी रहेगी, यानी कि जो भी आपने प्लेटफॉर्म यूज किया उसकी पहले केवाईसी की जाएगी। केवाईसी का मतलब वही आधार के साथ में, पैन कार्ड के साथ में ऑथेंटिकेट किया जाएगा। और यहां पर एक और चीज रहेगी, सट्टा जब खेलते हैं उसमें आदमी को लगता है अगली बार तो जीत ही जाएंगे, और वो अगली बार कभी आता नहीं है जब तक आपके पास में पैसे खत्म ना हो जाए। तो यहां पर कोई भी थर्ड पार्टी नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं होनी चाहिए चलो ठीक है तुम खेलो मैं दे तो रहा हूं, ये वाला काम नहीं होना चाहिए, क्योंकि आदमी फिर कभी खत्म ही नहीं होगा, नशा लगते रहेगा और ये चीज होती रहेगी। ये चीज है जो लीगल है। अब आपने कोई मान लेते हैं ऐसा प्लेटफॉर्म यूज किया जहां पर ना तो आपकी केवाईसी की जा रही है, ना तो वहां पर किसी तरीके का रिफंड पॉलिसी लिखा हुआ है, या फिर वहां पर कोई मार्क ऑफ वेरिफिकेशन नहीं है, तो आप सट्टा तो वहां पर भी खेलेंगे, पैसे वहां पर भी आपके बनेंगे, लेकिन वो इलीगल रहेगा, वहां पर चांस ऑफ फ्रॉड भी हो सकता है। आगे बात करते हैं, अब जरा बात कर लेते हैं एसआरबीज की। ये एसआरबी ये वाले हैं जो एसआरबी रेगुलेशन के लिए है। जो एसआरबी होगी ऑब्वियसली वो क्या होनी चाहिए, वो एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए।
इस नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में जो मेंबर्स आएंगे वो ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री के भी होंगे, साथ ही साथ में ये लोग लीगल मतलब लीगल प्रैक्टिशनर जो होंगे वो भी होंगे, गवर्नमेंट के जो बंदे होंगे वो भी रहेंगे इसमें। कुछ यहाँ पर 5 मेंबर रहते हैं, 5 मेंबर्स की बॉडी होती है जो कि इस एसआरबी को बनाती है। इसके अलावा यहाँ पर ग्रीवांस रिड्रेसल के लिए भी प्रोविजन रहेगा, आर्म्स लेंथ प्रिंसिपल रहेगी, disclosure and reporting and clear criteria of membership भी रहेगा, जो कि इस सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के लिए रहेगा। सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के लिए अथॉरिटी क्या रहेगी? यहां पर जो अथॉरिटी रहेगी वो क्या-क्या करेगी? वो करेगी किसी भी तरीके का वैगरिंग नहीं होनी चाहिए। वैगरिंग का मतलब वही जो एक तरीके से सट्टा लगाना, जुआ खेलना बोल सकते हैं एक तरीके से, ये नहीं होना चाहिए। मतलब आप ऐसा समझिए, देयर इज अ गेम, मैं एक लीगल बेसिकली गेम है, एविएटर करके आता है। यहां पर क्या होता है कि इस तरीके से एक फ्लाइट रहती है, उड़ती रहती है, वो कभी भी फ्लू अवे हो सकती है। तो यहां पर आप नीचे सट्टा लगा सकते हैं, सट्टा लगा सकते हैं और सट्टा लगाने के बाद में जब भी ये फ्लू अवे हो उससे पहले जितना भी रहेगा उतना मल्टीपल टाइम आपका पैसा बन जाता है। तो एक तरीके का प्योर सट्टा हो गया जहां पर किसी भी तरीके का कोई स्किल नहीं लग रही है, ये जस्ट एक सट्टा है। तो ये वाली चीज आप नहीं यूज कर सकते हैं, this is illegal, this game is illegal. इसके अलावा जो भी ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्रीज है या जो ऑनलाइन गेमिंग इंटरमीडियरी है, इसको कंप्लाई करना पड़ेगा रूल्स के साथ में, वही जो आपका 18 साल वाला रूल है उसके साथ में कंप्लाई करना पड़ेगा। तो ये मेन चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। बाकी ये थोड़ी मोड़ी इन्फॉर्मेशन जो है केवल अवेयरनेस के लिए था और ज़रूरी नहीं है कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाए, लेकिन फिर भी दिस वाज इंपॉर्टेंट और आई थिंक ये अवेयरनेस के लिए और आज की डेट में जो इलीगल चीज़ें चल रही हैं उन उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट आर्टिकल है consumer protection in India. Consumer के बारे में आप लोगों को पता होगा कंज्यूमर क्या होते हैं, जो भी फाइनल, जो फाइनल, अ, कह सकते हैं कि, अ, प्लेस होती है उसको बोलते हैं। जैसे मान लेते हैं दुकान से आपने कोई चीज़ खरीद के लेकर के गए सेल्फ कंजम्पशन के लिए, आप बन गए कंज्यूमर। लेकिन मान लेते हैं कोई रिटेल स्टोर, कोई होलसेल से आप एक रिटेल स्टोर पे लेकर के आए और फिर रीसेल कर रहे हैं, तो आप कंज्यूमर नहीं हुए, आप कंज्यूमर में नहीं काउंट हो जाएंगे, आप मर्चेंट में काउंट होते हैं, मर्चेंट में। और मर्चेंट के ऊपर में ये जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन है, ये जो लॉ है, वो काम नहीं करता है। फिलहाल में न्यूज़ केवल यही है कि जो केसेस हैं वो अब काफ़ी कम हो गए हैं, डिक्लाइनिंग ट्रेंड है। पहले कुछ, अ, 5.5 लाख हुआ करता था, अब वो घट करके 5.45 लाख हो गया है। कंज्यूमर क्या होते हैं उसको डिफाइन कर दिया गया है। बाकी ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही ट्रांजेक्शन्स में काउंट किया जाता है। गुड्स और सर्विसेज को जो लोग भी अवेल कर रहे हैं केवल वही होते हैं। रीसेल और जो कमर्शियल पर्पस के लिए है उनको कभी भी कंज्यूमर ट्रीट नहीं किया जाता है अंडर कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019। क्या अधिकार है? राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, आपको इन्फॉर्मेशन की अधिकार है, इसीलिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लिखी होती है कि कितना कैलोरी इंटेक है, क्या इसमें पड़ा हुआ है, क्या एफएसएसआई लाइसेंस है इसका, क्या इसको लाइसेंस मिला है, किस किस तरह कहाँ कहाँ बेचा जा सकता है, क्या एमआरपी है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। सेफ्टी के लिए एफएसएसआई वाला लाइसेंस होता है। राइट टू बी हर्ड, कोई कंज्यूमर प्रोटेक्शन वहाँ पर नंबर भी होता है, कंज्यूम मतलब कस्टमर केयर नंबर भी रहता है, कोई दिक्कत हो तो फ़ोन कर सकते हैं। राइट टू चूज आपके ऊपर होता है। राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन ये भी आपके अधिकार में होता है।
कई सारे मेजर्स लिए गए हैं, जैसे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 का, जहां पर कंज्यूमर प्रोटेक्शन के बारे में बात की गई है। Consumer protection jurisdiction of district commission, state commission and national commission rule, जहां पर 3 टायर क्वासी जुडिशियल मैकेनिज्म आपको प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा कंज्यूमर के लिए एक ऑनलाइन नेटवर्किंग भी बनाया गया, that is information communication technology infrastructure as consumer redressal commission, integrated grievance redressal mechanism that is Ingram portal भी बनाया गया है। ई दाखिल बनाया गया है, जहां पर आप किसी भी तरीके से अगर आपको कंज्यूमर प्रोटेक्शन या कंज्यूमर मतलब कंज्यूमर फोरम तक अगर आपको पहुंचना है, कोई कंप्लेंट दाखिल करनी है तो ई दाखिल के थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा सर्टिफिकेशन मेकर्स भी यहाँ पर एक मेजर के तौर पर दिया गया है। नेक्स्ट आर्टिकल है guideline for celebrities, influencer and virtual influencer. आजकल देख रहे होंगे यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा प्रमोशन होती है, बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट वगैरह कराया जाता है। तो advertisement standard council of India ने एक कॉम्प्रिहेंसिव गाइडलाइन निकाला है इन्फ्लुएंसर एडवर्टाइजिंग को लेकर के। अब जैसे कई सारे ट्रैवल ब्लॉगर्स हो गए या फिर हेल्थ कंसर्न्स हो गए, इन लोगों को आप लोगों ने देखा होगा कि किसी न किसी प्रोडक्ट की ये लोग एडवर्टाइजमेंट करते रहते हैं। हालांकि यूट्यूब में नीचे ऑप्शन आता है कि ये एक पेड एडवर्टाइजमेंट है, लेकिन वो एक वॉलंटियर बेसिस पर होता है, ज़रूरी नहीं है कि आप उसको टिक करें ना करें, क्या चीज़ें हैं। तो अभी सरकार ने इसी पर अपना एक नया प्रोविज़न ला दिया है। प्रोविज़न जो लाया है उसमें तीन मेन चीज़ें हैं। एक है किसी भी तरीके का अगर आप एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं तो वहां पर प्रॉपर हैशटैग का इस्तेमाल करना है आपको कि ये एक एडवर्टाइजमेंट है। जिस चीज़ का आप एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं उसके बारे में प्रॉपर एक्सपीरियंस, उसका यूज़ और प्रोडक्ट की सर्विस या जो भी चीज़ें हैं उसको आप इस्तेमाल किए रहें तभी जा कर के यूज़ कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं है किसी क्रीम पाउडर का आपने मान लेते हैं एडवर्टाइजमेंट किया कि बड़ा अच्छा है, मज़ा आ गया, ऐसे वैसे, आप पहले उसको यूज़ करेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, then only you you can go for the advertisement. इसके अलावा अगर कोई फॉल्स क्लेम, मिसलीडिंग या फिर एग्जैगरेटेड क्लेम अगर करता है तो इन्फ्लुएंसर को पेनल्टी देनी पड़ती है। जितने हेल्थ इन्फ्लुएंसर हैं जो जिम विम वाले वीडियो बनाते हैं या फिर कोई मतलब हेल्थ से रिलेटेड बनाते हैं, वो जब तक एक सर्टिफाइड हेल्थ प्रोफेशनल नहीं रहेंगे उनको आ, मतलब वो लोग ऐड नहीं कर सकते हैं। Endorsers must ensure that audience understand their endorsement and should be seen as a substitute for professional medical advice. अब जैसे कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि दांत का डॉक्टर है, कोलगेट का प्रचार कर रहा है या किसी टूथपेस्ट का प्रचार कर रहा है और वो जो डेंटिस्ट है वो जो है स्टेथोस्कोप लगा के रखा है जिसका कोई काम नहीं है, तो बड़ा अजीब सी बात है। इन्फ्लुएंसर्स के लिए एक और बात की गई है कि जो भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड बातें करते हैं, जैसे ग्रो ऐप हो गई या फिर तमाम इसी तरीके के इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म्स के बारे में बताया जाता है, बिनोमो का बहुत ज़्यादा ऐड हुआ था, तो इन लोगों को पहले सेबी से एक इन्वेस्टमेंट रिलेटेड एडवाइस का एक अपना एक लाइसेंस लेना होता है, तब जा रजिस्ट्रेशन करानी होती है, तब जाकर के ये सब आप, अ, एडवर्टाइजमेंट वगैरह कर सकते हैं, तब जाकर के चीज़ों को कर सकते हैं। बात समझ में आ गई क्या है? सो ये जो गाइडलाइंस है basically these are the, uh, extension to the guidelines of prevention of misleading advertisement and endorsement for misleading advertisement. Department of consumer affair, consumer affair ministry monitor करेंगी इन सारी चीज़ों को। अब यहाँ पर जो मेन जो 2022 का एडवर्टाइजमेंट एक्ट वाला जो बनाया गया था उसमें कई सारे की प्रोविजंस थे, जैसे कि सरोगेट एडवर्टाइजमेंट को ये प्रोहिबिट करेंगे। सरोगेट एडवर्टाइजमेंट क्या होती है, आप लोगों ने देखा होगा, उम, इंपीरियल ब्लू का एडवर्टाइजमेंट आता है। इंपीरियल ब्लू ये एक अल्कोहल की ब्रांड है, लेकिन ये प्रमोट नहीं कर सकते हैं अल्कोहल को, तो ये क्या करते हैं, इंपीरियल ब्लू की सीडी चला देंगे म्यूजिक वाला, या इंपीरियल ब्लू की कुछ और दूसरी चीज़ें चला देंगे। सिमिलरली इसी तरीके से किंगफिशर का हो गया, किंगफिशर अपना पानी का ऐड कर देता है, ठीक है। तो इस तरीके से तमाम चीज़ें होती हैं। तो ये जितने भी इसको बोलते हैं सरोगेट एडवर्टाइजमेंट, कि आप डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं लेकिन आप इधर उधर की चीज़ों के थ्रू अपना एडवर्टाइजमेंट कर लेते हैं। प्रोहिबिट टारगेटेड चिल्ड्रेन, अगर कोई मतलब चिल्ड्रन को लेकर के एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है तो उसको भी मतलब सेंसिटिव, सेंसिटिव होते हैं। And advertisement that take advantage of children's inexperience have been prohibited, इसको प्रोहिबिट किया गया है। पेनाल्टी के भी प्रोविजन किए गए हैं, 10 लाख का मैन्युफैक्चरर, एडवर्टाइजर और इंडोर्सर को लेकर के किया गया है, और अगर मान लेते हैं बार बार किया जा रहा है तो 50 लाख तक का पेनाल्टी लगाया जा सकता है। नेक्स्ट आर्टिकल है scheduled tribe and other traditional forest dweller recognition of forest right act 2006। News क्यों है उसका कुछ खास मतलब नहीं है, स्टेट वाले ऑब्वियसली फॉरेस्ट राइट एक्ट नहीं देना चाहते हैं, तो 40% ऑफ द जो लैंड क्लेम किया गया था वो अभी रिजेक्ट कर दिया गया स्टेट्स के द्वारा। तो ये रेलेवेंस है, कंटेक्स्ट है, जरूरत नहीं है, लेकिन इसका जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है उसके बारे में जानना जरूरी है। फॉरेस्ट राइट एक्ट का मतलब क्या है, अब जैसे देखिएगा, फॉरेस्ट कंजर्वेशन जब एक्ट बनाया गया था तो उस समय फॉरेस्ट को कंजर्व करने के लिए जो भी आ, मतलब कह सकते हैं कि फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट लोग हैं उन लोगों को मना कर दिया गया कि वो फॉरेस्ट की कटिंग नहीं कर सकते हैं। फिर अल्टीमेटली जो भी S C S Ts people हैं जो कि फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे उन लोगों के ऊपर में एक लाइफ कंसर्न हो गया, क्योंकि उनकी लाइवलीहुड कहीं ना कहीं इस फॉरेस्ट पर ही डिपेंडेंट थी। फिर अल्टीमेटली माइनर फॉरेस्ट राइट इनको दिया गया, जहां पर माइनर फॉरेस्ट के लिए मतलब माइनर फॉरेस्ट यानी कि फॉरेस्ट से रिलेटेड कुछ प्रोडक्ट बाय प्रोडक्ट को ये इस्तेमाल कर सकते थे, लेकिन फिर उनके पास में कोई राइट नहीं था। और अल्टीमेटली ये फॉरेस्ट राइट एक्ट दिया गया जिसके थ्रू ये लोग माइनर फॉरेस्ट राइट को कंज्यूम कर सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी लाइवलीहुड को चला सकते हैं। तो फॉरेस्ट राइट एक्ट क्या है वो बात क्लियर हो गई होगी। तो जो फॉरेस्ट ड्वेलिंग ट्राइबल कम्युनिटीज हैं या जो भी other traditional forest dweller communities हैं उन लोगों को ये फॉरेस्ट राइट एक्ट रिकॉग्नाइज करता है और बताता है कि क्या-क्या ये कर सकते हैं। इंडिविजुअल बेसिस पर ये लोग फॉरेस्ट से रिलेटेड आइटम को लेकर के आ सकते हैं, जैसे कि फल फूल हो गया या फिर टहनियाँ हो गई, ठीक है, तो ये लोग लेकर के आ सकते हैं सेल्फ कल्टीवेशन के लिए।
कम्युनिटी लेवल पर अगर बात किया जाए तो जो भी ट्रेडिशनल राइट्स हैं, जो भी कस्टमरी बाउंड्रीज हैं, उनको ये लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। Community forest resource management rights दिया गया है, जहां पर माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को ये लोग कलेक्ट कर सकते हैं, उसका यूज कर सकते हैं और उसे डिस्पोज भी कर सकते हैं। जो नोडल एजेंसी है वो बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट आती है, यूटी के लिए यूटी एडमिनिस्ट्रेशन आता है। यहां पर इंपॉर्टेंट रोल दिया गया है ग्राम सभा को। ग्राम सभा चूंकि ये उसी ग्राम के जो भी लोग हैं, विलेज इलेक्टोरल रोल पे जो भी लोग हैं उन्हीं से बना होता है, तो इस वजह से उनको उनको सारी चीज़ें पता होती हैं कि कौन बंदा किस तरीके से सही यूज़ कर रहा होगा या कौन गलत इस्तेमाल कर सकता है। लैंड टाइटल यहाँ पर दिया गया है, मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप चार हेक्टेयर तक ही क्लेम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं क्लेम कर सकते हैं। ये एक लीगल टाइटल होता है और ये बेसिकली ट्रांसफरेबल नहीं होता है या फिर एलियनेबल होता है। Dispersion diversion of forest land for local development rights, जैसे कि स्कूल बनाना, डिस्पेंसरी बनाना, ये सब बनाना होता है तो उसके लिए डाइवर्जन किया जा सकता है। प्रोटेक्टेड एरियाज, यहाँ पर national park, wild life sanctuaries, ये सब होते हैं। यहाँ पर फॉरेस्ट राइट एक्ट एप्लीकेबल है, मतलब इन सब जगहों पर भी ये लोग जा करके अपना जो भी लाइवलीहुड है उठा सकते हैं, ले जा सकते हैं। इसके अलावा जो भी इनकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, उसको भी इंपॉर्टेंट प्रोटेक्शन यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर बेसिकली थ्री टायर अप्रूवल प्रोसेस बनाई गई है। सबसे नीचे के लेवल पर ग्राम सभा है, तो ग्राम सभा अल्टीमेटली चीज़ों को देखता है, नहीं होता है अगर तो ऊपर भेज दिया जाता है एसडीएम यानी तहसील या सब डिवीजन लेवल पर। सब डिवीजन लेवल पर भी अगर कोई चीज़ नहीं होती है तो फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भेज दिया जाता है और यहाँ पर चीज़ों को जो भी मतलब पॉसिबल हो सकता है उसको सॉर्ट आउट कर दिया जाता है। कुछ लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड्स प्रोवाइड किए गए हैं, जैसे जो हमारे पास में आ, मतलब फॉरेस्ट राइट एक्ट के ही अंतर्गत अगर बात करें तो dwelling forest communities and other traditional forest dwellers और उनके जो भी लाइवलीहुड है सेल्फ कल्टीवेशन के लिए राइट्स प्रोवाइड करता है। आर्टिकल 244 में भी शेड्यूल्ड एरियाज के बारे में बात की गई है। इसके अलावा जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट भी है, उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेशन का केस है जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने ग्राम सभा को पावर दी गई है, ग्राम सभा को पावर दिया था कि ये डिसाइड करेंगे अल्टीमेटली कि क्या चीज़ यहाँ पर करना है। जैसे माइनिंग वगैरह जो आ, मतलब माइनर माइनिंग्स होती हैं, माइनर चीज़ें होती हैं, तो उसको ये लोग ग्राम सभा वाले लोग देखते हैं। छोटी मोटी कुछ न्यूज़ है, जैसे ई गवर्न स्टेट, केरला पहला ऐसा स्टेट बन गया है जो पूरी तरीके से ई गवर्न स्टेट ई गवर्न स्टेट बन गया है। कुछ यहाँ पर इनके इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि केरला फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क के फोन प्रोजेक्ट केरला का इंटरनेट एक्सेस को प्रोवाइड करता है। इसके अलावा ई सेवा नाम, ये भी 900 से ज़्यादा पब्लिक सर्विस डिलीवरी कर रहा है। Demarcation of role of MCA and METI. अब जैसे इस समय क्या है, डिजिटल मीडिया बहुत ज़्यादा या डिजिटल जो कंपटीशन है, डिजिटल मार्केट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, तो अब समझ नहीं आ रहा है कि ये एमसीए यानी कॉर्पोरेट अफेयर सही मतलब इसको मॉनिटर कर रहा है या फिर मेती कर रहा है। तो फिलहाल यहाँ पर डिवीजन किया गया है फिलहाल में। ये कहा गया है कि जो एमसीए है यानी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर है, ये सारे कंपटीशन के मामले केवल और केवल देखेगा, डिजिटल मार्केट में कंपटीशन को लेकर के चीज़ों को देखेगा। और जो मेती है ये बाकी सारे इश्यूज को देखेगा, कंपटीशन को छोड़ दिया जाए, बाकी जितनी भी चीज़ें होंगी उसको ये देखेगा। कहा यह जा रहा है कि लेजिस्लेशन एक नया लाया जाएगा जिसमें digital India act and digital competition लाया लाया जाएगा और उसमें बताया जाएगा कि अल्टीमेटली क्या चीज़ किसके द्वारा रेगुलेट की जाएगी। पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स ये मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के द्वारा निकाला गया है, जहां पर अलग-अलग ग्रेड्स बनाए गए हैं, A grade, B grade, C grade और डी ग्रेड, जहां पर पंचायत को उनको स्कोर के बेसिस पर कैटेगराइज किया जाएगा, जिससे कि पंचायत को इवेल्युएट किया जाए, उनकी प्रोग्रेस में क्या चल रहा है उसके मॉनिटर किया जाए। इसके अलावा सिटीज़ के डेवलपमेंट के लिए आईना डैशबोर्ड बनाया गया है ministry of housing and urban affair के द्वारा। यहाँ पर जो भी सिटीज़ हैं उनका स्टेटस और उनके प्रोग्रेस के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। इसमें ब्रॉड फाइव थीमेटिक एरियाज हैं, political and administrative, finance, planning, citizen centric governance and delivery of basic services. This is again important और ये एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आईना डैशबोर्ड किससे रिलेटेड है। डिजिटल इंडिया कॉर्पोरेशन ये प्रोवाइड करेगा जो भी स्टेट या अर्बन लोकल बॉडीज हैं उनके डेटा को। Guideline for acceptance of award by government servants, अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले ही बात किया था, जो भी सरकारी लोग होते हैं उनको अगर कोई गिफ्ट या कोई अवार्ड या किसी भी तरीके का कुछ मिल रहा है तो वो अपने कंपिटेंट अथॉरिटी से, कंसर्न मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट से कंपिटेंट अथॉरिटी से पहले अप्रूवल लेंगे, then only they can accept that. लेकिन ये अवार्ड किसी तरीके का मॉनेटरी कंपोनेंट नहीं होना चाहिए, बाकी दूसरा हो सकता है, कार वार हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी वाड़ी खरीद लीजिए। आर्टिकल 311 ये ऑल इंडिया सर्विस के बारे में बताता है। यहाँ पर मेन चीज़ यही है कि आपको ये देख लेना है कि जो मान लेते हैं ऑल इंडिया सर्विस से आप हैं, आपकी अपॉइंटमेंट की जा रही है प्रेसिडेंट के द्वारा, तो आपको प्रेसिडेंट से नीचे का कोई अगर बंदा है तो वो आपको नहीं रिमूव नहीं कर सकता है। तो बेसिकली एक तरीके से समझिए इसको रिमूवल नहीं किया जा सकता है, केवल सुप्रीम कोर्ट की इंक्वायरी होती है, president only can remove that person. लेकिन इसके अलावा सस्पेंशन हो गया या फिर ट्रांसफर हो गया, ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं, लेकिन केवल और केवल आपको रिमूवल नहीं किया जा सकता है। इसीलिए कहा जाता है सरकारी नौकरी में घुसना कठिन है, निकल निकलना मुश्किल काम है। तो ये हमारी पूरी आर्टिकल है, खत्म होता है हमारा। और किसी तरीके का कोई डाउट रहेगा या कहीं पर किसी तरीके की कोई एरर होगी तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए फिर नेक्स्ट मैगजीन शुरू करेंगे हम लोग। Till then good bye, thank you so much.